आ ए बिगीनर्स कहांगा इस कोर्स में आपको जास्क्रिप शिर्फ लेकर इडवांस से लेल ना चाहते हैं और उनके लिये भी yüz落 आएइंस काम कर रहे हैं बर उनने यह नहीं पता कि जावस्क्रिप काम कैसे करती है या ए फिर वह के दित कोई भी परिशानी नहीं आएगी जावास्क्रिप्ट में यह मैं इस बात की मैं गरेंटी ले सकते हूं मैंने स्कोर्स को बनाने में बहुत मेनत किया है और मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको हर चीज मैं बिल्कुल असान करके समझा सकूँ और प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना और अब बात करते हैं इसके सिलेबस की और एक और चीज अगर आपका कोई भी डाउट है तो प्लीज कमेंट करना और मैं पूरी कोशिश कराओंगा अच्छे से अभी जले जली देख लेते हैं से लेबस क्योंकि स्लेबस में जो मैंने लिखा है वो मैंने टोपिक्स के नाम लिखे है तो कुछ सेंस नहीं बनेगी बड़ देख लेते हैं क्वार इसका और जो भी मैं आप बताऊंगा भी वह हम बहुत ही अच्छे अच्छे समझेंगे आपको कोई परिशानी नहीं आएगी सब कुछ मैं आपको प्यार से समझा दूँगा अब इसके सलेवस की बात कर लेते हैं हम क्या क्या सीखने वाले हैं तो यहां पर गूगल किया है एकमा सक्रिक्ट में डिफ्रेंस क्या है जावक्त क्या चीजे हैं लग-채 initiatives नहीं कर सकता उसके बाहें कि basics of programming in javascript और एक और चीज़ यह जो मैंने syllabus इस तरह से design किया है कि और यह syllabus मैंने बहुत सोस समझ के design के इस तरह से सबसे बहले basics of programming की बात करेंगे जिसमें हम basic चीज़े सीखेंगे सबसे बहले तो hello world program उसके बाद variables let की बात करेंगे, const की बात करेंगे string indexing, useful string methods, template strings null, undefined, begin type of फिर booleans, comparison operators truthy, falsey, valuesy, false, ternary operator and or operator, nasty defense switch statement, while loop for loop, break continue, do while loop तो इन सब चीज़े के बारे में बात करेंगे और जितने points आपको देख रहे हैं यहाँ पे इतनी files बनाऊँगा, पहली files में यह काम करूँगा फिर मैं अगली file में यह काम करूँगा यह काम करूँगा, तो यह आप सोचे कि इतनी files हैं, उसके बाद आप देख सकते हैं, यहाँ पे हम बात करेंगे arrays in JavaScript के बारे में बात करेंगे हम बात करेंगे array में क्या क्या चीज़े हैं primitive versus reference type की बात करेंगे clone arrays, for example JavaScript में नहीं चीज़े हैं, for example spread operators, इसको हम साथ में ही सीखेंगे जो भी JavaScript में modern चीज़े हैं उसको साथ में ही सीखेंगे spread operator हो गया, उसके बाद हम बात करेंगे array destructuring हो गया four of loop हो गया, four in loop हो गया तो arrays की बात करेंगे अच्छी तरह उसके बाद objects की बात करेंगे हम objects में हम बात करेंगे dot versus bracket notation हो गया iterate objects हो गया, computed properties क्या होती है, spread operator क्या होता है object destructuring क्या होता है objects inside array, nested destructuring तो इस अच्छी जो के बारे में बात करेंगे उसके बात functions चावा script में बहुत ही great detail later in this course मतलब मतलब की कुछ चीज़े मैंने पहले बताई हैं आपको और उनको दुबारा touch किया बात में जाके उनको दुबारा बात में जाके दुबारा मैंने आपको बताया है उसके बात functions inside functions हो गया lexical scope हो गया, block scope versus function scope हो गया, default parameters हो गया parameters हो गया, parameter destructuring हो गया इसका very brief intro to callback function तो इसको मैंने अब भी थोड़ा सा briefly समझाया, बात में दुबारा इसको touch किया मैंने इस topic को, दुबारा इसको detail में समझाया है, तो आप functions returning functions, ये भी मैंने दुबार बताया है बतलब पहले आपको बताया है, फिर closures पढ़ेंगे हम आगे जाके इस course में उसमें इस seat का और भी बहुत ज़्यादा use करेंगे, उके, उसके बाद very important array methods, अब आप सोच रहे होंगे कि अगर यहाँ पर array पढ़ लिया तो यहीं पर कराने चीए थे मैरे को array के methods important, actually जो array के ये वाले methods हैं, इनमें functions की ज़रूद होती है तो इसलिए यहाँ पर पहले functions हैं और फिर very important array methods, इसमें for each हो गया, map हो गया, filter reduce, sort, find every sum, fill method splice method, इस सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे उसके बाद more useful things उसके बाद iterables के बात करेंगे sets, maps, object.assign, optional chaining, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे उसके बात हम बात करेंगे object oriented javascript और prototypal inheritance इस section पर मैंने बहुत बहुत ज़्यादा emphasis किया बहुत प्यार से, बहुत अच्छे से आपको बहुत सब कुछ समझाया है क्योंकि इसमें बहुत लोग confused होते हैं इसको मैंने बहुत अच्छे से समझाया methods के बारे में बताया है this keyword, window object के बारे में बताया है call, apply, bind method लोगों को समझ नहीं आते यह मैंने अच्छे समझाया है उसके बाद मैंने आपको कुछ warnings दिया थाकि आप गलतियां करने से बचो उसके बाद this inside arrow function short syntax for methods उसके बाद factory functions and discuss some memory related problems उसके बाद यह proto क्या होता है, prototype क्या होता है उसके बाद new keyword क्या होता है ओके तो यह सब चीजों के बारे में बात करेंगे for example super keyword क्या होता है class keyword क्या होता है prototype बले inheritance की बात करेंगे हम इसमें, getters, setters की बात करेंगे तो इस section में मैंने बहुत जदा अंफसी किया है और इस section से बहुत सारे interview के questions भी पूछे जाते हैं उसके बाद बात कि how JavaScript works तो यह तो section है ना, इसमें मैंने बहुत detail में diagram बना बना कि आपको समझा है उसके बाद how JavaScript works तो यह भी बहुत important है इसमें हम बात करेंगे global execution context की this की बात करेंगे दुबारा window की बात करेंगे उसके बात यह चीज लिखे हैं मैंने our latent concert hoist street, अब यह कोई sense नहीं बना रही होगी बट यह सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगा उसके बाद function execution context के बाद करेंगे उसके बाद lexical environment के बारें बात करेंगे closures के बारें बात करेंगे closures के कुछ example देखेंगे तो यह मैंने बहुत-बहुत अच्छी तो समझाया آپको diagram बना को उसके बाद dome पे आएम dome tutorial करेंगे उसके बाद उसमें हम HTML CSS के crash course है, 30-60 minute का है, मैं उमीद करूँ थोड़ा सा आपको HTML CSS आता है, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, HTML तो आती है, कम से कम, थोड़ा बहुत, syntax बाथ हो HTML का, उसके बाद यहाँ पे async defer की बात करेंगे, उसके बाद यह सारा DOM की बारे में text notes, इसका diagram बना के दिखा है मैंने आपको, कैसे कैसे काम होता है, कैसे browser काम करता है, और उसके बाद method, create elements, यह सब चीजे, आप देख सकते हैं, यह सब चीजे बताऊंगा मैं, आगे event bubbling बता है, event capturing बता है, event delegation बता है, यह interview में भी पूछते हैं, इस सब चीजे, उसके बाद this keyword insight, event listener callback, तो इस सब चीजे हम cover करेंगे great detail में, पुरा detail में समझेंगे, समझेंगे, और उसके बाद हम बात करेंगे asynchronous JavaScript के बारे में, इसमें भी बहुत ज़्यादा emphasis किया हैंने, इसमें हम बात करेंगे, synchronous programming क्या होता है, synchronous programming क्या होता है, उसके बाद set time out की बात करेंगे, इसको detail में समझेंगे, क्योंकि इस से related questions पूछते हैं, interview में, और लोग इसका answer नहीं दे बाते, तो इसको मैंने बहुत अच्छे से समझाया है, प्यार से, set time out बताया है, callback queue बताया है, set interval बताया है, फिर callbacks in ASync programming, callback help, pyramid of doom, enter to promises, micro task queue, और यहां पर functions, debt returns, promises, promise, promise and set time out, तो खर, ajax, तो इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे, तो actually में इस कोर्स में ये सब कुछा है, उसके बाद हम catch EP के बारे में बात करेंगे, फिर promise, async await की बात करेंगे, ये six modules की बात करेंगे, उसके बाद, उसके बाद congratulations, इतना करने के बाद, आपको JavaScript में कोई परिशानी नहीं आएगी, ये जो मैं भी, syllabus discuss कर रहा हूँ, ये justice नहीं कर रहा, कि इसमें हम कितना कुछ सीखने वाले हैं, कितनी knowledge आपको मिलने वाली है, बट इसमें आपको बहुत-बहुत knowledge मिलने वाली है, और यहाँ पर मैं उसके बाद discuss करूँगा, मैं अब आपको क्या करना चाहिए, बीच में projects मनाएंगे, हम छोटे-छोटे, जिसमें आपके concept को clear करूँगा, मैं इस course का main motive है, कि आपका concept एकदम JavaScript का crystal clear हो, जैक कोई परिशानी ना आपको, JavaScript का कोई भी concept में, तो यह सब syllabus है, तो मैं इसका link description में दे दूँगा, और description में मैं time भी डाल दूँगा, इस time पे यह चीज मैंने पढ़ा रखी है, ओके, यह जो course है, यह तीन parts में आएगा, मतलब यह 23 गंटे का content आपको, तीन वीडियो में मिलेगा, जो पहली वीडियो होगी, मतलब कि यह वली वीडियो करीब 11 गंटे की होगी, इसके बाद यह एक वीडियो आएगे करीब 9-10 गंटे की होगी, और फिर एक और वीडियो आएगे करीब 3-4 गंटे की होगी, तो इस तरह से एक और साएगा, अब बतातो मैं, यह जो सिलेब अचाही पूरे course का है, और इसमें अब बात करने की पहली वीडियो में कहां तक आएगा, पहली वीडियो में मैं पढ़ाऊंगा यहां तक, और प्रोटोटाइपल इन्हेलिटेंस, यहां तक मैं आपको पढ़ाऊंगा पहली वीडियो के अंदर, उसके बाद how JavaScript works, और DOM, यह आएगा second video में, तो how JavaScript works, JavaScript काम कैसे करती है, और DOM, यह second video में आएगा सारा का सारा, और third video में आएगा सारा का सारा, asynchronous JavaScript, आएगो आपको कोई भी confusion नहीं होगी अभी, कि JavaScript का जो course है, वो किस तरह से आएगा, तो पहली वीडियो में क्या आएगा, basics of programming in JavaScript आएगा, array in JavaScript आएगा, उसके बाद objects आएगा, functions आएगा, important array methods आएगा, useful things आएगा, और object oriented programming, protiple narratives आएगा पहली वीडियो के अंदर, मतलब कि जो वीडियो अभी आप देख रहे हैं, उसके अंदर, उसके बाद हैं यह सब चीजे, उसके बाद second video में यह दो चीजे, how JavaScript works and DOM, और उसके बाद आएगा, asynchronous JavaScript third video के अंदर, ओके तो अब इसको पढ़ना start करते हैं, और देखना start करते हैं, और सीखना start करते हैं JavaScript को, please इस वीडियो को like जरूर कर देना, और comment जरूर कर देना, इससे मेरी help मिलेगी मुझे, क्योंकि अगर आप ज़्यादा comments या like करोगे, तो ज़्यादा YouTube इसको recommend करेगा, दूसरे लोगों तक, तो इसलिए मेरा फायद होगा, तो please यह काम कर देना, अब start करते हैं JavaScript को पढ़ना, अब बात करेंगे हम, कि ACMA script क्या है, JavaScript क्या है, ES5, ES6, ES2015, ES2016, यह सब क्या है, यह सब same है या different है, अगर same है, तो इनको different different नामों से क्यों जाना जाता है, और different है, तो क्यों different है, तो इन सब चीजों के बारे में हम बात करेंगे, तो इसकी बात करने से पहले, हम JavaScript की history की बात करेंगे, क्योंकि history की बात करेंगे, तब आपको पता लग जाएगा, कि यह सब के different नाम क्यों है, तो बात करते हैं 1995 से, 1995 में एक बहुती ज़्यादा popular web browser था, Netscape Navigator, उस टाइम का सबसे popular web browser था, तो इसको महसूस हुआ, Netscape Navigator को महसूस हुआ कि, हमारे पास एक ऐसी programming language होनी चीए, simple, जिससे हम websites में interactivity को add कर पाएं, तो Netscape Navigator के लिए काम कर रहे थे, Brandon Aik, इन्होंने किया कि, जावा स्क्रिप्ट को बनाया 1995 में केवल 10 दिनों में, केवल 10 दिनों में इन्होंने जावा स्क्रिप्ट को create किया, और उसके बाद क्या था, उन्होंने जावा स्क्रिप्ट का नाम सबसे पहले था, Mocha, Mocha से नाम change करके इन्होंने कर दिया, LiveScript, बट इसकी इतनी popularity नहीं हो रहे थी, जितनी यह चाह रहे थे, और उस टाइम पे, जब LiveScript आई थी, उस टाइम पे एक बहुत ही popular language थी, Java, तो LiveScript वलों ने सोचा, कि हम कुछ ऐसा करते हैं, कि LiveScript की marketing करते हैं, कि इसकी popularity और बढ़े, तो इन्होंने क्या किया, Java पहले ही popular थी, इन्होंने क्या क्या, LiveScript का नाम, चेंज करके, JavaScript कर दिया, बट, LiveScript का नाम, चेंज हो के, JavaScript कर दिया, बट, Java और JavaScript, दोनों, completely different programming languages हैं, इनका आपस में, कोई लेना देना नहीं है, उसके बाद, Internet Explorer भी उस तेंपे, बहुत ही ज़ादा famous था, 1996 में, Internet Explorer को ऐसा फिल हुआ, कि यार, Netscape Navigator, बहुत ही ज़ादा popular हो रहा है, JavaScript के कारण, हमें भी कुछ ऐसा करना चीए, इन्होंने क्या किया, इन्होंने, JavaScript उठाई, उसके कुछ features को भी किये, और कुछ features, अपने नई implement किये, और एक नई programming language निकाल दी, जिसका नाम रख दिया, उन्होंने, Jscript, तो Microsoft के पास, अब Jscript हो गई, मलग कि Internet Explorer के पास, और Netscape Navigator के पास क्या हो गई, JavaScript हो गई, तो उस टाइम पे, 1996 में, दो programming language हो चुकी थी, एक थी JavaScript, और एक थी Jscript, अब यहाँ पे क्या था, हम जैसे लोगों के लिए, काफी परिशानी थी, परिशानी यह थी, कि अगर मैं JavaScript यूज करूँ, तो मेरी website, Netscape Navigator में अची दिखेगी, अगर मैं Jscript यूज करूँ, तो मेरी website, Internet Explorer में अची दिखेगी, और उस टाइम पे, लोगों ने लिखना भी शुरू कर दिया था, कि this site best viewed with Netscape Navigator, या फिर लिखना शुरू कर दिया था, best viewed with Internet Explorer, तो इससे क्या था, इससे बहुत problem थी, तो इससे मेरे पास इतना budget नहीं है, कि मैं दो-दो web browsers के लिए, अपने websites बनवाओ, फिर JavaScript को लेके गई, ACMA के पास, ACMA इक international organization है, जो कि standardized करते है, different technologies को, ACMA decide करते हैं, कि कोई technology इस तरह से behave करेगी, इस तरह से काम करेगी, इस तरह से इसको behave करना चाहिए, इस तरह से इसको काम करना चाहिए, for example, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ACMA standardization technologies, आप देख सकते हैं, ACMA script, programming languages, acoustic, dart, information storage, तो इन सब technologies पर नोने काम किया, इनको standardized किया है, मतलब, तो JavaScript को लेकिए, ACMA के पास, ACMA ने कहा, ठीक है, हम decide करेंगे, कि कोई scripting language, जो browser में काम करेगी, कैसा behave करेगी, उसमें क्या-क्या features होने चाहिए, क्या-क्या functionality होने चाहिए, और सभी browser को, वो ही चीज implement करनी होगी, जो हम decide करेंगे, तो ACMA ने यह कहा, तो मतलब, एक standard बन गया, मतलब, यह मैं इसको open करता हूँ, ACMA script open करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिख हो है, ACMA 262, तो यह है एक document, 262, document number 262, इस document में उन्हें specify किया है, कोई भी scripting language, जो browser में काम करेगी, किस तरह से behave करना चाहिए उसको, क्या features होंगे उसके पास, और सभी browser को, वो ही implement करना होगा, तो आप देख सकते हैं, यह ACMA script की official documentation है, मतलब, अगर आपने कल को अपना browser launch किया, आप कहते हो, मेरे को इसमें JavaScript implement करनी है, या फिर आप कहते हो, कि मुझे एक खुद की JavaScript जैसी programming language बनानी है, तो आपको पहले यह documentation बढ़नी पड़ेगी, सारी की सारी, ऐसे सेम rule follow होने चीए, ऐसे वो behave करने चीए, समझ रहे हो, तो यह है ACMA, ACMA ने decide किया है, कि JavaScript कैसे behave करेगी, कैसे काम करेगी, इसको यह JavaScript भी बोल सकते थे, बट इन्होंने ACMA script इसलिए बोला, क्योंकि JavaScript पर trademark Oracle के पास था, इसलिए इन्होंने इसको ACMA script बोल दिया, चीज सेम है, चाहिए आप JavaScript बोलो, चाहिए आप ACMA script बोलो, ACMA ने क्या किया था, ACMA ने इसको standardized किया था, कि JavaScript ऐसी होगी, पहले क्या था, इसलिए यहाँ पर ACMA ने इसको standardized कर दिया, यह document number 262, और यहाँ पर देख सकते हैं, सारे की सारे यहाँ पर ACMA script की, यहाँ पर specification लिखी हुई है, फिर क्या हुआ, 1997 में ES1 आया, ACMA script ने अपना ES1 निकाला, ES मतलब ACMA script, ES1, तो ACMA script की first specification आई, और ACMA ने कहा, कि हर एक browser को अभी यही implement करनी है, मलें कि same programming होगी हर एक browser के लिए, तो इसलिए लोगों को काफी benefit हुआ, ऐसी ES1 आया, फिर ES2 आया, 3 आया, 4 आया, फिर आया ES5, ES5 अब है 2009 में, और यह JavaScript में क्या था, JavaScript में काफी सारे नई features आया ES5 में, लोगों को बहुत पसंद आने लगी JavaScript, ES5 के आने के बाद, 2009 में जो JavaScript आयी थी, तो उसमें लोगों को बहुत पसंद आयी, और लोगों ने काफी ज़ला यूज़ करना शुरू गया JavaScript को, 2009 के बाद, ES5 के बाद, 2009 के बाद, डिरेक्ट जो अगला feature है वो आया 2015 में, और 2015 में बहुत कुछ हुआ, 2015 में जो JavaScript आयी थी, उसको बोलते है ES6, और 2015, JavaScript की history में सबसे बड़ा update था, 2015 में जब JavaScript आयी थी, बहुत सारे अपने अंदर नए-नए updates लेके आयी थी, और उसके बाद, जोटरन JavaScript बोलते हैं, और बहुत सारे चीज़ जोई 2015 में, एक ECMA के पास एक community है, TC39, TC39 का मतलब technical community 39, तो इस community के लोग decide करते हैं, कि JavaScript में क्या feature आयेगा, क्या feature नहीं आयेगा, तो इस community ने decide कि अब, हम JavaScript का हर साल annual release करेंगे, अभी क्या हो रहा था, पहले JavaScript है 2009 में, 2009 के बाद आई 2015 में, तो उन्होंने का, कि हम हर साल 6 meeting करेंगे, हर 2 महिने में एक meeting, और decide करेंगे, कि JavaScript में कौन से नहीं features आने चीएं, और कौन से नहीं आने चीएं, तो इसी लिए, 2015 में जब JavaScript आई, तो उसका official नाम हट गया, ES1, ES2 नहीं बोलते तब से लोग, तब से जो official नाम है, वो यह है, ES2015, ES2016, ताकि लोगों को पता रहे, कि अब इस साल यह update आई है, इस साल यह update आई है, क्योंकि उन्होंने यह decide कर लिया था, कि हर साल इसका annual release होगा, और JavaScript में, किसी भी features को आने के लिए, उसको चार stages से गुजरना पड़ता है, आप देख सकते हैं, चार stages से गुजरना पड़ता है, और इन stages में देखा जाता है, कि यह feature क्या problem solve कर रहे हैं, कोई problem create तो नहीं कर रहे हैं, इस feature के आने से क्या changes होंगे, तो जो पुराने legacy code है, उसमें कुछ परिशानी तो नहीं होगी, तो यह सब चीजे, हम देखी जाती है, प्रोपोजल्स में, चार phases होते हैं, इनसे गुजरना पड़ता है, किसी भी feature को, officially JavaScript में आने के लिए, तो लोग ES5, ES6, ES7 भी बोलते हैं, और यहाँ पर एक और चीज में आपको बताना चाहूँगा, तो JavaScript है ना, वो backward compatible है, backward compatible का मतलब क्या है, जो feature JavaScript में, आज से 20 साल पहले आया था, वो feature JavaScript में आज भी काम करेगा, आप अगर वो code आज लिखेंगे, तो आज भी काम करेगा, बट JavaScript forward compatible नहीं है, forward compatible का मतलब क्या है, for example, मैंने कोई feature आज लौँच किया, और कोई इनसान, यूस कर रहा है अब 15 साल पुराना ब्राउजर, उसने अपना ब्राउजर अपडेटिन नहीं किया, क्या उसके ब्राउजर में एक code चलेगा, नहीं चलेगा, अपना ब्राउजर साथ के साथ अपडेट करना चाहिए, नहीं features के लिए, तो इसके लिए एक solution है हमारे पास, हमारे पास कहीं tools है, Babel हो गया, ऐसे-ऐसे tool है, Babel है एक tool, तो इस Babel से क्या करते हैं, वो अपने code को transfile कर देते हैं, मतलब हम modern code लिखते हैं, मतलब कि modern code किसको बोलते हैं, modern javascript बोलते हैं कुछ लोग, modern javascript 2015 में javascript है थी ना, जो ES6 है, बस तब से लोग javascript को modern बोलते हैं, ES2015 को लोग बोलते हैं modern javascript, तो लोग modern javascript का code लिखते हैं, बिना चिंता किये, कि पुराने browsers में चलेगा या नहीं चलेगा चिंता क्यों नहीं करते क्योंकि Bevel क्या करता है Transpile कर देता है आपके ES6 वले code को ES5 में वो Transpile कर देता है ताकि वो पुराने browsers को भी support करें और पुराने browsers में भी वो चल जाए तो इसलिए हमें कोई चिंता लेने की ज़रुवत नहीं होती हम अपना अराम से modern JavaScript का code लिखते हैं और हमें लिखना भी चीए अच्छी practice अच्छे features आ रहे हैं अच्छी चीज़े आ रहे हैं हमें use भी करनी चीए और हमें चिंता करने की भी ज़रुवत नहीं है और हम डाउनलोड करेंगे VS Code को VS Code एक text editor है और यह best text editor है web development के लिए तो आपको Google पे simple search करना है VS Code और यहाँ पे आपको पहला ही link मिलेगा उस पे click करना है आपको कुछ ऐसी website देखने को मिलेगी ओके हो सकता थोड़ी सी change हो जब आप यह video देख रहे हो तो क्या करना है download for windows जो भी आपको operating system होगा उसके coding आप download कर सकते है Mac के लिए Linux के लिए या विंडोस के लिए तो मैं यहाँ पे windows यूज कर रहा हूँ तो यहाँ पे windows के लिए download कर लोगा तो यहाँ पे download होना start हो चुका है तो download complete हो चुका है अब मैं इसको क्या करूँगा install करूँगा इसको install करता हूँ मैं run, run पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे देखिए यहाँ पे अगर आप desktop icon create करना चाहते हैं तो इस button पे आप click कर सकते हैं उसके बाद add open with code action to windows explorer file context menu इस पे मैं click करूँगा उसके बाद add open with code action to windows explorer directory context menu इस पे भी click करूँगा और इस पे भी click करूँगा सब चीजों पे मैं click कर दूँगा उसके बाद next पे click करूँगा install पे click करूँगा अब यह install हो चुका है अभी यहाँ पे लिखा रहा है launch visual studio code तो मैं इसको launch अभी कर सकता हूँ यह इसको अभी launch नहीं करता हूँ मैं इसको भी finish simple finish कर देता हूँ तो मैं आपको VS code दिखाई देता हूँ open करके तो अब VS code को open करेंगे तो कुछ इस तरह से देखेगा आपको VS code तो यहाँ पे मुझे करना क्या है यहाँ पे मैं open folder करूँगा open folder और यहाँ पे मैं क्या करूँगा desktop है ना जो मेरा for example मैं desktop एक नया folder create कर लूँगा new folder और उसका नाम रख दूँगा for example मैं java script javascript learning मैंने उसका नाम रख दिया और मैं करूँगा इस folder को select करके open कर लूँगा तो वह वहला folder मेरा खुल चुका है अब मैं यहाँ पे अगर मैं थोड़ा zoom करके दिखा हूँ आपको आई होब आपको दिख रहा होगा यहाँ पे इस plus button पे क्लिक करके मैं नई file create कर सकता हूँ for example मैंने file create करनी है यहाँ पे index.html और एक और file create करनी है मैंने यहाँ पे for example file 1.js तो इस तरह से मैं दो file create कर ले इस folder के अंदर अगर मैं इस folder दिखा हूँ आपको तो आप देख सकते हैं इस दोनों files create हो चुकी है अब मुझे करना का है यहाँ पे इसको थोड़ा overview दे दे तो मैं आपको vs code का यहाँ पे file पर जा कि आप preferences change कर सकते हैं अगर आप चाहे तो settings change कर सकते हैं यहाँ पे font size for example मुझे font size बढ़ा कर 24 करना तक यह आप अच्छे से दिखे तो यह सब settings आप change कर सकते हैं और यहाँ पे preferences में जा कि आप यहाँ पे color theme भी change कर सकते हैं यहाँ पर अलग-लग color themes हैं, ओके, यहाँ पर खुद की choice है, कि आप कौन सी use करना चाहते हैं, आप और install भी कर सकते हैं, additional color themes, install कर सकते हैं, यहाँ पर जाके, ओके, और personally, जो मैं use करता हूँ, theme, जो मेरी favorite theme है, वो मैं बता देता हूँ आपको, मुझे करना क्या है, और यहाँ पर मुझे, यहाँ पर जाना, extensions में जाना है, और यहाँ पर मुझे search करना है, live server, क्या search करना है, live server, यहाँ पर live server extension, हमें चाही होगी, तो यहाँ पर मैंने already install कर रखिया है, आप यहाँ पर install कर सकते हैं, live server को, तो इससे क्या होगा इससे आपको page बार बार refresh नहीं करना पड़ेगा तो यह extension आपको download करनी है और इसके लावा किसी extension की ज़रूरत नहीं है आपको तो यह हो गया तो इतना काम सही है अब यहाँ पे बात करते हैं कि आप अपने program को run कैसे करेंगे यहाँ पे index और HTML है यहाँ पे आपको करना कहा है मैं बता देता हूँ यहाँ पे exclamation और tap press करना है यहाँ पे यहाँ पे HTML का template आ जाएगा यहाँ पे body जहाँ खतम हो रही है उसके उपर आपने यहाँ पे script tag लिखना है तो यहाँ पे src लिख देना है src equals to और यहाँ पे लिखने है अपनी file का नाम क्या file है file1.js तो यहाँ पे file1.js इतना बिल्कुल सही है इतना होने के बाद अब यहाँ पे क्या है यहाँ पे गलत है इसका ना file1.js अब इतना सही है अब मैं इसको live server के साथ open कर सकता हूँ तो यह रहा तो यह मेरा browser है तो मैं क्या कर सकता हूँ right click करता हूँ और open with live server करता हूँ क्योंगे मैंने live server extension डाल लिए इसमें अभी ठीक है ना अब यहाँ पे हो गया अब यहाँ पे ना मेरे को console open करना है console open करने के लिए मैं क्या करूँगा यहाँ पे click करूँगा और यहाँ पे click करने के बाद मैं settings में जा सकता हूँ और यहाँ more tools में जा सकता हूँ more tools में जा के developer tools में जा सकता हूँ तो यहाँ पे जा के मैं उपर console पे click कर सकता हूँ तो इसको मैं refresh करता हूँ तो बिल्गुल सही है तो इस तरह से मैं console पर पोच सकता हूँ या फिर इसका एक shortcut है Ctrl, Shift और J प्रेस कर सकता हूँ मैं direct console open हो जाएगा Ctrl, Shift और J प्रेस करके console open हो जाएगा यहाँ पर console आपको side में भी दिख सकता है आप नीचे भी कर सकता है यहाँ पर जाके setting में जाके और side भी कर सकते है और चाहे तो आप इसको अलग से भी separate कर सकते हैं इस console को समझे तो मैं अलग से separate कर लेता हूँ या फिर अभी separate नहीं करते हैं भी इसको यही पर रहने देता हूँ यहाँ पर click करके यहाँ पर मैं क्या काम कर सकता हूँ तो इसको डाक कर लेता हूं क्योंकि मेरे को डाक थीम पसंद है तो इसको मेरे को रिलोड करना पड़ेगा तो रिलोड कर लेता हूं और डाक थीम हो चुकी है और यहां पर आप Chrome के वैब स्टोर में जाके अलग-अलग थीम्स भी ढाल सकते हैं इसमें बट उसकी रिक्वारिम बैसको अलग कर लेता हूँ एलग कर लेता हूँ इसको minimize कर लेता हूँ अलग करके मैं इसको sideways करता हूँ हमेशा उसके बाद क्या करना है जो file1.js आपने index.html के साथ j o index.html है इसके साथ file1.js को link कर लिया तो link आपने देख लिया कैसे करना है बोडी के ऊपर ही लिंक करना है ऊपर मत लिंक करना अभी बताता हूँ क्यों और यहाँ पर file12js है न यहाँ पर चोटा सा पहला प्रोग्राम लिखता हूँ मैं console.log यहाँ पर hello world यहाँ पर इसको semicolon लगाता हूँ तो यहाँ पर यह क्या code है अभी मैंने नहीं बताया आपको बताऊँगा भी आपको यह सिरफ यह देख रहे है कि हमारा setup चल रहा है या नहीं चल रहा save करते हूँ इसको ctrl s press करके save कर सकते हैं आप यहाँ पर hello world प्रिंट हो रहा है तो बिल्कुल सही काम कर रहा है और मैंने अभी आपको कहा इस file को आपने नीचे नीचे ही link करना उपर नहीं लिंक करना अगर आप उपर link करेंगे यहाँ पर लिंक करेंगे तो यहाँ पर एक चीज़ जूरूर लिखना यहाँ पर d e f e r defer लिखना तो defer क्या होता है इसके बारे में बाद में चर्चा करेंगे बट अभी के लिए मैं इसको नीचे ही link कर देता हूं क्योंकि नीचे ही link करना सही है अभी आपके लिए तो इस तरह से काम होगा अब मैं एक index file बनाओंगा और multiple files बना सकता हूं यहाँ पर और यहाँ पर मेरा यह तो side में open रहे गई और इसको इस side में open कर लेता हू for example मेरे को एक और फाइल करने है तो एक और फाइल कर लेता हूं file2.js file2.js मैंने link कर ली और उसके बाद for example file2.js का मेरे को port चलाना है तो for example console.log यहाँ पे strings में hello world 2 for example और यहाँ पे मुझे इस code को चलाना है तो मुझे क्या करना होगा index.html के साथ link करना होगा file2.js को file2.js लिं कोडिंग स्टार्ट कर सकते हैं अब हम बनाएंगे अपना पहला प्रोग्राम पहले प्रोग्राम में हम simply क्या करेंगे यह मेरा console open है right side में मैं इस console पे print कराऊंगा hello world तो यह मेरा प्रोग्राम होगा यहाँ पर मेरे पास file1.js और इस file को मैंने link क्या हूए अपने index.html के setup है ओके तो अब मुझे क्या करना है अब print करवाना है hello world अपने console पे तो कैसे प्रिंट करवाना है वो देखते हैं देखे अगर आप console.log उसके बाद मैं parenthesis लगांगा इन brackets को parenthesis बोलते हैं इसके बाद मैं इसके अंदर double quotes लगांगा यहाँ पे hello world ओके और इसके बाद मैं क्य quotes लिखे यहाँ पर शंगल लिख सकते थे ऑके फौर एक्जांपल यहाँ पर मैंने single quote लिख दिया यहाँ पर सिंगल कोट से भी अपना काम कर सकते थे अब आपकी मरजी है चाहे तो आप double quotes यूज़ कीजिए चाहे आप single quotes use कीजिए अब यहाँ पर एक और तरह के कोट मैं य normally हम यूज़ करते हैं single quotes या फिर double quotes और यह back ticks हम यूज़ करते हैं string templates में string template क्या होता है थोड़ी देरे में बात करेंगे string templates के बारे में भी बट अभी मैं क्या करता हूँ इसको change करके करते हूँ double quotes में ओके तो आप कुछ इस तरह से hello world print कर सकते हैं यहाँ भी semicolon optional है अब semicolon हटा के अगर अपने program को save करेंगे तो भी बिल्कुल सही काम करेंगा but semicolon लगाना चाहिए अच्छी practice माने जाती है तो यहाँ पर मैंने semicolon लगा दिया ओके और यहाँ पर मैंने फाइल का नाम रखा है 01.js आप अपनी फाइल का कुछ meaningful नाम रखना यहाँ पर मैंने छोटा नाम इसलिए रखा है क्योंकि यहाँ पर जो input थी ना कई बार input बिल्कुल इसके साथ आ जाते थी तो आपको देखने में problem ना हो इसलिए मैंने यहाँ पर इस file के छोटे नाम रखे हैं बट आप meaningful नाम ही रखना ओके अब बात करते हैं comments की देखिए हमें अपने code में कुछ ऐसा लिखना होता है जो अपनी समझ के लिखना होता है हम नहीं चाहते कि जावस्क्रिप्ट इंजिन उसको execute करें ठीक है जावस्क्रिप्ट इंजिन क्या कर रहे है अभी इस line को execute कर रह हा रहा है तो हम कुछ lines ऐसी लिखना चाहते है अपने program में जो हम चाहते है जावस्क्रिप्ट इंजन execute ना करें उसको रन ना करें तो उसके लिखते है console.log करके रहा है ठीक है तो मैं लिखता हूँ यहापे तो यहापे लिख सकता हूँ मैं console.log can print something on console तो मैंने line लिखी अग ना करें तो उसके लिए हम क्या लिखते हैं यहापे comments लिखते हैं तो comments कैसे लिखते हैं अपनी line को start करने से पहले 2 forward slash लगा दीजिए तो यह हो गया comment ओके और comment करने का एक shortcut भी है वो मैं बता देता हूँ आपको for example अपनी line में आप यहापे end में कहीं पे भी है आपको करना क control और forward slash press करना है और control और forward slash press करने के बाद मैं इस file को save करता हूँ तो यहाँ पर comment ओट हो चुका है और अब कोई error नहीं आ रही और example मुझे इस line को भी comment out करना है तो मैं क्या करूंगा control forward slash press करूंगा और save करूंगा इस file को तो यह line भी हट चुकी है अब मैं इसको uncomment करने के ल बनाया पहला प्रोग्राम हमने कहीं चीज़े सीखी आप यहाँ पर double course कर सकते हैं single course कर सकते हैं semi colon optional है यहाँ और यहाँ पर comments किस तरह से करते हैं ओके आगे आपको समझ आयोगा पहला program हमने कैसे बनाया अब बात करते हैं दूसरे program की देखे हम अब बात करेंगे variables के बारे म मैं आपको आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं अगर आप खुद के notes बनाना चाहते हैं इनको पढ़के या खुद से practice करना चाहते हैं तो उस वो भी सही है ओके तो यहाँ पे आप देखिए variables क्या होते हैं देखिए यहाँ भी variables क्या होते हैं variables can store some information हमारे ले कुछ information store कर सकते ह हैं और बाद में उस information को हम use भी कर सकते हैं चेंज भी कर सकते हैं जो बिल्कुल नए है मुझे बाते हुने समझते हैं मैंने क्या बोला मैं आपको बताता हूं for example आपने user का नाम store करना है तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे वार लिखूंगा वार मतलब वार हम बनाते हैं वार आप कुछ भी नाम रख सकते हैं एक है for example मैंने वारियेबल का नाम रख दिया परस्त ने उसके बाद एक्वल्स तो उस वारियेबल में क्या वैल्यू असाइन करनी है एक है फूर इग्जांपल मुझे उसमें क्या असाइन करना है स्ट्रिंग असाइन करना है देखे यह है हैं नरो इस परिक हम करें नाम हो यहाँ देखे हैं हमने उसके लिए उसके लिए हम यहां पर यहँर सकते हैं इस यहाँ हार्शित ही होगा हर्शित हो यहाँ पर साडम हो ह् first name variable को declare करने के लिए हमने क्या लिका वार keyword यह keyword होते हैं जो programming language पहले से define होते हैं उनको keywords बोलते हैं ओके तो variable हमारा बन गया ओके तो इस variable ने क्या information store की मेरा नाम store किया ठीक है तो information store की ओके उसके बाद मैंने लिखा है we can use that information later तो इस information को हम use कैसे कर सकते हैं ओके for example यहां पर मैं console.log करता हूँ और यहां पर मुझे करना क्या है यहां पर सबसे पहले मैं क्या कर रहा था यहां पर string directly string print कर रहा था मतलब directly text print कर रहा था अब मुझे करना क्या है मुझे direct text नहीं print करना मुझे यह जो variable है इसकी value प्रिंट करनी है तो मैं यहाँ पर directly क्या करूँगा इस variable को यहाँ पर लिख दूँगा इससे क्या होगा console.log में क्या होगा जो इस variable की value है हरशित वो प्रिंट हो जाएगी यहाँ पर ओके तो अभी यहाँ पर program run नहीं करेगा क्यों नहीं run करेगा क्योंकि जो index.sml file ना उसके साथ 01.js अभी लिंक है तो मैं इसको 0 या फिर मैं क्या करता हूँ उपर लियन को comment.out कर देता हूँ और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ 02.js के साथ इसको link कर देता हूँ तो यहाँ पर बिल्कुल सहीए अब ओके तो यहाँ पर यहाँ पर हर्शित प्रिंट हो चुका है आप देख सकते हैं हमने क्या किया वैरिएबल को डिकलेर किया उसके बाद वैरिएबल को हमने यूज किया काफ़े ऩब ता ओके अब यहाँ पर देंगें अब यहाँ पर इंगे तो यहाँ इस करूंगा कि अंभीया होते हैं मतलब यहाँ पर चैंज नीं कर सकते स्चाрип यहां पर लिखना है अब मैसं में अपने वारी बड़े होंगये वेरियोल क्या होता है उनकी value हम change कर सकते हैं अब ये variable है मतलब कि इसकी value हम vary कर सकते हैं तब इसको variable बोढ़ रहे हैं अब इस value को change करते हैं first name में अभी हरशीत है इसकी value को हम change कर देते हैं तो हम change करने के लिए क्या करेंगे अब हमें फिर से वार लिखने की जूरूत नहीं है वार हम तब लिखते हैं जब variable declare करना है तब हम वार लिखते हैं अब वार लिखने की जूरूत नहीं है variable मेरा declare हो गया अब मैं normal क्या करूँगा first name मतलब जो first name नाम का variable है भाई उसमें नई value assign करनी है तो नई value sign करने का मतलब नई value store करनी है for example मुझे नई value store करनी है मोहित तो इससे क्या होगा इससे जो variable की value है वो change हो जाएगी पहले हर्शित थी फिर अब हो जाएगी मोहित अब मैं इसको save करता हूँ अब इभी हर्शित प्रिंट हो रहा है इसा क्यों हो रहा है क्योंकि जब मैंने print किया जब मैंने first name प्रिंट किया उस time इस variable की value हर्शित थी तो हर्शित print हुई है अब variable की value change करने के बाद मैं इसको फिर से print करूँगा मैं इसको क्या करूँगा फिर से print करूँगा और देखते हैं तो आप यहां पर देखना पहले value थी हर्शित हमने प्रिंट की फिर value चेंज कर दे मोहित कर दे उसके बाद हमने क्या गया फिर से first name की value print की और यहां पर value print हो गई मोहित ऑप कहा था कि दुबारा वार लिखने तो क्या होता दो variable अलग-अलग बन गए देखिए अब यहाँ पर दो अलग-अलग variable बन गए पहले क्या हो रहा था पहले variable एक बनाए हमने और बाद में उसकी value को change कर दिया अब बाद में क्या और जब दो बार वार लिखूंगा तो भी कुछ नहीं होगा तो बस दो बार variable declare हो जाएगा ओके तो confused होने की जरूरत नहीं है तो यहाँ पर ऐसे काम हो रहा हमारा ठीक है ओके अब यहाँ पर यह हो गया वार हमने वार से अपना variable बनाया अब यहाँ पर ना अगर जावस्क्रिप्ट में कहा अब मैं वार हटा दूँ वार मैंने हटा दिया ठीक है अब मैं सेफ करता हूँ तो यहाँ पर variable मेरा फिर भी बन रहा है बिना वार लिखे और यह क्या कर सकता है यह यह problem create कर सकता है हमारे लिए वो कैसे कर सकता है देखे और example आपने एक variable मनाया हर्शित नाम का आप चाहते हैं कि आप इस variable की value change करें हर्शित की जगा मुहित कर दें और आपने गलती से गल यहां पर हर्शित प्रिंट होगा ठीक है और यहां पर भी यहां पर मुहित प्रिंट होगा बट ऐसा नहीं है यहां पर दो बार हर्शित प्रिंट हुआ दो बार हर्शित क्यों प्रिंट हुआ क्योंकि यह अलग variable बन चुका है अब और यह अलग variable बन चुका है ठीक है name जिस चोटे एनोला अगर मैं print करूंगा तो यहां पर मोहिच print होगा अब दो variable अलग-अलग बन गए ओके अब इस problem को हम solve कर सकते थे solve कैसे कर सकते थे वो देखते हैं वो हम solve इस तरह से कर सकते थे कि अगर हम javascript को कहें भाई अगर मैं यहां बेवार ना लिखूं तो variable नहीं बनाना ठीक है तो javascript ना हमें चूट दे रही है काफी तो हमने चाहते हैं हमें इतनी चूट मिले ठीक है तो इसके लिए ना जो developer लोग क्या करते हैं यहां भी हम बहुत ज़्यादा यूज देखेंगे हम ठीक है इसके लिए हम जैसे हम बढ़ते जाएंगे इस वीडियो में इसका और भी यूज देखते जाएंगे ठीक है अब मैं क्या करता हूँ इसको सेफ करता हूँ अब यहां पर आ गया यहां पर एरर क्या रहा देखिए अंकोट रेफरेंस एरर फस्स नेम इस नो अब अब यहां पर क्या होगा अब यहां पर एक और रहा गया यहां पर हर्शित प्रिंट हो गया ओके एक और रहा गया यहां पर फिर से लिखा रहा रहा है फरस्स नेम इस नो पहले हर्शित था फिर मोहित हो गया ओके तो यह था वेरीयबल ओके अब बात करते हैं rules for naming variable अपने वेरीयबल नाम रखना है for example When you first name नाम रखा तो इस नामको कैसे चैंज करना है आप्ञा क्या-क्या नाम रख सकते हैं आप तो उसके बारे में बात करते आहे हैं तो पहले में को आगा गडिया है तो यहां पर मैं नीचे अपनी 03 3 file को यहां पर link कर देता हूं ठीक है तो यहां पर मैं इसको यहां पर open कर लेता हूं अब यहां पर variables के कुछ नाम रखना है तो नाम रखने के कुछ rules हैं यह नहीं आपने कुछ भी नाम रख दिया उसके कुछ rules हैं उसी के करके दिखा देता हूं वार अगर आपने ऐसा वर्येबल रखा आफ जैसे यहां पर लिख रहे से आप इसे आप इनमब्रूस안 कर सकते हैं थी हमफी आपर आ जाएगा यहां पर इंवाल इंवैलिड और ठोकन अर्र कहा पर यह नंबर ओ Carolina for example, यहां भी मैंने लिख है, अगर आप value1 नाम का variable मनाएंगे, तो valid है, वो सही काम करेगा, तो यहां पर बिल्कुल सही काम कर रहा है, आप इसको console.log करवा सकते हैं, तो console.log, value1, यहां पर मैंने क्या किया, value1 नाम के variable में क्या डाला है, मैंने 10 डाला, ठीक है, 10 डाला, और, यहां पर यह 10 है, ठीक है, आप plus minus भी कर सकते हैं, for example, 10 के साथ आपने plus करना है 10, तो यहां पर example, आपने divide करना है 10 को 2 से, तो यहां पर 2 से divide करके 5 हो जाएगा, okay, for example, आपने क्या करना है, यहां पर value रख लेता हूं 2, ठीक है, value1 है 2, आपने 2 की power 3 निकालने है, बल्लिब की 2 का cube निकालना है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, value, उसके बाद multiply, multiply, 2 multiply, तो इससे क्या होगा power निकलेगे किसी भी चीज़ की, जैसे 2 की power 2, 4, ठीक है, उसके बाद यहां पर आप 2 की power 3 लिखेंगे, तो क्या होगा, 8 आजाएगा, okay, तो ऐसा कर सकते है, for example, आपने किसी का square root निकालने है, तो square root निकालने के लिए power क्या होती है, 0.5, root होता है ना वो, तो 0.5, तो 2 का square root आगया, 1.414, ठीक है, और ऐसा काम आप कर सकते हैं, तो यह था कि अगर आपके variable में कुछ numbers हैं तो आप उसके साथ plus minus यह सब काम कर सकते हैं, तो यह चोटा सा interlude था हमारे लिए, तो बात करते हैं बागे, तो variable था, ऐसे बना लिए, अब बात करते हैं, you can use only underscore or our dollar symbol, मतलब ज में, या फिर आप dollar user कर सकते हैं, उसके लावार आपको रही सिंबल यूज़ निकर सकते हैं, and हो गया, asterisk हो गया, ठीक है, फौर एक्जामपल आपको variable के नाम के बिच में and यूज़ कर लूँ नेम यहां पे वैलिड है ठीक है यहां पर underscore first name तो यह भी वैलिड है ठीक है तो मैं आपको बना के दिखा देता हूं ताकि आपको यकीन हो जाए मेरी बात पे लोगे underscore first name equals to यहां पर मैंने लिख दिया हरश्र फॉर एक्जामपल यहां पर कोई error निया है मतलब की variable बन गया तो यह वैलिड आसब मैं इसको उठा देता हूँ ऐसे आप कुछ इस तरह का वैरियबल बना सकते हैं आप इसके बाद मैं console.log करता हूँ first dollar name को आप देखना यहां पर मोहित प्रिंट हो गया तो आप dollar यूज कर सकते हैं और यहां पर इसको मैं starting में भी यूज कर सकता हूँ doesn't matter okay तो sorry यहां पे इसको यहां पे कुछ इस तरह से यूज करना पड़ेगा तो यहां पर मोहित हो प्रिंट हो रहा हूँ तो जिस तरह से आप कर सकते हैं you cannot use spaces एप space नoups कर सकते for example ओち इसे क्या होता है कई बार रीट करने में प्रोबल्म आती है तो फोड़ी रीट करने में प्रोबल्म आती है क्या कर सकते हैं first underscore name कर सकते हैं तो यह ठीक है अगर हम underscore लिखके कुछ word लिखते हैं तो इसको बोलते है snake case writing जब भी समय हम किसी शब्दो के बीच में underscore लगाते हैं उसको बोलते है snake case writing ओकी और या फिर आप क्या कर सकते हैं या फिर आप क्या कर सकते हैं, for example मैं उपर वी लाइन को comment out कर देता हूं पूरी लाइन को और नीचे मैं क्या करता हूं इसको first and capital name इसको कुछ ऐसा भी कर सकते हैं इसको बोलते हैं camel case writing इसको बोलते है camel case writing ओके तो बिल्गुल सही है यह variable का नाम बे बिल्गुल ठीक है अब बात करते हैं convention की rule है जो आपको follow करने ही करने है आप rule के साथ shared shot नहीं कर सकते हैं convention मतलब कुछ चीज़े जो आपको अगर आप follow को रगे तो अच्छी है देखिए हैं जाओ script में जब आप variable का नाम को किसी variable को नाम देंगे तो आपको छोटे letter से start करना है small letter से start करना है देखिए जैसे f से f छोटा था वी चोटा था तो आप बड़े से भी कर सकते थे कोई error नहीं आएगा जैसे हमने चोटे के लिए जो रूल है बड़े के लिए भी रूल है बड़े letters भी use कर सकते हैं capital letters भी उसकर सकते हैं बट आपको small letters ही use करने है स्टार्ट से start करना है अब कहीं भी किसी का source code उठा के देखोगे किसी का और का code उठा के देखोगे तो variable का नाम है small letter से start होता है थोड़ी देर में हम बात करेंगे, इसी वीडियो में बार में बात करेंगे, हम classes के बारे में, classes का नाम हम बड़े से start करते हैं, otherwise हम small से start करते हैं, तो tension नहीं लेनी, small से start करने हैं बस, उसके बाद यहाँ पर use करने है camel case, जावा स्क्रिप्ट में किसी कभी आप source code उठा के देखने को मिलेगा, ठीक है, तो जावा स्क्रिप्ट में कुछ इस तरह से हम variable के नाम लिखते हैं, convention है, rule नहीं है, आप ये भी follow कर सकते हैं, ये भी follow कर सकते हैं, doesn't matter, जो strictly python background से हैं, वो कई बार इस convention को follow करते हैं, underscore use करते हैं, तो कुछ इसको ही use करते हैं, तो ये आपकी मर हम बात करेंगे, let keyword के बारे में, हम let use करके भी variable बना सकते हैं, अब ये तक हमने क्या देखा, हमने देखा var use करके variable बना सकते हैं, for example, var first name equals to, यहां पर हरशित, तो कुछ इस तरह से variable बना सकते हैं, और console.log करके मैं first name को print कर सकता हूं, कुछ इस तरह से, उससे बहले मुझे कर तो यहां पर हरशित आ रहा है, कोई problem नहीं है, बिल्कुल सही है, okay, अब var की जगा मैं let use कर सकता हूं, okay, अब var की जगा मैं let use कर सकता हूं, तो same result आ रहा है, same output आ रही है, अब आप सोचोंगे बाई, दोनों में difference कहा, देखिए, और क्या use करना चाहिए, तो मैं आपको कहू कुछ पर विश्वास रखी है, और मैं आपको कहा रहा हूं, कि अगर आपको variable बनाना है, तो आप क्या use कीजिए, let use कीजिए, और यहसन यह है कि war बेकार है, ठीक है, war बेकार है, बट एक और भी चीज़ें पढ़ेंगे हम, तो end, मतलब कि अगर आप for example, ऐसा सोचों कि आप जावस के developer बन चुके हो, ठीक है, आप जावस के पूरी अच्छे से आती है, आप projects पर काम कर रहे हो, ठीक है, और मैं आपको बता रहा हूं, आपका future, ठीक है, मतलब कि आप क्या कर रहे हो, आप 90% variable सुनाने के लिए let use कर रहे हो, ठीक है, ओके, तो अब detail में बात करेंगे, ठीक है, तो थोड़ी सी difference की बात कर लेते हैं अभी, ठीक है, तो यह main difference है, लैट और वार में, इसके बारे में detail में बात करेंगे, ठीक है, अभी थोड़ी और छोटी मोड़ी difference है, उसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है, तो यहाँ पहले वार पी आ जाते हैं, पुराने वार पे ठीक है तो वार first name equals to Hershey तो मैं क्या करता हूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ first name की value change करने है first name की value change करके मुझे करने है मोहित ठीक है तो यहाँ पे मोहित आ गया कोई problem नहीं आई अब यहाँ पे मुझे करना कहा है अब यहाँ भी मैंने यहां पर दुबारा वार भी लिख सकते हैं कोई प्रोब्लम नहीं आएगी आपको पहले वैरियबल मना जिसकी वैलियू थी हर्षित फिर नए वैरियबल मना उसकी वैलियू थी मोहित सेफ करता हूँ तो मोहित प्रिंट हो गया बट ऐसा आप let के case में नहीं कर सकते हैं अगर मैं यहां पर let लिखूँ एप्र लिखूँ तो यहां पे क्या होगा यहां पर एरर आएगा आपके पास एरर क्या रह channel है वह देखते हैं identifier first name has a already been declared, error कहां पे आ रहे हैं, आप देख सकते हैं, 04.js, यह मेरी फाइल का नाम है, और line number 5 में error आ रही है, तो मतलब इस line में error आ रही है, यह कहा रहा है कि first name भाई, पहले से ही declare कर रखा है हमने, first name पहले से ही declare कर रखा है, हम first name को दुबारा declare नहीं कर सकते हैं, फ़लिल हम दुबारा let लिके first name डिकलेर नहीं कर सकते हैं, मतलब हमने first name को एक ही बार declare करना है, बट उसकी value को हम change कर सकते हैं, क्योंकि यह variable है, टीक है, variable का काम है change रहा है, तो variable change हो सकता है, बतलब आपने Latin लिखना इसके पहले अब आप इसको रन करेंगे अगर तो यहां पे यह मोहित आ रहा है ठीक है पहले हर्शित था पर हमने इसकी value को मोहित कर दिया तो इसका अपने ध्यान रखना है ओके और जैसा कि मैंने आपको कहा block scope versus function scope यह main difference है लैट और वार में चिंता मत किजिए इसी वीडियो में आगे चलके इसके बारे में डीटेल में बात करेंगे ठीक है अब यहां पे ES 2015 में हमारे पास लैट आया था उससे पहले सबी लोग वार ही यूज़ करते थे ठीक है बट वार इसके साथ कुछ कमिया थी इ इसलिए लोग अब लैट यूज़ करते हैं जादा क्या कमिया थी वो भी बात करेंगे वार के साथ ठीक है जिस टाइम लैट नहीं था उस टाइम लोग कैसे उस कमियों को दूर करते थे वो भी बात करेंगे ठीक है सब बात करेंगे इस वीडियो में तो डिटेल में वीडि बना सकते हैं अब फाइल नमबर फाइफ पर आ जाते हैं 05.js यहाँ इंडेक्स.stml में मैं क्या करूंगा यहाँ पर इसको कमेंट डूट करता हूं और यहाँ पर 05.js इसको लिंक कर लेता हूं ठीक है अब declare constant अब भी देख हमने variables की बात की variable का मतलब जो चीज़ हो सकती है वो है variable अब बात करेंगे declare constant अब constant क्या होता है जो change नहीं होता ठीक है for example, pi, pi کی value change होती है, नहीं होती है, ठीक है तो pi ये constant होना चाहिए, pi की value हम change नहीं कर सकते, ठीक है तो कैसे करेंगे, constant कैसे करेंगे तो const, constant बनाने के लिए हम const लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे pi for example, pi ठीक है, और उसके बाद इसकी value assign कर देंगे for example 3.14 अब इसकी value को मैं change नहीं कर सकता for example मैं इसको क्या करता हूँ console.log करता हूँ console.log pi तो pi आ गया 3.14 अब मैं जैसे let में क्या कर रहा था let में इसको यहाँ पर change कर रहा था variable declare किया फिर उसके बाद मैं change कर रहा था अब यहाँ पर वो change नहीं कर सकता for example pi equals to for example मैंने कहाँ यह pi की value है 3.15 और semicolon लगा दिया यहाँ पर error आ जाएगी error क्या आएगी unquote type error assignment to a constant variable यहाँ पर constant variable तो लिखा हुए है नोंने बट यहाँ पर constant को constant बोले आप ऐसा बोले कि मैं constant declare कर रहा हूँ ऐसा मत बोले कि मैं variable declare कर रहा हूँ ओके तो आप कहीं लोग बोलेंगे कि मैंने variable बनाए कौन सी उस करके हो सकते हैं मैं भी बोल दूँ आने वले वीडियो में ठीक है बट जो right term है जो right technical अगर आप किसे technical communication की बात करेंगे तो आपको ऐसा बोलना चाहिए कि आप constant declare कर रहे है ना कि variable declare कर रहे है ठीक है तो आप constant की value को आप change नहीं कर सकते हैं ठीक है तो इस बात का आपने ध्यान रखना है ओके और constant को use करके आप और बाकी काम कर सकते हैं आपके पास आपने 2 into 2 करना है इसको पाई के साथ आपने 2 into 2 multiply करना है तो ओक हम आप कर सकते हैं बट इस पाई की value को change नहीं कर सकते हैं बाके इस पाई की value को साथ आप कुछ भी काम कर सकते हैं जैसे math में करते हैं पाई की value को साथ circumference निकालते हैं area निगालते है circle का तो ऐसे आप कुछ भी काम कर सकते हैं बट पाई की value change नहीं होगी तो यह था constant अई होब आपको समझ आये होगा यह let क्या है, var क्या है const क्या है और मैंने आपको कहा detail में बात करेंगे हम var की और let की क्या difference है दोनों में तो अभी मैं क्या गरता हूँ अभी कुछ और files मना लेता हूँ और कुछ और notes लिख लेता हूँ और फिर मिलता हूँ दुबारा आपको तो यहाँ पर मैंने और files यहाँ पर add कर लिया है और बात करते हैं कुछ और बात करेंगे हम string indexing की देखें यहाँ पर मैंने एक variable बना है first name जिसमें एक string है मेरे पास हर्शित अब आप सोच रहोंगे यह क्या लिखा है मैंने देखें हर एक जो भी है मेरी string है न हर एक string में हर एक character का एक index होता है या फिर आप ऐसा सोच सकते हैं उसकी position होती है for example h इस h की position है 0 मतलब इस h का index है 0 a का index है 1 r का 2 s का 3 h का 4 i का 5 d का 6 for example आपको particular character print कराना है अपनी string में से for example आपको यह h print कराना है या फिर यह s print कराना है ठीक है तो इस s का index का है 3 तो मैं करूँगा क्या मैं यहापे लिखूँगा first name उसके बाद लगाँगा यहाँ पर square brackets square brackets लगाने के बाद लिखूँगा मैं index number for example मैं 3 लिखूँगा अगर तो 3 किसका index है 3 पर क्या है 3 पर यह s है तो s print हो जाएगा इसको print कराने के लिए इसको log कराने के लिए मैं लिखूँगा console load log ओके इससे क्या होगा देखना आप देख सकते हैं यहाँ पर s print हो रहा है ठीक है और for example आपको यह t print कराना है तो इसके लिए आप लिखेंगे 6 लिखेंगे यहाँ पर यहाँ पर 6 लिखूँगा मैं तो यहाँ पर t print हो गया अगर 0 लिखूँगा तो क्या print होगा तो h print होगा तो यह है string indexing index कहाँ से start होता है 0 से start होता है और उसके बाद increase करता है ठीक है तो बहुत ही simple था है और इसको मैं भी comment out कर देता हूँ अब यह string है आपको नहीं पता है इसकी कितनी length है ठीक है आपको क्या करना है इसकी length find करने है तो length find करने के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले अपनी string का ना for example first name dot length property मैं use कर सकता हूँ यह मुझे देगी length ओके और मैं इस length को console.log करवा सकता हूँ मतलब इस length को मैं print करा सकता हूँ तो यह length यहाँ पर print हो जाएगी 8th index पर क्या है यहाँ पर नहीं 7th index पर क्या है यहाँ पर 7th मतलब की 7th index पर क्या होगा space है ठीक है तो मैं जितने space add करूँगा तो length count होती रहेगी ठीक है इसकी length कितनी है length है 7 length कहा से count को ना start करेगा है first से 1 character 2 character 3 4 5 6 7 7 character है index 0 से होता है और length कितनी होती है जितने इसमें characters होते हैं ठीक है तो और spaces भी include होते हैं तो इस बात का ध्यान रखना ओके जो last index होता है वो length minus 1 होता है इसकी length कितनी है इसकी length है 7 इसका last index कितना है 6 है ओके for example अगर मुझे last अगर मुझे नहीं पता मेरी string कितनी बड़ी है अब यहां पर मुझे पता है अभी तो last index कहां पर 6 पर है ठीक है तो last index कहां है 6 है तो मैं 6 क्लिक होंगा अगर यहां पर यहां पर t print हो जाएगा बट मुझे नहीं पता मेरा string कितनी बड़ी है मुझे बस यह पता है मेरी string है for example मैं इसमें और character set कर देता हूं अब मुझे नहीं पता last character का जो index है वो कहा है तो मैं क्या कर सकता हूं यहां पर simply यहां पर इसकी length string की length कैसी find करूंगा मैं यहां पर firstname.length यह इतना code मुझे क्या देगा इतना code मुझे इसकी length देगा और last index चाहिए मुझे तो मैं minus 1 कर दूंगा तो last index यहां पर print हो जाएगा तो बहुत ही simple है तो इसका ध्यान रखने है आपको और एक और चीज जो ध्यान रखने हो spaces भी include होंगे तो यह हो गया काफी simple था अब जलते हैं file number 7 पे तो मैं इसको यहां पर change कर लेता हूँ file number 7 अब इसको देख लेते हैं अब यहां पर कुछ methods है string के साथ कुछ काम करने के लिए उनको देख लेते हैं okay for example मैं यहां पर एक string बना लेता हूँ अपने let first name equals to her shit और सबसे बहले बात करते हैं trim की for example आपकी string में पहले कुछ spaces हैं बाद में कुछ spaces हैं और आपको इन spaces को remove करना है इन spaces को कैसे remove कर सकते हैं इन spaces को remove करने के लिए आप trim method यूज कर सकते हैं कैसे यूज करेंगे देखिए सबसे पहले मुझे यह देखने के लिए कि string में कितने length है इसकी मैं length देखते हूं पहले तो इसकी तो console.log यहां पर firstname.length तो यह क्या बताएगा length बताएगा है अब length 15 है length 15 क्यों है क्योंकि spaces भी count हो रहे है length में अगर मैं यहां से spaces हटा दूँगा तो यहां से length इसकी original रहेगी 7 तो बत मैं यहां पर spaces लगाओं भी यहां पर spaces मैंने लगा दिये अब मुझे करना कहा है मुझे इसके spaces remove करने हैं तो इसके spaces remove करने हैं तो कैसे होंगे देखिए अगर मैं डिरेक्ट यहां पर ऐसे लिख दूँ फस्ट नेम डॉट ट्रिम यहां पर ऐसे कर दूँ और उसके बाद यहां पर इसकी से प्रिंट करूँ अब आप क्या सोच रहे हो कि यह स्पेस और यह स्ट्रिम क्या करेगा यह स्पेस और यह स्पेस रिमूव करेगा बट अभी अगर मैं इसको सेफ करूँ तो अभी यहां पर थर्टीन आ रहा है थर्टीन इसलिए आ रहा है क्योंकि यह जो एक्जिस्टिं string को first name को change नहीं करेगा जब कि यह क्या करेगा नई string देगा ठीक है यह नई string देगा मुझे जिसमें spaces नहीं है यह इस string को change नहीं करेगा यह मुझे नई string देगा first name dot trim ओके तो नई string किस तरह से देगा कुछ इस तरह से string देगा जिसमें कुछ भी spaces नहीं है ऐसे अब मैं क्या करता हूं इस नई string को दूबारा इसी में डाल सकता हूं इस variable में डाल सकता हूं ठीक है इस variable को change करके यह फुली string डाल सकता हूं या फिर इसको किसी और variable में store कर सकता हूं तो मैं दोनों करके दिखा देता हूं आपको for example यहां पर एक variable बना लेता हूँ let new string एक new string नाम का variable बना लिया मैंने और अगर मैं यहां पर अगर मैं new string को print करूँ console sorry guys तो यहां पर console.log अगर मैं यहां पर new string करूँ और यहां पर length देखो new string के कितनी है तो यहां पर मैं new string की length देखता हूँ तो आप देखना क्या होगा तो पहले थी 13 पहले 13 थी उसके बाद मेरी new string प्रिंट और यह हरशित और इस हरशित की length कितनी है 7 मतलब यहां से spaces remove हो चुके हैं और मैंने आपको क्या का था आप नई string भी बना सकते हैं और जो पुरानी string है आप उसमें भी नई value डाल सकते हैं यह जो नई value है यह मुझे इस string में दुबारा इस variable को change करना है तो मैं वो काम भी कर सकता हूँ तो कुछ इस तरह से तो यहां मैंने first name में पहले क्या था अब देखते हैं इस code को run करके first name is already declared तो मुझे भी नया variable नहीं बनाया तो मैंने इस variable में change करना तो यहां से मैं let हटा दूँगा तो अब देखते हैं सबसे पहले first name था first name की length थी 13 तो मैंने उसको trim किया trim करके मैंने फिर first name print कराया तो first name print हो रहा है उसकी length कितनी होगी 7 तो मतलब spaces remove हो चुके है trim से अब बात करते हैं two uppercase two uppercase काफे simple है तो मैं क्या करता हूं इस code को सारे को comment out कर देता हूं और इसको भी normal string कर लेता हूं अपनी इसके spaces में हटा दियता हूं यहां से ओके तो normal string मैंने कर ली अब बात करते हैं two uppercase की तो two uppercase बहुत ही simple है तो first name dot two uppercase two uppercase क्या करेगा सबी जो alphabet s के सबी characters है उनको uppercase में change कर देगा और मैं क्या करता हूं इसको console.log करा सकता हूं console.log मैं करा लेता हूं और अब देखते हैं तो यहां पर देखते हैं हर्शित कुछ इस तरह से print हो रहा है तो यह भी क्या करेगा यह भी नई string देगा अब नई string को store कर सकते हैं ठीक है तो कैसे करेंगे वो भी बता देता हूं आपको for example पहले इसमें छोटे characters थे अब मैं इस variable को change कर रहा हूं first name को अब मैं क्या करूँगा इसमें बड़े characters कर दूँगा इसके उसके बाद मैं क्या करूँगा first name को print कर सकता हूं तो यह हर्शित यहां पर print हो जाएगा बट अगर आप यहां पर simple ऐसी लिख देंगे ना simple अगर method आपके original string को change नहीं करेगा तो मैं इस पी इतने emphasis क्यों करों इतने simple जीच पर क्योंकि यह important है तो यह हो गया तो इस बात का ध्यान रखना है जैसे to upper case था वैसे to lower case है तो lower case कैसे काम करेगा वो भी देख लेते हैं to lower case क्या करेगा आपके सभी characters को lower case में change कर देगा तो यहां पर lower case तो lower तो पहली थे तो मैं क्या करता हूँ कुछ characters को यहां पर capital कर लेता हूँ तो यह कुछ ऐसे characters थे तो इसने क्या कर दिया to lowercase करके सब यह characters को lowercase में change कर दिया तो यह था काफी simple था तो इसको मैं comment out कर देता हूँ और और बात करता हूँ तो अपनी string को मैं फिर से normal कर लेता हूँ तो first name हर्षित है अब मुझे करना क्या for example मुझे इस string में particular characters ही चाहिए for example मुझे हर्ष चाहिए मुझे last का it नहीं चाहिए इसके लिए मैं use का सकता हूँ slice method तो slice कैसे काम करता है वो देखते हैं देखिए आपको string अपनी कहां से start करनी है तो start index अपना string कहां से start करनी है उसके बाद end index आपको अपनी string में कहां तक जाना है तो यह दो यह दो बाते हैं अब मुझे start कहां से करनी है 0th index से 0th index से तो मैं क्या करूँगा एक नई string बना लेता हूँ तो यह था नए variable बना लेता हूँ let new string मुझे start कहां से होना है तो पहले h 0 पे a पे है a का index है 1 r का index है 2 s का index है 3 h का index है 4 तो यहाँ पे अगर मैं 4 लिखूँगा न 4 लिखूँगा न तो यह मुझे क्या देगा h a r s देगा यह h a r s h नहीं देगा क्यों क्यों कि slice क्या करता है 0 index से start होगा यहां जो end index है न इसका जहां पे end or i index यह इस index को include नहीं करता यहां तक जाएगा मतलब कि यह 0 इंडेक्स देगा 1st index देगा 3rd index देगा यह 4 तक जाएगा बट 4 include नहीं करेगा अगर मैं इसको देखूँ अगर मैं console.log अगर मैं यहां पर new string देखूँ तो देखना क्या होगा यहां पर slice ओ सोरी गाइस तो यहां पर slice मुझे कहा से करना है first name को slice करना है तो मुझे यहां पर first name लिखना पड़ेगा first name.slice तो यहां पर बिल्कुल सही है तो यहां पर hars दे रहा है मुझे अब मुझे क्या चाहिए मुझे h भी चाहिए तो मैं क्या करूँगा यहां पर लिखूँगा 5 तो यह क्या करेगा 0,1,2,3,4 यह index मुझे देगा तो फिर ऐसा करूँगा तो यहां पर मुझे hars h मिलेगा तो fifth index तक नहीं जाएगा सिर्फ a की argument पास करें सिर्फ one पास करें सिर्फ starting index पास करें तो आपकी string one से start होगी और end तक चली जाएगी जहां पर string का end हो रहा है arshit तो यह था कुछ method string के जिनको हम बहुत ज्यादा use करते हैं अब अगले पर बात करते हैं तो पहले मैं क्या करता हूँ इसको इसी को change कर यह नीचे कर लेता हूँ तो 08.js ओके और अब मुझे करना कहें देगे type of operator यह operator है यह बताएगा कि मेरा type कौन सा है देखें जावस्क्रिप्ने data types होते हैं हमारे पास ठीक है तो data types होते हैं हमने string बात कर ले प्रेखेंपल हर शित क्या है यह string है और हमारे बास होते है number हमारे बास नमबर होते है फॉर इक दाएगल 4 टू एक number है 4 एक number है और 5.6 एक number है 5.6 एक number है तो यह number से हमारे पास जावस्क्रिप्ट में और और ऐसी हम booleans की बात करेंगे आगे हम आगे booleans की बात करेंगे अभी हमने बात ने की booleans की बात करेंगे उसके बाद हम undefined की बात करेंगे उके उसके बाद हम null की बात करेंगे उके तो इन सब तीजों के बारे में बात करेंगे हम एक नया हमारे पास data type आया इसको हम बोलते हैं primitive data types primitive data types तो primitive data types हैं हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पांच, छे एक हो रहा है मेरे पास symbol तो इस symbol के बारे में हम बात करेंगे आने वो ली वीडियो में जो हम ज्यादा यूज करते हैं वो string, number, boolean, undefined, null big intent symbol हम कम यूज करते हैं और हमने बात की numbers की तो अब type of operator क्या करता है वो आपका data type बताता है यह कौन सा data type है for example मेरे पास एक variable है let age equals to for example let age for example 22 उसके बाद एक variable है let first name तो यहाँ पर first name नाम का variable बना लिया है अब मैं क्या कर सकता हूँ इनका type check कर सकता हूँ किसका data type क्या है for example मैं क्या करूँगा console.log यहाँ पर type of यह type of आपने बिल्कुल इकठा लिखना है इस तरह से कहीं लोग यहाँ पर capital लिख देते हैं वो नहीं करना type of बिल्कुल ऐसी कठा लिखना है उसके बाद होड़ा सा space देना है उसके बाद अपने variable का नाम for example मुझे age का type check करना है तो यहाँ पर age sorry यहाँ पर मैं age लिख दूँगा तो यह बताएगा कि age का type क्या है तो यह देखिए आप यह बता रहा है number है ओके तो type of age का है number अब मैं type of first name देख लेता हूँ क्या है type of first name क्या है यह है string okay तो बिल्कुल सही तो इस तरह से type of operator काम करता है data type बताता है आप यहाँ पर direct value भी लिख सकते है for example यहाँ पर string लिखेंगे तो यहाँ पर बताएगा यह क्या है यह string है अगर मैं यहाँ पर कोई number लिख दूँगा type of for example 7 पर बताएगा number अभी मैं age लिख देता हूँ यहाँ पर okay तो यह type of कुछ इस तरह से काम करता है बात करते हैं important है जो वो है number से string में convert करना है आपको for example आपके पास कोई number है यह age number है 22 आपको इसको string में change करना है okay तो javascript में अगर आपको number को string में change करना है तो एक trick है एक छोटी सी जो मैं use करता हूँ वो है आपने जो number है ना आपका age number है ठीक है उसके आज साथ आप खाली string add कर दो एज है ना तो एक मिनट मैं इसको उटा देता हूँ तो यहाँ पर अगर मैं console console.log करूँ ना अगर मैं age के साथ यह जो age क्या number है इसके साथ empty string add कर दूँगा ना तो यहाँ पर 22 आ तो रहा है ठीक है बटे 22 है क्या 22 string है 22 यह number ही है तो वह check कर सकता हूँ मैं अभी मैंने आपको बताया check कैसे करूँगा type of तो यह type of age बता रहा है ठीक है मुझे क्या करना है इस पूरा जो पूरा expression है इसका जो result है वह देखना है मुझे क्या होगा तो मैं यहाँ पर पर प्रेंथेजिस लगा दूँगा तो यहाँ पर क्या होगा यह यह मुझे क्या देगा यह 22 को यह जो number है इसको string में चेंज कर देगा ंदर मतलब इसको आपको करना कहा है अगर आपको number को string में change करना है तो आपको करना कहा है जो number है ना उसके साथ एक खाली string add कर दीजिए तो वो number में change हो तो string में change हो जाएगा तिक है अगर मैं यहाँ पर type of यहाँ पर type of page लिखूँ तो यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर इसको console.log करवा लेता हूँ console.log तो यहाँ पर यह क्या होगा यह होगा string होगा यह तो इस बात का दियान रखने आपको तो बहुत simple था तो यह अब 22 में रख कुछ ऐसा हो चुका है string में तो फिक है अब कुछ और बात कर लेते हैं अब string से number में जाना है आपको for example आपके पास एक मैं एक variable बना लेता हूँ let my string जिसमें कुछ चीज तरह आज़े 34 string में है मुझे इसको number में change करना है अगर मैं इसका type of check करूँ पहले तो console.log type of my string तो यह आएगा दिए string आ रही है यह string है ना मुझे इसको number में change करना है अगर आपको string को number में change करना है तो आप simple क्या कर सकते है string से पहले plus लगा देजिए तो string से पहले अगर plus लगा देगे ना तो इस string किसमें change हो जाएगी यह number में change हो जाएगी यह number में change हो गई तो छोड़ी सी trick है जो आपको ध्यान में रखनी है तो यह था और एक और चीज यह तो मैंने आपको बता दिया तो एक और दो दो तरह से आप और चेंज कर सकते हैं मैंने पूरे कोड को कमेंट आउट कर दिया तो इस पूरे कोड को मैंने कमेंट आउट कर दिया आप बात करते हैं कि एक और तरीका क्या है तो इसको करने का और तरीका है वो मैं आपको बता देता हूं For example में पर से एक वैरियेबल है इक्वल्स टो 18 यह 18 किसमें है यह 18 है नंबर में इसको स्रिंग में चैंज करने है तो आप क्या कर सकते हैं For example age की value मैं set कर दूंगा string और age तो age क्या है यहाँ पर अब यह एज क्या है 18 है तो age क्या हो जाएगा string में 18 हो जाएगा तो इसका मैं type of check करता हूं console.log यहाँ पर type of age तो क्या हो गाइए तो इस string हो जाएगा ओके for example अगर इस string में होता और आपको इसको तो number में change करना होता, तो आप यहाँ पर number लिख सकते हैं, तो यह number में change हो जाएगा, तो string से number में, number से string में, तो यह काम आप कुछ इस तरह से कर सकते हैं, ओके, तो यह था, अब और आके बात कर लिएते हैं, अब बात करते हैं string concatenation की, for example, आपके पास एक string है, okay, let string1 equals to, for example, string1 है, हरशित, for example, और मेरे पास एक और string है, let string2, जिसमें है, वसिष्ट, okay, मुझे क्या करना है, इन दोनों को जोड़ना है, इनको concatenate करना है, concatenate का मतलब होता है, जोड़ना, okay, तो मैं एक string मना लूँगा, for example, full name नाम की, full name, जिसमें क्या होगा, जो मेरा string1 होगा, plus, जो मेरा first name है, और string2, तो plus करने से क्या होगा, हरशित, plus, string2, वसिष्ट, हरशित, वसिष्ट, यहाँ पे full name में store हो जाएगा, अगर मैं console.log करूं, full name, तो यहाँ पे क्या होगा, sorry guys, यहाँ पे पहले मुझे, 0, 9 करना पड़ेगा, तो यहाँ आप देखना हरशित, हरशित, कुछ इस तरह से print हो गया, ठीक है, दो string आपस में जुड़ गई, अब मुझे क्या करना था, इसके बीच में थोड़ा space भी add करना था, तो plus, मैं यहाँ पे थोड़ा सा space, ऐसे, फिर plus, तो यहाँ पे तीन string आपस में जुड़ गई, पहले string में हरशित है, दूसरी string में थोड़ा सा space है, और तीसी string में फिर, यहाँ पे वसिष्ट है, अब मैं सेफ करूँगा, तो आप देखना, बीच में थोड़ा सा space भी आ गया, तो इस तरह से आप कर सकते हैं, अब मैं आपसे question बूस्ता हूँ, for example, string 1 में मैं क्या करता हूँ, string के अंदर 17 लिख देता हूँ, और यहाँ पे, यहाँ पे भी 17 लिख देता हूँ, या फिर यहाँ पे 10 लिख देता हूँ, for example, क्या output आईगी, ओके, तो string 1 में क्या है, 17 है, string 2 में क्या है, 10 है, मैंने new string में क्या किया, string 1 और string 2 को add किया, और output क्या आईगी, तो यहाँ पे output आईगी 1710, ओके, और अब आप चाते हूँ, जब आप इसको add करें, ठीक है, दो string को जोड़ें, तो इस string नमबर में change हो जाने चीए, अब आप string को नमबर में change कैसे कर सकते हो, मैंने आपको एक trick बताई थी, string से पहले plus लिख दो, तो string 1 क्या थी 17, ठीका, तो इससे मैंने plus लिख दिया, तो 17 नमबर में change हो जाएगा, फिर plus, यहाँ पर इस string से पहले भी मैंने plus लिख दिया, तो 17 प्लस यहाँ पर 27 आ चीए, तो यहाँ पर 27 आ रहा है, ओके, और मैं इसका type भी देख सकता हूँ, तो type of, तो क्या है अभी यह number है, ठीके, तो यह आपको trick बताई थी, बस मैंने वही trick यहाँ पर use की, अब यहाँ भी बात करते हैं, template string की, okay, for example, मेरे पास यह दो variable है, let age नाम का variable है, जिसमें value है 22, और मेरे पास एक variable है, first name नाम का, जिसमें value है कुछ इस तरह से, आपको कुछ इस तरह से string print करानी है, for example, my name is harshit, and my age is 22, कुछ इस तरह से आपको string चाहिए, तो क्या करेंगा आप, ऐसी string बनानी है आपको, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, let about me, एक मैंने नया variable बनाया, इसमें क्या होगा, सबसे पहले होगा, एक string होगी, जिसमें होगा, my name is, थोड़ा सा space, तो उसके बाद मैं यहाँ पर age लिख दूँगा, my sorry, first name लिख दूँगा, first name, उसके बाद, plus, फिर नई string स्टार्ट करूँगा हमें, and my age is, उके, उसके बाद, यहाँ पर भी थोड़ा सा space, उसके बाद, plus, फिर मैं यहाँ पर लिखूँगा, age, तो इससे क्या होगा, इससे मुझे एक string मिल जाएगी, जिसमें होगा, my name is hrshit, and my age is 22, ओके, तो मैं क्या करता हूँ, about me को print कर लेता हूँ, यहाँ पर, तो यहाँ पर console.log, about me, तो यहाँ पर, ओके, यहाँ, my name is hrshit, and my age is 22, ओके, बड़, आप देख सकते हैं, कितने tedious काम है, आपको बार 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 प्लस लगाने बढ़ रहे हैं, बार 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 अपनी string को open करना पढ़ रहे हैं, बार बार close करना पढ़ रहे हैं, तो यह थोड़ा tedious काम है, तो इस काम को मसान कर सकते हैं, template string को use करके, वो काम कैसे करेगे, तो मैं इस line को comment out करता हूँ, और यहाँ पर नीचे आता हूँ, ओके, और मैं क्या करूँगा यहाँ पर, यही variable बनाऊँगा दुबारा, let about me, ओके, यहाँ पर, यहाँ पर मैं आपको बताया था, पहली वीडियो में, जब hello world का program करा था, आप string के लिए double quotes use कर सकते हैं, single quotes use कर सकते हैं, या फिर आपको use कर सकते हैं, back ticks, अब back ticks क्या होते हैं, up in को use किजिए, अब आपको string कुछ इस तरह से चीए थी, यह आपको कुछ ऐसा चीए था ना, यहाँ पर यह कुछ ऐसा चीए था आपको, okay, बटा आपको यह hard code निकरना, आपको नाम hard code निकरना, age आपको hard code निकरने, आपको नाम आपको इस variable से चीए, तो जहाँ पर आपक ठीक है तो यहां पर dollar और placeholder और यहां पर भी क्या करूँगा जहां पर मुझे variable से value चाहिए dollar और यहां पर placeholder तो यहां पर मतलब मेरी string में दो जगा मैं variable variable से value उठाऊँगा तो पहले इसके अंदर मैं लिखूँगा variable का नाम से पहले यहां पर मुझे चाहिए value first name से और यहां पर मुझे value चाहिए age नाम के variable से तो बिल्कुल ऐसी string बन जाएगी my name is यहां पर हरशित and my age is age जो भी रोड़े टूँगा अब मैं about में अगर print करूँ तो same output ओके आप देख सकते हैं कितना असान है template string को use करना ओके आयोप आपको समझ में आगे होगा कि template strings क्या है ओके अब मिलते हैं तो यहां पर मैं और files add कर लेता हूँ और फिर आपको दुबारा मिलता हूँ तो अब हम बात करते हैं undefined की undefined क्या हो तो उसके बारे में बात करते हैं for example मैंने एक variable बनाया first name और variable मैंने बना के छोड़ दिया वस इसमें मैंने कोई value assign नहीं की अब मैं क्या करूंगा console.log हमने सीख है type of से क्या होता है हम type check कर सकते हैं तो first name तो यहां पर आप देख सकते हैं इसका type क्या रहा है undefined आ रहा है अभी first name undefined है जब आप variable को बना दोगे बट उसमें कोई value assign नहीं करोगे तो वो क्या है undefined ओके ऐसा वार के साथ भी कर सकते हैं अभी भी undefined है बट ऐसा आप const के साथ नहीं कर सकते हैं अगर आप constant बना रहे हैं तो आपको उसको assign करना ही पड़ेगा कुछ ना कुछ अगर मैं करूंगा तो error आ जाएगी एक क्या error आ रही है error आ रही है line number 4 में line number 4 में error है और error क्या रही है unquote syntax error missing initializer in constant declaration यहाँ पर आपने कोई value नहीं इसका कहने का मतलब है आपने कोई value यहाँ पर assign नहीं की तो इसलिए यहाँ पर error आ रही है यहाँ पर पहले की तरह code लिख लेता हूँ मैं तो अगर आपने variable बनाया और आपने उसको assign नहीं किया कुछ तो यह आपके पास undefined होगा वो अब मैं क्या अगरत हूँ इसमें कुछ value sign कर लेता हूँ आपको बता है variable बनाने के बाद हम उसमें value sign कर सकते हैं for example मैं यहाँ पर value sign कर लेता हूँ यहाँ भी मैंने value sign कर ली तो उसके value sign करने के बाद मैं इसका type check करूँगा यहाँ पर आप देखना पहले था undefined था अब इसका type हो चुका है string क्योंकि मैंने string assign कर दी ना इसमें बाद में और आप console.log में एक console.log में आप एक से ज़्यादा चीजे भी print करा सकते हैं for example आपने यहाँ पर type of print करवाया आप comma डाल के for example आपने first name भी print करवाना है तो वो कुछ इस तरह से हो जाएगा तो type of क्या है string है और value क्या first name की अरशित और पहले undefined था बाद में हमने value assign कर दी अब बात करते हैं null की इसको देख लेते हैं इसको मैं comment out करता हूँ देखिए null का मतलब होता है कुछ नहीं null का मतलब होता है कुछ नहीं null null मतलब null null मतलब कुछ नहीं 0 का मतलब 0 null का मतलब null अब मैं क्या आकाम करता हूँ एक variable बनाता हूँ let my variable for example इसमें assign कर देता हूँ null ठीक है अब इसका type देखते हैं हमने बात की थी हमारे पास data type है अलग-अलग हमारे पास string है number है undefined हमने देख लिया अब null के बारे मैं बात कर रहे हैं अब मैं क्या करता हूँ अगर मैं इसका देखू बाइद वे नल का मतलब कुछ नहीं अगर मैं console.log करूँ console.log यहाँ पर करूँ my variable और देखूँ यहाँ पर null आ रहा है अब मैं क्या करता हूँ अब मैं type देखता हूँ इसका console.log बाइद वे इसकी value को आप change भी कर सकते हैं for example my variable equals to her shit यहाँ पर console.log my variable और साथ में इसका type भी print कर लेता हूँ comma type of my variable पहले क्या था null था बात में मैंने उसमें her shit डाल दिया और उसका type क्या है string है अब जो मैं आपको बताना चाहता हूँ जिसको आप इसको अपने ध्यान से देखना वह यह अगर मैं console.log type of type of null करूं यहाँ पर तो यहाँ पर कुछ अजीब होगा यहाँ पर object आ रहा है और यहाँ पर क्या रा चाही हो यहाँ प्या आ चाही हरा था null जैसी undefined के case में type of क्या AG रहा था undefined है string के case में string बता हो Canada क्या ममर के case में number बता है अब ननल के case में object क्या है object बिल्कुल अलग requirement type एक बाग है यह एक जावस्क्रिप watt में गलती यह आपको ध्यान रखना की ठाइब अब। अब यह जावस्कर प्रकर तो तो फिक्स ने कर रहा है जावस्क्रिप में 바erun आता है तो इसको fix क्यों नहीं कर रहें देखें लाखों लोगों ने अपना code लिखा हुआ है यह जो bug है इसको देखते हुए ठीक है इसको deal करते हुए अगर यह इसको अगर यह बग ठीक हो गया तो जितने भी code लिखा हुआ हो ना जितने framework बंद है जावस्क्ड्रिप पे जितना code लिखा हुआ है वो सब को change करना पड़ेगा तो इसलिए उन्होंने इसको change नहीं किया इन्होंने इस bug को भगे रहने दे दिया बट लोगों को पता होना चाहिए कि यह bug है यह type of null के आदे को object देगा तो इस बारे में आपको ध्यान रखना है अब एक और चीज़ के बारे में बात करते है बिग इंट तो इस बिग इंट क्या है यह बिग इंट ना जाओ स्कृट में अभी आया एक कुछ टाइम पहले आया यह वीडियो में 2021 में मनानो 2020 में आया अब मैं क्या करता हूँ यह बिग इंट है कि इसको देख लेते हैं देखें जाओ स्कृट में जो number आप स्टोर कर सकते हैं for example let my number for example आपने 123 number store कर लिया क्या किया मैंने console.log my number store कर लिया तो यहाँ पे आपने number store कर लिया no problem मैं इसको comment out कर देता हूँ पर लिया तो number store कर लिया अब आपसे स्वाल है क्या इस number के कोई limit है यह जो number है इसकी limit है जी हाँ इस number की limit है जाव स्कृट में किसी limit तक ही आप number store कर सकते हैं और वो limit क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ देखें अगर आप console.log करें number.max safe integer max safe integer आपको बताएगा कि आप safely कितना बड़ा integer store कर सकते हैं तो आप javascript में safely इतना बड़ा integer store कर सकते हैं अगर आपको लग रहा है कि आपके variable में इससे बड़ा integer हो सकता है तो आप begin to use कीजिए अब begin को use कैसे करते हैं वो बात करते हैं पहले मैं क्या करते हूँ बहुत बड़ा number लिख लेता हूँ अब मुझे इस number को big int बनाना है क्या बनाना है big int तो big int बनाने के लिए क्या करूँँगा और big int लिखने के बाद parenthesis में यह number लिख लूँगा यहां पर ओके तो यह number क्या बन गया यह number बिग गिंट बन गया यह जाव स्किट में नया डेटाइप आया primitive डेटाइप तो यह क्या बन गया यहां पर my numbers यहां पर same my numbers अब मैं क्या करता हूं big इंट यूज करने के दो तरीक है एक तो आप big इंट बनाने के दो तरीक है तो आप लेकिंट कोई भी number ढाल सकते हैं वह बिग इंट के साथ बिग इंट के साथ कोई भी operation प्रफॉर्म कर सकते हैं फॉर एक्जामपल यहां पे console.log दो नंबर को प्लस करना है आपने फॉर एक्जामपल माइ नंबर माइ नंबर प्लस सेम माइ नंबर इस दो वैरियेबल है अब दोनों को प्लस करना है तो आप देख सकते हैं 135 N आ गया 123 अब दोनों बिग इंट है यहां पे N लगाऊंगो तो भी इंट है अगर यहां पे इंट चुर्टर यूज करूंगो तो भी इंट है अब मैं क्या करता हूँ यहां पर एक को नॉर्मल नंबर बना देता हूँ एक को बिग इंट रहने कर देता हूँ तो क्या होगा यहां पे एरर आ जाएगा एरर क्या आ रहा है देखिए कहां पे एरर आ रहा है लाइन नंबर 21 में लाइन नंबर 21 में एरर आ रहा है क्या रहा है mix big gint and other types use explicit conversion इसका मतलब कि आप big gint को दूसरे data type के साथ mix नहीं कर सकते हैं big gint के जो math के जो operations हैं वो big gint के साथ ही होंगे तो आप दोनों को big gint बना दीजिए तो दोनों big gint बन गए तो 12 plus 130 कितना होगा 135, 135 यहां पे लिखा रहा है तो यह होगा big gint तो बहुत simple था अब बात करते हैं कुछ और देखते हैं क्या सिखना में हाँ इसमें बात करते हैं booleans and comparison operators की देखिए for example आपने दो चीज़ों को compare करना है कैसे करेंगे आप तो उसके लिए हमारे पस comparison operator है जैसे match में हम यूज करते हैं बिल्कुल वैसी है और उसके बात यह लिख है मैंने double equals to or triple equals to इसके बारे में भी बात करेंगे पहले थोड़े comparison operator बात कर लेते हैं देखिए for example आपको पता करना है क्या 5 3 से बड़ा है या फिर मैं दो variable बना लेता हूँ let num1 equals to 5 let num2 equals to 7 आपको पता करना है कि जो num1 है क्या वो num2 से बड़ा है ठीक है तो मैं क्या करूंगा simple num1 is greater than num2 तो यह जो है ना यह expression ठीक है यह मुझे यह तो true देगा यह false देगा ठीक है और booleans क्या होते है booleans दो value होती है booleans booleans होता है यह तो true होता है यह false दो value यह तो कोई चीज सही होगी यह कोई चीज गलत होगी अँग मैं क्या करता हूँ यह मुझे यह तो true return करेगा यह false return करेगा अँग मैं क्या करता हूँ इसको print करवा लेता हूँ console.log यहां पर अगे सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा यहाँ पे file number 12 के साथ काम करना है तो file number 12 तो यह false बता रहा है कि यह चीज बिल्कुल गलत है अब मैं क्या करता हूँ दोनों को same कर देता हूँ तो भी यह गलत आएगा अब मैं num1 is greater than or equal to देखना है तो यहाँ पे greater than or equal to लोगा हूँगा अब देखेंगे अब यह true आ रहा है क्योंकि num1 num2 equal है तो इसलिए यहाँ पे true आ रहा है अब मैं क्या तो num1 को बढ़ा देता हूँ num1 को 8 कर देता हूँ अब num1 बढ़ा है num2 से तो भी क्या आएगा true आएगा तो if num1 is greater than num2 तो हमारे पास आएगा true आएगा एक num1 जैसी ऐसी मेरे पास last ten है तो ऐसी last ten के लिए आप check कर सकते हैं तो काफ़ी simple है ऐसे check कर सकते हैं अगर आप यहाँ पे num1 is अगर आप num1 को यहाँ पे छोटा कर दें for example 6 कर दें तो यहाँ पे true आजाएगा तो यह काफ़ी simple था तो आपको समझ आ गया होगा तो मतलब यह comparison operators हमें यह तो true return कर रहे हैं false return कर रहे हैं अब बात करते हैं double equals 2 versus triple equals 2 इसके बारे में बात करते हैं for example आपने equality check करने है कि कोई number दूसरे number के equal है या नहीं है for example पहले equality की बात कर लेते हैं सबसे बहले दोनों number को 7 कर लेता हूँ मैं अब मैं क्या करता हूँ न मुझे check करना है num1 और num2 equal है या नहीं है तो मैं क्या करूँगा console.log num1 equals to num2 तो यहां प्यार है true अब मैं काम करता हूँ जो num1 है न उसको मैं strings में लिख लेता हूँ अब num1 string में लिख ले हैं मैंने num2 मेरा number है अब भी true आ रहा है अब ही true क्यों आ रहा है क्योंकि double equals to हमारी value check करेगा data type check नहीं करेगा मतलब अगर data type हमारा same ना भी हो बट value same हो तो वो true दिखातेगा बट अगर मैं यहां पर value change कर दूँ तो यहां पर false दिखा रहा है तो double equals to सिर्फ किसका ध्यान रखेगा सिर्फ और सिर्फ values का ध्यान रखेगा data type का ध्यान नहीं रखेगा और ऐसा सिर्फ javascript में होता है triple equals to अब क्या होगा अब num1 क्या है string है num2 क्या है number है तो यहां पर false हैगा तो आई होगा आपको समझ आगया होगा double equals to versus triple equals to अब बात करते हैं हम not equal to versus यह वाला not equal to okay not equal to check करने के लिए यह मेरे बास operator है अब not equal to तो कैसे check होता है वो देख लेते हैं console.log यहां पर num1 is not equal to num2 यह check करेगा कि क्या num1 और num2 दोनों अलग-अलग हैं अगर दोनों अलग-अलग हुए तो यह क्या करेगा यह print करेगा true but अभी क्या है दोनों same है अगर दोनों same है तो यहां पर क्या कर रहा है false मेरे पास print कर रहा है बटन मैं क्या करता हूँ न इन तोनों को अलग-अलग print कर देता हूँ अलग-अलग कर देता हूँ अलग-अलग कर दिया तो यहां पर क्या आ रहा है यहां पर true आ रहा है यहां पर true आ रहा है फोल्स का मतलब कि यह दोनों अलग अलग नहीं है इसका मतलब है यह दोनों अलग अलग नहीं है जब कि अलग अलग है यह स्ट्रिंग है यह नंबर है फिर भी यह कह रहा है अलग अलग नहीं है क्यों कि वैल्यू तो सेम है ना अगर मैं वैल्यू चेंज कर दूंगा फिर यह अलग नहीं है अब मैं क्या करता हो ना यहां एक और इकुल टू लगा देता हूं इसका मतलब अब यह टाइप भी चेक करेगा अब यह सही बता रहा है अब यह कहा रहा है कि यह दोनों अलग अलग नहीं हैं ओके तो यहां भी true बता रहा है तो यह है double equals to assistable equals to और यह note equality कुछ इस तरह से आप चाक कर सकते हैं तो काफी simple था बट यहां पर थोड़ा confusing लग सकते हैं आपको बट इस पे इतना ध्यान मत दो आगे चलते हैं अब आज करते हैं truth ही और false values पे तो यह truth ही false values क्या होती है यह कब use करते हैं देखिए देखिए मैं यहां पर कुछ false values लिख देता हूँ false values false values में empty string false values में null undefined false false को सबसे उपर लिखना चाहिए मुझे false और undefined zero तो यह मैंने कुछ values लिखी है तो यह क्या है क्यों use करते हैं यह अभी अगले minute में आपको समझाऊंगा मैं बट यहां पर मैंने value लिख दी इसको मैं ऐसे copy करता हूँ और यहां पर paste करता हूँ यह अभी नहीं paste करता हूँ अभी कुछ और बात करते हैं अभी 13 फाइल पर हम दुबार आएंगे किंता मत करो पहले हम बात करते हैं if-else condition के बारे में यह जो मैं बूलियंस बढ़ाना यह बूलियंस को if-else के साथ combine करके हम बहुत अच्छा प्रोग्राम मना सकते हैं और इग्जामपल, आपने क्या करना है आपने check करना है कि कोई number code है या even है या फिर आपने check करना है कि user की age 18 से बड़ी है या 18 से बड़ी नहीं है तो इग्जामपल देखते हैं इसका इग्जामपल आपके बास एक variable है age जो की 17 है जिसकी value तो आपको चック करना है कि य्यूजर की ऐड़ा से बड़ी है या नहीं है अगर यूजर की ऐड़ासि बड़ी है तो हम उसको एगे कि वो गइम खेल सकता है कि कोई पर्टिक्लर गेम खेल सकता है अगर उसकी ईज सत्रा से कम है तो वो particular गेम कहल सकता है तो यहां पर मैंने 17 लिखा है तो यहां पर 18 लिख लेता हूं तो थोड़ा कुछ भी लिख सकते हैं doesn't matter मैं क्या करना है मुझे if लिखना है if okay if यहां पर उसके बाद parenthesis लगाने है इसके बाद मुझे compare करना है जो मैंने comparison operator यूज किया ना यहां पर उपर तो कुछ इस तरह से मैं यूज कर सकता हूं if अगर user की age is greater than 18 हुई ठीक है greater than 18 हुई तो यहां भी मैं लगाऊंगा curly braces इसके बाद आपने parenthesis लगाने है जिसमें आपको क्या लगाने है जिसमें आपको कंडिशन लिखनी है उसके बाद यहां पर curly braces लगाने है curly braces के अंदर आपने अपना code लिखना है कुछ भी for example console.log user can play ddlc तो user game खिल सकते हैं ddlc और यहां पर अब देखते हैं इसको code को run करते हैं तो पहले मैं क्या करता हूँ यहां पर file number 14 को यहां पर लिख लेता हूँ तो यहाँ पे कुछ नहीं हुआ यहाँ पे कुछ इसलिए नहीं हुआ इसको समझते हैं यहाँ पे अगर मैं 19 लिख दूँ और यहाँ पे अगर मैं 19 लिख दूँ तो यहाँ पे user can play DDLC इसका मतलब क्या देखिए इस condition काम कैसे करते हैं वो देखते हैं यहाँ पे मैंने एक variable है एच नाम का जिसमें value है 19 अब यहाँ पे यह मुझे यहाँ तो true return करेगा या false return करेगा जैसा कि हमने भूल इन्स में देखा अभी तो यहाँ तो मुझे true return करेगा या false return करेगा अगर यह condition true हुई तब ही यह line चलेगी तब ही यह block चलेगा अगर यह condition false हुई तो यह block नहीं चलेगा यह condition false कब होगी जब user की age 18 से कम होगी ठीक है तो मैं यहाँ पे 17 लिख दूँ अगर तो यहाँ पे क्या रहा है यह condition यह block नहीं चलेगा क्योंकि यह condition false हो गई ओके तो य है if else यहाँ पर कुछ भी कर सकते हैं for example greater than or equal to 18 अगर यहाँ पर 18 होगी तो भी condition true हो जाएगी और यहाँ पर user can play ddlc अब यहाँ पर इतना हो गया अब यहाँ पर for example मैं यहाँ पर दुबारा 17 कर देता हूँ अब यहाँ पर क्या हुआ यह कोड नहीं चला मतलब यह condition false हो गई तो यह ब्लोक नहीं चलेगा अब अगर यह ब्लोक नहीं चला तो हम यहाँ पर आगे यहाँ लिख सकते हैं इसके बाद एक और ब्लोक लगा सकते हैं और यहाँ पर यहाँ पर लिख सकते हैं यूजर ले मारियो इसका मतलब क्या है देखिया वो समझते हैं इसका मतलब है अगर condition true हुई तो तो इफ वल ब्लोक चलेगा यह condition अगर true हुई तो if follow लोग चलेगा अभी user की age कितनी है 17 है तो यह condition false हो गई अगर condition false हो गई तो else follow लोग चलेगा अगर condition true हो गई तो if follow लोग चलेगा अगर condition false हो गई तो else follow लोग चलेगा तो भी else follow लोग चल रहा है आप देख सकते हैं user can play mario अब एक और example देख लेते हैं इसका for example आपने एक number आपके पास let number let num equals to for example 14 आपको चाक करना है कि यह number even है या नहीं है even है या odd है तो जाओ स्क्रिप्ट में इसके लिए हमें remainder चीए two से डिवाइड करके remainder अगर 0 आया तो वो है even अगर remainder 0 ना आया तो वो है odd अब remainder कैसे चेक करते हैं जाओ स्क्रिप्ट में तो remainder चेक करने के लिए console डो लो for example आपको remainder चीए for example 9 को अगर 3 से डिवाइड करेंगे उसका remainder चीए तो 9 modulo 3 तो यहाँ पी remainder आ जाएगा remainder 0 आ रहा है अगर 9 9 modulo 4 करूँगा तो remainder क्या आएगा remainder 1 आएगा तो कुछ इसरा से आप देख सकते हैं अगर 5 करूँगा तो remainder कितना आएगा 4 आएगा ऐसी अगर कोई number even कब होता है जब उसको 2 से डिवाइड करके remainder आता है 0 तो हम वो condition लिख सकते हैं पर कैसे लिखेंगे if num अगर num को हम 2 से डिवाइड करके अगर उसका remainder 0 आया remainder अगर 0 आया तो हम क्या करेंगे console.log यहाँ पर simple लिख दूँगा even else मैं यहाँ लिख दूँगा console.log odd तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा अब देखते हैं तो यहाँ पर even आ रहा है अगर मैं यहाँ पर 13 लिख दूँगा तो यहाँ पर क्या आएगा यहाँ पर odd आएगा तो यह है if else condition आई हो आपको समझ आ गया होगा ओके अब इस file बें दुबारा आते हैं अब मैं क्या गाम करता हूँ यह कहाँ false values तो मैं इसको यहाँ से copy करता हूँ और यहाँ पर paste करता हूँ अब मैं क्या करता हूँ इसको उपर वले code को भी comment out करता हूँ अब इसके बारे में बात करते है false values हैं क्या देखिए for example आपके पास एक variable है let first name for example आपने इसको empty कर दिया और आप कहीं बार क्या दिखोगे code कुछ लोग इस तरह से लिखते है इस फस्स नेम ओके और console.log मैं आपको समझाऊंगा यह क्या लिख रहूँ मैं first name और else अब यहां पे मैंने क्या लिखा empty value empty string क्या है false value तो यहां पे यहां पे मैंने first name में क्या लिखा empty तो अगर मैं if first name अगर यह condition check करूंगा यह क्या हो देगा मुझे false देगा यह क्या देगा मुझे false देगी value और यहां पे अगर यह false लोग चलेगा यहां पर लिखा रहा है first name first name is kinda empty तो यहां पे यह मेरे पास output में show हो रहा है मुझे अब यहां पे मैं क्या करता हूं अगर for example मैं first name मैंने कुछ इस तरह से कर दिया यहां पे कुछ भी आप message लिख सकते हैं doesn't matter यहां पे भी first name क्या है undefined तो undefined भी क्या देगा यह false false value है तो यह condition भी false होगी false होगी तो else love lock चलेगा अगर मैं first name को null कर दूँ तो यह भी क्या है यह भी false है false value है तो यह condition अभी भी false होगी तो यहां पे first name is kinda empty अभी भी empty हा रहा है अगर first name को मैं zero कर दूँ अभी यह condition क्या होगी? false होगी, अगर false होगी, तो अभी else लग लोग चलेगा, और first name को अगर मैं false कर दो, तो false is false, तो साफ ही false है, तो यह else लग लोग अभी भी else लग लोग चलेगा, बट अगर मैं first name की value कुछ लिख दू, for example, हरशित, और अब देखूं, तो यहाँ पर first name प्रिंट हो रहा हरशित, ठीक है, तो अगर string में कुछ characters हैं, तो वो truth ही value है, ओके, तो यहाँ पर truth ही value लिखते हैं, बाकी सब truth ही है, यह false ही था, बाकी सब truth ही है, for example, अगर मैं क्या करूं, यहाँ पर, अगर मैं string में कुछ characters हैं, a, b, c, d, तो यहाँ truth ही value, अगर 0 के लावा और कोई number है, for example, positive या negative, for example, 1 हो गया, या फिर आख पर negative 1 हो गया, तो वो भी क्या है, वो भी truth ही है, for example, first name में, अगर मैं 1 कर दूं, तो यहाँ पर 1 प्रिंट हो जाएगा, first name की value 1 है, तो 1 प्रिंट हो गया, अगर मैं negative 1 कर दूंगा, तो negative 1 प्रिंट हो जाएगा, but, अगर मैं 0 कर दूंगा, तो यह false value है, first name इसका हैंड है, एमटी, तो यह था कुछ truth ही values, और false values के बारे में, तो इसका ध्यान रखना, अब इसके बारे में बात करते हैं, turnary operator की, okay, for example, let age, age है for example, कुछ भी है जो सकते हैं, for example, let, okay, अब यहाँ पर एक मुझे variable बनाने है, drink, okay, और इस drink में मुझे value set, इस drink में मुझे कुछ value store करनी है, बट मुझे कुछ condition लगा के value store करनी है, okay, मुझे इस drink नाम के variable में, इस drink नाम के variable में, value store करनी है, milk, अगर, जो age है, वो 5 से कम है, okay, तो milk store करना है, अगर age 5 से ज़्यादा है, ठीक है, तो यहाँ पर मुझे coffee store करना है, okay, तो कुछ इस तरह से मुझे काम करना है तो एक काम कैसे करेंगे देखें तो नुर्विल आप इफ कंडिशन यूज करके कर सकते हैं लैट एज नाम का वेरियबल भी अंडिफाइंड है ठीक है और नहीं एक हाँ एज नाम के वेरियबल में कुछ डाल देता हूं एक डाल दिया तो मैं क्या करूँगा डूगा जो वेरियबल स्कॉड नाम की वेरियबल में मिल्क साथ कोभी इसूंт जो ड्रींग नाम का वेरियबल डूँब बैलाफ कर दूऊंगा मैं मृंट और गया करता हूं पूंसलन नह्से करता हूं क्या drink क्या है और सबसे बहले मुझे यहां पर फाइल नंबर 15 के साथ काम करना है तो यहां पर फाइल नंबर 15 लिख लेता हूं कि इसको सेफ करता हूं कोफी आ रहा है यहां पर पहले अंडिफाइंड था बाद में कंडिशन लगा के इसमें वैल्यू असाइन कर दी अब फो इसके वैल्यू कर देते हैं फोर यहां प्यारा मिल्क तो कोड बिल्गुल ठीक काम कर रहा है बट इतना बड़ा लिखने के आप को ज़रूत नहीं है आप टर्नरी ओपरेटर यूज कर सकते हैं टर्नरी ओपरेटर इसको कंडिशनल ओपरेटर भी बोलते हैं कंडिशनल ओपरेटर तो कैसे यूज करते हैं वो देखते हैं आपके पास एक वैरियूबल है जिसमें एज हैं ओके तो आप डिरेक्ली यहां प पड़ी या 5 केवल है ठीक है, question mark लगाना है, यह condition है, question mark लगाना है, क्या यह condition true है, अगर यह condition true है, तो इसमें हम string store कर देंगे, जिसमें होगा, coffee, ठीक है, अगर यह condition false हुई, colon लगाएंगे, तो यहाँ पे हम लिख देंगे milk, इसका मतलब देखिए, सबसे बहले यह condition check होगी, ठीक है ये condition check होगी ये condition check होगी तो यह तो true आएगा या false आएगा ठीक है अगर true आया तो question mark के बाद वाला store हो जाएगा इस drink नाम के variable में अगर false आया तो colon के बाद वाला store हो जाएगा इस variable में तो काफ़ी simple है तो अगर age 5 से ज़्यादा है question mark अगर 5 या 5 से ज़्यादा है तो कोफ़ी store करो उसमें नहीं तो colon नहीं तो हम उसमें store करेंगे milk अब मैं क्या करता हूँ console.log यहाँ अगर मैं drink करूँ देखूँ क्या है drink की value coffee आ रही है अगर मैं यहाँ पर 3 कर दूँ तो यह पर milk आ रहा है और साथ में बात करेंगे और operator के बारे में तो यह क्या operators होते हैं इनको क्यों use करते हैं यह सब बात करेंगे अब हम देखिए कई बार क्या होता है न हमें एक से ज़्यादा condition चेक करनी है इसको example यह समझते हैं for example मैं एक variable बना लेता हूँ let first name equals to first sheet okay तो मैंने एक variable बना लिया अब मैं एक और variable बना लेता हूँ let age for example 22 तो मुझे करना क्या है यहाँ पे मुझे यहाँ पे चेक करना है कि क्या user का नाम age से start हो रहा है और क्या user की age 18 से बड़ी है अभी तक हम क्या करते हैं देखिए वाईस अभी तक हम एक ही condition चेक करते हैं कैसे चेक करते हैं example देखिए तो क्या करते हैं देखिए if first name equals to आपको first name ने चेक करना आपको क्या चेक करना है first name का first character ठीक है तो first character 0th index पे होगा क्या first character उसका string में लिखूंगा h है अगर उसका first character h है तो मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे message लिख सकता हूँ यहाँ पे console.log यहाँ पे your name starts with h अगर मैं इसको save करूँगा आप देख सकते हैं your name starts with h तो यह और है अगर मुझे age के लिए करना है तो मैं क्या कर सकता हूँ इसको यहाँ से comment out कर सकता हूँ comment out कर देता हूँ नीजे age के लिए condition लिख लेता हूँ if age is greater than 18 और यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ console.log और यहाँ भी message लिखता हूँ you are above 18 यहाँ पे मैं एक message लिख दिया देखिए अब मुझे करना क्या है मुझे इन दोनों conditions को इस condition को और इस condition को एक साथ check करना है उसके लिए मैं use करूँगा and operator कैसे use करूँगा वो देख लेते हैं देखिए if मुझे first condition क्या लिखनी है if first name का जो first character है 0 थी next भी है जो अगर वो equal है h के देखिए and and लगाने के लिए मैं लिखूँगा and दो बार and लिखूँगा मैं इसको बोलते है and operator तेक है उसके बाद अपनी दूसरी condition लिखूँगा दूसरी condition है मेरी age is greater than 18 ओके यह दो condition लिख दी अगर यह दो condition true है तो मैं यहाँ पर console.lo करा दूँगा यहाँ पर name starts with h and above 18 तो मैंने यह print करा दिया अब देखते हैं name starts with h and above 18 अब and को समझते हैं देखिए and से क्या हो रहा है हमने दो condition check की ठीक है यह overall condition यह पूरी की पूरी overall condition तभी true होगी जब and के left side वाली condition भी true होगी और right side वाली भी condition true होगी अगर यह दोनों condition true होगी तभी यह overall condition true होगी अगर एक भी condition false होगी तो यह overall condition false हो जाएगी for example मैं name छोटे h से start करता हूँ मैं बड़े h से देख रहा हूँ ना मैं छोटे h से start करता हूँ तो यहाँ पर यह overall condition अब false हो चुकी है क्योंकि नेम इसका capital edge से start नहीं हो रहा यह condition false हो गई तो overall condition false हो चुकी है तो अगली condition यह check ही नहीं करेगा अभी overall condition यह false हो चुकी है पूरी की पूरी इसलिए यहाँ पर यह वला block नहीं चल रहा है मैं else में लिख देता हूं कुछ यहाँ पर तो else में लिख देता है मैंने inside else तो यहाँ पर else वला block चल रहा है क्यों क्योंकि overall condition false हो चुकी है for example मैं पहली condition को true कर देता हूं दूसरी condition को false कर देता हूं इसकी user की age 18 से कम कर देता हूं 16 कर देता हूं तो यहाँ पर भी inside else हा रहा है क्योंकि overall condition false हो चुकी है क्यों false होगी क्योंकि इन दोनों में से एक condition मेरी false होगी अगर दोनों true हैं तभी overall condition true होगी तो यह है and operator अब बात करते हैं और operator गी तो मैं इसको comment out इसको copy करता हूँ इसको comment out उपर वले को मैं comment out कर देता हूँ यहां से अब बात करते हैं अब मैं यहाँ पर इस की जगा मैंना simple inside if लिख लेता हूँ ताकि आपको समझने में सानी हो और and की जगा और लगा देता हूँ और आपको कहाँ देखने को मिलेगा अपने keyboard में जहाँ आप enter रहे ना उसके उपर देखने को मिलेगा और तो pipe बोलते हैं इसको तो or use करने के लिए आप दो pipe लगा दीजिए और यह or बन जाएगा अब और क्या होता है और जैसे and में क्या था यह condition भी true नहीं चीए थी यह condition भी true नहीं चीए थी overall condition को true करने के लिए and or में क्या है इन दोनों में से अगर एक भी condition true होई ना तो मेरा if लब लोग चल जाएगा देखते हैं इसको ठीक है अब मैं क्या करता हूँ user की इस दोनों variable को उठाता हूँ यहां से नीचे लिख लेता हूँ ताकि मुझे उपर देखना ना पड़े बार बार अब देखिए यहां पर age क्या है age कम है यह वहली condition अभी false हो रही है बट यह वहली condition true है तो अगर एक भी condition true ही तो overall condition true हो जाएगी और मैरा if लब लोग चल जाएगा अब देखते हैं तो inside if क्योंकि एक condition true हो रही है अगर मैं दोनों को true कर दू तो भी true रहेगा तो भी overall condition true रहेगी तो भी overall condition true रहेगी बट अगर मैं दोनों को false कर दू मैं user की age 16 से कम कर देता हूँ और यहां पर नाम में h टा देता हूँ यहां से तो यहां पर inside else अगर दोनों condition false होई तभी यहां पर else वला ब्लोग चल रहा है अगर एक भी condition true ही तो if लब लोग चलेगा तो यह simple था काफी यह था उपर था यह end operator जो हमने बात की end operator यह है over operator तो इस तरह से use करते हैं यह हम use करेंगे आपके अच्छे से practice हो जाएगी इसकी don't worry अब बात करते हैं कुछ और अब necessity fails के बारे में बात करते हैं necessity fails के बारे में बात करने से पहले मैं यहाँ पर 17th file को use करूँगा link करूँगा और necessity fails क्या है इसको example समझते हैं एक game बनाते हैं हम लोग तो game क्या game बनाएंगे हम हम गैसा number game बनाएंगे for example हम एक winning number रख लेंगे हमारा winning number रख लेंगे for example 19 तो user को कहेंगे बहुँ number gas करो अगर user ने 19 gas किया हम लिख देंगे your gas is right अगर user ने 9 से जो winning number रहा है उसे छोटा number gas किया for example 17 gas किया तो हम लिख देंगे 2 low उसको message देंगे अगर user ने बड़ा number gas किया for example 20 या 20 से उपर number को yes किया तो हम लिख देंगे too high तो कुछ इस तरह से हम गेम बनाएंगे तो यह logic है गेम का तो यह गेम कैसे बना सकते हैं उसको देखते हैं और इस गेम को बनाने के लिए मैं यूज करूंगा nested if else अभी आपको पता है nested if else का मतलब होता है इस के अंदर if else लिख दिया आपने या फिर else के अंदर if else लिख दिया आपने तो वह होता है nested if else तो देखते हैं काम कैसे करता है सबसे पहले एक variable अपना लेता हूं let winning number winning number है for example 19 अगर user ने 19 guess किया तो user का guess right है अब user से guess भी तो करुवाना है prompt function यह आपके browser में आपसे input लेगा और आप कुछ message भी pass कर सकते हैं यहाँ पर for example गैसा number तो इससे क्या होगा वो देख लेते हैं अगर मैं अपना browser खोलूं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर गैसा number मुझसे number पूछ रहा है अगर मैं यहाँ पर number डालता हूँ for example 12 okay कर दूँ तो कुछ नहीं हुआ जो यह number है ना जो 12 number मैंने guess किया था वो इस variable में store हो जाएगा और मैं इसको print करा सकता हूँ फिर for example console.log यहाँ पर user guess अब मैं क्या करता हूँ अपना browser फिर से open करता हूँ browser मैंने फिर से open किया अब मैं क्या करता हूँ for example 12 number guess करता हूँ और okay करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 12 वा रहा है बदल यूजर guess नाम के variable में guess store हो गया 12 store हो गया अब यहाँ पर एक चीज है जो आपको ध्यान रखने है यह जो prompt है ना यह input लेता है string में अभी यहाँ पर 12 number में input ने ले रहा है यह ले रहा है string में input कुछ इस तरह से अगर आपको नहीं है कीन और आप देख सकते हैं आप यहाँ पर type of मैं दो चीज़े print कराऊंगा पहले इसका type print कराऊंगा क्या type है इसका user guess का नाम के variable में store होगा उसका data type का है और साथ में उसकी value भी print कराऊंगा मैं user guess अब मैं क्या करता हूँ browser को open करता हूँ तो यहाँ पर guess हा number for example मैं 12 guess करता हूँ तो इसको फिर से refresh करता हूँ मैं यह पुराने वोला code चला था भी 12 guess करता हूँ है और रोक के करता हूँ तो आप देखना यह string आया यहाँ पर string क्यों आ रहा है क्योंकि prompt है ना वो string में input लेता है तो 12 number था ना वो string है भी अब मेरे को string को number में change करना है तो मैंने आपको एक trick बताई थी कैसे आप string को number में change कर सकते हैं कैसे यह क्या देगा मुझे string देगा अगर string को number में change करना है तो string से पहले plus लगा दीजिए यह क्या करेगा यह आपकी string को number में change करतेगा अब मैं क्या करता हूँ browser open करता हूँ cancel करता हूँ इसको और दुबारा से refresh करता हूँ अब देखते हैं अब यहाँ पे number gas करना है मुझे for example मैं 12 number gas करता हूँ और okay करता हूँ तो आप देखना अभी 12 string नहीं है अभी 12 क्या हो चुका है number हो चुका है तो इस बात का आपको ध्यान में रखना है कि prompt क्या लेगा string में इंटीर लेगा और आपको इसको number में change करना है तो यहाँ पे क्या होगा if user guess triple equals to 19 या फिर winning number user guess अगर winning number की क्या होगा तो क्या होगा तो हम इसको console.log करवा देंगे console.log और यहाँ पे कर देंगे your guess is right तो यहाँ पे user का guess right हो जाएगा और अगर user ने गलत number guess किया तो हम यहाँ पे else में कर देंगे console.log your guess is wrong ओके तो मैं क्या करता हूँ इसको save करता हूँ और अपने browser को open करता हूँ for example मैंने number guess किया 12 तो यहाँ पे पुराना code रहन हो था दोबार इसको refresh किया मैंने तो यहाँ पे guess a number for example मैंने 12 input किया okay किया तो your guess is wrong guess is wrong क्यों आ रहा है क्योंकि winning number क्या था 19 था इसको मैं refresh करता हूँ और यहाँ पे 19 input करता हूँ तो यहाँ पे your guess is right आ रहा है but मुझे यह नहीं बताना कि user your guess is wrong मुझे थोड़ा सा और specific होना है मुझे बताना है कि user ने जो number था चोटा guess किया था या बड़ा guess किया था और वो कैसे होगा उसको देख लेते हैं एक बार else में else में अगर user ने सही guess किया तो तो यह लिखा आज़ेग your guess is right तो हम user को print कर देंगे console.log कर देंगे too low मैं क्या गर दूँगा प्रिंट कर दूँगा अगर देखे अगर सही guess किया तो your guess is right नहीं तो हम check करेंगे कि user ने चोटा number guess किया था अगर चोटा number guess किया थो too low else अगर चोटा number ने guess किया था जायर सी बात है user ने बड़ा number guess किया तो console.log यहाँ पे लिख देंगे too high ओके तो यह हो गया हम इसको save करता हूँ और browser पे जाता हूँ और इसको cancel करके इसको refresh करता हूँ एक बार अब guess on number for example मैं number guess करता हूँ 12 तो too low अगर मैं number guess करता हूँ थोड़ा बड़ा for example 21 तो too high अगर मैं number guess करता हूँ for example 19 तो यह पे your guess is right तो यह हमारा code चलो रहा है बिल्कुल सही काम कर रहे है तो कुछ इस तरह से आप nested if else का use कर सकते हैं अब यहाँ पे if else को nest कहाँ पे कर रहे हैं इस else के अंदर हम if else को nest कर रहे हैं तो यह है nested if else ओके तो कुछ इस तरह से आप nested if else को use कर सकते हैं आई हो आपको example समझ में आ चुको होगा ओके अब और बात करते हैं थोड़ी अब यहाँ पे if else if else इसके बारे में बात करते हैं देखते हैं यहाँ क्या उससे पहले मैं क्या करूँगा यहाँ पे 18 वीडियो नमबर 18 में फाइल नमबर 18 में काम करना है तो काम करते हैं इस फाइल के साथ तो देखते हैं तो यहाँ पे मैंने code लिखा हुआ है अब आप सोचा रहे हैं कि भाई इसने code क्यों लिख दिया पहली क्योंकि यह वीडियो में सही बता रहा हूँ तो तीसरी बार बना रहा हूँ क्योंकि पहली दो बार मुझे satisfaction नहीं हुई थी क्योंकि यह code में लिख रहा था तो इसमें time जा रहा था तो मैंने सोचा कि इसको लिख लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझा पहूँ चिंता मत करो मैं कुछ मिस नहीं करूँगा सब कुछ बड़े प्यार से समझाऊँगा तो इसको uncomment करते हूँ इसको देखते हैं क्या सबसे पहले मेरे बास एक variable है temperature in degree जिसमें कुछ value होगी ठीक है तो इस value है कुछ देखिए यहाँ पे पहले इसको run करके देखते हैं output क्या आ रही है for example यहाँ पे मैं 15 लिखता हूँ और देखते है output क्या आ रही है it is cold outside कुछ ऐसी आ रही है अब इस output को भूल जाओ अभी पहले यहाँ पे देखो इस तरह से लिखा है अगर मेरा यहाँ पे जो मैं बोले हूँ उसको ध्याँ से सुनना अगर temperature जीरो से कम है तो print होगा extremely cold outside यहाँ पे if लिखा मैंने उसके बाद parenthesis में condition लिखी उसके बाद if का block मनाया है मैंने curly braces के बाद जब if का block खतम हुआ यहाँ पे तो मैंने उसके बाद else if लिखा तो यहाँ आप यह important है else if ठीक है सिर्फ else ने लिखा मैंने else if लिखा यहाँ पे और else if लिखने के बाद मैंने एक और condition चेक की फिर मैंने यह block लगा else if वला फिर मैंने दोबार condition चेक की तो else if के बाद फिर मैंने condition check की फिर मैंने अगला block लिखा अब यह देखते हैं यह it is cold outside क्यों आ रहा है देखिए अब इसको ध्यान से समझना सबसे पहले मैंने पहली condition check की temperature in degree क्या इस 0 से कम है ना इस 0 से कम नहीं है तो इस block के अंदर हम जाएंगे ही नहीं हम अगली condition check करेंगे क्या temperature जो है मेरा वो 16 से कम है हाँ भाई यह condition बिल्कुल सही है इसके बाद हम क्या हमने क्या किया temperature 16 से कम है यह condition satisfy हो गई यहाँ पे इस condition के satisfy होने के बाद मैंने direct लिख दिया यहाँ पे it is cold outside तो console.log में हमने यहाँ पे लिख दिया it is cold outside यहाँ पे print हो गया जब condition satisfy हो गई उसके बाद हम next condition नहीं check करेंगे यह सबसे ज़्यादा important है अगर एक condition satisfy हो गई हम next condition check नहीं करेंगे जो javascript को execute कर रहे हमारा javascript engine वो इस condition को check करेगा उसके बाद हमारी execution इस पूरे else के बाद इस पूरे if else if else के बाद direct बाहर जम कर जाएगी इसके बाद जो भी code होगा वो further execute होगा for example यहाँ पे अगर मैं console.log यहाँ पे अगर मैं लिखू hello तो इसके बाद direct यहाँ पे hello print होगा इसके बाद कोई condition check नहीं होगी okay अब एक और example लेकर देख लेते हैं for example मैं यहाँ पे लिखता हूँ 35 और अब देखते हैं यहाँ पे turn on AC लिखा रहा है तो इसके क्यों लिखा रहा है देखिए पहली condition क्या 0 से कम है नहीं क्या 16 से कम है 35 नहीं क्या 35 25 से कम है नहीं okay क्या 35 45 से कम है क्या होगा डन ओन दी एस् 1987 मैं यहां पे 50 यिलिख देता हूं को рем бокे अब यहांपे क्या और है पहली चंडिशन क्या टैंपरीचर 6 16 ska मैंना क्या टेंप्रेचर 35 । pa 50 से कम आणना पर मै biting ने सार्ळी चाहिए चाक य चैक यह चंडिशन यह चेक की यह चेक की तो कोई सैटिस्वाइन नहीं होगी तो फाइबाद में एल्स फलब लोग चलेगा तो अगर कोई कंडिशन सैटिस्वाइन नहीं होगी तो यहां पर लिखा गए टू होट ओके अजो आपको समझ में आ चुक होगा कि यह काम कैसे हो रहा है अब यहां पर मैंने क्या किया था यहां पर मैंने जीरो से देखना स्टार्ट किया था पहले चेक किया कि टेमरेशर जीरो से कम है फिर सोला से कम है आप उल्टा भी कर सकते थे आप पहले चेक कर सकते थे कि कैमरे टेमरेशर 40 से उपर है तो मैं टू होट print कर देता तो वो दिखा देता हूँ वो कैसे होगा ठीक अगर आपको अगर आप बिल्कुल नई है प्रोग्रामिंग में तो मैं आपको suggest करो हूँ कि आप इसको code करके देखिए ओके तो जितना code करेंगे उतने आपकी practice होगी तो मैं क्या करूँगा इसको यहां से comment out कर देता हूँ तो नीचे चलते हैं नीचे मैंने ओके तो यह है वो code ओके तो इस code को देखते हैं यहां पर temperature in degree for example मैं लख देता हूँ 17 रख देता हूँ तो यहां पर it is very cold outside लिखा रहा है ऐसा क्यों लिखा रहा है वो देखते हैं सबसे पहले मैंने क्या चेक किया क्या मेरी temperature 40 से बड़ा है ना यह condition falls है क्या temperature 30 से जादा है ना यह condition भी satisfying न प्रियू नीच से लिख रहा है क्या condition क्या temperature गार्द क्या 20 से बड़ा है ना 20 से बड़ा भी झाए क्या temperature 10 से जादा है तो यहां पर it is very cold due लिखा रहा है उसके बाद हम बश कंडिशन हो गई उसके बाद हमारी जो एग्जिक्यूशन हैotional बहर जर्वाय जब करें गी और कॉंसल फोर चाफलवों यहां पर है 205 कर दो चार है यह दिख लेते हैं क्यों लिखा रहा है का टेमरेजर 40 से कम है, 40 से ज़ादा है, ना, का टेमरेजर 30 से ज़ादा है, ना, का टेमरेजर 20 से ज़ादा है, ना, का टेमरेजर 10 से ज़ादा है, ना, कोई condition satisfying होई, उसके बार direct else वाल लोग चलेगा, इसमें लिखा रहा है extremely good, by the way, यहां पर मैंने semi-colon नहीं लगाए, मैंने आपको कह रहूँ लगाने चाहिए कोई हाड रूल नहीं आए आप स्किप भी कर सकते हैं अब बात करते हैं स्विच स्टेटमेंट के बारे में ओके तो इसके बारे में बात करते हैं यहां पर मैं क्या करता हूं जो 18th file के साथ काम नहीं करना मुझे अब 19th file के साथ काम करना है अब मैं आपको बताता हूं कहाता हूं देखिए आपके पास एक variable है for example day नाम का जिसमें value है 0 आपको करना कहा है अगर day 0 है तो आपको print करना है Sunday अगर day 1 है तो print करना है Monday Rover 2 है Tuesday Thursday Friday अगर 6 होगा तोculoria सेटरड़य सेवन और तो आपको print करना है invalid day या 0 से लेकर 6 के लावा कुछ भी होगा तो आपको invalid प्रिंट करना है तो ऐसे काम आप कैसे कर सकते हैं सोचिए यह काम आप यह फैल सी फैल से लगा के कर सकते हैं तो कैसे करेंगे मैं बताता हूं आपको तो यह काम आप कुछ इस तरह से कर सकते हैं अब हमने switch statement की बात में कि अभी करेंगे पहले ये काम देखिए हमने if else if else के साथ कैसे किया देखिए वही काम किया पहले 0 के लिए condition लिख दी if day is 0 हमने sunday print किया अब day is 1 तो हमने monday print किया for example अभी इसको run करता हूँ तो sunday print हो रहा है अगर मैं यहाँ पर two कर दूँगा कौन सी condition true हो रही है condition true हो रही है यह वली तो यहाँ पर two से print हो गया तो कुछ इस तरह से यह मेरा काम होगा तो काफ़ी simple था है अगर मैं कुछ और print करूँगा 0,1,2,3,4,5,6,7 के लावा for example मैं यहाँ पर seven कर देता हूँ तो invalid day आ रहा है तो यह था कि आप if else if else use करके यह काम कैसे कर सकते हैं but same काम आप कर सकते हैं switch statement को use करके तो पहले आपको code करके दिखाता हूँ switch statement को use करके कैसे होगा तो मैंने code लिखा हुआ है को समझाता हूँ रूको मैं आपको एक code समझाता हूँ और क्या है यह कैसे काम कर रहा है चिंता मत करो सब समझाऊँगा और अच्छे समझाऊँगा जो भी लिखा हुआ है आपने गबनाना नहीं नहीं मैं सब समझाऊँगा और यहां इस line को भी अटा देता हूँ मैं यहां से तो रहे गाईस चोटा कर दिया है मैंने थोड़ा तो यहां पर इसको अटा रहेता हूँ यहां से यह सेम काम आप switch statement को use करके कर सकते हैं वो कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं सबसे पहले आपको लिखना है switch लिख दिया switch उसके बाद जिस variable की value को आपको track करना है ठीक है तो उस parenthesis में उस variable की value लिख देंगे आप ठीक है इतना काम हो गया उसके बाद यहां पर case 0 इसका मतलब अगर इस day की value 0 है तो यह case 0 है तो यहां पर हम console.log Sunday print कर देंगे अगर day की value 1 है तो हम यहां पर यह colon लगाना मत भूलना यह colon important है इस is crucial ठीक है अगर यहां पर case 1 है तो यहां पर Monday print कर देंगे अगर case 2, case 2 का मतलब क्या है day की value 2 है तो यहां पर Tuesday print हो जाएगा फिर Wednesday print हो जाएगा फिर Thursday, Friday, Saturday कुछ इस तरह से print होगा अगर case इन 6 case में से मतलब की अगर day की value 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसके लावा कुछ भी हुई तो default print होगा अगर मैं इसको भी run करूँ आप देखना क्या होगा तो यहां पर Tuesday से start हो रहा है Tuesday से start हो रहा है वो देखते हैं क्यों हो रहा है day 2 है तो case 2 यहां पर satisfy हो रहा था case 2 का मतलब day की value 2 है तो यहां पर Tuesday print हो गया बट उसके बाद जो further cases थे उसने वो check की नहीं किये उसने direct यहां पर print कर दिया सब कुछ मतलब case 3 Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, invalid day सब कुछ इसने print कर दिया इसके बाद हम चाहते हैं जब भी मेरा case कोई satisfy हो जाए मतलब कि जब for example day की value 2 हो जाए या day की value 1 हो तो यह execute होने के बाद वो case के अंदर जो block हो execute होने के बाद जो मेरी execution है वो रुप जाने चाहिए switch के अंदर वो execution मेरी switch के बाद से लिए जाने जाने जीए फिर मतलब हमने further execute नहीं करना इसको मतलब कि Tuesday के बाद मुझे Wednesday, Thursday, Friday, Saturday यह नहीं करना तो इसके लिए मैं क्या करूंगा यहाँ यहाँ पर मैं लगाँगा break तो यहाँ पर 6 के 6 case के बाद मैं लगाँगा break ओके इस break से क्या होगा for example Tuesday आया था मतलब कि day 2 मतलब कि case 2 यहाँ पर satisfy हो रहा था तो यहाँ पर Tuesday हो गया Tuesday प्रिंट होने के बाद हमने break कर दिया अब हमारी execution है जो वो direct switch के बाहर जम करेगी switch के अंदर आगे further code execute नहीं होगा okay तो इस बात का ध्यान रखने आपको हमने यहाँ पर break क्यों लगाए okay अगर आपने आज से पहले कभी switch यूज ने किया तो मैं आपको recommend करूंगा इस video को post कीजिए इसकी practice कीजिए देखिए यह काम कैसे कर रहा है okay काफी simple है अगर मैं यहाँ पर कुछ ऐसा लिख दूँ जो यह था switch statement अब बात करेंगे while loop की तो इसको समझते है while loop क्या है तो while loop काफी important है सबसे बहले मुझे काम करना है file number 20 के साथ okay तो file number 20 के साथ काम करना है while loop अब मैं आपको एक task देता हूँ आपको number print करने है 0 से 9 तक तो 0 से 9 तक आपको number print करने है तो आप क्या कर सकते हैं आप ऐस इसे कर सकते हैं console.log 0 फिर आप console.log 1 console.log.2 3 4 तो कुछ इस इसना से कर सकते हैं बट यह मैं कहूंगा आपको ऐसे नहीं करना है अच्छी practice नहीं है अब इसके लावा क्या कर सकते हैं आप वो देखते हैं आप हम for example मैं एक variable ले तो i जिसकी value है 0 एक variable ले ले जिसकी value है 0 और उस variable को मैं print कर देता हूँ simply console.log I तो 0 प्रिंट हो गया इसके बाद मैं क्या करता हूँ इस आई की value को increment कर देता हूँ और फिर इस I offers I प्लस प्लस क्या करेगा आई की value को बढ़ा देगा पहले 0 थी फिर 1 कर देगा मैं क्या करता हूँ console.log फिर से I करता हूँ बढ़ाने के बाद तो पहले 0 थी I की value वो मैंने print करा दी फिर I की value मैंने बढ़ा दी फिर दुबारा print करा दी 1 हो गया अब मैं क्या करूँगा ना ये काम दुबारा करता हूँ मैं दुबारा increment करता हूँ दुबारा increment करता हूँ दुबारा increment करता हूँ फिर print कर दिया 1 हो गया, print 2 हो गया, 3 हो गया, तो ऐसा मुझे 3 बार और करना है, ओके, तो यह मेरा काम हो गया, तो यह मैंने क्या किया, i की value को print किया, 0 से लेगे 9 तक, बट आप एक बात ध्यान दिजिए, मैं अपने code को कितना repeat कर रहा हूँ, ये दो लाइने यहाँ पे लिखिया है फिर ये दो लाइने दुबारा यहाँ पे लिखिया है फिर ये दो लाइन दुबारा यहाँ पे लिखिया है फिर ये दो लाइन दुबारा यहाँ पे लिखिया है coding में principle होते है हमारे पास जिसको बोलते हैं dry ड्राइड ड्राइड का मतलब है डोंट इंपट योर्स आपने खुद को रिपीट नहीं करना अब यह काम हम इंस्टेट कि हम खुद इतना टीडियस काम करें इतना टीडियस वर्ग करें यह काम हमारे लिए यॹजुकर सकती है अब while loop समझते हैं while loop कैसे करेगी और मैंने अब को कहा don't repeat yourself हमें इतना repeat करने के जूरत नहीं है हमें ये जो code है ना ये हमें इतनी बार लिखने के जूरत नहीं है ये इतना लिखने से हो जाएगा अब क्या करना हमें मैं इसको एक पल के लिए हटाता हूँ यहां से और मैं while loop यूज़ करता हूँ अब इस while loop को समझते हैं अब इसको समझने के लिए मैं क्या करूँगा यहां पर starting में मैं 0 से 9 तक नमबर प्रिंट ने करवा था 0 से 3 तक ही कराता हूँ while i is less than or equal to 3 वो जो दो लाइन लिखे थी वो यहां पर लिख देता हूँ मैं यहां पर ओके तो यहां पर 0 1 2 3 प्रिंट हो रहा है बट किस तरह से हो रहा है क्या हो रहा है यहां पर वो देखते हैं पहले i की value थी 0 ओके i की value थी 0 हमने condition चेक की क्या i की value less than क्या i की value छोटी या 3 जितनी है हाँ यह condition true है क्योंकि i की value 0 है और वो 3 से छोटी है तो i की value 3 से छोटी है condition true हो गई condition true हो गई तो यहां पर while hula block चल गया अब while hula block अगर चल गया तो यहां पर i की value प्रिंट हो गई i की value प्रिंट हो गई तो यहां पर 0 प्रिंट हो गया अब 0 print होने के बाद हमने क्या क्या I की value को increment कर दिया पहले 0 value थी फिर हमने 1 कर दिया I की value अब फिर हमने condition check कि I क्या 1 क्या 1 3 या 3 से छोटा है हाँ यह बिल्कुल सही बात है तो फिर से while वाला code चलेगा while वाला block चलेगा तो फिर से I की value print हो जाएगी तो यहाँ पर 1 print हो जाएगी क्या I की अब current value कितनी है 1 कर दिया जब दुबारक condition check कि उससे पहले 1 कर दिया जब 0 थी तो हमने 0 condition true हो गई 0 से condition true हो गई, फिर I की 0 print कर दिया, फिर जाते जाते हमने I की value 1 कर दी थी ना, तो 1 check किया, तो condition फिर से true हो गई, फिर हमने गया किया, 1 print कर दिया, अब 1 print कर दिया, तो हमने किया कि I की value जाते जाते यहां से 2 कर दी, अब कितनी हो गई, अब क्या 2, तीन या 3 से छोटा है, हाँ बिल्कुल ठीक है छोटा है तो यहाँ पर हमने टू प्रिंट कर दिया फिर हमने iq-value 3 कर दी iq-value 3 कर दी तो हमने फिर से condition चैक की फिर ये condition true हो गई क्योंकि condition क्या क्या रिए iq-value 3 या 3 से छोटी है तो iq-value भी 3 है तो तीन है तब भी condition हो गए योग हमने less than equal to लगाया ना तो इसलिए यहाँ पर I print हो गया दुवारा तो यहाँ पर तीन print हो गया अब हमने क्या क्या IK value चार कर दी अब IK value जब चार कर दी हमने तो यहाँ पर यह condition false हो गई अब यह condition false हो गई ना बस अब यह while loop यहाँ पर बंद हो चुकिया अभी आगे further नहीं चलेगी आगे इस block के अंदर नहीं जाएगी और आगे further जो भी मेरा code होगा वो चलता रहेगा for example console.loat log यहाँ पर अगर मैं आगे hello लिखूँँगा तो यहाँ पर further code मेरा execute होगा यहाँ पर hello आ गया अब जब यह while loop बंद हुई उस time पर i की value क्या थी उस time पर i की value 4 थी क्योंकि जब i की value 4 हुई 4 हुई तब ही तो यह condition false हुई थी तो हम यहाँ पर प्रिंट भी करा सकते हैं तो console.log यहाँ पर template string यूज करता हूँ मैं लिखता हूँ current value of i is और यहाँ पर यह करता हूँ और i i is 4 मतलब जब तक जब हमने i 3 बर print कराया और जब i की value 4 हुई थी i की value है पर 4 हो चुकी है बड़ यह condition अभी false हो चुकी थी तो आगे further code मेरा while loop नहीं execute हुई तो यह था while loop इस तरह से काम करते हैं अब मैं गर कहूँ एक से लेके 9 तक number print कराने है तो एक से लेके 9 तक number print करा दो ठीक है एक से लेके 9 तक number print हो गए अगर यह पर एगर equal to नहीं लिखेंगे तो i कब तक कब तक कि यह लूप चलेगी जब तक आई की वैली नो से छोटी रहीगी मतलब आठ तक ही चलेगी यह लूप तो जिरू से लेगे आठ सक नमबर प्रिंट हो गए और आपको नो तक कराने है तो लैस जैन इक्वल टू नो ठीक है तो यह था वाइल लूप आएगे हो इस बात के आपको ध्यान रखना है आप एक वाइलूप का एगजामपल देख लेते हैं तो आपको करना कहा है फोर एंप़ पशामपल आपके पास एक वेरियेब Albale मेल एक व तो आपको करना क्या है first and natural number का sum करना है for example 10 है तो आपको 1 plus 2 plus 3 तो आपको 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10 कुछ इस तरह से आपको ये काम करना है तो ये काम आप कैसे कर सकते हैं इसके लिए आपको यूज़ करना है while loop तो इस वीडियो को post किजिए I hope आपने try किया होगा अब मैं बढ़ाता हूँ इसको हम कर कैसे सकते हैं ठीक है तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले एक variable ले ले लेंगे जिसका नाम होगा total इस total में पहले हम कर देंगे रख देंगे 0 पहले total की value 0 है ठीक है अब हम क्या करेंगे total की value में जो total है total की value में हम जोड देंगे 1 तो total है ना उसमें कर देंगे जो total की पहले value थी पहले value कितनी थी 0 थी ठीक है तो पहले value total की पहले value थी प्लस हम उसमें जोड देंगे 1 ठीक है फिर हम क्या करेंगे नीचे आएंगे फिर से हम total की value में जो total की पहले value थी उसमें 2 जोड़ देंगे फिर 3 जोड़ देंगे फिर 4 जोड़ देंगे फिर 5 जोड़ देंगे फिर 6 फिर 7 फिर 8 फिर 9 और फिर 10 इससे होगा क्या देखिए पहले total की value थी 0 हो यहां से टोटल कि अभी पहले इसको ना प्रिंट करके देखते हैं बाइद वे मैंने यहां पर सेमिकॉलन नहीं लगाए तो कोई बात नहीं अब यहां पर मैं क्या अगर्त हूं टोटल देखते हूं कितना रहा है तोटल 55 वारा है बिल्कुल से वैल्य उठाई टोटल की वैल्यू जिरो उठाके हमने यहां रख दी तो जिरो प्लस वन होगया तो यहां पर टोटल की वैल्यू कितनी होगी वन होगी तो हमने क्या क्या टोटल की वैल्यू फिर से चेंज की टोटल की पहले वैल्यू थी मैं पहले वैल्यू क्या थी वन थ तो टोटल की वैल्यू सिक्स रखेंगे तो यहां पर टोटल की वैल्यू कितनी हो गयी है एंगे स्ऐक टेक्थ टोटल की हो गई वैल हुपर कितनी हो गई थैruck हाँ तो पर total के value कितनी हो गई थी 21 हो गई थी तो नीचे 21 रख देंगे total के value कितनी हो गई यहाँ पर 28 हो गई तो यहाँ पर 28 रख देंगे ठीक है और यहाँ पर total के value कितनी हो गई 36 हो गई तो यहाँ पर 36 रख देंगे तो यहां पर total की value कितनी हो गई 45 हो गई तो यहां पर 45 रखतेंगे तो end में हमें क्या मिल जाएगा 55 तो कुछ इस तरह से हमें ये काम करना है अब हमने इसके लिए क्या यूज करनी है हमने इसके लिए यूज करनी है while loop अब while loop से कैसे हो सकता है काम देखते हैं तो पहले मैं क्या करता हूँ जैसे code मेरा पहले था बिल्कुल वैसा रख देता हूँ अब यहां पर देखे एक pattern analyze कीजिए यहां पर पहले one है one add किया two add किया three add किया four five six ठीक है अगर मैं यहां पर एक variable रख लूँ यहां पर i और उस i की value को change करते हूँ उस i की value को बढ़ा के मैं 10 तक कर दूँ तो बिल्कुल सही नहीं चलेगा यह loop बिल्कुल ठीक चलेगा तो यहां पर एक variable ले लूँगा मैं i ठीक है let i जिसकी initial value होगी zero बिल्कुल ठीक बात है अब मैं क्या करूँगा अब उस i की value को मैं बढ़ा दूँगा और जब और कब तक बढ़ाओंगा जब तक i की value 10 या 10 से छोटी नहीं होती और उसके बाद मैं क्या करूँगा उसमें कुछ total में कुछ इस तरह से sum करता जाओंगा ठीक है तो one की जगा मैं रख लेता हूँ यहां i ठीक है तो one की जगा मैं यहां पर i रख लेता हूँ और यहां पर क्या करूँगा इस code को टाऊँगा और इसको किस के अंदर लूप के अंदर while i is less than equal to 10 और इसके बाद मैं क्या करूँगा वही line total में total plus i कर दूँगा और बाद में क्या करूँगा जाते जाते i की value प्लस क दूँगा मतलब जब लूप चलेगी पहले आई की value 1 है तो total में मैंने क्या कर दिया total में 0 plus 1 1 कर दिया total total की value 1 हो गई दूसरी बाद लूप चलेगी तो उस 1 में 2 हो जाएगा total में फिर दूसरी बाद लूप चलेगी total में 3 हो जाएगा कुछ इस तरह से लूप काम करेगी ओके अब देखते हैं इस cancer क्या रहा है 55 आ रहा है for example आपको पहले 100 नंबर का sum चीए था तो आपको 5050 आ रहा है एक है त तो formula क्या होता है sum of n natural numbers का n into n plus 1 और इस पूरे को हम डिवाइड कर देते हैं 2 के साथ ओके तो n into n plus 1 by 2 by 2 n into n plus 1 by 2 क्या करता था first n natural number का sum देता था for example 10 लिखेंगे यहाँ पे तो 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10 देदेगा हमें और यह formula है अब यहाँ पर n के हमारा number है तो हम यहाँ पर n की जगह मैं num लिख लेता हूं और मैं क्या करूंगा यहाँ पर एक variable बना लूँगा let total तो यह मुझे answer देदेगा यहाँ पर semikron लगा देता हूं तो नीचे यहाँ पर लिख लेता हूं console.log total तो यहाँ पर total आ गया यहाँ पर 55 तो कुछ इस तरह से काम हो रहा है तो इसको ध्यान से देखिए यह काम बिल्कुल सही हो रहा है अगर मैं उझे for example पहले 100 number का चीए था तो यहाँ पर 5050 आ रहा है और यहाँ पर भी क्या रहता 100 numbers के लिए वो देख लेते हैं तो उपर वला court देख लेते हैं तो यह प्रूफ करने के लिए कि दोनों में same अंसर आएगा तो देखिए उपर भी same अंसर आ रहा अब बात आती है कि fast कौन से हैं इन में से okay इन में से fast कौन से हैं तो fast है यह व time यह linear time okay तो इसके बारे में हम बात में बात करेंगे ठीक है यह देखिए से इसमें आपको बार बार प्लस करना पड़ रहा बार बार प्लस करना पड़ रहा है और यह सिरुफ एक डिरेक्ट हमने formula लगा दिया okay तो यह fast है बट अगर आपको formula नहीं पता तो यह भी कुछ मा 4 तक 9 तक अब वही काम हमें for loop के साथ करना है एक for loop कैसे लिखते हम पहले लिखेंगे for for loop के लिखेंगे उसके बाद यहाँ पे parenthesis लगाएंगे उसके बाद while loop में हम क्या करते थे ऊपर variable declare करते थे अब यहाँ पे for loop के अंदर ही variable declare हो जेगा ठीक है और let for example i बनाना है और starting value ह 0, 0 से 9 तक प्रेंट करने हा न अब करना कै हमें हमें करना कै है 0 से 9 तक करना है उसके बाद हम condition में लिखेंगे की i कहां से ओक तक जाएगा तो यहाँ पर semicolon लगाएंगे semicolon लगाने के बाद condition लिखेंगे i की value कहां से कहां तक जाएगी i की value less than equal to जाएगी 9 तक ठीक है और उसके बाद coma फिर से लगाएंगे coma लगाने के बाद हमने देखना है कि जब पहली बर loop चे लेगी तो क्या होगा तो increment होगा i कितने से 1 से i++ उसके बाद यहाँ पे curly braces लगा देने है उसके बाद यहाँ पे sorry guys यह बार बार यह गलती करता हूँ मैं console.log i अब अब देखिए यह होगा क्या सबसे बहले i की value 0 है यह condition check होगी क्या यह condition सही है हाँ बिल्कुल सही है तो यहाँ पे console.log i यहाँ पे i0 प्रिंट होजएगा फिर i increment होजएगा i increment होगा फिर यह condition check होगी condition check होगी सही है फिर यह काम होगा फिर i increment होगा फिर condition check होगी फिर यह काम होगा अब क्या होगा इसको देख लेते हैं इसको मैं यहाँ पे सबसे पहले 22 file के साथ काम करना मुले 22.js तो आप देख सकते हैं 0 से 9 तक प्रिंट हो रहा है तो कुछ इस तरह से for loop काम करती है और यह जो variable बनाया है ना आपने let i equals to 0 let use करके बनायेंगे ना आप अगर यह variable तो यह variable बाहर exist नहीं करता अगर आप मैं console.log देखूं i की value कितनी थी तो यह variable बाहर exist नहीं करता unquote reference error i is not defined क्योंकि यह हमने इसी के अंदर define किया ठीक है बट अगर आप यह वार यूज करके करते ना तो वार से क्या होता है वार यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ एक line लिख लेता हूँ यहाँ पर सबसे पहले value of i is value of i is 10 तो यह बाहर exist करेगा यह इसको आप बाहर से भी access कर सकते हैं but let इसी loop के अंदर रहेगा इसके बाहर नहीं आप exist बाहर नहीं यह exist करेगा इस loop के अंदर ही रहेगा यह error आजेगे आपके पास ठीक है तो यह difference है यह याद रखना है अब यहाँ पर एक और चीज जैसे हम while loop के while loop use करते हुए इस i को बाहर declare करते थे ना वैसे इसको यहाँ पर आप कर सकते हैं आप direct semicolon लगा सकते हैं यहाँ पर declaration यहाँ पर empty छोड़ सकते हैं इससे क्या होगा कि आपका i बाहर जो है ना वही i use हो जाएगा यहाँ पर तो अभी बाहर एक्जिस्ट करेगा यह और loop सही काम करेगी ओके तो कई बार इंट्रिव में पूछ लेते हैं तो इसलिए मैंने आपको बता दिया by the way हम इसको normal life में use नहीं करते हैं बिल्कुल भी हम अंदर ही declare करते हैं यह जो मैंने अपकी पता है ना i बाहर यूज कर सकते हैं यह कई बार interview में पूछ लेते हैं इसलिए मैंने आपको बता दिया और i बाहर एक्जिस्ट नहीं करता और war यूजुस करेंगे तो war बाहर एक्जिस्ट करेगा तो कुछ interview के question है basic interview के तो आपको पता होने चाहे है ठीक है तो ये हो गया ये हो गया for loop अब ये for loop हो गया अब इसी for loop को use करके वो ही काम करना आपको for loop example आपको first 10 natural numbers का sum करना है for loop को use करके तो बिल्कुल असान है पहले एक variable बना लेंगे हम let total total नाम का variable बना लेंगे जिसमें क्या रख देंगे हम 0 रख देंगे starting में अब हमें क्या करना है for example num है मेरे पास एक let num num है 10 तो मुझे मदला first 10 numbers का समझिए तो for loop लानी है अब सबसे पहले हमें अंदर ही variable बनाएंगे i equals to 0 या 1, 1 से start होगा ना 0 plus 1 plus 2 तो 0 भी लिख सकते हैं क्योंकि 0 plus 0 first time में 0 होजेगा अब बात करते हैं आगे आगे हमें लूप कहा तक चलानी है तो initialize हो गया अब i की value हमने कहा तक लेजनी है i की value हमने इस number तक लेजनी है i जब तक i less than equal to यह num तक रहेगा तब तक plus i okay अब इससे क्या होगा i total में पहले one add हो जाएगा फिर उस one में फिर two add हो जाएगा फिर उस two में three add हो जाएगा आप समझ गई होंगे मैंने while loop में काफ़ emphasis किया था इस चीज़ पर और अब total देख लेते हैं कितना है तो यह 23 file पर काम कर हो मैं तो 23 लिख लेता हूँ मैं ओपर 23.js 23.js तो बिल्कुल सही काम हो रहा है 55 मेरे पास output आ रही है यहां पर और for example मुझे 100 numbers कची है तो यहां पर 50-50 आ रहा है 50-50 तो यह हो गया और अकि आप for loop से यह काम कैसे कर सकते हैं तो काफ़ी simple था for loop से यह काम करना और while loop से भी हमने सेम काम देखा ओके और अब आगे बात करते हैं हम कुछ और चीजों के बारे में अब 24 फाइल के साथ काम करना है मुझे तो यहां पर मैं 24 24.js लिख लेता हूँ और अब इस 24 फाइल के साथ काम करते हैं अब बात करेंगे हम इस break keyword के बारे में यह break keyword क्या करेगा देखे इसको example है समझते है for example आपने loop चलाई आपने एक से लेकर दस तक number प्रिंट करना है for example तो i की value let i एक से लेकर दस तक आना मिनने तो एक से लेकर दस तक के लिए यह loop चलेगी आपकी तो यह loop चलेगी आपकी बट इसके बीच में आपने condition लगा दी आपने condition लगाई if जब यह loop चलेगी जब i की value अगर for example हो जाए i की value अगर 2 हो गई if जब i की value 2 क्योंकि i की value पहले 1 होगी 1 प्रिंट हो गया जब i की value 2 हो या फिर मैं क्या करता हूँ i की value 4 कर लेता हूँ i की value 4 हो तो मैंने यहाँ पे लगा दिया break अब इससे क्या होगा वो देखते हैं मैं इसको save करता हूँ तो अब देखना होगा क्या यहाँ पे पहले i की value 1 थी ठीक है 1 प्रिंट हो गया i की value 2 होई फिर 2 प्रिंट हो गया कोई बात नहीं क्योंकि i की value 1 पे यह condition false है तो यह if अलब लोक ने चलनेगा 2 पे भी यह condition false है if अलब लोक ने चलेगा आगे यह आगे 2 प्रिंट हो जाएगा फिर 3 पे भी यह condition false है तो यह आगे प्रिंट हो जाएगा और हमारी execution को direct is for loop के बाहर जम करवा देगा अब for loop further execute नहीं होगी भली हमारी condition यहाँ पर satisfy हो रही थी but हमने beach में break करा ना जो उसके कारण क्या हो रहा है इस for loop से हमारी जो loop आगे execute नहीं होगी और हमारी execution बाहर जम करेगी और इसके बाद जो भी further code होगा और वो यहाँ पर print हो जाएगा for example hello there तो यहाँ पर यह code सल जाएगा और यहाँ पर इस break से हमारी for loop रूप चुकी है उसके बाद कुछ काम नहीं होगा ठीक है यह था break keyword क्या करेगा हमारी execution को direct जम करवा देगा इस for loop के बाहर ठीक है अब यह तो गया break तो मैं क्या करता हूँ इसको copy करता हूँ इसको comment out करता हूँ और नीचे अब सीखेंगे हम continue keyword के बारे में तो continue keyword क्या करेगा अब ब्रेक की जगा है ना continue लिख देता हूँ यहाँ पर continue क्या करेगा देखिए पहले समझ लेते हैं इसको पहले i की value 1 थी i की value 4 होगी continue क्या करेगा continue हमारी execution को दुबारा यही पर ले आएगा उपर दुबारा उपर ले आएगा बाहर ने जम करवाएगा continue से क्या होगा नीचे फर्दर एग्जिक्यूट नीचे नहीं जाएगी हमारी execution हम नीचे हमारा code execute नहीं होगा continue आएगा जब i की value 4 हुई तो ये वरे line नहीं चलेगी 4 loop के अंदर वली continue से direct मेरी execution दुबारा यही पर आजएगी मतलब जब i4 होगा तो 4 print नहीं होगा direct यहाँ पर i की value क्या 5 हो जाएगी फिर और फिर हमने क्या करेंगे फिर 5 print होगा 4 skip हो जाएगा अब देखते हैं इसको देखिए यहाँ पर 1,2,3 जब 4 हुआ था तो execution मेरी दुबारा यहीं पर आगी और उससे क्या हुआ उससे फिर हमारा 4 आगया 4 print हो गया sorry 4 skip हो गया 5,6,7,8,9,10 तो यह continue का का काम तो यह था break और continue तो यह काफी सिंपल था आई हो आपको समझ आ चुक होगा यह break और continue keyword क्या होता है अब फाइल नमर 25 के बारे में बात कर लेते हैं इसमें क्या सीखेंगे हम तो अब हम बात करेंगे यहाँ पर do while loop के बारे में अब इतक हमने for loop सीख लिए हमने while loop सीख लिए अब बात करेंगे do while loop यह do while loop क्या करते हैं इसको देखते हैं देखे do while loop में जैसे while loop में जैसे do while समझने के लिए हम एक काम करते हैं हाँ यह जो है ना इसको मैं एबर उठा के यहाँ पर रख लेता हूँ 25 फाइल है ना को यहाँ पर रख लेता हूँ एक बार देखियें यह normal while loop है ठीक है यह normal while loop क्या करेगी sorry guys let i equal to 0 यह normal while loop क्या करेगी number print करेगी 0 से लेके 9 तक अब यहाँ पर पहले condition check कर रहे हम condition check करने के बाद हमारा काम हो रहा है इतना दो आप समझ गे ठीक है अब मैं काम करता हूँ ना अब मैं पहली condition को यहाँ पर false कर देता हूँ पहली condition को false कर देता हूँ पहली condition false कैसे होगी for example मैंने क्या किया i की value रख दी 10 रख दी मैंने i क्या हो गया अब क्या i 9 या 9 से चोटा है ना तो एक condition false होगी तो एक भी नंबर मेरा print नहीं होने का यह तो आपको समझा गए मैंने बड़ा simple सा समझाया कि मैंने पहली condition ही false रख दी अब यह डिट्टो कामना हम do while loop से करते हैं तो फिर देखते हैं do while loop से काम होता है या नहीं होता मैं क्या करूँगा do do काम क्या करना है मुझे do में क्या लिखना है मुझे काम क्या करना है मुझे काम क्या करना है मुझे ये काम करना है मुझे ये काम करना है ठीक है while ये काम मुझे कब तक करना है जब तक ये condition true रहेगी तब तक मुझे ये काम करना है ओके तो यह हो गया वाई, do while loop अब मैं इसको comment out कर देता हूँ और अब देखता हूँ sorry guys, मैंने I फिर से comment out कर दिया उस 0 से लेके 9 तक काम हो रहा है, बिल्कुल सही काम हो रहा है ठीक है अब जो कि मैंने आपको बताया था ना भी जब हम पहली condition false कर देते थे, तो while loop एक भी बार नहीं चलती थी, अब मैं वो काम यहाँ पर करता हूँ, मैं यहाँ पर इसकी पहली condition ही ना, false कर देता हूँ 10, ठीक है अब यहाँ पर यह एक बार फिर भी print हो गया भाई, यह 10 print हो गया, अब यह यहाँ पर 10 क्यों print हो रहा है, यह देखते है क्योंकि do while loop में क्या होता है पहले हम कोई काम कर रहे है पहले हम यह काम कर रहे है पहले यह do वाला code execute होगा मतलब पहले क्या होगा, पहले I print हो जाएगा direct, 10 print हो गया, उसके बाद increment होआ, 10 का 11 हुआ ठीक है तो इसलिए यहाँ पर यह एक बार चल गया तो do while loop एक बार तो चलता ही चलता है चाहे condition false हो जाए जब I की value 11 हुई इसको तब पता चल रहा है कि मुझे यह loop नहीं चलानी आगे 10 पर तो उसने चला दिया direct जब कि यह condition false थी अब मैं नीचे देख सकता हूँ नीचे console.log करके value of I is यह कोमा डालके I की value देखू ना मैं बाहद में क्या थी 11 इसको 11 पर समझ आ रही है कि इसको यह काम निकरना तो यह है do while loop ठीक है तो यह एक बार चलता ही चलता है चाहे condition false हो आई हो आपको समझ आ चुको होगा do while loop है क्या अब हम बात करेंगे arrays की देखी अभी देख हमने बात किया primitive data types के बारे में हमने बात की numbers की, strings की हमने बात की null, undefined की begin की, इन सब के बारे में बात की वो थे primitive data types अब array क्या होता है array होता है हमारे पास reference type क्या होता है reference type reference type क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे उससे पहले बात करते है array क्या होता है देखिए उस लोग इसको arrays भी बोलते है arrays भी बोलते है तो doesn't matter arrays तो arrays क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं देखिए फॉर एक्जाशंपल Copenhagen a फॉर यहाँ पे प्रूड में बेने वै्लियस्ट बज्ण साथ में प्रूपधिक्या होतए हैं अरे क्या होता है reflection ऑफ elements, okay, array क्या होता है, collection of elements, अगर मैं more specific terms में बोलू हूँ, तो array क्या होता है, ordered collection of items, या elements, ordered collection of items, okay, मतलब क्या है इसका, वो example समझते हैं, बहुत असान है, अभी आपको समझ में आ जाएगा, for example, let, fruits नाम के मैंने variable बना लिया, यहां पे मैं बनाऊंगा array, array कैसे बनाते हम, square brackets लग बनाऊंगा मैं, okay, square bracket लगा के array बनाऊंगा, और इसके अंदर, इस square bracket के अंदर, मैं जितने मरचे items डाल सकता हूँ, okay, तो for example, मैंने fruits के नाम डालने है, तो मुझे strings स्टोर करने हैं, इसके अंदर बहुत सारी, तो मैं कैसे store करूँगा, ऐसे store कर सकता हूँ, यहां पे apple, एक यह पहला item हो गया, comma डाल के दूसरा item स्टोर कर सकता हूँ, for example, mango, comma डाल के तीसरा item स्टोर कर सकता हूँ, तो इस तरहा ग्रेप्स, अब मैं इसको save करता हूँ, अब यहां पे na ordered collection बोला है मैंने, ordered collection, ordered collection का मतलब क्या होता है, इसका order है, order होने का मतलब है, इसका index है, मतलब जैसे string में हमने देखा था न, index number होता है, वैसे array के अंदर index number होता है, apple 0th index पे है, mango first index पे है, और grapes 2 index पे है, उसके बारे म है, fruits print करता हूँ, तो आप देखना, यहां पे fruits यहां पे print हो गया, apple mango grapes यहां पे print हो रहे है, मेरे पास, ठीक है, तो बिल्कुल सही काम हो रहा है, अब मैंने का था ordered collection है, मतलब अगर मुझे सिर्फ apple चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, यहां पे, यहां पे square packets लगांगा, बिल्कुल सही है, अगर मैं one लिखूँगा, तो mango मिल जाएगा, अगर two लिखूँगा, तो grapes मिल जाएगा, ओके, अब करें लोगों के दिमाग में यह question आ रहोगा, कि यह मैंने एक array बनाया, जिसके हंदिर मैंने strings store की, तो क्या है मैं कुछ ऐसा array बना सकते हैं, तो इसमें number तो यहाँ पर console.log, यहाँ पर numbers में print करता हूँ, तो क्या होगा यह, array print होलेगा, मेरे पास one two three four, एक बात थ्यान रखनाप, array के अंदर आप कोई भी data type store कर सकते हैं, कोई भी data type store करने का मतलब, for example, मैंने एक array बना लिया, mixed name का, इसमें मैंने store कर लिए, पहले number store कर लिए, मैं इसके अंदर मैंने a string store कर लिए, इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, null store कर ले तो मैं, एक undefined store कर ले तो मैं, कुछ भी store कर सकता हूँ, तो कहने का मतलब array के अंदर आप कुछ भी store कर सकते हैं, for example, अगर मैं console.log करू, mixed, तो यहाँ पर आप देखना, यह उपर mixed print हो रहा है, one two 2.3 swing null undefined तो कोई भी data type आप इसमें store कर सकते हैं ओके आप array के अंदर array भी store कर सकते हैं उसके बारे में बाद में बात करेंगे ठीक है तो ये है array आपको पता लगया overhead collection है इसमें आप जितने मर्जी elements store कर सकते हैं और इस तरह से access कर सकते हैं ठीक है ने कर दिया अब for example मुझे mango की जगाना मुझे mango पर संद्री मैं mango की जगा कुछ और डालूँगा यहां पर ओके तो वो काम कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं तो मैं क्या करूंगा fruits ठीक है मुझे क्या करना है fruits उसके बाद कौन से index पर change करना है मुझे index first index पर change करना है तो first index मुझे change करना है और change करके मुझे करना क्या है equals to मैं यहां डाल दूँगा banana for example तो यहां पर क्या होगा mango की जगा banana हो जाएगा और ऐसा array क्यों होते है mutable मतलब कि अगर मैं कुछ ऐसा करूंगा ना ऐसा करूंगा तो यह मेरे original array fruits array को change कर देगा फीक है तो यह में Aly fruits array को change और अगर मैं डुवारा ऐसा करने के बाद ऐसा करने से पहले print करांगे तक देख ला तो मैं क्या print होगा तो यहां पर console dot log اगर मैं यहां पर fruits print करूँ तो miel터 print होगा अब ऐसा करने के बाद मतलब कि first index पर मैंगो का बनाना बनाने के बाद मैं यहां पर क्या करूंगा console.log फिर इसे fruits प्रिंट करूंगा अपने तो fruits मैं दो बर print कर रहा हूं तो इसको देखते हैं इसको समझते हैं हो क्या रहा है देखिए सबसे पहले मैंने करें बनाया fruits fruits को बनाना प्रिंट हो गया तो यह होता है अरे फिर से मैं revise करा देता हूं ordered collection of items अगर आप Wikipedia कुछ कहीं और जाके देखेंगे तो शायद आपको definition थोड़ी अलग मिले यह मैंने खुछ की बना रखिए आपको समझाने के लिए ordered collection of items है जिसका कुछ order है जिसका कुछ index number है ठीक है ordered fashion में यहाँ पर store है items ऐसा नहीं है कि इदर उदर store है ordered fashion में है आप किसी particular element को access कर सकते हैं उसके index number से और कोई भी data type आप store कर सकते हैं array में ओके अब यहाँ पर एक चीज मैं आपको बोलूँगा होगा यहाँ पर उसका आपने ध्यान रखना है वो यह कि जावा स्क्रिप्ट में जो reference type होते हैं हमारे पास जैसे for example अरे reference type है अभी आपको मैंने नहीं बताया कि reference type क्या होता है primitive type क्या होता है दोनों हम बोलते हैं object उनको क्या बोलते हैं object तो अरे को हम क्या बोल सकते हैं अरे object जावस्क्रिप्ट में हम अब आपने confused नहीं होना आप अरे क्या है object है अब मैं क्या करता हूं इसको यहां से इतने को comment out कर देता हूं यहां से ठीक है मैंने comment कर दिया अब यहीं मेरे एक अरे बना पड़ा है मुझे क्या करना है मुझे इसका टाइप चक करना है जैसे primitive में हम टाइप चक करते थे हमारे पास type आता था number आता था string आता था ठीक है अब जावस्कृट में बहुत सारे object होते हैं एक array भी object है मेरे पास ठीक है अभी थोड़ी देर में थोड़ी देर में हम बात करेंगे और object अरे डोट इस अरे और इसके अंदर पास कीजिए अपने अरे का नाम ओके यहाँ पे कुछ नहीं कर रहा है मैं इसको console.log करवा देता हूँ console.log तो यह बताएगा कि यहाँ क्या है जो हमने मनारक है यह हम चेक कर रहे हैं क्या fruits लिखी यहाँ fruits अरे है यहाँ क्यों लिखी इसको समझाते हैं अभी थोड़ दिर में हम object के बारे में पढ़ेंगे लाट जाएग जिसमें जिसको हम कर ली ब्रेशिस से बनाएंगे object कुछ इस तरह से बनाएंगे ठीक है अगर मैं नीचे देखूँ type of object मैं इसको एक पल के लिए आप इसको भूल जाओ एक पल के लिए स्लाइन को भूल जाओ और देखिए क्या है देखिए यह भी यह भी क्या है भी अब इन दोनों में पता कैसे है या नहीं यह भी टिफॉल्ट तो अब्जेक बता रहे गलत नहीं बता रहे हैं बट हमें थोड़ा और पता लगाने कि एक्चुल में यह यह यूज करेंगे तो इस से पता लग रहा है कि यह अरे है और अगर इसमें मैं यहां पर अपना यह पाउं यह पाउं मैं तो इसमें देखें तो इससे फोल्स आ रहा है तो इससे मैं पता लगे वही अगर मैं पता करना कि कोई चीछ अरे है या नहीं है तो हम array.is array method use करेंगे अगर आपको नहीं पता object क्या होता है कैसे गाम करते हैं don't worry सब समझाओंगा आपको मैं इस वीडियो में अब यहां पर array के कुछ methods है array push pop array के shift and shift तो इसके बारे में बात करते हैं तो मैं इस array को यहां से copy करता हूं यहां पर उठागे नीचे paste कर देता हूं और index.sml में नीचे मुझे काम करना file no.27 के साथ तो यहां पर इसको save करता हूं इसको देखते हैं अप okay अब for example आपने array में कुछ add करना है last में आपने एक और element आड़ करना है for example apple mango grapes एक और fruit आड़ करना है last में तो कैसे करेंगे last में आड़ करना है कुछ ठीक है तो हम उसके लिए उसके करेंगे push push क्या करेगा last में आड़ करेगा ठीक है तो last में आड़ करेगा तो देख लेते हैं push कैसे काम करेगा अब आपको करना कहा है fruits आपका array का नाम dot push इस जो array होते हैं वो mutable होते हैं बतब यह method है ना array का यह इस original array को change कर देगा इस में इतनी क्षमता है कि original array को change कर सकता है method अब मैं क्या करता हूँ array dot push क्या push करना मुझे तो यहाँ पर मुझे push करना है एक और fruit for example मुझे बनाना push करन जाएगा बनाना उसके बाद मैं पहले क्या करता हूँ पुश करने से पहले अपने array में print करा लेता हूँ fruits को और push करने के बाद मैं same काम करता हूँ अपने array को print करा लेता हूँ तो यहाँ पर आप देखिए पहले तीन elements थे apple mango grapes अब चाहर है apple mango grapes and banana लेखिए array है mutable मतलब कि आ original array को change कर सकते हैं ऐसा string के case में नहीं होता primitive type के case में नहीं होता ऐसा ठीक है तो हमने बात की थी जो मैंने आपको कहा था कि मैं क्यों बतार हूँ इतनी simple जी ज़िए जब starting में मैं बात कर रहा था strings में तो मैंने कहा था important है तो इसलिए important है क्योंकि array mutable है ये method original array को change करने की शमता रखता है इसलिए change कर पा रहा है ठीक है तो यह हो गया push तो अभी यहां पर push हो गया है यहां पर ठीक है बिल्कुल ठीक है तो मैं क्या करता हूँ न इस में इस दोनों लाइनों को भी जो भी मैं क्या करता हूँ इसको comment out कर देता हूँ push को तो push वाला काम हो गया ठीक है बड़ मुझे करना गया अब मुझे remove करना है last element apple mango grapes को remove करना है तो मैं क्या कर सकता हूँ console.log यहां पर बस मुझे कुछ नहीं करना fruits.pop करना है उसके बाद मैं क्या करता हूँ console.log यहां पर क्या करता हूँ fruits अब देखना क्या होगा यहां पर यहां पर एक मेरे पास array है जिसको मैंने print कराया पहले ठीक है उसके बाद मैंने pop किया pop क्या करेगा हमेशा last से remove करेगा ठीक है last से remove करने के बाद मैंने फिर से अपने array को print कराया और देखते है fruits क्या आता है ठीक है पहले मेरा array था यह फिर मैंने pop किया pop ने क्या क्या last से remove किया और फिर मैंने क्या क्या दुबारा print करा दिया अब मुझे ना एक काम करना है मुझे जो grapes है ना इसको यहां से तो हटा देना है मतलब array में से हटा देना है हट गया यहां पे वो काम हो गया मेरा बट मुझे इसको array से हटा के कहीं और store करना है बदो कि मुझे इसको variable में store करना है कहीं और store करना है तो कैसे करेंगे वो देखिए यह जो pop मैं थड़ है न यह array के element को remove करेगा last element को but उसको return भी करेगा मतलब यह सिरफ remove नहीं करेगा भाई यह कहेगा यह मैंने remove कर देब इसको ले लो मतलब कि हमें देगा भी यह अगर आपको नहीं यकीन होता ना तो आप इसको console.log करवा के देख सकते है तो एक क्या करेगा जो भी यह देगा ना मुझे जो भी return में देगा वो मैं print करके देख सकता हूँ कि मुझे return में क्या दे रहा है यह कहेगा भाई मैंने इसको grapes को remove कर दे अब इसको ले लो ले लोगा मतलब इसके साथ कुछ भी करो तो हम क्या करें उसको print कर रहे है simply तो आप देख सकते हैं इसने grapes को यहाँ पे क्या किया print कर दिया मतलब कि यह हमें return में दे रहा है यह सिरुफ remove नहीं कर रहा है यह हमें remove करके दे रहा कि भाई इसको ले लो अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ से इसको instead कि हम इसको print करें हम यहाँ पे एक variable बना लेते हैं let for example popped fruit तो यहाँ पे एक variable बना लिया popped fruit अब जो भी grapes होगा वो इसने क्या क्या यहाँ से उठाया और इस popped fruit नाम के variable में डाल दिया ठीक है और मैं print करा सकता हूँ for example console.log यहाँ पे लिख देता हूँ popped fruit is और यहाँ पे लिख दो popped fruit तो यहाँ पे अब देखना क्या होगा grapes था पहले grapes को हटा दिया popped fruit नाम के variable में store कर दिया उसके बाद हमने अपना अरे देखा तो देखा grapes बिल्कुल हट चुका है उसके बाद यहाँ पे message भी प्रिंट हो रहा है popped fruit is grapes ठीक है तो यह आपका हो गया अब थोड़ी और बात कर लेते हैं अब तो यह लास्ट से हमने add करने की बात की या remove करने की बात की करते हैं कि अगर आपको starting से starting में element add करना है उसके लिए हम यूज करेंगे unshift unshift क्या करेगा starting में add कर देगा okay for example आपको करना है fruits dot unshift for example आपने starting में add करना है banana banana starting में banana add करने के बात हम क्या करेंगे console.log यहाँ पे fruits लेख देगे okay तो आप लेख सकते हैं starting में banana add हो चुका है तो बहुत सान था अब बात कर लेते हम वैसे बाइद वे आप एक से ज़्यादा element भी unshift कर सकते हैं for example मैं एक बार और unshift कर देता हूं banana starting में एक और unshift कर देता हूं for example my fruit एक तो यहाँ पे पहले बनाना unshift का पहले बनाना starting में add हो गया फिर my fruit starting में add हो गया तो यहाँ कुछ इस तरह से कर सकते हैं तो बहुत असान था unshift unshift हो गया unshift होने के बाद हम बात करते हैं shift की अब बात कर लेते हैं shift की shift क्या करेगा starting से element को remove करेगा okay for example यहाँ पे क्या करूंगा fruits dot shift okay उसके बाद shift करने के बाद मैं console dot log करता हूं fruits को अब देखना starting का जो apple था इसने उड़ा दिया जैसे pop क्या कर रहा था इसको remove करके मुझे दे भी राथ return में तो यह भी देगा ठीक है तो यहाँ पर for example मैं एक variable बना लेता हूं let remove fruit तो remove fruit दे देगा मुझे और मैं इसको print करा सकता हूं कैसे print कराऊंगा console.log remove fruit is यहाँ पर remove fruit कुछ इस तरह से देख लेते हैं okay remove fruit is apple तो यहाँ पर क्या हो रहा है भाई apple remove हो रहा है यहां से और हमें वह कहां पर store कर रहा है हूं इस variable में store कर रहा है ठीक है अब बात कर लेका थोड़ी speed की थोड़ी performance की तो एक इसका आपको ध्यान रखना है जो पुश और पॉप है न वह फास्ट है as compared to shift and unshift पुश और पॉप fast as compared to shift and unshift उसका reason देख लेते हैं देखिए पुश पॉप क्या कर रहे हैं अरे कि last से add कर element remove कर रहे हैं shift and unshift को क्या करना पड़ेगा सारे elements को memory में पहले आगे shift करना पड़ेगा फिर new element add करना पड़ेगा या new element remove करना पड़ेगा तो इस वोड़ा slow रहता है बस आपको ध्यान रखने shift push pop fast as compared to shift and unshift तो पूछ सकते इंट्रिव्यों में इसलिए मैंने आपको बता दिया कि के ओर राइट ओब यहां पर primitive versus reference टाइप तो यह बहुत important है बहुत लोग इसको समझते नहीं है बड़ आई promise मैं आपको समझा दूँगा यहां पर क्या करते हैं यहां पर file number 28 के साथ काम करेंगे हम ओके अब भाई इस वेडियो को ध्यान से देखना जो मैं पढ़ाऊंगा देखिए मैं एक variable बनाता हूँ let num one equals to seven six बहुत simple बहुत बार कर लिया ऐसा काम ठीक है एक variable तो मैं equals to कर देता हूँ num one num one ठीक है तो मैंने किया क्या एक variable बना है num one जिसकी value है six एक variable बना है num two जिसकी value है num one अब मैं क्या करता हूँ console.log करता हूँ लेख देता हूँ value of num one is यहां पर जो भी num one की value है वो और नीचे जाके value of num two is जो भी num two की value होगी वो तो देखते हैं तो देखे value of num one is six value of num two is six अब सोच रहेंगा यह बाई यह चीदे क्यों बता रहा है देखिए ध्यान से देखते रही है थोड़े देर बाद आपको बिल्कुल clear हो जाएगा प्रिमिटिफ टाइप क्या होता है रेफरेंस टाइप क्या होते हैं अभी हम बात करें प्रिमिटिफ टाइप की यह नंबर क्या होते हैं प्रिमिटिफ टाइप तो अभी प्रिमिटिफ टाइप की बात हो रही है और यह क्या बात कर रहा हूं अभी कोई नम 1 उसमें एक increment कर दूँगा ठीक है अब मैंने क्या गया नम 1 में एक increment कर दिया नम 1 की value यहाँ पर 7 कर दी मैंने ठीक है अब आप यह सोचिए कि नम 2 की value क्या होगी ठीक है नम 2 की value क्या होगी नम 1 की value increment करने के बाद और num1 की value क्या होगी और num2 की value क्या होगी तो आप सोचिए सोचिए आपने सोच होगा तो देख लेते हैं तो और राइट तो यहाँ पर एक console.log over add कर देता हूँ after incrementing num1 ओके तो पहले num1 की value थी 6 num2 की value थी 6 उसके बाद हमने num1 को increment किया यहाँ पर num1 increment होगे 7 होगे num2 6 ही है अभी भी अब सोच रहे होगे भाई यह क्या बता रहा है तो कब से यह तो हम starting से हमें पता ही है ठीक है तो इसमें क्या बताने वाला था यह तो starting से पता है हमें इसमें कुछ नया थोड़ी था ठीक है अब reference type की बात कर लेते हैं एक बार अब number क्या था primitive type आप इसकी जगा कोई और primitive type रखते हैं ना string रख लेते हैं वो भी as किसी तरह भी एफ करती है एक string में change करते हैं दूसरी string change ना होती है इस तरह से काम कर गए ठीक है अब बात करते है reference type की reference types की अब reference type हमने अभी तक एक पड़ा है जिस जो है array array क्या है reference type अब बिल्कुल सेम सिनारियो ना हम इस array के साथ करते हैं जैसे हमने num1 लिया वो कहता एक primitive था asim क्या लेंगे एक reference type लेंगे अब for example let array 1 array 1 ले लिया हमने जिसमें for example store कर दिया हमने item 1 हाँ जोले काम करते है item 1 add कर item 1 item 2 तो दो item है array 1 के अंदर उसके बाद मैं क्या करता हूँ जैसे हमने num2 को num1 के equal रख दिया था बिल्कुल वैसे यहाँ पर यह काम करता हूँ let array 2 equals to array 1 alright उसके बाद मैंने क्या किया था जैसे हमने यहाँ पर दोनों की value प्रिंट की थी वैसे यहाँ पर दोनों की value को प्रिंट करते है console.log यहाँ पर हम पहले message है देता हूँ array 1 और यहाँ पर array 1 actual array 1 को प्रिंट कर देंगे हम ठीक है और ऐसी array 2 को भी कर देंगे array 2 और कुछ इस तरह से प्रिंट कर देंगे ओके ओल्राइट तो यहाँ पर इसको अभी उपर बाले को ना भी comment out कर देते हैं क्योंकि हमें सिर्फ अभी reference type पर focus करना है तो देखिए दो array है मेरे पास array 1 item 1 item 2 array 2 item 1 item 2 जैसे हम सोच रहे थे बिल्कुल वैसी हुआ है अभी तक तो उसके बाद हमने यहाँ पर क्या गिया था जैसे हमने उपर primitive में change किया था कुछ वैसी हमें एक array में change कर देते हैं कुछ for example मैं array 1 में क्या कर देता हूँ array 1 में dot push कर देता हूँ एक element नया element item 3 कर देता हूँ कि मैंने काम क्या किया उसके बाद मैंने काम किया वो लिख लेता हूँ कि तो मैं इसको save नहीं करता भी अब आप सोची होगा क्या दिमाग लगा यह कि होगा गया देखें मैं दो अरे थे एक और वटन एक और टू एक और यह और यह और वन नहीं मतलब की आपन कर दिया और आफ्टर पुशिंग element 2 array 1 मैंने फिर से इन दोनों को console load low करवाया अब आप सोचे कि इनकी value क्या होगी तो मैं इसको save करते हूँ और देखते हैं देखे मुझे पदा था यह expected output नहीं था आपके लिए बट देखे हो क्या रहा है मैंने सिर्फ array 1 में push किया था बट यहां पर array 2 में भी वो element push हो चुक है तो वो क्यों भाई ऐसा यहां पर नहीं हो रहा है ऐसा यहां पर हो रहा है ऐसा क्यों हो रहा है तो इसको बहुत detail में समझते हैं वैसा क्यों हो रहा है तो इसके लिए मुझे copy पैन उठाना पड़ेगा मैंने उठा लिया जो की और मैप को समझाता हूँ यह ऐसा क्यों हो रहा है देखिए देखिए हमने बात की अभी दो चीजों के बारे में बात की एक हमने बात की primitives के बारे में primitives और एक हमने बात की reference reference variable के बारे में बात की अब बात करते हैं primitive किस था से स्टोर होते हैं यह किस तरह से स्टोर होते मेमरी में और reference वेडिवल किस तरह से श्टोर होते हैं मेमरी में ठीक prop में समझ ऑगया तो जो हुम JENNY problem थी हमें वह भी समझ आज रहेगी ठीक है तो मैं इसको यहां से erase करता हूँ और अब देखते हैं किस स्टोर होते हैं एक हमारे पार सीज होती है कंप्यूटर में जिसको हम बोलते हैं स्टैक कहां पर होते हैं स्टैक के अंदर स्टोर होते हैं आपको नहीं पता अगर स्टैक क्या होता है को कोई बात नहीं मैं आपको बता देता हूं स्टैक कुछ स्टैक होता है जिसमें हम कुछ store कर सकते हैं अपने data को ठीक है जिसमें ऐसे पहले कोई variable था वो यहां डल गया फिर कोई variable था वो यहां डल गी पिर वारीबल की value थी वो यहां डल गी तो कुछ इस तरह से stack में हम चीज़े डालते हैं ठीक है और अगर अगर stack से चीज़े निकालने होती है तो हम ऊपर से निकाल लेते हैं तो यह stack होता है अब for example हमने यहाँ पर variable मना लिया let यहाँ पर num1 मना लिया मैंने num1 equals to four ठीक है अब यह four value वैना यह stack में कहीं न कहीं store होगी तो यहाँ पर for example यहाँ पर four store हो गया अब यहाँ पर मैंने क्या किया let num2 जब num2 होगा ना उसको मैंने num1 के अंदर assign कर दिया तो यहाँ पर num2 है sorry यहाँ पर num1 जो num2 है ना उसको मैंने num1 के एक वल रख दिया अब num2 के लिए ना अलग से इसको जगा मिलेगी memory में stack के अंदर इसकी अलग से value होगी तो यह है num1 की value थी num1 और जो num2 है ना यहाँ पर इसको अलग से जगा मिलेगी यहाँ पर अलग से फोर यहाँ पर add होगा अब memory के अंदर num1 के लिए अलग जगा है num2 के लिए अलग जगा है अगर हम num1 के इंदर कुछ चेंज करेंगे for example मैंने num1 के एक increment कर दिया यहाँ काट के यहाँ 5 कर दिया ठीक है तो यहाँ आपको थोड़ा दिखनी रहा होगा तो बट समझ जाओ तो यहाँ पर for example यहाँ पर 4 काट के 5 कर दिया तो num2 में कोई changes नहीं करेगा ठीक है तो यह कुछ इस तरह से primitive data type store होते हैं तो मैंने आपको थोड़ा abstraction में मताया मतलब कि मैंने आपको ऊपर ऊपर से बताया ठीक है यह इस तरह से काम करता है आपके समझ के लिए मैं आपको यह काम करता है अगर जितने मरजी variable होंगे उन सबके लिए लग लग जगा होगी और किसी एक को change करेंगे तो दूसरे पर को असानी से store कर सकते हैं तो इस तरह से primitive type काम करते हैं अब मैं क्या करता हूँ ना इस page को जो भी मैंने लिखा इसको मैं सब को erase कर लेता हूँ अब बात करते हम reference type की अब बात करते हम reference type की तो मैं तो reference type की बात कर लेते हैं बड़त की एक हमारे बास होता है stack और यहां पे स्टैक है मेरे पास यहां पे stack है but मेरे पास computer में एक और चीज़ होती है जिसको बोलते है हम heap तो यहां पर मनारूम है heap तो यह पूरा है heap बड़े अब मैंने example लिया था example कहा लिया था वो देखते हैं सबसे पहले मैंने कर्री बनाया था तो example ले लेते हैं let array 1 तो मैं array 1 को यहाँ पर a1 लिख रहा हूँ जगा कम है क्योंकि इसलिए for example मैंने यहाँ पर दो items हैं यहाँ काम करता हूँ मैं इसको मैं इसको उठाता हूँ देखिए मैंने इस code को उठाया और मैं इस code को यहाँ पर लिख लेता हूँ मैंने इस code को उठाया और इस code में मैं काम करूँगा यह आपको code दिख रहा है ओके तो यह आपको code दिख रहा है यहाँ पर ठीक है और थोड़ा छोटा दिख रहा होगा थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ही तो यह कोड देख रहे आपको अब यहां पर देखे क्या होगा यहां सब से भेले हम अन्वन फिर यहां पे मेने और वन मना त्यां जिसके माइटम ऐस हुआ अइटम-इटम टू चुआ है तो क्या है मेरे पास item 1 एक array है item 1 और यहां पर item 2 item 2 तो समझ जाए कि यह array मैंने यहां पर heap में store किया इसको अब यहां पर हमने क्या कि array 2 equals to array 1 तो इस line पर बाद में आएंगे पहले यहां पर देख लेते हैं यहां पर हो क्या रहा है देखिए यह तो heap में मैंने store कर दिया पर stack में क्या होगा ना stack में एक होगा pointer stack में होगा एक pointer यह pointer है ठीक है यह किसका pointer है array 1 का array 1 के लिए pointer है जिसके पास क्या होगा address होगा इसका देखिए heap में मैंने store किया array 1 इसका कुछ address होगा for example इसको address देदे मैंने 0 x11 दीक है? और इस pointer के पास न इस pointer के पास इसका address होगा 0 x11 यह इसके पास address है इसका ठीक है? तो यह address है इसका अब उसके बाद मैंने कcyjा कि array 2 equals to array 1 तो यहाँ पर क्या होगा? सूरी 2 के लिए एक नया pointer बनेगा array 2 के लिए एक नया pointer बनेगा ठीकए और हमने किसे एकुल रख दिया array 1 के एकुल तो यहाँ पर array one का एड्रेस सॉritा ना इस pointer को भी सेंटरेस देगा 0 x20 lectern 이제 two तो देखे क्या करेंगे यह देखे जारा array one का pointer यह array टू का pointer ठीक है हम दोनों के पैस address है किसा इड्रेस है मेरे array का जहाँ भी मेरा array store है ठीक है अब हमने क्या का array one को print करो array नियम्ग का अजये बद्वल के पास जयें गोई अजयेंगात यह प् gameplay किया चलो ठीक है यह रहा मेरा अरे तो मैं इसको प्रिंट कर दिया तुमने अरे टू को का अरे टू के पास एड्रेस है अरे टू के पॉंटर के पास एड्रेस है तो ठीक है तो उसने का जलो ठीक है मैं भी प्रिंट कर देता हूं तो प्रिंट हो रहे थे बिल्कुल सही प्रि पुश आइटम 3 कि अरे वन में आइटम 3 को पुश कर दो तो यहांपर पुश कर दिक है तो अरे मेरा चेंज होगे क्या बन जाएगा यहां पर item 1 तो यहाँ पर 3 item हो जाएगी तो यहाँ पर item 1 item 2 और item 3 तो 3 item है यहाँ पर ठीक है अब मैंने क्या किया array 1 में push कर दिया ठीक है और दोनों address कहा है इसका array 1 का अभी भी address तो होई रहेगा 0x11 ठीक है अब क्या होगा अब array 1 अब मैंने क्या क्या पुश करने के बाद array one को print किया और array two को print किया अब मैंने array one को print किया तो उसका pointer कहेगा ठीक है मेरे पास address है अब ही मैं जाता हूँ इसको print कर देता हूँ तो तीन element थे तीन element print हो गए अब array two array two के पास भी same array है भाई same array का address है तो same array के पास जाएगा तो वो देखेगा चलो ठीक है वाई मैंने प्रिंट किया तो फिर से तीन आइटम होंगे तो इसलिए यहां पर तीन आइटम हो रहे थे और यहां पर भी एक ही आपके पास डोरी नहीं है जैसे प्रिमिटिव में हमारे पास अलग-अलग वैल्यूस थी ना हरे का वैरियबल के लिए वैसे ऐसा रेफ्रेंस टैप के केस में नहीं है यहाँ पे आपके जो मैमरी है उसमें एक ही अर्य है ठीक है और इस जो पॉइंटर है ना इनके पास एड्रेस है इसके अड्रेस ह पॉइंटर है नहीं दोनों के पास एक ही एड्रेस है तो दोनों एक ही अड्रेस पर काम करेंगे तो इसलिए यहाँ पर वह देखने को मिल रहा है जो मैंने आपको बताया आयोब आपको समझ में आगे होगा कि प्रिमिटिफ टाइप में क्या डिफ्रेंस है और रफ्रेंस बड़ी बेकार है क्योंकि यह मैं यह पैन बहुत कम यूज़ करता हूं इसलिए मुझे आदत नहीं है आदत हो जाएगी तो यह भी सुतर जाएगी राइटिंग यहां पर तो आही हो बापको समझ में आगे होगा कि यह काम कैसे करता है तो मैं इसको यहां से इसका काम खतम हो होगा अब मैं इसको हटा देता हूं यहां से और दुबार हम अपने कीबोर्ड पर आ चुके हैं और आप उस समझ आ चुको होगा काम कैसे कर रहा है तो अब चलते हैं वीडियो नंबर 29 पे अब हम बात करेंगे हम अरे को क्लोन कैसे कर सकते हैं क्लोन करने का मतलब क्या है क्या करूं लेट अरे टू इकवल्स टू अरे वन तो यह दोनों अरे सेम होंगे अरे वन और अरे टू अलग अलग अरे नहीं होंगे यह की अरे होगा यह दो पॉइंटर होंगे जो कि सेम अरे को पॉइंट कर रहे होंगे तो यह हमने पढ़ा भी और ऐसा पता लगा सकत क्या होगा यह आप देख सकते हैं यहां पर त्रू आ रहा है यहां पर अगर आप डबल लगाएंगे यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर अब एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर अगर आप array one में change करने के तो array two में भी होता वो तो आपको पता है अब array कोahlone कैसे करना हो मतलब कि नवी की sheas तरह से बनाना है कि अगर मैं array 1 में change करूं तो array 2 में कोई change ना हो अलग separate separate array बनाने है तो उसके लिए आप एक काम कर सकते हैं बिल्कुल ऐसा code आप यहां पे paste कर सकते हैं ठीक है इससे क्या होगा array 1 और array 2 अलग अलग होंगे आप देख सकते हैं यहां पे false हारे क्योंकि array 1 अलग देता हूँ और उसके बाद मैं print कराता हूँ दोनों array को अपने तो यहां पे नीचे इस नीचली लाइन में console.log array 1 को बहले print करवा दिया और फिर array 2 को print करा देता हूँ तो आप देखना यहां पे क्या हो रहा है सबसे पहले तो मैंने array 1 था array 2 था ठीक है मैंने push के item 3 और यहा यहां पे क्या हो रहा है अगर मैं array 1 में push कर रहा हूँ तो array 1 में ही वो दिख रहा है मुझे push हुआ array 2 में ऐसा कुछ नहीं दिख रहा मुझे ठीक है तो कुछ इस तरह से आप clone कर सकते हैं but imagine आपके array में 1000 items है या बहुत सारे items है millions of items हैं तो क्या यह तरीका सही रहेगा यह त इस तरह से clone नहीं करूँगा मैं मैं क्या करूँगा clone करने के लिए let array 2 एक तरीका है clone करने का वह मैं आपको बताता हूँ आप यूज कीजिए slice method कैसी उस करेंगे आपको array 1.slice और यहां पे 0 लिए slice method क्या करेगा हमने string में बढ़ा सा slice हमें क्या करेगा जिस अगर आप एक index index pass करेंगे उस index से start होगा और end तक जाएगा मतलब कि जीरोत index से जागे end तक जाएगा और यह मुझे नए array देगा ठीक है नए array देगा और उसको यहां पे store कर लूँगा इससे क्या होगा array 1 और array 2 दोनों separate array होंगे heap में ठीक है और इसके बाद मैं क्या करूँगा आप देख तो इसको मैं क्या कर तो इसको comment अथ करता हूँ और एक और तरीका बताता हूँ आपको ने वह देखते हैं अरे वन वाले elements होंगे देखते हैं तो बिल्कुल सही है यहां पर फोल सारे ट्रिपल इक वल्स टू करके मलब कि यह दोनों अरे अलग-अलग हैं हीप में अलग-अलग दो अरे रहे हैं और यहां पर क्या हूं और अरे कृश कर रहा है तो फिल्क तो मैं भूसके थी उसको reacting कर ना थंवक लुर सीanne भी उपर exist नहीं कर रहा अब यहाँ पर एक और तरीक है उसको देख लेते हैं तो यहाँ पर लिगाँ new way तो वह क्या है वह हम यूज करते हैं उसके लिए spread operator spread operator बहुत असान है और बहुत elegant वहाँ है कैसे होगा देखिए let array two आपने करना क्या है एक square brackets लगा देने हैं जैसे कि अपने array ही बना रहे हो उसके बाद आपने एक तीन डूट लगाने है एक दो तीन उसके बाद array one लिखना है मतलब कि यह क्या करेगा तीन डूट क्या करेगा नए array में array one ना array one के element को spread कर देगा इससे क्या होगा array two बन की आँए से देखता हूँ, म क्या नहीं हो रहा, आप देख रहे हैं, false जारा है, इसका मतलब ड़ोनों अलग अलग हैं, array one, array two, clone बन द चुकर है, और अगर स्प्रांट में पुछ कर रहा हूं, तो सिर्फ array one में ही पुछ हो रहा है, array two में उसका कोई fact नहीं आ रहा तो कुछ इस तरह से भी कर सकते हैं अब बात आते है कि आप कौन सा तरीका यूज़ कर सकते हैं क्लोनिंग के लिए slice यूज़ करना है, concat यूज़ करना है या फिर ये spread operator यूज़ करना है आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं सबसे तेज तरीका कौन सा है, देखिए अगर मैं performance के coding बात करें तो ये slice वाला ज्यादा तेज है बट बहुत ज्यादा लोग ये use करते हैं क्योंकि ये थोड़ा पढ़ने में भी असान है और react पे गयारा में भी हम इसको ज्यादा यूज़ करते हैं बट आपको पता तीनों होने चाहिए अब यहाँ पर एक और चीज अब आपको एक टास्क देता हूँ मैं आपको करना क्या है आपको array two में क्या करना है array one वले सारे element चाहिए और साथ में कुछ और extra elements चाहिए कुछ इस तरह का आपको array create करना है तो कैसे करेंगे तो वह देख लेते हैं अभी हमने array का clone बनाने के तीन तरीके देखें तो सबसे पहले तो हमें clone ही बनाना पड़ेगा सबसे पहले for example slice use करके मैंने clone बना लिया इसके बाद मुझे इसमें extra items add करना है तो एक और array जोड़ना for example item 3 एक और item add करूंगा for example item 4 तो इससे क्या होगा इससे concat हो जाएगा मतलब की array 2 में क्या होगा पहले array 1 वाले items आ जाएंगे सारे ये slice use करके उसके बाद दो items मैं और साथ में concat करूं मतलब की जोड़ रहा हूं item 3 और item 4 को अब देखते हैं तो आप देखिए यहां पे array 2 म one में क्या है वही तीन items है item 1 item 2 item 3 ओके तो यह हो रहा है तो यह तरीका भी यूज़ कर सकते हैं आई हो आपको समझ आ चुको होगा यह concat वाला तरीका भी यूज़ कर सकते हैं आपको करना गया आपको खाली array में आपने सबसे पहले तो इस array के elements आपने जोड़ दिये उसके बाद concat कर दिया खाली array में array 1 और साथ में आप यह जो array आना जो हमने यहां पर बनाया था इसको मैं copy करता हूं को मा डालता हूं और यहांप इसको paste कर देता हूं इससे क्या होगा खाली array में पहले array 1 वाले element आ जाएंगे और उसके बाद item 3 item 4 भी add हो जाएंगे तो इससे द तरीका देखी अब क्या होगा अब यहां पर spread operator यूज किया सबसे पहले नए array में क्या किया array 1 वाले सारे element डाल दिये spread कर दिये अब यहां पर कोमा डाल के जितने मरज़ी element में लिख सकता हूं यहां पर example मुझे item 2 item 3 add करनी आ यहां पर item 4 add करनी यहां पर तो यहां पर कुछ इस तरह से आप elements को जोड़ सकते हैं ठीक है तो यहां पर आप देख सकते हैं किस तरह से elements आ रहे हैं मेरे पास array 2 में item 1 item 2 item 3 item 4 चारो items आ रहे हैं array 2 में तो बिल्कुल सही हो रहा है अब यहां पर for example एक और काम कर सकते थे आप for example आपके पास एक array होता आप उसको यहां पर ख और यह array आपके पास ठीक है आपने क्या करना था array 2 में आपको array 1 वले items चीए थे और साथ में आपको चीए थे यह one more array वले item तो आप spread operator यूज करके कैसे कर सकते हैं इसको उठाइए और इसको भी spread कर दीजिए one more array तो बिल्कुल नया brand new array मिलेगा आपको array 2 जिसमें इन दोनो के elements होंगे array 1 वले वी और one more array वले वी ओके और अगर मैं देखूं तो आप देख सकते हैं item 1, item 2, item 3, item 4 तो आपको समझ आ गया कि आप array को कैसे जोड सकते हैं कैसे आप clone बना सकते हैं ठीक है तो यह काफ़ी simple था I hope आपको समझ आ गया है और इसमें आपको कभी कोई problem नहीं तो यह देखत़े रेकित आया है यहां पर सबसे पहले मुझे file number 30 के साथ काम करना तो यहां पर फाइल number 30 के साथ काम करना मुझे ऐपरल लूप लगाने सबसे पहले बात करते हैं array के अंद्र लूप लगाने ही की हुए तो वह देखती है सबसेहले मैं array बना लेता हू हुआ ही अपना fruits और इसमें होगा apple, mango, grapes, banana अब आपको करना कहा है इन सब अरे थे elements ना अलग-अलग print करने है पहले apple प्रिंट करना है फिर mango प्रिंट करना है फिर grapes print करना है फिर banana प्रिंट करना है तो कैसे कर सकते हैं देखिए अब इसके लिए हमें युज करना फॉर लूप जावस्क्रिट में कहीं तरह की लूप है फॉर लूप यूज कर सकते हैं वाइल लूप यूज कर सकते हैं फॉर इन लूप यूज कर सकते हैं फॉर ओफ लूप यूज कर सकते हैं और अब हम traditional for loop के बारे हम बात करेंगे जिसके बारे में हम already पढ़ चुके हैं चिंता मत करो, सारी की सारी looks बताऊंगा यह मैं कैसे लगा सकते हैं, बट पहले for loop के बारे हम बात करते हैं, देखिए हमें for loop लगानी आती है, for example आपको करना कहा है, 0 से लेके नो तक नमबर प्रिंट राने हैं, तो हम कैसे कहते थे let i equals to 0 i less than equals to 9 i plus plus और यहाँ पे console.log i तो इससे क्या होगा, 0 से लेके नो तक नमबर प्रिंट होजेंगे, ओके तो यह आपको आता है और चलो यह तो आपको आता है तो इसको आप साइड में रखते है यह तो मैंने आपको revise कराया थोड़ा सा अब यहाँ पे array है न अब array की एक बहुत important property होती है length, array की सबसे important property है length मैं आपको कहूँगा array के जितने method हैं, जितनी properties हैं उन सब में सबसे important के हैं मैं कूँगा length property array में सबसे ज्यादा important है यह length property क्या करेगा यह length property आपको बताएगा आपके array की length कितनी है तो यहाँ पे मैं console.log करूँगा console.log और यहाँ पे देखते हैं इसकी length कितनी है length है इसकी 4 क्या देखते हैं इसकी length 4 है 1, 2, 3, 4 तो इसने length बिल्कुल ठीक बताई और आपको एक और चीज़ पता है आपको यह पता है कि यहाँ पे array में अगर मैं 0th index by access कर सकता हूँ 1st, 2nd, 3rd, कुछ इस तरह से index access कर सकता हूँ for example console.log अगर मुझे array का first element चीए तो मैं fruits और यहाँ पे 0 लिख लेता हूँ तो इससे क्या होगा तो इससे apple मिल जाएगा अगर मैं 1 लिखता हूँ तो इससे क्या मिल जाएगा mango मिल जाएगा 2 लिखता हूँ तो grapes मिल जाएगा अब करना कैं for example मुझे last element को access करना है तो last element कैसे access करूँगा मैं तो last index क्या होता है जिस जितनी length होता है अगर minus one कर देंगे तो last index मिल जाएगा मुझे तो यहाँ पर two की जगा अगर मैं यह लिखूँगा तो अभी क्या है अभी इसका अभी यह कौन सा index access करने के कोशिश करेगा एकसेस करने कोशिश करेगा fourth index ठीक है बट fourth index है इसमें इसमें कितनी index है zero one two three तीन index है last index के लिए मुझे यहाँ पर minus one करना पड़ेगा इससे क्या होगा इससे मुझे बनाना मिल जाएगा last element मिल जाएगा अगर मुझे second last element चीए तो minus two मिल जाएगा तो length property देख सकते हैं कितनी helpful है ओके अब जितना मैंने आपको जिखाया for loop और length यूज करके आपको क्या करना है array को print करना है क्यों चीछ तरह से पहले एपल प्रिंट करना है फिर mango फिर grapes फिर बनाना देखते हैं आप कर पातना है कर नहीं कर पाते हैं अपने try किया होगा तो देखिए हमें करना क्या है हम जिरो से लेके जिसना जहां तक उसका last index मुझे वहां तक ही लूप चलानी है ठीक है तो मैं क्या करूंगा last index चाहिए मुझे i less than equal to fruits dot length minus 1 तो यह क्या करेगा last index लेजेगा मुझे और मुझे करना क्या है i plus plus तो यह अगर मैं console.log करूं console.log i करूं तो i की value क्या होगी पहले 0 ह होगी फिर 2 होगी फिर 3 होगी बट हम यहां क्या करते हैं अगर मैं यहां पर minus 1 हटा दूं और यहां से equal to हटा दूं इसका मतलब क्या है i की value तब तक मुझे increase करने हैं जब तक fruits dot length से कम न रहे तो मैं equal to उड़ा दिया तो कम न रहे length कितनी है 4 है 4 से कम क्या होता है 3 जब तक आई यह value तीन रहेगे तब तक यह loop चलेगे तो अभी भी बिल्कुल same output आईगे मेरे पास 0, 1, 2, 3 मतलब मुझे index मिल रहे हैं मैं 0 से लेगे array का जो last index है वहां तक मैं print कर पा रहा हूँ तो अब मुझे करना गया है मैं i नहीं print करूंगा मैं उस particular index पे जो मेरा fruit है उसको print कर दूँगा तो कैसे होगा fruits और यहाँ पर square brackets में मैं i लिख दूँगा इससे क्या होगा apple mango grapes बनाना print हो रहे हैं see okay अब मैं आपको टाक्स देता हूँ आपको कुछ इस तदहां से नहीं print करना आपको क्या करना है आपको बबर करना है इसको इसरे में एप्रिटन यंगो बनाने अब आपपको मैं कहूं है आपको और नया अरे बनानाय है जिसमें क्या होगा यह साथ टुमै तो मैं क्या उसके लिए क्या करूंगा मैं उसके लिए एक एक बना लोगा लैट फूट्स एक्वल्स तू और यहां पर यह खाली अरे बना दूँगा मैं सबसे पहले let fruits to नाम कर रहा है for example तो मैं खाली अरे बना लिया मैंने अब मैं क्या करूँगा जब यह loop ते लिए कि मैं इसको print नहीं करूँगा मैं fruits to में इसको डाल दूँगा कैसे डाल दूँगा मैं push करने push करके डाल सकता हूँ मैं क्या करूँगा fruits to dot push तो क्या होगा array to में सारे element push हो जाएंगे तो अभी print नहीं हो रहा कुछ बट array fruits to मेरा भर जाएगा जिसमें सारे uppercase में होगे अब मैं क्या करूँगा यहां पर console dot log fruits to करता हूँ fruits to ओके तो यहां पर आप देख सकते है एपल mango grapes बनाना uppercase में print हो रहे हैं तो आई होगा को समझ में आ रहोगा कि यह काम हो कैसे रहा है ओकें और यहां पे अब एक और चीज हमने देखनी है वो देखते हैं कि हम जैसे अभी अरेस के लिए हम यूज कर रहे हैं बट अरेस के लिए हम const भी उस कर सकते हैं अब हम बात करेंगे use const for creating array देखे हमने constant बनाने सीखे थे primitive types में आपको याद होगा for example const पाई equals तो यहां पर रख दें हमने 3.14 ओके अब मैंने क्या करना है यहां पर for example मैं console.log करते हूं console.log पाई की value क्या है तो यहां पर पाई की value 3.14 है मैं एक बार constant बनाके उसकी value change नहीं कर सकता अगर मैं change करने के कोशिश करूंगा for example पाई equals to यहां पर मैं कर देता हूं for example 12 कर दिया for example मैंने तो यहां पर error आ जाएगी error क्या आएगी unquote type error assignment to a constant variable तो हम constant को दुबारा से assign नहीं कर सकते इसका मतलब यह है तो यह हम already पढ़ चुके हैं अब आप सोसे होंगे यह क्यों बताया मैंने तो अब यह array के साथ करके देखते हैं यही same चीज for example const मैं एक array बना लेता हूं fruits नाम का ओके जिसमें fruits होंगे कुछ apple mango ठीक है तो एक array रहा है fruits नाम का जिसमें दो fruits है एपल mango ओके अब मैं क्या करता हो ना fruits.push एक fruit push कर देता हूं और उसके बाद console लोट लोग फिर से करता हूं fruits देखते है fruits क्या print होते हैं अब सोच यह इसका output क्या होगा अगर मैं save करता हूं आपको दिखाता हूं तो आप देख सकते हैं यहां पे apple mango बनाना यहां पर push हो चुका है constant में push हो चुका है अब आप इसे कुछ लोग सोच रहोंगे यह constant है फिर भी यह push कैसे हो रहा है देखिए क्या गलत हो रहा है कुछ यहां पर देखिए यहां पर कुछ गलत नहीं हो रहा है अब मैं समझातो हूं ऐसा क्यों हो रहा है देखिए actually में क्या होगा हमारे पास आपको मैंने बताया इसको ऐसा समझिए कि जो fruits नाम का variable मनाया था न आपने यह fruits नाम का variable समझने के लाए समझिए कि actual में इस fruits नाम के variable में आपका एक address store है for example 0x11 कुछ address कुछ अससरा का address store है और जो आपका main array यह जो main array है यह आपका कहांपे store है heap memory में ऐुक्ड आपका main जो array है वो यहांपे store है तो यह जो main array है वो यहांपे store है यहांपे store है ओप BUTT इस नाम के Substance में क्या store है address store है जहाँ पर आपका main array store है उसका address है यहाँ पर अब क्या मैं इसका constant क्या मैं इस address को change कर रहा हूँ इस address को मैं कभी change नहीं कर रहा है देखिए मैं क्या कर रहा हूँ मैंने क्या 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 fruits.push बनाना हमने क्या किया इस address पर जो मेरा वो array पड़ा है उसमें बनाना push करना है तो push हो गया, असानी से push हो गया तो क्या हमने कुछ address चेंज किया क्या हमने कुछ address चेंज किया इसका नहीं कोई address हमने चेंज नहीं किया इसका address कब change होगा मतलए कि नया array यह कब बनेगा जब हम इसको, constant को जब मैं कुछ इस तरह से ग्रेप्स और पाइनेपल तो यहां पर मैं कुछ इस तरह से करने की गोशिच कर रहा हूं अब यहां पर आएगी अब यहां पर क्या रहा है अब दुबारा से square bracket लगा के नहीं कर सकते बट जो array के method है आप उनको साने से use कर सकते हैं push, pop, concat, slice वो सब कुछ आप use कर सकते हैं असानी से बट कुछ इस तरह से नहीं कर सकते हैं बट अगर यहां पर let होता तो let में क्या होता let में आप दुबारा sign कर सकते थे आपका पहले fruits यह था आपने उसमें दुबारा sign कर दिया grapes pineapple हो गया फिर आपने banana उसमें push कर दिया तो grapes pineapple बनाना यहां पर आ रहा है let के case में कर सकते हैं बट const के case में ऐसा नहीं कर सकते अब बात आती है आपको let use करना चाहिए variable यह बनाने के लिए या const use करना चाहिए मैं use करता हूं const बहुत सारी developer use करते हैं const 90% developer array को sign करने के लिए const use करते हैं क्योंकि वो safe रहते हैं उससे पता होता है कि हमारा एक बार array बन गया हमने दुबारा नहीं बनाना बस एक बार बन गया तो बन गया इस ही में हम push करेंगे पोप करेंगे बट दुबारा से square brackets लगा के हम चीज़े assign नहीं करेंगे क्यों for example आपने कुछ array बना रख है let use करके बना रख है for example और किसी ने नीचे जागे क्या किया नीचे जागे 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 fruits एक वल सुखाली array कर दिया और ऐसा अगर कर दिया किसी ने तो एक ही आइटम रहाजेगा बट अगर यहां const होता तो फिर नहोता ऐसा फिर यहां पर error आ जाता हम ऐसा कुछ नहीं कर बाते तो साफ सिधा यहां पर push हो जाता बनाना ठीक है तो mostly हम यहां पर const ही यूज़ करेंगे अब से मैं कोंस्ट ही उस करूंगा अरे जब भी बनाओंगा इवन जब भी मैं कोई primitive टैप उसके लिए मैं कोंस्ट ही यूज़ करूंगा ठीक है अब कोई समझा आगे होगा कोई चादा rocket science नहीं थी यह बहुत असान था आपको समझा आगे होगा अब आध कर लेते हैं वा आध कर दो इसमें ग्रेफचाट कर दो अब आपके उसमें लूप चलाने के लिए पहले मैं लैट आई जिसके वैल्यू चार्ट होगी जिरो से और कहां तक जिलाने है लूप वाइल आई लैस्टें जो आपका अरे हाऊ है दो लैंति और आपको करना प्रूट्स का जो अइक्षिन टेक्स है वह हो प्रिंट कर देना है तो इसको मैं लोकर देता हوں 172 डोट लोकि मैं जल्दी से इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इस पे मैं बहुत ज़्यार् decorals ओर्या प्रिक्ट कर यहां पे तो लिगने दूँँगा मैं अब एपल में ग्रेपस आ रहा है तो वही काम अगर आपको दुबार करना एक नए इसको अपरकेस करना है तो तू अपरकेस काम हो गया अगर इसको नए अरे में स्टोर करना तो कौंस्ट फूर्ट तो नाम का नया अरे बना लेते हैं एक खाली है उसके बाद खाली में क्या करते रहेंगे पुश करते रहेंगे फूर्ट तू डोट फूश करते रहेंगे हम फूश करते रहेंगे पूश करने के बाद हम यहां पर कॉंसल डोट लो कर सकते हैं फूर्ट तू ठीक है अब यहां क्या होगा एपल मैंगो ग्रेप कि यहां पर पुश होगे एक नया अर्य बन गया मेरा तो काफ़ी असान था है अब बात करते हैं फॉर ओफ लूप के बारे में पूर इक यह यह है मेरे पास ठीक है इसमें एक मेरे पास लूप होती है फॉर ओफ लूप जो बहुत असान है अभी तो हम इंडेक्स के साथ कहल कर रहे थे पहले हम इंडेक्स प्रापट कर रहे थे इंका उसके बाद उस इंडेक्स पर वैल्यू को है फिर ऊसको किसी अर्य में पुश कर रहे थे जैसा हमने वाी लूप में देख एक इस से पहले फॉर उसके बाद आपने एक बना लेना है फॉर लैट फ्रूट देखिए यहां पर यूजरी हम क्या करते हैं मैं आपको बतातू हूं यह फूर्ट यह फूर्ट है यह फूर्ट है तो इसलिए हमने यहां पर अलग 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 आए यह फूर्ट है यह फूर्ट है ल इसके बास square brackets लगाँ उसके बाद console.lo कर दूंगा fruit fruit ओके तो यहाँ पे अगर मैं इसको run करूँ न मैं file no 33 के साथ काम करना है तो file no 33 लिख देता हूँ मैं यहाँ पे अब यहाँ पे इसको save करता हूँ यह एपल वैंगो grapes आ गया अब यहाँ पे हो क्या रहा है देखिये हम बात करेंगे आगे चलके iterable की iterators की तो इन चीजों के बारे में बात करेंगे हम बट यहाँ पर हो क्या रहा है देखिए यह four of loop किस तरह से काम करते है देखिए यह four of loop automatically चलेगी और उतनी बार चलेगी जितना जितना जितनी इसकी length है पहली बार यह loop चलेगी इस fruit नाम के variable में apple आजेगा तो हमने apple प्रिंट कर दिया दूसरी बार loop चली तो इस fruit नाम के variable में mango आगया तो mango प्रिंट हो गया तूसरी बार यह loop चली तो fruit नाम के variable में grapes आगया हमने grapes प्रिंट कर दिया तो यह असान सी loop है अगर इसमें और वर items होते है फूर एक मेरा fruit होता very tasty fruit fruit for और ए यहां पर फ्रूट फाइफ ओके तो यहां पर apple mango grapes fruit for fruit फाइफ तो यहां पर सब कुछ ऐसे मेरे को मिल जाएगा तो ऐसे करना है और इसकी convention ऐसी है for example आपके बास items है कुछ जैसे तो जो अरे का नाम लिखते है ना वो यहां पर हम लिखते है प्लूरल में ठीक है लोग ऐसा क आइच दो आप इसको के लिख दो ठीक है or के और अफ आई लिख दो ठीक है और फिर उसके बाद यहां पे के को प्रिंट कर दो आप कुछ ऐसा भी कर सकते हैं बाट इससे पढ़ने में काफी परिशान ही आ रही है मैं नहीं पता आई क्या है क्या है इसलिए यहां पे fruits loop कैसे काम कर रही है for example वही काम करना आपने to uppercase, same काम हम कितना repetitive काम कर रहे हैं अभी फुरी देर से अगर आपने नए array में डालना है तो for example fruits तो नाम कर रहे हैं और push करना इसमें console.log की जगा fruits2.push और उसके बाद हम क्या करेंगा यहां पर console.log प्रिंट करतेंगे तो देखे एपल, mango, grapes, fruit, four, fruit, five कुछ इस तरह सही काम हो रहा है ठीक है तो यह बिल्गुल सही काम हो रहा है तो हम क्या करते हैं यही काम किस से करते हैं for in loop से करके देखते हैं अब यह अब सोच रहे हैं कितनी loop बताएगा पहले for loop लूब बताएगे फिर for of loop बता दी अब यह for in कै देख लेथे एक और चीज़ बताओं यह for of loop न हम बहुत जादा यूज़ करते हैं यह को नोर्मल अरे को हमने iidrate करना ना यह इन लूप क्या करेगी और इंडेक्स यहां पर इंडेक्स देगी यह इंडेक्स क्यों लिख्या मैंने यह इंडेक्स देगी पहली बार यह लूप चलेगी यहां पर कुछ भी लिख सकते हैं आपको समझ आई इसले मैं आप इंडेक्स लिख दिया पहली बार लूप तो यहां पर मैं रiblia कर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं मुझे तो proper अपने items चीए यहाँ पर तो मुझे करना क्या होगा index की जगा मुझे करना क्या होगा fruits और यहाँ पर square brackets में index लिख दूँगा पहले बार index में 0 आएगा तो fruits की 0 पोजिशन पर apple है तो apple के तो यहाँ पे पुश्च कर सकते हैं क्या पुश्च करना है इस को अपर केस में अपर करते हैं और वाइल लुप बहुत कम यूज भी से या वह तो फ़र फ्रोप या फिर वह जो ट्रैडिशनल फॉर लूप चलाते हैं वह तो अ इतिस नलए गा इस जिसमें आई गे वैल्यु पहले हम जीरो रखते हैं आई को लेंथ माई जो fruits.length यह वली लूप कहा हूँ मैं यह लूप यह दुन लूप यूज़ करते है for of loop और यह वली लूप ठीक है और हमने क्या करना है यहाँ पर एक्जामपल console.log जो fruits था है उसका is index तो यह वली लूप और यह वली लूप हम काफी ज़्यादा यूज़ करते है for example अब 33 file में आगे हम 33 file वाला लिख देते हैं आपर तो देखें तो यह वली लूप तो मैंने आपको बताया यह 4 of loop या फिर यह वली लूप यह दोनों loop यूज़ करते हम तो इसकी इस वीडियो को post कीज़ेगर आपके अच्छी practice नहीं है करके देखे कैसे हो रहा है काम और फिर आगे चलिए ओके already structuring तो यह वाई ES6 में आना है बहुत यूज़ होता है है क्या है पैसे इसके बिना भी काम चल जाता है हमारा पर लोग इसको बहुत जाते यूज़ करते हैं तो मैं आपको सिखाऊंगा और इसको आना भी चीए आपको है तो मैं क्या करता हूँ नीचे 35 फाइल के साथ काम करना है मुझे 35 फाइल को लिंक कर देता हूँ तो already structuring है क्या for example आगके बासे कर रहे है const my array और यहाँ पर कुछ values है for example value 1 और यहाँ पर एक और value है value 2 अब मैं आपको टास्क देता हूँ आपका टास्क क्या है आपने दो variable बनाने है जाहन दे सुनिए आपने दो variable बनाने है पहले variable में आपने store करना है value 1 अलब कि जो इस my array के 0th index पर है वो और दूसरे variable में आपने store करना है value 2 जो इसके first index पर है वो तो कैसे कर सकते हैं बहुत simple है for example let my var 1 मैंने पहला variable बनाया उसे मुझे करना कहा है value 1 store करना है तो मैं क्या करूँगा my array और इसके 0th index पर जो है यहाँ पर मुझे first index पर था जो मैंने store कर लिया और मैं करूँ console.log करूँ अगर तो यहाँ पर लिखूँ value of my var 1 और यहाँ पर my var 1 की value अगर मैं print करूँ तो print हो जाएगी नीचे जाके देखता हूँ 2 और यहाँ पर 2 तो दोनों की value यहाँ पर आ गई value of my var 1 value 1, value of my var 2 value 2 तो इस काम में कोई problem नहीं है दूसरी programming language में अगर हमने कुछ ऐसा काम करना है तो ऐसा ही करते है तो javascript ने एक shortcut है तो वो shortcut देख लेते हैं यह काम करने का है एक बार shortcut क्या देखिए हम अरे को de-structure कर सकते है destructuring हम कैसे कर सकते है वो देखते है आपने लिखना है यहाँ पर const const लिख दिया या फिर जो भी आपने variable बनाना है for example आपने यहाँ पर let use करके variable बनाने थे न तो यहाँ पर let use करके let लिख दूँगा मैं आपर आप let var const कुछ भी लिख सकते है उसके बाद यहाँ पर आपको दो नाम लखने है कुछ भी दो नाम लखने है for example my var 1 my var 2 इससे क्या होगा मैं बताता हूँ आपको होगा क्या आप जल्दी से बता देता हूँ बहुत असान है यहाँ पर क्या होगा न यह my array है न यह क्या करेगा my array जो है उसका जो 0th index पे होगा वो my var 1 नाम का variable बन जागा उसमें value store हो जागी और जो उसके first index पे होगा न वो my var 2 में store हो जागा मतलब यह जो काम किया था नहीं यह दो line लिखी थी उसके equivalent आप यह एक line लिख सकते हैं अगर मैं यह सब काम करने के बाद अगर मैं इसको ऐसे देखूँ कि my var 1 की value का है my var 2 की value का है तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सही value आ रही है और आप एक बार यह करने के बाद इसको आप normal variables की तरह use कर सकते हैं यह normal variables बन चुके हैं internally यह कुछ ऐसा ही काम हो रहा है ठीक है आप इसको normal variables की तरह use कर सकते हैं for example my var 1 की value आपने करनी है value changed value changed कुछ इस तरह से करना है ठीक है तो आप कर सकते हैं my var 1 की value value changed दा रही है तो यह दो normal variables बन चुके हैं आपके ठीक है अगर आप यहाँ पर कॉंस लिखते हैं तो यहाँ पर दो constant बन जाते हैं अब आप इसकी value change नहीं कर सकते हैं my var 1 की तो बिल्कूल आपके normal variable बन चुके हैं ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं uncode type error कहाँ पर error आ रही है line number 8 में line number 8 मेरर आ रही है भाई कह रहे है भाई constant को हमने change कर दिया तो constant को हम change कर रही नहीं सकते हैं तो इसलिए हमने यहाँ पर let लिख दिया अब आप मैंसे बहुत सारे लोगों के दिमाग में भी एक सवाल आ रहो होगा वो यह कि अगर यहाँ पर और values होती for example यहाँ पर array में होगा elements होते for example value 3 होता यहाँ पर एक तो क्या होता है तो इस case में क्या होता तो भाई अभी भी same वैसी होगा जैसे अभी हो रहा है इस line को में हटा जाए तो यहाँ से अभी भी बिल्कुल वैसी होगा सबसे पहले यह array destructure होगा जो हरी की first element होगा वो इस variable में चला जाएगा जो हरी का second element होगा वो इस variable में चला जाएगा तो बिल्कुल ऐसी काम होगा और इसका कुछणी होगा यह वैसे का वैसी रहेगा इसका कुछणी होगा वह भी आ रहा होके बास value 1 my or 2 की value 2 आ रहे है तो काफी simple है तो इसके बाद जितना मर्चिक value होंगी उनका कुछ नहीं होगा जो पहले तो value होंगी वो इस variable में चली जाएगी for example आपको एक my var 3 भी बनाना था my var 3 my var 3 और यहाँ पर क्या करना है अब my var 3 की value प्रिंट करा के देख लेता हूँ मैं और यहाँ पर 3 तो यहाँ पर तीन variable बन जाएंगे और पहले की value होगी my var 1 दूसरे की value होगी my var 2 तीसरे की value होगी my var 3 अब कई लोगों के दिमाग में एक स्वाल और आ रहोगा वो स्वाल देख लेते हैं for example मेरे ray में एक ही element है अब क्या होगा देखिए अब देखिए यहाँ पर जो पहला है उसमें value 1 चला जाएगा तो दूसरा तीसरे में कुछ मिलेगा नीजिए तो यह undefined हो जाएगा तो undefined आ रहा है ठीक है तो यह भी आपको समझ आ गया मैंने एक और case बता दिया आपको अब कहीं लोगों के स्वाद दिमाग में एक और स्वाला होगा मैं आपको माइवार 3 यहां से अटा देता हूँ अभी कहीं लोग सोच रहोंगे भाई मुझे माइवार 1 में तो value 1 श्टोर करनी है और मुझे माइवार 2 में value 3 श्टोर करनी है यह जो value है ना यह इसमें श्टोर करनी है माइवार 2 में यह श्टोर करनी है value 3 यह कैसे करेंगे अभी तो क्या हो रहा है अभी तो माइवार 1 में by default क्या हो रहा है माइवार 1 में जो 0 इंडेक्स पे था वो आ रहा है और माइवार 2 में क्या है रहा है तो अब यह कैसे होगा इसके लिएम क्या करना है आपने कॉमा लगा दिया आपने यहाँ पर एक index skip करना है मतलब कि आपको my value 2 को skip करना है तो यहाँ पर एक और कॉमा लगा दीजिए तो यहाँ पर क्या हो रहा है इस कॉमा से यह जो बीच की जगा है तो देखिए, value of my var 1, value 1 आ रही है, value of my var 2, value 3 आ रही है, ठीक है, बहुत असान था, अब, अब, और, और, अब, आपके दिमाग में एक और स्वालार होगा, for example, मैं यहाँ पर क्या करूँ, यहाँ पर एक और value, add कर दो, value 4, ओके, और यहाँ पर पहले की तरहां कर देता हूँ, अब, index skip नहीं कर रहा हूँ, simple ऐसे कर रहा हूँ, my var ने value 1 आ रहा है, my var 2 में value 2 आ रही है, अब, आपने करना क्या है, आपको, दो, तो variable मिली गए, अब, आपको, साथ में, करना क्या है, साथ में, आपको, value 3 और value 4 का, अलग से array बनाना है, तो आप, अलग से array बना सकते हैं, इसका तो कैसे बना सकते हैं इसका लग से अरे इसका लग से अरे आप कुछ इस तरह से बना सकते हैं for example let use करके बना रहो for example मैं आरे let my array तो आप array कुछ इस तरह से बना सकते हैं आप क्या कर सकते हैं my array my sorry my new array लिख देता हूं इसको क्योंकि my array पहले से है my new array यहाँ पर my array और यहाँ पर dot slice मुझे कहा से कहा तक value चीए थी मुझे value 3 और value 4 चीए थी तो मुझे 0, 1, 2 second index से value चीए थी तो यहाँ पर इस array में क्या होगा second index से start होगा value 3 और value 4 दोनों आ जाएंगी यहाँ पर तो यहाँ पर आप देखना तो यहाँ पर मैं प्रिंट भी कर लेता हूँ console dot log यहाँ पर my new array print कर लेता हूँ my new array ओके यहाँ पर आप देखना यहाँ पर my new array आ चुका यहाँ पर value 3, value 4 अब यह म ju क्यों बताया यह तो आपको पता ही था फैले कि मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि आप इसको जब आप अरे को टी स्ट्रक्चर कर रहे थे ना उसी टाइम आप यह काम कर सकते थे आपको अलक्सी करने की जुरूत नहीं है वो कैसे कर सकते थे वो देख लेते हैं देखिए अभी क्या हो रहा है फिलाल क्या हो रहा है वेली और लिख दूंगा और यहां पर लिख दूंगा सुखक गा इस जितनी बी रहिस्ट जितनी वी रहे चीज़े बचेंगी ना इस में जो भी बचेंगी चीज़े पहले वैल्यु इसमें जले गई दूसरी वैल्यू इसमें चले गई जो भी रही बच का ना आपके बालग्लंक्स भी value 3 value 4 okay तो यह था array destructuring जिन लोगों ने पहले कभी नहीं उसकी पहले बार देख रहे हैं उन्हें लग सकता है थोड़ा साय हो गया इतनी थोड़ी सी देर में इतना कुछ बता दिया कोई बात नहीं आप नहीं करना गया अगर आप सिर्फ वीडियो देख रहे हैं कोड नहीं कर करके देखिए भले ही आपको कोई चीच बहुत असान लग रही है तो उसको अगर आप एक बार कोड कर लेंगे ना तो आपको जादा देर तक याद रहेगा और आपको ऐसा नहीं लगेगा यार कुछ पढ़ानी आपको ऐसा लगेगा कहा मैंने कुछ सीख लिया अगर आप अब हम बात करना स्टार्ट करेंगे ऑब्जैक्ट के बारे में तो हमने बात की अरेस की तो यहां पर मैंने कुछ लिखे आपके लिए तो यह आप सब समझेंगे हमां आप चिंता मत करो देखिए अरेस आर गूट बट नोट सफिशेंट फो रियर वर्ल डेटा अरेस हमारे अब यहां पर देखिए अब बात करेंगे अब यह तो यह तो थोड़ा थियोरी होगी अभी कोई सैंस निए बन रही होगी इसकी बट अभी बनेगी थोड़ी देर तक देखिए यहां पर सबसे पहले ओब्जैक्ट को एक्जामबल से समझते हैं मैं क्या करता हूं को बाइ रेफ्रेंस टाइप जैसे अरे यहां डाइवरेज्एवरेंस टोर तब तो इlor अबनाते हैं ओबजयक्ट अपना मैंने object बनाए const और मैंने object का नाम रख दिया for example person मेरे object का नाम है अब array के लिए हम यूज कर सकते square brackets अब object के लिए हम यूज करेंगे curly braces ठीक है object के लिए क्या यूज करेंगे curly braces ठीक है अब यहां पर key value pair होते हैं यह value pair को किस तरह से लिखते हैं वो देखते हैं सबसे पहले मैं key लिखता हूँ for example person का क्या क्या हो सकता है person का name हो सकता है name और उसके बाद colon name क्या होगी मेरी key colon उसकी value value क्या होगी उसकी string ठीक है तो उसकी string होगी for example हरशित तो यह हो गया यह key थी इसकी value थी string यहां पर एक और किया है इसकी value मैं रख दूंगा for example number 22 ओके तो यह मेरा एक object बनके ready है बिल्कुल तो यह मेरा object बन चुका है ओके अब मैं क्या करता हूँ इस object को print करता हूँ console.log यहा person ठीक है तो अब देख सकते हैं यहां पर person प्रिंट हो रहा है अगर मुझे इसका type देखना इसका type क्या है तो type of operator यूज कर सकते है type of object तो यहां पर object आ रहा है type of person इसको हम object लिटरल भी बोलते हैं जब हम object को कर लिब्रेसिस लगा के बनाते आना तो इसको object लिटरल भी बोलते हैं ऑके बट डजन मैटर बस आपको यूज का ना चाहिए कि object है कैसे कैसे करते हैं अब यहां पर की वैल्यू पर तो हो गया ठीक है अब अरे के अंदर क्या होता था इंडेक्स होता था हमने जिरो इंडेक्स वाला इंडेक्स होना तो अरे में जिए मैं झे यूजर का नाम चीए तो कैसे नाम कैसे AgS करोंगा मैं उब्जेक्ट के करेंगे उसके लिएम्लै क्या कर सकते हैंना इस् опыт मैं क्या करोंगा दोट लगा कर सकता हूं चों मैं श district कर कर सकता हूं इसी तरह से मैं क्या कर सकता हूं प्रॉपर्च आप धो छाएगा अब देखिए हां इतना थो हमने सीख लिया कि हमने डेटा को कैसे अक्ष्व करना आ है आइसक पर यहां पर न यहां छो र्रिया messyजो की यह फोपैरेटिस हैं हम ऐसा बोल सकते हैं कि और आप जितने मर्जिक की वेल्यूपे रड़ कर सकते हैं यहां पर अब्जेक्ट के अंदर आप अरे भी इस्टोर कर सकते हैं तो वह भी दिखाता हूं तो मैं क्या करता हूं देखें और यहां पर जैसे मैंने अरे इस तरह से बनाया ना आप इसको अलग-अलग यहां पर मैं की वेल्यूपे रड़ कर सकता हूं तो यहां पर मुझे क्या करना है उसकी होबिस का मुझे अरे बनाना है तो यहां पर मैं वैल्यू में अरे भी स्टोर कर सकता हूं क्या कर सकता हूं मैंने अरे स्टोर कर लिया तो यहां पर मैं सारे की सारी होबंद लिख सकता है नोक है इस को क्या गरता हूं print करता हूं तो आप देख सकते हैं यहां पर मेरा यहां पर मुझे object मिल रहा है जिसमें age है hobbies है और name है अब for example मुझे person की hobby चीए तो मैं क्या कर सकता हूं यहां पर access करता हूं data console.log यहां पर person.obies तो यहां पर देखते हैं यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर गरे Alte रहे treat कर सकते हैं for example person.oobies और इसमें जो भी आप आहे 네 की क्यों अएक्सेस कर सकते हैं करें की को प्रोपर्टीश भी बहूत देऊ हैँ कहीं बार हम ऐसा बोलते हैं कि अदर object के अंदर एक यह property है, एक यह property है, एक यह property है, ठीक है, तो यह है, और property को access करने के लिए हम dot notation यूज़ कर सकते हैं, अब बात करते हैं, अब वैसे by the way, जैसे हमने dot notation है न, dot की जगह कुछ और भी यूज़ कर सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे अभी, थोड़ी देर में, पहले भी बात करते हैं, how to add key value pair to object, अब यह object बना है मैंने, अब मुझे इसके अंदर एक और key value pair add करना है, तो for example, हम मैं क्या करूँगा, कि मुझे एक और key value pair add करना है, तो कैसे करेंगे, तो person dot, मुझे key का नाम क्या रखना है, for example, मुझे key का नाम रखना है, gender, okay, equals to, और य key value pair add करने के बाद, मैं क्या करूँगा, इसको print करूँगा, तो दुबारा print करके देख लेंगे, तो आप देख सकते हैं, gender, यहाँ पे male, एक और key value pair add हो चुका है, I hope आपको इतना समझ में आगे होगा, कि यह key value pair हम कैसे add कर सकते हैं, okay, अब यहाँ पे और चीज़ों के बा हमने बात की, कि हम how to access data from object, हमने बात की कि हम dot लगा के access कर सकते हैं, कुछ इस तरह से, for example, person dot name करेंगे, तो हर्षित print हो जाएगा, dot की जगाना हम यहाँ पे square brackets लगा के, ध्यान दे सुनना, square brackets लगा के, यहाँ पे string के अंदर, अपनी key का नाम लिख सकते हैं, name, और यहाँ प लगाने, फिल्ग में जो key होती है, इस string में ही होती है, by default, हम यहाँ पे string में लिखने की जरूथ नहीं होती है, बर यहाँ दिफोल्ट string में ही होती है, अंदर से, ठीक है, तो इसलिए हम यहाँ पे, जो हम brackets लगाएंगे, तो brackets के अंदर, हम string के अंदर अपनी key का नाम लिख करते हैं आप कोई भी तरीका यूज कर सकते हैं यहां पर एक्जामपल यहां पर एज पर सकता हो मैं प्रेंट 22 और बाइद वे मैंने अभी आपको कहा कि यह हमने यहां पर इस ट्रिंग में ने लिखा बट बाइड डिफोल्ट इस ट्रिंग में ही है जो इस प्रोपर्टीज अगर आप चाहो तो कुछ ऐसे भी लिख सकते हैं अगर आप चाहो तो ऐसे सारी की को आप ऐसे स्ट्रिंग में लिख सकते हैं कोई प्रोप्लम नहीं होगी बिल्कुल सही काम करेगा तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं तो अभी भी बिल्कुल सही है तो आप इसको उटाके भी लिख सकते हैं तो बिल्कुल सही है तो यह हो गया dot notation और bracket notation अगर आपने कोई key value फिर add करना है उसके लिए हमने अभी बात की थी कि आप dot notation से कैसे कर सकते हैं बट आप bracket notation से भी add कर सकते हैं तो मैं आपको करके दिखाऊंगा भी इसको comment out कर देते हैं तो अभी dot notation से add हो रहा है gender male अब मैं क्या कर सकता हूं यहां पर यहां पर मैं dot की जगा bracket लगा देता हूं यहां पर लिखता हूं person equals to male ओके तो यहां bracket notation से भी add कर सकते हैं अब इन दोनों के बीच में थोड़े difference की बात कर लेते हैं तो difference की बात करने के लिए मैं इसी object को यहां पर copy कर लेता हूं ओके और मैंने copy कर लिया copy करने के बाद ओके इतना ही यह बहुत है तो देखते हैं अब बात करते हैं dot और bracket notation के difference के बारे में ओके अब ध्यान से देखिए जो हमारी keys है यह single word है यह से name हो गया age हो गया hobbies हो गया but for example आपने कोई की ऐड़ करने जिसमें दो word है ठीक है तो ऐसी कोई key का example तो for example यहां पर hobbies की जगाना मुझे लिखना है परसन हो भी परसन हो भी तो मुझे कुछ यह же नाम देना एपनी की को ऐसे मैं नाम नहीं दे सकता जावह स्क्रिप्ट में space is allowed नहीं नहीं है इस तरह से ठीक है उसको एक्सेस करके देखते हैं तो यहांपे मैं करते हूं कोंसोल डोट लो करता हूं पर सन डोट परसंडोट यहां पर सो बस पर संपेस नहीं कर सकते क्योंकि यहां पर क्या है यहां पर भाई स्पेस है वीच में तो आप ऐसे एक्सेस नहीं कर सकते डोट लगा के बट सिंगल वर्ड होगा फूर एक्जामपल यहां पर एज होता तो एक्सेस कर सकते थे आप 22 तो इस केस में आपके आगीजिए अगर आपके इस तरह की प्रोपर्टी एक्सेस करने के लिए यहां पर मैं ब्रैक्ट लगाऊंगा स्ट्रिंग में यहां पर लिखूंगा पर संद्व बेस तो यहां पर क्या हो रहा है यहां पर आप देख सकते हैं गिटार यहां पर एक्सेस कर लि dot notation का और practice notation का एक difference clear हो गया तो सही बात है ठीक है अब मैं आपको एक और चीज़ कहता हूँ आपको मैं एक variable बना लेता हूँ for example const use करके const key equals to email तो मैंने कहा किया एक variable बना लेता हूँ const key equals to email अब मैं आपको कहता हूँ ध्यान से सुनना मैं आपको कहता हूँ आपको इस person नाम के person नाम के object के अंदर एक key value pair add करना है key होगी email और उसकी value होगी कोई भी email address abcdi add the red gmail.com कुछ भी ऐसा हो सकता है और जो आपको key लेनी है वो इस key नाम के variable से लेनी है अगर इस key नाम के variable में email है तो email नाम की key add करनी है अगर इसमें for example की कुछ होर होती for example phone number की होती तो आपको phone number नाम की key add करनी थी तो आप ऐसा काम कैसे कर सकते है तो अगर आपको नहीं समझाया इसमें आपकी गलती नहीं है अभी समझेंगे अभी आपको समझा जाएगा तो कैसे add कर सकते है देखिए तो मुझे इस person नाम के अंदर key add करनी है तो अगर आप ऐसा करेंगे देखिए person.key equals to for example यहाँ पर मैंने लिख दिया हर्षित पसेश्ट gmail.form और उसके बाद मैं क्या आगरता हूँ console.log करता हूँ console.log person परसन को console.log करता हूँ तो यहाँ पर ना यह key ही key बन गई बट मुझे ऐसा नहीं चाहिए था मुझे यह key की value इस variable से चाहिए थी तो भाई हम क्या करेंगे हम यहाँ पर यह कर सकते थे यहाँ पर square brackets लगा सकते थे अब यहाँ पर अभी तक हम क्या कर रहे थे अभी तक हम यहाँ पर key कुछ इस तरह से लिख रहे थे string के अंदर तो अभी भी ऐसी काम होगा अभी भी क्या होगा key key ही होगी key हमारी email नहीं होगी तो भाई हम क्या करें अब यह key की value key नाम के variable से उठानी है तो यहाँ आपने string लगाई है ना इसको उठा दीगी square brackets में से इससे क्या होगा ना यह यहाँ पर compute करेगा कि भाई इस key की value क्या है इस key की value email है तो क्या करेगा यहाँ पर insert कर देगा email कुछ इस तरह से और फिर वो value फिर उस key की value sign करतेगा वो ठीक है तो यहाँ पर आपने string नी लगने यहाँ पर string नी लगानी simple ऐसे लिख दीजिए अब देखे यहाँ पर क्या होगा अब यहाँ पर key है email ठीक है और यहाँ पर email है यहाँ पर यह लिख यह होई है तो कुछ इस तरह से आप काम कर सकते हैं मैंने आपको difference बताए dot notation और bracket notation के बीच में I hope आपको समझ में आ चुके होगे कि dot notation में difference क्या है और bracket notation में difference क्या है तो इतना difference ही है इसे जादे इसमें कोई difference नहीं है ठीक है तो काफी simple था I hope आपको समझ में आ चुके होगा अब यहाँ पर बात कर लेते हैं इसी array को बिचारे को कोपी करते हैं तो यह object है मैं क्या करूँगा देखी देखी मुझे करना है मुझे इसमें loop चलाने इसको iterate करना है देखी जैसे हमने उसमें बात की थी array इसके case में बात की थी हम कैसे for loop यूज़ कर रहे थे while loop यूज़ कर रहे थे for of loop यूज़ कर रहे थे या for in loop यूज़ कर रहे थे ऐसी object को iterate करने के लिए हम दो तरीके यूज़ करते हैं एक तरीका यूज़ करते हैं for in loop एक तरीका यूज़ करते हैं for in loop एक तरीका हम यूज़ करते हैं object.keys ओके तो ये दो तरीके यूज़ करते हैं loop चलाने के लिए अब देखते हैं काम कैसे होगा देखिए सबसे पहले ये मेरा object है तो इसमें मैं क्या करूँगा for in loop चलाँगा कैसे चलाँगा for in loop देखिए for let यहाँ पे कुछ भी नाम रख सकते हैं let for example key for let key in person और यहाँ पे क्या करता हूँ मैं console load load करता हूँ key को देखिए ये loop पहली बार चलेगी इस key नाम के variable में आएगा name दूसरी बार loop चलेगी age इसी बार loop चलेगी तो person always मैं save करता हूँ और पहले यहाँ पे 38 file के साथ काम करने मुझे file number 38 लिख लेता हूँ यहाँ पे file number 38 और यहाँ पे इसको save करता हूँ अब देखते हैं तो यहाँ पे क्या रहा है name आ रहा है age आ रहा है person always आ तो सारी की की यहाँ पे क्या हो रही है सारी की सारी की print हो रही है ठीक है अब मुझे यहाँ पे की नीची है मुझे यहाँ पे पूरा का पूरा key value पेर चीए अब आपको पता है कि की value पेर फॉर एक्जेंपल value चीए आपको value पेर भी नहीं आपको value चीए तो आपको value चीए तो value कैसे प्राप्ट कर सकते है इनकी ठीक है तो value को लेने के लिए अब दिमाग लगाई है थोड़ा सा क्या होगा देखिए अगर मैं यहाँ पर यह करूँ person value किसके चीए value कहां से चीए person message चीए और data को access करने के लिए हम क्या use कर देखिए अब यहाँ पर मैं dot key पहली बर कियाएगी name आएगी ठीक है अब मैं dot key लिखूँगा तो यहाँ पर क्या होगा सोचिए क्या होगा इस वीडियो को post करके सोचिए देख अगर मैं run करूँगा तो यहाँ पर undefined आ रहा है तीन बार देखिए undefined तीन बार क्यों आ रहा है क्योंकि यह क्या करेगा यह देखेगा वाई इसमें कोई की नाम की की है क्या नहीं है तो undefined दे दिया तूसरी बर लूप चली एक दे सकते हैं मुझे result तो मुझे कुछ इस तरह से नहीं करना मुझे क्या करना है यहाँ पर square bracket से use करने पड़ेंगे की इससे क्या होगा यहाँ पर key की value देखेगा यह की की value क्या होगगे यहाँ पर पहली पर लूप चलेगी नेम ठीक है तो की की जगा पहले यहाँ यहाँ यह पर कर सकते ह fak two different प्रेंट और फिर यहां पर अरय ब्लगुल रहा है यहां पर कुछ इस तरह से आप कर सकते हैं अपने पूर को की फोरे मैं यह क्या कर लेता हूं यहां पे इसके लिए मैं यहाँ पर बैक्टिक्स यूज़ करके वो यूज़ कर लेता हूँ अपने template string यूज़ कर लेता हूँ तो कैसे करेंगे तो यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे सबसे पहले की चीह है मुझे तो यहाँ पर मैं जो भी की होगी यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगी तो मुझे लगाना है और फिर मैं दुबारा ऐसे करूंगा और यहाँ पर मुझे क्या चीह है पर संड और उसके बाद स्क्वेर ब्रैकेट उसके बाद यहाँ पर लिखतूंगा की तो कुछ इस तरह से मुझे की वैल्यू पेर मिल जाएगा अब लेख सकते हैं की वैल्यू पेर आपको प्रिंट होके मिल रहे हैं आपर नेम हरश्वित एस 22 और यहाँ पर संड और फिर उसका वैल्यू देखने को मिल रहे है आपको यह यहाँ पर पूरी अरे नहीं दिखा आप डिरेक्ट ऐसी कर सकते थे यहाँ पर इसको उटाता हूं मैं इसको उटाता हूं मैं और यहाँ पर कॉमल लगा 17th पहर पर और यह स्कुर्य गैशित खटाता हूं तो अब क्या होगा देखते हैं तो आप देखना नेम अर्शित इस टॉंटिटू उसके बाद यहां पर पर सन हो विस और यहां पर प्रिंट हो रहा है अगर आपको बीच में कॉलन बीच ही है तो आप क्या कर सकते हैं एक और स्ट्रिंग एड कर सकते हैं यहां प अब यहां पर object.keys method दिखते हैं क्या करता है देखें अगर मैं लिखूं यहां पर object object का O capital है बाइद आवे object.keys और यहां पर मैं लिखूं अगर यहां पर मैं अपना person नाम को object pass कर दो तो यह मुझे क्या देगा return में तो वह देख लेते हैं तो यहां पर मैं क्या करता हूं console.log और अब देखते हैं क्या देगा मुझे return में तो मुझे return में एक array दे रहा है उस array में क्या है name है age है person hobbies है तो क्या है सारे की सारे मेरे बास इस आ रही है है यहां पर ठीक है और इसका टाइप भी चाक कर सकता हूं यहां पर object आ रहा है अगर आपको यह चाक करने कि क्या यह array है या नहीं है तो उसके लिए मैंने आपको एक method बताया था array.is array और इसमें पास कर दोंगा यह सब चीज में वैरियेबल में store करके सोरी गाइस सोरी सोरी तो array में store करके मैं क्या करता हूं console.log value करके देखता हूं यह ट्रू या false देगा मुझे तो ट्रू तो object.keys मुझे क्या देगा यह करे देगा ठीक है तो यह हमने यह से सीख लिया और में क्या कर सकता हूं गाश्यों यहांपर क्या कर होंगा object.keys और यहांपर पास कर सकता हूं पर स्थिंपर और यहांपर मुझे करना क्या होगा यहांपर मैं इसला console.log कहांपे key लिख सकता हूं यहांपे image person मुझे की मिल रही है बट मुझे इसनकी value चीए थी तो value प्राप्ट करने के लिए क्या कर सकता हूं यहांपे person और यहांपे square brackets में की लिख सकता हूं तो इससे क्या होगा मुझे 3 के 3 key मिल जाएगी तो ये तरीके हैं कुछ array को आइटरेट करने के I hope आपको समझ आ चुके होंगे कि हम array को आइटरेट किस तरह से कर सकते हैं अब बात करते हैं computed properties की तो यहाँ पर मैं एक variable बना लेता हूं कुछ for example const even जो है object even तो यहाँ पर मैं कुछ पर random variable लिख रहा हूं यहाँ पर मैं तो आपने ध्यान ने देना यहाँ पर इसके लिए तो यह सिर्फ आपको को समझाने के लिए कर रहा हूं मैं उसके बात const value one equals to यहाँ पर my value one और यहाँ पर my value two और यहाँ पर भी my value two तो यह मैंने क्यों लिखे आभी आपको एक टास्क दूँगा मैं वहाँ आपको करके देखना है try करने की कर पाती हो या नहीं देखते कितना सीखे आपने आपको करना गया देखिए आपको ना यह variables use करने है आपको कुछ इस तरह को object बनाना है object बनाना है किस तरह का वह मैं बता देता हूँ like const obj आपको object बनाना है कुछ इस तरह का है जिसमें पहली key होगी जो key one नाम के variables से आपने key उठाने है पहली की कुछ यह होगी यह उठाने है आपने और यहाँ पर assign करने है वह लिए for example obj e one यह पहली की है और इसकी value क्या होगी इसकी value होगी value नाम का variable है यह value होगी इसकी तो यह proper इसकी value होगी ctrl c ctrl v आपको कुछ ऐसा करना है comma डालना है उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह से करना है लोगी आपने यह तो मैंने खुछ से लिख दिया ना आपने कुछ इस तरह को object बनाना है सिर्फ और सिर्फ यह variables use करके आपने यहाँ पर खुछ से ने लिखना सिर्फ variable use करके इसमें key value पर add करने है तो कैसे करेंगे वो देखते है आप इसको कैसे कर सकते है I hope आपने try किया होगा अब मैं बताता हूँ यह हो कैसे सकता है देखिए मैंने OBS नाम का एक object बनाना है मुझे क्या चाहिए यहाँ पर मुझे यहाँ पर यह चाहिए यह इस key one की value क्या है मुझे यह चाहिए अगर मैं यहाँ पर directly कुछ ऐसे लिख दूँ key one बोके और यहाँ पर key one मैंसे लिख दूँ और इसकी value लिख दूँ for example मैं लिख दू value 1 ठीक है और यहाँ पर मैं लिख दू key two और इसकी value लिख दूँ मैं value two अब इसमें देखना क्या होगा इस इसमें आपको एक चीज दिखाऊंगा वह मैं आपको बताऊंगा होगा क्या है इसमें अब यहां पर अगर मैं console.log कर दूँ और यहां पर लिख दूँ मैं obj तो यहां पर देखना क्या होगा यहां पर obj में क्या हो रहा है तो यह काम आप कैसे कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर k1, k2 नहीं चीए था मुझे my object object k1, k2 मुझे key चाहिए थी ना कि यह key 1, k2 value ठीक है value यहां पर compute हो जाएंगी value यहां पर value 1 की variable value होगी वो यहां पर आ जाएगी और value 2 भी जो भी value होगी वो यहाँ पर आ जाएगी बट यहाँ पर मुझे कुछ इस तरह से की को भी मुझे compute करना था यहाँ से variable में से तो कैसे कर सकते हैं देखिए आपको करना का है यहाँ पर square brackets लगा दीजिए कुछ इस तरह से इसको बोलते है computed properties बोलते हैं इसको ठीक है तो इससे क्या होगा अगर इसको अब रन करूं तो आप देख सकते हैं जो हमें चीए था वो हमें मिल रहा है my object key one यहाँ पर मिल रहा है आपको और यह भी कुछ एच्छ तरह से मिल रहा है जो हमें required output थी वो हमें मिल रही है अगर यह हमारे पास square brackets ना होता option तो हम क्या कर सकते थे तो हम ऐसे खुद से कर सकते थे पहले हम क्या करते const obj नाम का एक empty object बना लेते उसके बाद हम क्या करते करना क्या है देख obj उसके बाद square brackets लगाते उसके बाद key one यहाँ से compute हो जाती की 1 की value रख लेते value 1 ओके और उसके बाद यहां से की 2 की value रख लेते value 2 ठीक है और उसके बाद हम क्या करते हैं उसके बाद हम यहां पर console.log कर देते जो भी था हमारे पास OBJ अब इसको देखते हैं रन करके तो अभी भी बिल्कुल सही output आ रही है यह दो बार मैंने console.log कर दिया बट जो हमें required output थी वो आ रही है यहां पर तो मेरी पहली key की value कहां से आ रही है इस key 1 नाम के variable से my object object key 1 और जो second key थी उसकी value कहां से आ रही है key 2 नाम के variable से तो key 2 क्या है object key 2 और उसकी value आ रही है यहां पर हम array के case में आपको revise करा दो हमने कहां पर दिखा था for example मेरे पास एक array है मेरा array 1 इसमें कुछ elements पढ़े है 1 2 3 ठीक है आपके पास एक और array array 2 array 2 है आपके पास और उसमें element है for example 5 6 & 7 तो हमने क्या गया था हमने जब array को clone किया था ना तब देखा था अब यहां पर देखते हैं spread operator दुबारा देख लेते हैं दुबारे revise कर देता हूं array में देखने के बाद हमारा जो आज का में काम होगा वह हमने देखना है object में array में spread operator कैसे काम करता है ठीक है हमने array में पहले revise कर लेते हैं देखिए for example आपको करना के clone बनाना किसी का किसी array का तो हमने क्या किया था for example new array बना ले तो मैं और इसमें क्या करना है मुझे for example मैं लिखूँ dot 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 array one तो इससे क्या होगा जो array one के जितने भी element थे वो new array में आ जाएंगे ठीक है इतना तो आपको बता ही है बहुत असान है तो यहाँ पर कर मैं new array को करूँ new array तो आपको देखना है यहाँ पर new array आपके बाद स्प्रिंट हो रहा है one two three element है जिसमे ठीक है अब for example आपको पहले array one के element चीए थे new array के अंदर और फिर array two के element चीए थे new array के अंदर तो आप कोमा डाल के वो भी काम कर सकते हैं dot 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 array two तो इससे क्या होगा array two के सारे element खुल जाएंगे यहाँ पर new array में तो यहाँ पर new array में क्या है पहले array one के सारे element मलब कि spread हो चुक और चोथा element यह पूरा array खुद ही हो जाएगा ओके तो आप देखना यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पी तीन element तो यह array one वले यह array two spread नहीं हो यहाँ पर तो array जो टू है वो पूरा पूरा यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर पूरा array आ रहा है यहाँ पे कुछ इस तरह से दि लिख सकते हैं आपको 89 जाए तो आपको 89 मिल गया पर एक और element जाए 69 जाए आपको 69 मिल गया आपको तो यह spread operator कुछ इस तरह से काम करता है अब यहाँ पे अब यहाँ पे तो हमने array में हमने array spread किया आप array में कुछ और भी spread कर सकते हो for example const जो new array ना new array उसमें मैं क्या करता हू for example एक string है मेरे पास abc अभी क्या होगा अभी तो एक array है उसमें एक string है abc बट आप इसको spread कर सकते हो इस यह iterable string भी अगर आप यहाँ तीन डूट लगा होगे ना तो string spread हो जाएगी एस तरह में तीन element बन जाएगी पहला element a बन जाएगा दूसरा भी तीसरा c जब इसको save करत तक तो आप कुछ इस तरह से बना सकते हैं इसमें no element है अब यह string है अगर आप इसको string नहीं लिखेंगे ना direct number लिख देंगे तो भाई यह spread नहीं होगा यह spread क्यों नहीं होगा क्योंकि यह iterable नहीं होता जो हमारे पास integer होता है ना देख सकते हैं unquote type error 123456789 is not iterable तो iterable क्या हम हमारे पास string iterable है हमारे पास हम arrays quadrate कर सकते हैं मतलब इन पर loop चला सकते हैं ठीक है तो कुछ इस तरह से समझ गयो आप मेरी बात अच्छे से ठीक है तो यह था spread operator था array के case में अब spread operator हमने देखने किसके case में देखने हमने spread operator object के case में तो यहाँ पे मैं इसको जो अपनी heading इसको कोपी करता हूँ यहाँ पे यहाँ पे नीचे लिख देता हूँ spread operator in sorry object के case में देखने हमने objects spread operator in objects objects के case में कैसे होगा for example मेरे पस एक object है obj1 और यहाँ पे हम क्या करेंगे मेरे पास key value पे रहा है पहली की होगी मेरे पास key one जिसकी value होगी value one very fancy object और यहाँ पे नीचे एक और key value पे रहोगा for example key two और यहाँ पे key two value two अब यहाँ पे न यह spread operator समझाने से पहले मैं आपको एक बात revise करवाना चाहता हूँ यह कि object के अंद OBJ1 को OBJ1 ओके तो आप देखना यहाँ पे क्या होगा key one value one तो print हो रहा है कोई बात ने पर यहाँ पे मैं क्या करता हूँ ना key one एक और बार लिख लेता हूँ इसकी value change कर देता हूँ for example value 59 for example अब एक बात बताओ अब इसमें यह की रहीगी या यह विली की रहीगी key one दो बार है अब key one की value क्यों होगी यह रहीगी यह रहीगी मैंसे क्यों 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 क गौइंग ऐसे फोल बनाएंगे एक को है कुछ चॉलिडेंग दंहीं यहाँ पर यहाँ पर कि ठीक है इसँ मैं यहां फॉर यहां पर देता हूं है कि फॉर ओर है object होगा for example आपने object 1 का clone करना है तो कैसे करेंगे dot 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 spread operator obj1 तो क्या होगा clone बन जाएगा किसका new object clone बन जाएगा अब मैं अगर new object को print करके देखूं तो new object में key 1 value 1 आ रहा है q2 value 2 हो रहा है तो तो बहुत बसान है clone करना आता है आपको बट आपको क्या चाहिए इस new object में object 1 वले की value पेर चाहिए और object 2 वले की value पेर चाहिए तो हम क्या करेंगे यहां पर जैसे हमने array के case में किया था वैसे हम यहां पर कर सकते हैं dot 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 obj2 तो यहां पर क्या होगा पहले object 1 के की value पेर आ जाएंगे फिर object 2 के की value पेर आ जाएंगे देखिए object 1 के key 1 value 1 key 2 value 2 key 3 value 3 key 4 value 4 तो यहां पर यहां पर यहां पर ही आ रहा है बिल्कुल साही हा रहा है अब यहां पर क्या करता हूं वैल object 2 में नश्ची 1 भी add कर देता हूं की 1 इसकी value होगी for example value 1 अब यहाँ पर देखना क्या होगा यहाँ पर एक्जामपल value unique कुछ ऐसा करते अब यहाँ पर देखना यहाँ पर ना देखिया मैंने आपको क्या का थोड़े दिर पहले किसी एक उब्जेक्ट में एक से जाधा कीन नहीं हो सकती अभी new object है new object में तो क्या होगा यहाँ पे पहले पहले आ जाएंगे की 1 की 3 की 4 तो की 3 की 4 आ रहा है ठीक पट जो जायेगी वैल्यू क्या होगी वैल्यू हो जाएगी तो आपको इतना समझ आ गये होगा तो यह तो काफी simple था अब यहाँ पर कुछ और चीज़ें बता देंगे तो मैं आपको देखिए यहां पर तो आपको ब्ली की येंड होगे जिसकी वैल्य वेल्य होगी यहां पे की नहीं की अधो जाएगी object वन व्ली ऑपज्यकिट वली की वेल्वी पे रेंगे सारे ब्जक्ट वन वाद भी रेंगे और एक नहीं की भी अधो जाएगी आप देखना है इस तरह से काम होगा सारा तो सब्सक्राइब यहां धी तो मैं आपको समझा दिया कुछ और object 2 को मैं अभी spread नहीं कर रहा है यहां पर मैं simple क्या कर सकता हूं देखिए जो आप और iterables को भी यहां पर spread कर सकते हैं कैसे spread कर सकते हैं वो देखते हैं आपके पास एक string है abc आपने इसको spread करना तो यहां भी तीन डोट लगा दीजी अब इसमें क्या होगा ना पहली key होगी 0 जिसकी value होगी a दूसरी key होगी 1 जिसकी value होगी b तीसरी key होगी 2 जिसकी value होगी c तो जो इसके index है ना वो key बन जाएगी और value बन जाएगी a b c कुछी इस तरह से अभी print करके दिखातों देखिए 0 key है a उसकी value है 1 key है b उसकी value है तो कुछ इस तरह से एक key value बन गया समझा रहा है आपको for example आपके पास एक array आया यहां पर array के अंदर आइटम है आइटम 1 पोमा आइटम 2 तो यहां पर क्या होगा यहां पर ऐसा होगा कुछ यहां पर 0 इंडेक्स पर आइटम 1 है तो 0 नाम की key बन जाएगी और आइटम 1 बन जाएगा फिर 1 की बन जाएगी और जो की होगी आइटम 2 उस इस तरह से भी आप कर सकते हैं बाकि यह हम इतना ज्यादा यूश नहीं करते हैं मैंने कभी नहीं यूश के आपने रियल लाइफ प्रजैक्त में इसको बट कभी जूरूत करें तो जुरूर यूश करूंगा बट आप ऐसा कर सकते हैं वोगी problem-solving में problem-solving में आप इसको यूश कर सकते हैं इन चीज्डों को अगर आपको अरे को आपको object में convert करना है ठीके तो या फिर श्ट्रिंग को अब्जेक्ट में convert करना है कि चाहिए आपको for example आपको ABC की position चाहिए तो आप ऐसा कर सकते हैं जैसे for example मैं आपको करके दिखा देता हूं for example आपको characters चाहिए किस character की क्या position है वो चाहिए for example a b c d e f g h i j k l m n o p q r s d u v w x y z okay तो यहां पर ABCD अब यहां पर मैं देखूंगा तो यहां पर देख सकते हैं आपको इस तरह से आ रहा है जिरो पर है वन पर भी है आप उठा सकते हैं for example आपको 16th character चीए ABCD का तो आप 16th character उठा सकते हैं तो यह इस तरह से आप problem solving में कई मर्यूज हो जाता है ठीक है तो आप इसको use कर सकते हैं यहां पर मैं इसको comment out कर दिसलिए आप error आ रही है अई हो आपको समझ में आ चुक होगा कि यह काम कैसे हो रहा है रहा है ओके वा किया करता हूँ एक नई फाईल बना लेता हूँ यहाँ पर पहले देख लेता हूँ 40 फाईल हा ना तो मैं नई फाईल बना लेता हूँ तो यहां पर मैं क्या करते हैं 41 फाइल में हम यहां पर सीखेंगे destructuring हमने और एक के case में destructuring सीखेंगे तो कैसे होगी देखिए यहां पर मुझे 41 के साथ काम करना है तो यहां पर 41 कर लूँगा और यहां पर यहां पर फॉर एक्जामपल मैं क्या करूँगा मेरे पास एक अब्जेक्ट है ठीक है उब्जेक्ट है जिसका नाम है यहां पर मैं इसका नेम लिखता हूं फॉर एक्जामपल यहां पर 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 फॉर एक्जामपल यहां तो यहां वे मैंने एक object बना लिया ठीक है अब मुझे करना है for example इस object में से न मैंने एक variable बनाना है band name और उसको variable में इस में value store करने let's apply तो आप कैसे कर सकते हैं ये काम देखिए ये काम आप कुछ इस तरह से कर सकते हैं for example आपने constant variable बनाना है variable का नाम लिख सकते हैं for example band name ठीक है और इसकी value आपको रखनी कहा है आपको band नाम के object में से क्या value चाहिए आपको dot use कर सकते हैं for example band name कुछ इस तरह से आप value उठा सकते हैं for example आपको यही काम करना है famous song के साथ आपको यहाँ पे famous song आपके तो आपका variable बन गया आप यहाँ पे console.log करा सकते हैं console.log यहाँ पे band नेम और यहाँ पे आप famous song तो यहाँ पे आपकर सकते हैं तो यहां भी आप देख सकते हैं बैंड ने हमारे पहले लैट जैपले उसके बाद फेमस तो हुआ रहा है स्टेड़ेटु हैवन अब यहां पर यह काम हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है बट इसका एक शोटकट है वो भी बताऊंगा मैं आपको आप ने कुछ और नाम रखना था इसका यह नाम नाम ने रखना था वो नाम भी आप छोटक्ट हो taking कर सकते हैं तो प्तातों कैसे कर सकते तो यह आप लैट्ट भी लैटसी बना सकते थे तो ठीक है तो यहाँ पर चेंज नहीं होगे फुर इक्जांपल यहाँ पर मैं बैंड नेम को चेंज कर के कुछ और करना जो हो तो नहीं रहांब कर पाऊना इसके जूंघ कर सकता था कि यह तो नौर्मल भात किसमें चाहिए सब्सक्राइब कहां से बनाने इस यहाँ पर यहाँ अब ख़िए अब इसमे आपको चाहिए क्या क्या कौन क्या कौन कौन सी वैल्यू ची आपको यहाप मैं लिखोंगा कभी क्या चीज़िक एक टो है यहापर लिख दूगा बैंड इससे क्या होगा इससे दो वेरयवल बन जाएंगे ठीक पहले variable का नाम होगा band name जिसमें value store हो जीगी let zeppelin दूसरे variable का नाम होगा famous song जिसमें value store हो जाएगी stairway to heaven तो बहुत असान है एक line में हमने वो 4 line का code लिख दिया यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे print करना चाहूँ console.log यहाँ पे एगर for example मैं print करूँ band name यहाँ भी आप देखना band name print हो जाएगा यहाँ पे आपका let zeppelin print हो रहा है तो बिल्कुल normal variable बन चुका है यहाँ constant के साथ variable बनाये थे constant बनाये थे बिल्कुल वैसे constant बन चुकी है ठीक है by the way मैं constant को variable बोलो हूँ क्योंकि like हम destructuring की बात करो मैं तो यहाँ पे अब यहाँ पे अगर बैंड नेम को चेंज नहीं कर सकता है बिल्कुल constant की तरह काम करेगा है band name equals to for example मैंने यहाँ पे queen रख जिया band name यहाँ पे अभी error आ गया बट अगर मैं let से दोनों variable बनाता है तो यहाँ पे error नाता है queen बन जाता है तो यह variable बना सकते हैं आप for example यहाँ पे और की वैलू पे रहोते हैं और for example year यहाँ पे मैं हुटा देता हूं यहाँ पे year लिख देता हूं for example मैं I don't know कौन सियर में band form हुआ था लिख देता हूं ऐसे तो यहाँ पे जो दो ही variable बनेंगे भी इसका year का कुछ नहीं होगा year ऐसी पड़ा रहेगा यहाँ पे डी स्रक्चर सीरिफ हों के band name और famous song ठीक है तो यहाँ पे year का कुछ भी नहीं होगा year वैसे का वैसे ही पड़ा रहेगा अक्यक्तो यह हो गया यहाँ पर अब यहाँ पर एक और चीज लिख देता है तो यहाँ पर यहाँ ओर यहां पर आर एनाध रहेर लगा अब यहाँ पर देखना यहाँ यह इर लोग पंड़ रहे हैंगे परन रहेंगे ब liberties बढ़ेंगे अब्र वैसे हों तो आपको इतना तो समझ आ गया अब मुझे फॉर एक्जांबल क्या करना है अब यहां पर वैरियेबल ने मुझे बैंड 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 ने में और यहां पर कोलन लगा कर मैं यहां पर वार टू लिख दूँ तो वार टू नाम का वैरियबल बनेगा जिसमें वैल्यू स्टोर होगी यहां पर स्टेरवे टू हैवन ठीक है अब यहां पर क्या होगा यहां पर मैं console.log console.log अगर मैं यहां पर band name करूँगा ना तो यहां पर कुछ भी print नहीं होगा यहां पर error आ जाएगा यह तो variable ही नहीं है जिसको तो print कर रहा है तो यहां पर var1 करूँगा ना तो ही print होगा क्योंकि variable के ना वार 1 वार 2 है ना कि band name और famous तो यहां पर by default क्या नाम रहते हैं name कुछ इस तरह से copy करता हूं इसको यहां पर paste करते हूं तो यह आपको समझ आ गया बिल्कुल बहुत असान था है और for example आपको year or another famous song यह भी आपको चाहिए पर आपको क्या करना है देखिए आपको यह अलग से store करने आए ओके अलग से किसी और variable में store करने हैं आपने तो य है ठीक है यहां पर डोट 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 डालूँगा ठीक है और यहां पर लिख दूँगा rest या कुछ भी rest props कुछ ऐसा लिख दिया मैंने rest props लिख दिया for example rest properties जो rest properties होंगे ना जो बच्ची हुई वो सारी इसमें आ जेंगी ठीक है अगर मैं print करू rest props को तो देखते है rest props की क्य यहां पर यहां पर यहां पर आजएगा another famous song कश्मीर आ रहा है year 1968 आ रहा है तो rest props में जो भी बच्ची की value पर रहना वो store हो जाएंगी यहां पर तो आपको समझ आगे होगा बहुत असान था ठीक है तो यही था object destructuring अगर object destructuring में कुछ और देखना होगा आगे तो हम और भ अब हम बात करेंगे objects inside array आपने object के अंदर या फिर array के अंदर बहुत सारी object store करने हैं तो यह हम बहुत ज्यादा यूज़ करते हैं real world application में तो इसके example समझते हैं for example आपने यूजर नाम का एक array बनाना है यूजर नाम का एक array बनाना है ठीक है अब इस array के अंदर आपने यू normal यहां पर लिख सकते हैं user information randomly तो कुछ ना कुछ और्गनाइस को करना पड़ेगा ना तो हम क्या करेंगा यहां पर objects बना लेंगे एक array के अंदर बहुत सारी objects होंगे ओके और इस object के अंदर user की information होगी तो हम कैसे store करेंगे इस data को देखते हैं देखें सबसे पहले मैंने array ब information होगी ठीक है फिर क्या होगा फिर यहां पर मैं तीसरी user की information store कर लूँगा तो ऐसे करके मैं array के अंदर बहुत सारी objects store कर सकता हूं तो कैसे store करेंगे वो देख लेते हैं for example पहले user की information मैं store करता हूं for example user ID okay या फिर user ID कुछ इस तना से लिए user ID for example यहां पर user ID है one okay coma डालके उसका user का first name for example first name user का मैंने लिख दिया यहां पर हर्शित okay उसके बाद मैंने यहां पर उसका gender लिख दिया for example gender इसका लिख दिया मैंने mail okay तो ऐसे मुझे यहां पर तीन items चीए array के अंदर तीन user store करना है तो मैं को मा डालूंगा तो यहां पर नीचे और user store कर लूंगा दो for example दूसर यूजर है उसकी user ID 2 है तीक है उसका नाम है for example first name मैं उसका मोहित उसका gender भी है mail यहां पर user ID है three okay यहां उसका नाम for example मैं कर दूंगा नितिश for example और यहां पर उसका भी gender है mail तो यहां पर मैंने एक array क अब मैंने किया कि 3 object कर लिए और ऐसा हम अकसर करते हैं जब आपने applications बनाते हैं अब क्या करते हूं directly क्या करता हूं console.log करता हूं users और देखता हूं क्या आता है यहां पर आप आप में आप देख सकते हैं यहां पर एक अरे हैं अरे के अंदर तीन अप्जेक्ट आ रहे हैं अब मुझे सब्सक्राइट करना है यहां भी लूप चलानी है तो आप सोच रहोंगे भाई कुन सी लूप चला हूँ करते हैं तो मैं यूज करता हो कैसे उस करते हों देखते हैं तो इसका यूजर तो यहां है पे अईसा किया उसके का करूंगा यहांपि कॉन्सोल डॉट लोक यूझस कर लेता हूं देखिए पहली बाहर रूप चले ही is यूजर इस यूजर नाम के वैरिबल में आ जाएगा पहला यूजर दूसरी बार लूप चलेगी तो यूजर नाम के वैरिबल में आ जाएगा दूसरा दूसरा यूजर तीसरी बार लूप चलेगी तो यूजर में आ जाएगा तीसरा यूजर तो यहां पे अलग-अलग तीन प्रिंट हो और उस ज्प दाट के बनाने एक मिता है एक्षेस कर सकता हूं की इक्सेस कर सकता हूं तो इस्पों डेर टीऊर एक्सेस सब्की यहां पर सब्की यूराइड थेस्ती ओर टीजाए है आपको क्या चाहिए आपको first name चाहिए तो first name आ जाएगा सबका तो आपका first name आ गया तो इस तरह से आप आप store कर सकते हैं एक array के अंदर अलग-अलग object store कर सकते हैं और फिर उसमें आप लूप चला सकते हैं फॉर लूप चला से लो वाइल लूप चला लो कुछ भी चला लो ठीक है तो बहुत असान है मैंने आपको बता दिया अब डिस्ट्रक्चरिंग देख लेते हैं नैस्टिड अब for example मुझे करना क्या है मुझे variable बनाने है तो यहाँ पर लिख लूँगा constant кий अलस बछा armor चाहिए यह मग तो मैं यहां पर अलग-अलग यह चाहिए उलग-अलग और जैक्ट अलग यह चाहिए बिससे प्ल़ाइक्ट चीर्ण अलग अलग यूजर चींद है तो क्या करूए यहां पर यूजर वन ओमा यूजर 2 और यूजर 3 इससे च horrific रहुत अलग अलग 3 variable मिल जाएंगे तीन अब्जेक्ट मिल जाएंगे यहां पर मुझे क्या करना पड़ेगा 43 के साथ काम करूं तो यहां पर 43 लिख जाता हूं ओके ऑल्राइट तो यहां भी यूजर वन प्रिंट हो पर एक्जामपल मुझे क्या चीए मुझे यूजर वन का प्रस्थनिम चीए और यूजर री का जैंडर चीए मुझे यह दो वरिवल बनाने हैं तो मैं कैसे बना सकता हूं देखिये मुझे यह सब कुछ इतना जहंजट नहीं करना मुझे यही काम बना है देखिए यहां पर यह क्या देगा यूजर वन आपको क्या देगा पूरा एक आपको पूरा अब्जैक्ट देगा मुझे पूरा अब्जैक्ट नहीं चाहिए मुझे इस अब्जैक्ट कैसे डिस्रक्चर करना है तो यहां पर अगर अगर अब्जैक्ट है तो अब्जैक्ट से पर इस पाइस न पागे-स बताया था अब उजे थी अना यूजर थी मेंसे मुझे करना क्या है मुझे इसका जैंडर डिस्टरक्चर करना है तो मैं यहां पर क्या करूझाอนकाब ऑच से स्ब्द Orleans करना टो यहां पर क्षिशन करते हो फिर यहां पर यहां पर चाहिए याल फिर कर रहा है तो बिल्कुल सभी रहा है यहां पर एक चीज़ और सी कह你好 जब चैंज करने लगेंगे थे हम फो container Mahde further का नाम चेर्श करने है मुझे छाहिए headphones निम की ऊश्का ने उससे नाम चेंड करना तो मुझे क्या रूर्प होगोगे थेना यूजर तो यहाँ पे अपर आ सकते हैं तो यहां पर सकते हैं तो यहां पर मेल रहा है तो इस तरह से आप और user1 का आपको first name भी चीए जिसका variable आप जो variable में store करेंगे आप user1 first name नाम के variable में और साथ में आपको उसका ID चीए तो यहाँ पे user ID user ID नाम का variable भी बन जाएगा अब मैं for example user ID print करूँ user ID तो इस तरह से आप destruction कर सकते हैं अगर नहीं समझ आया इसका मतलब आप भूल चुके हो कि कैसे मैंने आपको array की destruction करवाई थी और कैसे मैंने objective destruction करवाई थी अगर आप इस वीडियो को ऐसे एक ही sitting में देखी जा रहे हो देखी जा रहे हो तो मैं आपको बता रहे हो जो concept आपको लगता है कि आप भूल रहे हो तो दुबारा जाओ दुबारा उसकी practice करो एक दू मिनिट उसको देखो उच्छे से समझो फिर दुबारा आओ फिर समझ अगर आपको फिर भी दिखता रहे हो तो नोट अपने हाथ अपने खूद हाथ से copy pen पर लिखो कि कैसे काम हो रहे है ठीक है और practice करो इसकी थोड़ी तो यह को समझ आगे हो गए ओके अब हम बात करेंगे functions की finally हमारा सबसे important topic जावा स्क्रिप्ट में functions functions के बारें बात करेंगे हम 44th file में देखिए गाईज functions आप बहुत साथ लोगों ने functions के सब पहले काम किया बट जिनको नहीं पता functions क्या होता है मैं बता देता हूँ देखिए function क्या करते है Function हमारे लिए कूछ काम करते है function को न प्रोग्रामिंग में एक nocker कितरा समझो यसे nocker को आप कुछ काम देते हैं वो कर देता है तो वैसी functions भी हमारे लिए कुछ काम कर देता है तो जो functions होते हैं यह बड़े अग्यागारी होते हैं इन्हें आप जो काम को होगे न वो कर देंगे बट आपको अपना function इस तरह से बनाना पड़ेगा कि वो काम कर दे मतलब कि आपको अपने nocker को इस तरह से त्यार करना पड़ेगा कि जो काम आप उसको कोगे वो काम कर देगा और किसी एक programming language में ना कि किसी एक program में बहुत सारे nocker हो सकते हैं अगलग काम कर सकते हैं ठीक है और एक nocker दूसरे nocker की मदद भी कर सकता है तो यह होता है functions अगर आपको नहीं समझा आए functions अभी समझा जाएगा ओके for example आपने एक functions त्यार करना है for example आपने happy birthday song print करना है ओके for example console नोट लोग यहाँ प्रिंट करेंगे happy birthday ब्लाबला जो भी happy birthday song है वो print करना है तो क्या होगा वो happy birthday song print हो जेगा for example आपने क्या गाना कुछ दिरवार थोड़े टाइम बाद आपको फिर से यह लाइन लिखना है फिर से आपको function त्यार कर सकते है function कैसे त्यार करेंगे वो मैं आपको सीखाऊंगा अगी जावस्कृट में function त्यार करने के कहीं तरीके होता है बट बिल्कुल basic से start करेंगे सब कुछ आपको बहुत बढ़िया तरीके समझाऊंगा यह तो आप इसका क्या कर सकता है उसे क्या को पूरी पूरी लाइन दुबार नहीं लिखने पड़ेगी अबने क्या करना फंक्शन को को erwcl करना है भाई function हमारी लिए काम करते हैं तो प्एप्स से प्रेक्ट्स में ठीक है उसके बाद लगाने के बाद आपने कर ली प्रेसिस के अंदर आप वह काम कर दो जो आप function से करवाना चाहते हूं बार बार तो मुझे function से बार बार यह काम करवाना है तो function मेरा यह काम कर देगा जब भी मैं function को कॉल करूंगा इस function को कैसे करने है यह मेरे function का नाम जो मैंने function को पूरी लगा देनी है और लगा देना है यह क्या करेगा function को को करेगा और उसके बाद क्या होगा उसके बाद यह happy birthday to you प्रिंट कर देगा यहां पर यह happy birthday to you तो मैंने एक function बन चुका है एक तरह से समझे यह आपका नोगर बन चुका है जब आप इसको call करेंगे sing happy birthday तो यह अपना काम कर देगा जो इसका काम है और इसको अब जितनी मरजी बार call कर सकते हैं for example इतनी बार आपने call कर दे तो इतनी बार यह अपना काम कर देगा तो काफि असान है function अब function की सिरफ starting है function में बहुत कुछ होता है अब एक से ज़्यादा function आप बना सकते हैं और example आपको इक काम करना है बार बार दो म्होंबर को plus करना है टीक है for example आपने क्या करना है two plus four करना है बार बार करना है two plus four तो क्या कर सकते है यहाँ पर function मना सकते है तो क्या करेगा ? थो कारें गा कोई भी फॉंक्शन को कोई भी कॉल नी करेंगे या पिर हम को करेंगे करना इन्वॉक करना फिर earn करना यह कि बात है यह मैं उन्हों करना यह मैं क्या ऐन्प dal एक ही मतलब तीनों का घू Ale usar को क्या सब्सक्राइब करना कों वह यह काम नबर्वार कर सकता हूं वह काम COR रिपीट होना सब्सक्राइब के principle होता है dry जिसका नाम होता है don't repeat yourself आपको repeat नहीं करना बार फार तो उस problem को solve करेंगे सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर direct print करें console.log two plus four कई बर हम क्या करते हैं print नहीं करना चाहते हैं return करना चाहते हैं यह function return करेगा क्या return करेगा two plus four इसका मतलब कह देखिए अगर मैं two plus four यहाँ पर करूंगा न तो यहाँ पर कुछ नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर हम कुछ भी print नहीं करें कुछ भी console.log नहीं करें बड़ यह function क्या कर रहा है कशी दे रहा है अब इस वैल्nie को क्या करता हूँ जो ङल्wn दे रहा है हुझे उस वैल्यों कार ने हम तो यहाँपे इसाबु ऐसे कर सकता हूं ंस लॉग कुछ इस तरह से मुझे दे रहा है तो हम यहा पे ऐसे प्रिंट कर सकता हूँ थो तो six आ गया है यहां पर यहां पे मैं इसको print भी कर सकता हूं किसी और बेरेबल में store भी कर सकता हूं कि को यहां पर for example, variable अपना लेता हूं cost redundant value तो returned value जो भी होगी इस variable में store हो जाएगी और इसको मैं क्या कर सकता हूं लोग कर सकता हूं यहां पर लोग रिटर्ण वैलिव यहां पे 6 आ गया बट मुझे फंक्शन को थोड़ा रिवीजिवल बनाना है अब यह फंक्शन कहा हुआ है मुझे फॉर इक्जामपल कल गो 6 प्लस 8 करना पड़ गया तो यह फंक्शन तो बिकार को गया फंक्शन किसी काम कर नहीं तो फंक्शन को हमने रिव बनाना है मतलब कि हम चाहते हैं कि फंक्शन में फॉर इंपल टू प्लस फॉर नाम का फंक्शन आना फॉर इसमें वह फॉर को मा नाइन पास कर दूं यहां पे तो मुझे इन दोनों का सम दे दे इसका 13 सम दे या कुछ भी पास कुरूं वो मुझे आपको क्या दूँगा यह नाम रख दूंगा यहां पे तो मुझे फंक्शन बना रहा है कुछ इस तरह से देखिए यहां पर मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पर फॉर गॉमा फाइव है तो इस function को पास function को क्या पता भाई 4,5 का है function को नहीं पता तो यहाँ पर ना function parameter लिख सकते हैं हम यहाँ पर for example यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं for example यहाँ पर मैं लिख दिया यहाँ पर number two लिख दिया number two इसका मतलब कहा है इनको बोलते है parameter इनको क्या बोलते है parameter मैंने क्या लिखे है function में यहाँ पर दो parameter इसका मतलब function के पास क्या है दो variable है function के पास दो variable है number one number two ठीक है function के पास दो variable है number one number two अब मुझे करना कहा है इन दोनों variable का sum करना है तो मुझे return में क्या करना है number one plus number two अब दोनों number का sum करना है अब जब इस function को हम call कर रहे हैं जब function को call करने के लिए क्लिए क्लिए लगाते हैं यहाँ पे हमने पहली value past की four जब function call होगा ना इस number one की value 4 रोजए गी यहां पर इस number one की value क्या हो जाएगी इस number two की value क्या हो जाएगी five हो जाएगी तो number two तो इसको बोलते हैं पास्ट करते हैं इसको बोलते हैं पेरामेटर इसका मतलब मैंने argument पास्ट के 9,5 इस number one parameter के value क्या हो जाएगी जो first argument होगा 9 वो value हो जाएगी यहाँ पर number two जो parameter उसके value हो जाएगी 5 हो जाएगी अगर मैं यहाँ पर कोई value पास्ट नहीं करूंगा यहाँ पर एन यान आजएगा नोटा नमबर ठीक है यहाँ पर क्यूं ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि हमने कोई value पास्ट नहीं की तो undefined undefined plus undefined नोटा नमबर नहीं है कि नोटा तो मैं आपको करके दिखा देता हूं तो यह होगा basic function और थोड़े और example लेखते है function के for example आपने तीन नमबर को सम करने का function नहीं है तो sum three numbers तो यहाँ पर function का नाम change कर दिया मैंने यहाँ पर क्या कर दिया three numbers यहाँ पर एक और well एक और parameter number three यहाँ पर sum क्या कर देगा plus number three और यहाँ पर example मुझे number pass करने नहीं है two, three, four यहाँ पर इनका sum करके क्या देदेगा मुझे nine देदेगा बहुत असान है for example मैंने दो ही number pass करें अब क्या होगा अब n n होजेगा two plus three plus undefined क्या होजेगा n n नहीं किन होता तो मैं करके दिखा देता हूं console.log two plus three plus undefined क्या हो गया है n n समझ रहो मेरी बात तो इस तरह से आप function मना सकते हैं तो यहाँ पर क्या डालना पड़ेगा यहाँ पर five डाल देता हूं for example यहाँ पर क्या हो गया two plus three plus five ten यह था function अब अब आपको करना का ऑंक्ष्ण मनाना है जो कि जो अब लेगा देखिए function क्या कर रहा है फंच्शन कोज़िटर्ण कर सकता है लिस्ट कर देगा बुल्लय कर देगा ओके वंक्षिन कर रहा है function नहुवर यह फॉर कजापल मैं फंक्ष्ट मनाना आ है है लाइवल की बात मतलब की ज्यादा डिटेल नहीं नहीं जाए तो यह भोलते हैं ऐसे बोलते हैं एक्षुल में क्या है इस फंक्षन में 3 पैरामेटर है function call करेंगे तो तीन आर्गुमेंट पास करेंगे और तीनों आर्गुमेंट जो इन पैरामेटर के वैली हो जाएगी इन आर्गुमेंट के क्यों हो जाएगी एक्चुल में यह बात होती है ठीक है और इन जनरल क्या बोलते हम एक function है जो एजा इंपुट लेगा तीन नमबर औ uhm verse 1 आॉट प्लाट में देगा आउटमेंध में देगा टू आउटमेंगे जह स्थाशचे का नाम रखना है आपने इस substance कैसे अदगे सबसे पहले तो मैं इसको इस रड़ एक तो इन दू लाइन को तो एक और function बनाएं तो कैसे बनाएंगे देए तो function is even as input लेगा एक number okay number लेगा और मुझे करना है इस number को check करना है if जो number होगा number होगा अगर वो क्या करेगा two से divide होके अगर zero आगया तो मुझे कि वो क्या number है वो number है even number है तो मैं return कर दूँँगा true मतलब कि क्या है इसका मतलब यह even number है अगर नहीं हो अपा है divide two से तो return कर देंगे false मतलब कि यह even number नहीं है तो मेरा function बन क्या बहुत असान था ठीक है अब मैं क्या करता हूँ इस function को call करता हूँ is even is even यहाँ पर पास कर देता हूँ for example five में और जो भी इसके output होगी मैं उसको direct print कर ले तो मैं किसी variable में store नहीं करता console.loat.log और अब देखते हैं इस प्रिंट होगा कर नहीं तो यहाँ पर false आ रहा है कुछ even number बागे देखते हैं for example two बागे देखते हैं तो यहाँ पर true आ रहा है अगर वो two से डिवाइड होगे रिमेंडर आकर zero आ गया तो true return करते हैं तो even number आ गया हाँ पर अगर ऐसा नहीं हुआ यह तो कुछ इस तरह से लिख सकते हैं इसका मतलब क्या है यह जो एक्सप्रेशन है यह तो यह true होगा यह false होगा जो भी होगा यह वो return कर देगा for example अगर true अगर for example इस function को भूल जो एक मिनिट के लिए न मैं function को जड़ा comment out कर देता हूं मैं आपको समझाने के लिए न यहां पर लिखता हूं console.log इसको करता हूं मैं सोरी यहां पर नंबर की जगा नंबर देख देता हूं 12 लिख लेता हूं तो यह true दे रहा है मेरे को ठीक है तो यह true देगा यह expression यह false देगा for example यहां पर 13 लिख दूं artain क्या देगा false देगा बस वही काम कर रहे हम यहां पर छोटा करके लिख दी हमने यह true देगा यह false देगा जो भी देगा हमने वह गया गर दे रिटर्न कर दिया अब यहां पर फॉल्स आ रहा रहा अगर फॉर एग्जामपल यहां पर मैं पास कर दूं प्र पास कर दूं यहां पर टुर आ रहा है तो ऐसे function को आप चोटा करके लिख सकते हैं ओके तो यह और function के example हो गया आफ और function the app लेगा यह को आइन पुर लेगा देख्या एक और फॉंक्षिन मनाते क्या्ट फॉंक्षिन मनाते है एज्टा इंपुंट लेगा को आइज आइप लेगा वो एक string एक कोई स्ट्रिंग नहीं को सकती है और यह देगा उसका first character ठीक है तो यह function बनाना है आपने simple था function कैसे बनाएंगे आप ठीक है तो मैं देख लेते हैं यहाँ पर function function का नाम रख लेते हूँ मैं first character as input लेका कोई भी string यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हूँ for example as input लेका यह यहाँ पर मैं कुछ भी लिख सकता हूँ यह आपकी मरजी है इस variable का नाम कुछ भी लिख सकते हैं इस parameter का नाम first character नाम का function कुछ भी string लेगा वो और return क्या करेगा जो any string है उसका जो 0th index पर कोई भी चीज होगे उसको return कर देगा है for example यहाँ पर मैं जो भी console.log यहाँ पर first character नाम के function को गोल करता हूँ इसमें pass कर देता हूँ for example ABC तो क्या return करेगा मुझे a return करेगा for example यहाँ पर मैं zbc pass करता हूँ यहाँ पर क्या return करेगा z return करगा z return करगा इसने print कर दिया तो यह function हो गया function मनाना है आपने जो as I input लेगा आपका एक array okay दो जीज़े लेगा एक array लेगा और एक जो एक target लेगा मलब की कुछ भी लेख सकते हैं एक array लेगा पूरा array लेगा और target क्या होगा target कोई भी एक number होगा okay तो आपने क्या करना है इस array में इस target को find करना है अगर target मिल गया उसको अगर तो आपने output में क्या देना है output में देना है index of target if target present in array मतलब मैं आपको समझा देता हूँ for example आपने एक function मनाया जिसमें आपने pass कर दिया है यहाँ पे आपने array पास कर दिया function क्या लेगा input में दो चीज़े लेगा एक target target आपने पास कर दिया for example 9 okay आपने इस array में सर्च करना है कि 9 कहां पे है अब यहाँ पे 9 कहां पे है 0,1,2 second position पे 9 है तो यहाँ पे आपने क्या किया बस इसके 2 प्रिंट कर देना मतलब second index पे 9 है 9 हमें मिलगा second index पे output में क्या देना index of target मलब कि इस target का index गया ही सरह में अगर मिल गया तो ठीक है अगर नहीं मिला तो आपको output में क्या देना माइनस 1 अगर ना मिला तो output में क्या देना माइनस 1 अगर ना मिला तो तो यह function नमनाना है आपने तो कैसे बनाएंगे function function find target नाम का function as input लेगा कोई भी array लेगा और साथ में target लेगा लेगा यहां भी मुझे करना क्या है array में loop चला देता हो मैं loop कैसे चलाओंगा मैं for let i equals to zero और कहां तक loop चलानी है जब तक i किसके lesson रहेगा array dot length के और यहां पे i plus plus और उसके बाद मुझे करना क्या है मुझे हर एक index पे target search करना है if अब मुझे if में क्या लगाना है if में हमें यह लगाना है कि क्या जफ और पहले बाद लूप चलेगी i की value 0 है तो 0th index पे हमें check करना है कि array की क्या value है ठीक है तो कैसे check करेंगे array कौन से index पे is index पे if अगर यह value किस के equal होई target के equal होई अगर यह target के equal होई तो मुझे करना कहा तो मुझे यहाँ पे directly यहाँ पे return कर देना यहाँ पे आई मतलब जो भी index होगा वो return हो जाएगा अगर यह for loop चलेगी पूरी for loop चलेगी हमने पूरा धेक लिया सारे element चेक कर लिया लास चेक कर लिया हमें कोई बीचिस target के equal नहीं मिली तो for loop end हो जाएगी बैचारी for loop end हो गई इसका मतलब कोई बीचिस return नहीं होई जब कोई बीचिस return करता है अगर for loop पूरी खतम होगी मतलब कुछ भी return नहीं हुआ इसके बाद मैं directly return कर दूँगा minus one कि मतलब भाई हमें नहीं मिला हमने फूरी for loop चला के देख लिया ठीक है कुछ नहीं मिला तो हमने return minus one कर दिया समझ रहे हो मेरी बात अब मुझे करना गया अब find target नाम के function को call करके देखते हैं तो find target नाम का function है इसमें call करके देखते हैं क्या call करके देखते हैं तो पहले array pass करना है तो यहाँ पर array उपर बना लिता हूं लग से मैं const my array जिसमें कुछ value है for example 1398 for example 90 for example मुझे search करना 8 तो पहले मैं my array pass कर दूँगा अपना और target pass कर दूँगा 8 search करना है तो जो भी value होगी उसको मैं किस variable में store करा लूँगा for example const uns नाम के variable में store करा ली उसके बाद console.log uns और मुझे करना गया है यहाँ यह काम हो गया अब मुझे simple इसको run करके देखना है जाएगा for example यहाँ पर 8 pass कर दूँग यहाँ पर 8 second पर अगर यहाँ पर 3 pass कर दूँग तो 3 किस पर फर्स्ट पोजिशन पर है for example अगर मैं 90 pass कर दूँग यहाँ पर तो 93rd position पर for example यहाँ पर कुछ ऐसा pass कर दूँग तो इस अटा ही निस आरे में for example 4 ही निसमें तो यहाँ पर माइनिस वहाँ आ गया तो function भी ठीक काम कर रहा है आई होगा को समझा चुक होगा function हमने कैसे बना है तो बस यह होते हैं function ऐसे function आप बना सकते हैं इनके साथ काम कर सकते हैं okay तो यह होगा basics of function आपका complete हमने बिल्कुल basic से start किया और हमने बात की functions क्या है कैसे काम करते है उके हमने बात कर ली ऑक हम कर सकते हैं तो बहुत असान है देखिए कैसे लिखते हैं वो देखते हैं for example मैं इस function को यह function declaration है और मैं इसको simple function expression में change करो कैसे करेंगे देखिए हम करते हैं basically एक variable में function को assign कर देते हैं तो यह होता है function expression कैसे करते हैं इसको for example const लिख लिख लिए मैंने और variable का नाम लिख लिए मैंने sing happy birthday sing happy birthday ठीक है इसके बाद equals to उसके बाद मैं यहां पर functions लिखके और function लिखके बिल्कुल सेम यही काम कर सकता हूं यह जो काम हो रहा है यहां पर ऐसे कर सकता हूं और यहां पर parenthesis लगा सकता हूं तो यह बिल्कुल यह function और यह function सेम है बिल्कुल तो यहां पर कोई error नहीं है यहाँ पे देख लिए, यहाँ पे error आ रही है identifier, sing happy birthday has already been declared, यह पहले declare हो चुका है, तो हम comment out करेंगे, तो error यह हट जाएगी क्योंकि same function आप नहीं बना सकते हैं एक ही नाम से दो बार, तो यह हो गया, तो यह function बिल्कुल इसी function की तरह काम करेगा, अब हम क्या कर सकते हैं, इसको हम call कर सकते हैं, for example, sing happy birthday और मैंने इसको call कर लिया, तो यहाँ पे print हो गया है, अब इसी function को यह काम करके देखते हैं, by the way, यहाँ पे मैंने const लिखा है, यहाँ पे आप let भी उसकर सकते हैं, वार भी उसकर सकते हैं, but अटा दिया, उसके बाद आपने करना क्या है, const, वो नाम लिखके, equals to करके, कुछ इस्तरा से अपना function बना देना है, तो यह function बन चुका है, इसको call करके देख लेते हैं, तो some three numbers, यहाँ भी number पास कर देता हूँ, two, three, four, और इसको uns नाम के variable में, store करके, इसको console.log करके देख लेते हैं, तो यह function बिल्कुल सही काम कर रहा है, तो यह होगा function expression, इसको function expression बोलते हैं, तो यह काम करना है आपने, तो कैसे करेंगा यह काम, देखिए, const function का नाम रखना है, आपने is even is even equals to, यहाँ पे आपको करना है function keyword लिखना है, उसके लगाने है, एक कितना parameter लिखना है, आपने एक parameter लिखना है यहाँ पे, उसके बाद return करना है, तो आपको समझ आगे हो गए, मैं कैसे काम कर रहा हूँ, अब मैं इसको comment out कर देता हूँ मैं, और अब इस function को call करके देख लेते हैं, तो इस function बिल्कुल सही काम कर रहा है, तो आप समझ पा रहे होंगे, यह काम हो कैसे रहा है, तो जितने भी console.log है, उनको मैं comment out कर देता हूँ, उपर, इस function, ठीक है, अब यह function है, इसको आपको function expression में change करना है, तो कैसे करोगे, यह नाम यहां से हटाओगे, यह नाम अटा दिया यहां से, उसके बाद, इस function expression में change हो गया, तो कितना असान है, देखिए, उसके बाद, यह function expression में change करना है, तो यह नाम अटा दो यहां से, इस function expression में change हो गया, देख रहे हो कितना सा आना है यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर यहाँ पर कॉंस्ट आएगा ओके और राइट तो यह होगे function expression आप जैसे function आपने declare किये थे वैसे आपने function यहाँ पर expression भी यूज़ कर सकते हैं आप यहाँ पर तो इनको बोलते हैं function expression function ओके और इससे पहले हमने बढ़े थे function इसको बोलते हैं function declaration तो हमने function को declare किये थे इनको function declaration बोलेंगे जब हम function declare करते हैं function keyword लिखके और जब हम एक variable में sign करते हैं अपने functions जैसे मैंने यह variable बनाया variable का नाम था यह sing happy birthday एक वस्तु यह anonymous function बोलते हैं function का कुछ नाम नहीं है बट function का कुछ नाम नहीं था बट हमने function को किसी variable में store कर दिया तो जो variable का नाम है वो ही function के नाम की तरह treat होगा तो यह function expression है आई होब आपको समझा आगे होगा इसमें कुछ rocket science नहीं थी तो काफी simple था ओके तो यह function expression हो गया अब यह function expression होला सारे function ना मैं यहां पर copy कर लेता हूं इसको तो यहां copy करता हूं और यहां पर हम पढ़ेंगे arrow functions arrow functions कुछ लोगों को खोड़े difficult लगते हैं बट बिल्कुल भी difficult लिए हैं मैं आपको सानी दे समझा दूँगा और actually बात पतक है functions देखने की आदत नहीं है जो दूसरी programming languages से आया है तो उनकी आंकों को थोड़ा uncomfortable feel होता है जब फंक्शन expression यह function यह arrow functions देखते हैं starting में तो अगर आप थोड़ी सी practice करोगे ना थोड़ा सा code लिख लिख के देखोगे तो आपको बहुत असानी समझा जाएगा सब कुछ तो arrow functions की बात करते हैं कि देखिये और फंक्शन की बात करते हैं अब फंक्शन कैसे डिकलियर करते हैं कैसे कैसे अरो फंक्शन बनाते हैं देखिए अब अरो फंक्शन जाव स्कृट में सबसे बहुत तो इसको बोलते हैं अब फंक्शन मनाने के लिए हमें करना क्या है देखिए मैं इस फंक्शन को पहले कर लेता हूं नीचे पेस कर लेता हूं इसी function को arrow function में convert करके दिखाता हूँ देई आपको करना कहँआ आपको idental stack आपने function का नाम लिग देया फिर एक variable का नाम लिख देघे शे साइज कर रखinky आपने करना कह है आपने function keyword को फटा देना है आपने function keyword को फटा देना है और जहांपे आपने parenthesis लगाए है इसके बाद आपने एक arrow लगा देना है इसको देख लो आप एक दो मिनट यह हुआ कैसे इसको और इसको compare कर लो एक बार पहले आपने function declaration सीखनी है उसके बाद आपने function expression सीखा उसके बाद हम सीख रहे है arrow functions तो यह बन गए arrow function समझा रही है आपको तो यहाँ पर मैं सबसे पहले file मैं 46th file के साथ काम करता हूँ तो यहाँ पर 46 लिख लेता हूँ तो इसको देखो यह हो गया arrow function मैं इसको save रहूँगा अभी क्या आएगा अभी कुछ नहीं हुआ तो अब मुझे करना गया यहाँ पर इसको मैं comment out करता हूँ ओके और अब मैं क्या करता हूँ इस इंग happy birthday function को call कर गए देखता हूँ इंग happy birthday function को call किया मैंने तो यह काम नहीं करती file तो मैंने इसको save नहीं किया क्योंगी तो यहाँ पर इंग happy birthday to you यहाँ पर प्रिंट हो गया ठीक है बट अगर मैं इसको यहाँ पर comment करूंगा ना यहाँ पर आप देखना एक ही function आप दो बार नहीं create कर सकते या तो आप arrow function अगर मैंने यहाँ पर क्या किया कि यहाँ पर function expression लिख यहाँ पर यहाँ पर आजाएगा लिखा जएगा तो इसलिए यहाँ पर एक को comment करना कहा फंक्शन की वड़ अटाना है function की वड़ अटा दिया कॉंस्ट जो भी आपने function को नाम देना एक्शुली में variable करना मैं variable में function assign कर रहे हैं तो यहाँ पर यह function का नाम है उसके बाद हमने कर रहा गया है यहाँ पर इस function में कितने हैं पर लेकि तीन पर लेकिए इस के बाद यहाँ पर लगा देना arrow को कि तो मैं थोड़ा जूम आउट करता हूं तो आप देखो यह है arrow function कितना असान है नमजपा रहे हो आ पास करके यहाँ पर console.log कर देता हूं अंस को ओके यह पर 9 आ रहा है अब यहाँ पर करना कहा है अब इसको मैं थोड़ा फिर से जूम इन कर लेता हूं तो यह हो गया arrow function समझ पा रहे हो अब इस function को वीडियो को post करो इस function को arrow function में convert करने कोशिश करो आपको थोड़ा सा अजी इसको arrow function में change करते हैं हम बहुत असान है कैसे करेंगे post is even नाम का function मनाना है मुझे ओके और यह function as I input लेगा एक number और यहाँ पर return करेगा number modulo 2 equals to 0 तो यह हो गया arrow function अब मैं इस function को call करके देखता हूं इसको comment out करता हूं तो error आ जाएगी मेरे पास अब इस is even नाम के function को call करके देखता हूं is even यहाँ पर for example for pass करता हूं मैं for pass करने के बाद जो भी scout बटाएगा उसको print करके देख लेते हैं console.log कुछ इस तरह से यहाँ पर true आ रहा है समझ पार है हो हम function expression को arrow functions में कैसे change कर रहे हैं अब यह arrow functions के बारे में और भी बात करेंगे arrow functions को हम और भी छोटा कर सकते हैं अब यह बात करेंगे हम पहले थोड़ी practice कर लते हैं arrow function में change करने की ठीक है तो यहाँ पर करना गया है function keyword हटा दो function keyword हटा गे यहाँ पर arrow लगा दो यह arrow function बन गया आपको यहाँ पर करना गया है function keyword हटा दो अटा के parenthesis के बाद arrow लगा दो यह arrow function बन गया कितना सान ता यह आरो function बन गया आपके सारे के सारे समझ पारे हो आप अब यहाँ पर फंक्शन की तोड़ी और बात करते हैं अब देखिए यहां पे जब आपका arrow function आप यहां पर एक ही parameter लिखेंगे न तो आप यह जो पैरेंगे लिखेंगे न इनको उटा सकते हैं बट अगर मालो आपका function है तीन जैसे आपने यहां पे तीन parameter लिखेंगे अगर यहां पे इसको उटा दो यहां पे इसको उटा दो तो error आएगी यह सिरफ आप तब कर सकते हो जब आपका function केवल एक ही input लेगा केवल आप अगर आप एक ही parameter लिखना है तब आपने हटा सकते है अगर आप zero parameter ले रहें for example यहां पे यहां पे इसको आप अपटा नहीं सकते हैं यहां पे आपको लिखना ही पड़ेगा यह सिरफ तब करना जब आपका function जब आपको एक ही parameter लिखना है तो इस बात का ध्यान रखने आपको for example यह function है यहां पे एक ही है तो आप इसको उट function देखिए यह function क्या कर रहा है यह क्या है एक simple line में मैंने एकी चीज return कर रखिया मैंने क्या कर रखा है return कर रखा है कुछ ऐसे ओके आप नहीं करना क्या आप इसको उटा दो इसको आप यहां पे लेओ और यहां से क्या करो इसको return को भी हटा दो यहां से इससे क्या होगा इ कि एक number लेगा और return कर देगा अगर एक ही लाइन में return कर रहे हो तो आप कुछ इस तरह से return कर सकते हो एक ही लाइन में इस तरह से तो यह भी arrow function है तो यह बिल्कुल सही काम करेगा बिल्कुल तो I know आपको थोड़ा जीव लग रहा है इतना कुछ करवा दिया मैंने थोड़ इस इसको ऐसे लिख दो और यहां से return भी अठा दो तो यहां से क्या होदेगा यह भी बिल्कुल सही काम करेगा और इस function को call करके देख लेते हैं console.log यहां पर कोई भी string pass कर देते हैं for example हरशित और यहां पर क्या होगा h print कर देगा है तो sorry guys मेरे को इस function को call करना था ना तो यहां पर first character नाम के function में यह हरशित pass करना था अब सही अभी मुझे h दे देगा h दे रहा है तो यह भी arrow function है okay हम आपको कहूंगा थोड़ा सा break लो break नहीं लो क्या करो वीडियो देखते रहो बट क्या करो यह जो arrow function है ना इसकी थोड़ी practice कर लो मतलब यह जो मैंने function बनवा के को फिर function expression में convert करो उसको और फिर उसको arrow function में convert करो फिर देखो अगर उसका a की अगर मानलो इस की parameter ले तो आप कैसे par 즈 all आ सकते हो अगर Partners 아 सकते हो अगर A कीLine में return कर रहे है तो कुछ इसறा से आपकर सकते हो इसके अग अवरो function कुछ इस्तरा से काम करते हैं समझ पा अब हम बात करेंगे hoisting की देखिए तो मैं आप को चीज क्याता हूँ for example मैंने एक function मनाया hello name का function मनाया मैंने simple सा function क्या करेगा console.log यहाँ पर करतेगा hello hello world print करतेगा और हम मैं क्या करूँगा इस hello इस hello function को call करतेता हूँ hello function को call करूँगा ना मैं तो यहाँ पर hello world print हो गया बट मैं क्या गरता हूँ इस function को declare करने से पहले call कर देता हूँ तो देखिए हैं फिर भी काम कर रहा है तो यह काफी अजीब लगर होगा उन लोगों के लिए जो लोग दूसरी programming languages से आया है बट ऐसा JavaScript में कर सकते हैं अब यहाँ पर एक चीज है यहाँ पर न यह सिरफ function declaration के case में होगा function expression के case में नहीं होगा देखिए अगर आफ function expression लिखेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर example मैं क्या करता हूँ function expression लिखता हूँ इसका कैसे लिखूँगा मैं यहाँ पर function keyword यहाँ पर क्या करूँगा देखिए const hello और यहाँ पर इस hello को यहाँ से हटा देता हूँ अब यहाँ अशा होगा अब यहाँ पर error आ गया error क्या है unquote reference error cannot access hello before initialization अगर same error function के साथ है तो मुझे क्या करना है इसको हटाता हूँ यहाँ से और इसको यहाँ से कुछ इस तरह से कर देता हूँ same error आ रहा है तो मैं function expression पर दुब़र आ जाता हूँ तो ऐसा function expression के साथ नहीं कर सकते but यहाँ पर मैं let लिखता हूँ फिरी भी नहीं आप ऐसा कर सकते but अगर मैं यहाँ पर वार लिखता हूँ तो क्या करें तो यहाँ पर क्या रहा है वार भी तो भी नहीं आप कर सकते हैं function expression के case में आप ऐसा कर सकते हैं ओके तो यहाँ पर क्या रहा है uncode type error hello is note of function तो यहाँ पर क्या रहा है hello is note of function भाई यह behavior ना इस behavior को होस्टिंग बोलते हैं एक और चीज बताता हूं मैं आपको अभी ना मैं आपको सिर्फ समझा रहा हूं हो क्या रहा है मैं भी आपको यह ने बता रहा हूं कैसे रहा है बट विश्वास रखो मैं आपको इस वीडियो के एंड में बिल्कुल डीप में जाएंगे जावस्क्रिप में यह काम हो कैसे रहा है और क्यूं हो रहा है यह समझा लो हम एडवांस जावस्क्रिप पढ़ने के लिए खुद को प्रिपेर कर रहे हैं बस आपको याद रखने हैं अभी यह चीज़े ऐसा हो रहा है यह behavior हो रहा है मैं आपको सबकुछ समयाओंगा यह हो कैसे रहा है अब सिर्फ यह बता रहूं क्या हो रहा है यह नहीं बता रहा कैसे हो रहा है यह हो रहा है कमझरेों और विश्भास रखो मैं इस वीडियों के इस वीडियो में पहले हम सारा कुछ पढ़ेंगे जो कि हम नॉर्मल लाइफ में यूस करते हैं जावस्क्रिप्ट का सारा कुछ फिर हम जावस्क्रिप्ट में डीप में जाएंगे सब कुछ बात करेंगे ये सब काम कैसे हो रहा है हम प्रोटोटाइपल, इन्हारीट हैं सब कुछ डीप में सब कुछ बात करेंगे जावस्क्रिप्ट में सब काम कैसे हो रहा है सब कुछ समझेंगे अच्छे से तब यहाँ पर एक और चीज मैं बताना चाता हूँ आपको तो for example मिने एक variable बनएा वार यूस करके वार variable का नाम है hello hello नाम के variable में मने लेनल है hello world तो इहांपर क्या हो रहा है अगर मैं यहांपर variable को बनाने से पहले यहांपर print कर दूँ hello hello variable का नाम है ना तो hello मैंने print कर दिया तो यहांपर undicaid आ रहा है ठीक है अगर आप sorry guys यहां पर इसको टाल तो अगर आप var use करके variable बनाने से पहले आप उसको access करने कोशिश कर रहे हो तो undefined आएगा बट variable बनाने के बाद क्या आएगा वो अच्छी तरह प्रिंट हो जाएगा hello world तो यह तो आपको समझा आगया बट अगर मैं यहां पर let या कौश लिखूंगा ना let या कौश लिखूंगा तो यहां पर error आएगा undefined ने आएगा यहां पर error आजाएगा आपका code फिर चलेगा नहीं error आगया और कौश के case में भी ऐस हो गा कोश के case में भी ऐस होगा अब आप सोच रहे हो ग्यार यह तीजिए मैं क्यूं बता रहूँ देखियो रहा हुए कि आपको यह चीजे अभी के लिए पता होनी चीए और यह चीजे ऐसा क्यों लोग क्या होता है तो यह सब काम हम जब बात करें उसके बात करेंगे तब हम इसके बारे में फिर से पढ़ेंगे जाव स्क्राइब क्या होता है दिस क्या होता है बाइंडिंग क्या होता है सब बात करेंगे ठीक है अब बात करते हैं मैं function inside functions olie mus maintain function एह fuंक्ष्णन नहीं क防ड अर यहां पर मैं function उना लिए प्षालोग कर सकता हूँ INSIDE APP этого और यहां पर मैं इस app नाम के function को call कर सकता हूँ तो यहां पर सबसे पहले मुझे file number 48 के साथ काम करना है तो यहां पर file number 48 लिख देते हैं तो यहां पर देखते हैं inside app आ रहा है अब इस function के अंदर मैं और functions भी बना सकता हूँ वो कैसे बनाऊं कर देखते हैं ओके for example इस function के अंदर आपको एक function मना लाएं const hello world const यहां पर simple लिखता हूँ my func my func नाम का function तो यह भी arrow function मना देता हूँ मैं यहां पर console.log hello from my func ओके यहां पर कितने मरजी function मना सकते हैं for example एक आपने function मनाना है दो नमबर को add करने का इस function के अंदर तो आप बना सकते हैं तो दो नमबर को add करने का function add to क्यालेगा दो नमबर लेगा num1 num2 यहां पर return करेगा num1 plus num2 तो कि आपने दो नमबर को multiply करने का function मनाना है तो मल नाम का function मना ले तो मैं तो कि लेगा दो नमबर लेगा num1, num2 और मैंने आपको एक और चीज़ बताई थी अगर आपके function में एक चीज़ return हो रहा है तो आपको इस तरह से return कर सकते हैं num1 into num2 ओके तो आप मैंने किया कि एक function मनाया और जरूरी निया आपको आपको function मनाया कोई भी function मना सकते हैं for example मैं यहाँ पर function definition लिखे लेता हूँ तो ज़रूरी निया कुछ भी कर सकते हैं तो मैंने function declaration यूज कर लिए यहाँ पर और उसके अंदर मैंने function मना लिए और इसके अंदर function आप कुछ भी उसकर करके बना सकते हैं function expression arrow functions functions declaration कुछ भी उसकर करके बना सकते हैं तो यह मैंने तीन function मना लिए एक function, 2 function, 3 function अब मैं run करके देखता हूं तो अभी भी क्या होगा inside IP print होगा अब मैं चालतु यह function run ओ यह function क्या हो यह function run ओ तो इन functions को run करने के लिए न आपको करना क्या होगा यह function इसी function के अंदर रण कर सकते हैं इन functions को तो कैसे ररण करेंगा हम इसको D exception this function को राद करना यह तो homework नाम दरण करूँगा अब क्या जब मैं ईप नाम के function को रूनर करूंगा जब इसको रण करूँगा तो च्रूम को अगर गदो इसके बाद यह function नरन होगा तो यहाँ पर तीन function है तो इन तीन function को छेड़ेगा नहीं उसके बाद यह देखें का console.lock inside app को print कर गाँए को प्रिंट करें उसके बाद यह माई function के बास जाएगा देखेंगा माई function के बास क्या हो रहा है अच्छा माई function क्या कह रहा है console.lock करना hello from my app तो वो हाँ पर print हो जाएगा तो इस तरह से ये काम हो रहा है तो आप function के अंदर function बना सकते हैं तो ये बहुत असान है for example आपने add to name के function को भी call करना है तो आप करना क्या है यहाँ पर तो यहाँ पर add to name का function है इसमें pass कर देता हूँ 2 को मा 3 अब ये function कोल करना कुछ नहीं होगा क्योंकि ये function return कर रहा है कुछ console.log नहीं कर रहा तो मुझे करना क्या होगा इसको यहाँ पर जो भी return करेगा उसको यहाँ पर console.log करवा देता हूँ तो इससे क्या होगा इससे print हो जाएगा 5 यहां पर एक नाम का function call करना है उसको call कर लेते हैं तो यहां पर multiply लिखना है मुझे तो multiply को function multiply वाला function call हो गया 6 आ यहां पर okay मेरे गायन का मतला एक function के अंदर जितने function मना सकते हो तो मैंने आपको यह बताना था अब बात करते हैं lexical scope के तो अभी हमने सीखा कि आप किसी function के अंदर function मना सकते हैं तो मैं दुबारा आपको explain कर देता हूँ for example function my app my app नाम का function है और अब मैं क्या करता हूँ इसको simple इस तरह से बना लेता हूँ तो my app नाम का function है और इसमें मैं क्या करता हूँ न दो function मना लेता हूँ यहां पर एक function मना लेता हूँ तो मैं इसके अंदर by the way कुछ भी यूज़ करके function मना सकते हैं बैरो functions और function expression तो मैं तीनों यूज़ करके बना लेता हूँ एक function तो यहां पर my function नाम का function नाम का function तो यहां पर यहां पर मैं कौन्स्ट यूज़ करके बना लेता हूँ यह function और यहां पर इस function के दर मैं कुछ काम करूँगा और एक arrow function मना लेता हूँ मैं तो आप सोच रहेंगे यह मैं क्या बता रहा हूं क्या बताने की कोश photograph कर तो देखे यह video मैं पर बताता हूँ मैं क्या बताने कोशिँच कर रहा हूँ deutsche अब यहां पर अगर मैं आपको कहूं इस functions के अंदर मैंने अभ्य कुछ लिखा नहीं ठीक है तो यहाँ पर एक variable अपना लेता हूँ const my var variable की value है for example value 1 वो कुछ नहीं किया इस function के दर मैंने कुछ भी अभी वो नहीं किया मैंने functions के अंदर कुछ भी नहीं लिखा बस ऐसी function मना के छोड़ रखे हैं और मैं क्या करता हूँ यहाँ पर console.loat करता हूँ my var my var अब मैं क्या अगर तो इस my app नाम के function को call कर लेता हूँ my app नाम के function को call कर लेता हूँ तो यहाँ पर 49th file के साथ काम कर रहूँ हूँ है यहाँ पर 49th लिखूँगा मैं यहाँ पर तो आप देखे यहाँ पर क्या print हो रहा है value 1 print हो रहा है okay समझ आ रहा है इतना आपको आई रहा होगा अब यहाँ पर my funk है ना यह जो my funk है इसमें मैं एक line लिख देता हूँ console.log inside my funk अब मैं क्या कर रहा हूँ तो इस function को call कर लेता हूँ अब यह तो नाम आपको इस वीडियो यहाँ पर बताया था 48 फाइल में वही 49 फाइल में बता रहा हूँ उसके बद मैं क्या करूँगा my funk को और फिर से call कर लेता हूँ यहाँ पर my funk को call कर लेता हूँ तो क्या होगा तो यहाँ पर बाद में आजेगा inside my function समझ आ रहे हूँ अब my function के अंदर ना एक variable बना लेता हूँ variable क्या बना लेता हूँ my var नाम का variable बना लेता हूँ const my var इसकी value होगी value 69 फॉर इग्जामपल यह 59 कर लेते हैं 59 तो value 59 है अब मैं क्या गरता हूँ inside my function और नीचे यहाँ पर कोमा डालके यहाँ पर में को value प्रिंट करानी है my var की तो मैं my var लिख लेता हूँ अब देखो क्या होगा भाई अब यहाँ पर देखिए यह न अब इसको यहाँ से हटा तो दोपल के लिए थोड़े इस पर focus करो गए अब यहाँ पर देखो क्या हो रहा है यह my function मना हुआ है इस my function को मैं call कर रहा हूँ यहाँ पर जो मैं my app को call करूंगा तो यहाँ पर पहले तो my var की value प्रिंट हो जाएगी value 1 और अब इस पर focus करो जा रहा है यहाँ पर इस function पर focus करना अब उसके बाद my function को मैंने call किया अब my function के अंदर मैंने यहाँ पर एक variable बना रहा है my var इसके value है value 59 ठीक है और उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या कर रहा है console.lo कर रहा है inside my function और साथ में यह value अब यह बताओ यह my var यहाँ पर दो है एक यह है और एक यह है कौन सा print होगा यहाँ पर तो आप लोगों ने guess किया होगा कि क्या होगा यह यह इस my var को print करेगा value 59 प्रिंट हो जाएगा पहले यहाँ पर value 1 प्रिंट हो रहा है उसके बाद inside my function value 59 प्रिंट हो रहा है मतलब अब यह वाला my var प्रिंट हो रहा है बट अब यहाँ पर ध्यान से देखना भाई तुम इसको मैं comment आउट कर दो मतलब कि अब यहाँ पर variable है निए अब क्या होगा अब बताओ अब क्या होगा अब मैं save करता हूँ इसको और राइट यहाँ पर क्या होरा है? यहाँ पर value 1 हो भाई अब जावा स्क्रिप्ट क्या करते है? वो देखो जब न यह यह जाव स्कृप्ट को यह variable चीए यह जाव स्क्रिप्ट क्या करेगे? न पहले तो अपने function के, जहाँ पर जो इसका function है न वहाँ पर चेक करेगे क्यों होता है यह function कहां पर define है यह function my app के अंदर define है तो जावस्क्रिप जावस्क्रिप लेक्स तो इस my तो इसका इस function का lexical environment क्या हुआ मतलब कि यह function कहां पर define है यह function my app के अंदर है तो इसका environment क्या हुआ इसका function इसका ये My App तो जास्क्रिप क्या करेगी My Viya को इस My Aip में देखेगी क्या My Aip में है MyVar हाँ है तो उसको प्रिंट कर देगी यहाँ पे समज़ पा रहे हो ओके तो यहाँ पे आपको इतना समझ आगया है काम हो कैसे रहा है तो समझ़ पा रहे हो अब यहां पे क्या करते हैं यहां पे न इस my war को हटाता हूं यहां से इसको मैं इसको मैं यहां से भी हटाता हूं इसको यहां से भी हटाता हूं इसको यहां लिखता हूं अब मैं अब देखना क्या होगा अभी भी क्या हो रहा है my function value 1 हो रहा है अब इसको समझते हैं हो कैसे रहा है ध्यान से समझना देखी मैंने my app को call किया my app call हुआ तो यहाँ पर function बना पड़ा है वो तो चलो बना पड़ा है अभी उसको share ना नहीं उसके बाद यहाँ पर देख रहा है यहाँ पर my war को print करना है तो javascript क्या करेगी सबसे पहले देखेगी कि क्या my app के अंदर my war है वो देखेगी नहीं my app के अंदर तो my war नहीं है तो वो lexical environment में चैक करेगे मतलब यह function कहां पर है यह function इस पूरे global scope में मतलब कि पूरी file में है यह function भी तो कहीं पर आना यह पूरा function कहां पर यह पूरा function global file में है global scope में है तो ग्लोबल स्कोप में चैक करेगा अच्छा यह जीज यहाँ पर है तो उसको उसने प्रिंट कर दिया अब माइफंक्शन की बारी आएगी माइफंक्शन में हमने कया किया console.loat local कर रख है inside my function और my war JavaScript क्या करेगी my war को पहले my function में चेक करेगी नहीं है फिर उसके बाद क्या करेगी lexical environment में चेक करेगी मतलब यह function कहां पर बना रख है यह function मना रख है my app के अंदर अब my app के अंदर है क्या यह my war नहीं है फिर JavaScript क्या करेगी यहां पर यहां पर इसको मिलेगा value 1 my war मिलेगा तो इसने यहां भी प्रिंट कर दिया JavaScript कुछ इस तरह से काम करते हैं इसको बलते हैं lexical scope training lexical environment training कुछ इस तरह से बोल देते हैं बर आपको समझ आ गया हो कैसे रहा है यह काहां for example यह जो काम है न मैं क्या करता हूँ एक नए फंक्शन मना लेता हूँ इसी के अंदर एक नए फंक्शन मना लेता हूँ const my func2 एक नए फंक्शन मना लिया है मैंने और इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ अटाके इसको यहां पर कर रहा हूँ और my function के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ my function to को call कर रहा हूँ तो यह देख और difficult लग सकता है जो बिल्कुल नहीं है programming में बट कोई बात नहीं देखिए मैं को समझा दूँगा अब यहां पर क्या हो रहा है देखिए यहां पर सबसे पहले जहां पर function call करते हैं वहां से देखना स्ट करते हैं यहां पर function call हो रहा है तो my app में का function मना रख्या है यह तो function मना पड़ है इसकी माइ फंक्शन कोल कर रहे हैं माइ फंक्शन कोल कर रहे हैं ठीक है अब अब देखेंगे उठा किस माइ फंक्शन के अंदर क्या है कुछ एक funk Samsung देखेंगे यह फंक्शन एक plupart est否 उठाके न bounacci को मैशन करते अभी फंक्शन टू है अभी को तो देखते हैं किया करना इस फंक्शन में इस फंक्शन में प्रिंट करने अभी वार को अभी यहाँ यह यहाँ पर नहीं देखेंगा लाक्सिक काह बना पड़ा my function 2 के अंदर लिखा है इसको तो यहां पर देखेगा तो my func में भी नहीं आप है यह तो फिर देखेगा क्या यह function कहां पर लिखा पड़ा है my func function कहां पर है my app में है my app में भी नहीं है my war तो अब my यहां पर भी नहीं है उसके बाद यहां पर भी नहीं है तो यह my app कहां पर है यह my app इस global में मतलब कि फाइल में यहां पर मिल जएगा इसको my war तो यहां से प्रिंट करके देदेगा मुझे तो इसको बोलते हैं lexical scope आई हो आपको समझ आगे होगा lexical scope का है तो मैंने काफी ज़्यादा emphasis किया इस lexical scope पे ओके तो मुझे पारे हो आप आप अब यहां पर इसके बात करते हैं block scope versus function scope यहां पर मैंने लिखा let and call star block scope and where is function scope तो इसके बारे मैं बात करते हैं यह है क्या देखिए java script ने ब्लोक कुछ इस तरह से बनते हैं यह एक block है यह block one है यह block two है यह block one है यह block two है java script में block हम कुछ इस तरह से बना लेते हैं इस blocks के अंदर हम variable बना सकते हैं ठीक है for example यहां पर मैंने एक variable बना लिया let use करके let war one let for example हाँ war one war one नाम का variable है war one ने कुछ और नाम रखते हूं इस variable का for example first name रख लेता हूं first name नाम का variable है जिसमें values है न हरशित तो यह है block एक block के अंदर मैंने variable बनाया let use करके अब मैं क्या करता हूं इस block के बाहर इस block के बाहर इसको print करने कोशिश करता हूं यहां पर console load log first name अब देखना क्या होगा यहां पर सबसे पहले तो file number 50 के साथ काम कर रहूं है तो यहां पर file number 50 लिख दूँगा तो यहां पर error आ गया error क्या आ रहा है uncote reference error first name is not defined ऐसा क्यों हो रहा है इसका अंसर आपको इस line में मिलेगा let and const are blocks को मतलब let अगर किसी block में 1219 line को ध्यान से अगर किसी block में let and const है आप let and const को उसी block में access कर सकते हो उस block के बाहर access नहीं कर सकते है 12 सुनना अगर आपने किसी block में let and const यूज करके variable बनाया है तो आप उन variables को सिर्फ उसी block के अंदर access कर सकते हो उस block के बाहर access नहीं कर सकते है समुझ पा रहे हो मतलब अगर मैं इसको यह से करता यहां से अटाक इसी block में access करता तो तो access हो जाता है अगर मैं पहले की तरह कर दूँ तो यह access नहीं हो पाएगा तो इतना तो आपको clear हो गया और यह जो block है ना यह block हो गया यह block हो गया यह अलग-अलग दो block है मतलब आप same यहां पर first name नाम का variable बना सकते हैं कुछ इस तरह से इसकी value कुछ हो रख सकते हैं for example मोहित रख दी मैं क्या कर सकता हूँ इस first name की value मैं यहां पर print कर देता हूँ और इस first name की value यहां पर print कर देता हूँ तो यह दोनो variable अलग-अलग है यह variable अलग है यह variable अलग है अगर मैं देखों तो यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है यह block चला, इस block का first name अलग है हर्षित print हो रहा है, इस block का first name अलग है यहाँ पर mohich print हो रहा है समझपारे हो आप, तो यह होते हैं block, JavaScript में कोंस्ट के साथ भी सेम केसा है अगर मैं यह पर कॉंस्ट यूज करूं यहाँ पर Ηमिक की जगा साथ टूछ टूछ इसका है तो भी इसकोína कोईरिएबल को नहीं अधिक आग सकते हैं पर यहाँ आज आएगे आपके ब्लोक ही है आप इसको पूरा पूरा ग्लोबल ब्लोग या ग्लोबल को बोल सकते हो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर एक वरियरियवल बना लेता हूँ first name एक्जांपल यहां पर लिख देता हूं गरीमा और यहां पर एक console.log करता हूँ यहां पर गरीमा अलग है, मतलब यह ब्लोक अलग है, यह ब्लोक अलग है, और पूरी फाइल है, उसका वो अलग है, वो ब्लोक अलग है, तो इस तरह ऐसे आप कर सकते हैं, समझ पारे हो आप, कैसे हमने कोड को थोड़ा सेपरेट कर लिया, अब यह बात हमने की, अब मैं क्या करता हूँ, दो ब्लोक अटा देता हूँ, यहां से, समझने के लिए, अब एक यह ब्लोक पर रहते हैं, अब यहां पर एक ब्लोक है, उस ब्लोक में मैंने एक वैरेवल बना है, फ़स्ट ने, अब मैं उसको इसके बाहर एकसेस नहीं कर सकत अभे तक यह सीखा न ची खावे तक आपने मैं क्या करता go अए विख देता हूं दुपारे अब मैं ये क 나서 ना कोंस्ट ipi var user करे करता हूं war ओकि var user के ये काम कर रह History कर रहो मैं & war गे case मैं ऐसा और ग tut war के case में इसको बाहर एक्सेस कर सकते है वार के case में यह हरशित यहां बें प्रिंट हो जाएगग अब वार है ना जो वो है function scope मतलब इस पूरी फाइल को ना यह जो पूरी फाइल है ना इसको आप बोल सकते हैं अब यह पूरा का पूरा ना एक main function है जब आप javascript के code को run करते हैं पूरी का पूरा main function run होता है उस पूरी की पूरी फाइल में आप मतलब कहीं पे भी वार बना के यूज कर सकते हो मतलब कि एक वार है ना आप उसको कहीं भी यूज कर सकते हो इस पूरी यहां पर कुछ इस्तरह से लिख दूँ psych और अगर मैं यहां पर यहां से हटा दूँ नहीं सो प्रब करों तो अब क्या होगा यह स्को एक्सेस कर पाएगा फ 대해서 इस ब्लोक मैं अक्सेस कर पाएगा फास्त नहीं को भी तो ऋसको थोड़ा देखो समझ यह क्या हो क्या रहा है यह मैंने समझाया यह बनाते नहीं हम्हकू क्यों समझाया यह इographicsuhan इसकंडिशन आपके फ्रग्जमबल हमेशे ठुरू रएगी के यहांप आपने simpalle to यूज़ करके let first name यूज़ करके variable बनाया था जिसकी value थी हर्शित ओके और आपने क्या किया यहाँ पर first name की value को print कर दिया यहाँ पर हर्शित print हो गया अब मैं इस यह भी block है यह जो curly braces देख रहे हैं यह if का block है ऐसी four का block होता है ऐसी while का block होता है तो curly braces के अंदर लिखते ना उसको block बोलते हैं समझपार हो आप अब मैं क्या करता हूँ अब मैं यह first name को यहाँ पर print करता हूँ console.log first name यहाँ पर print करता हूँ first name को यहाँ पर error आजाएगा error क्या आएगा first name is not defined क्योंकि इस block के बाहर आप let या const को access नहीं कर सकते हैं बट वार को कर सकते हो अब वार को आप कर सकते हो अरशित प्रिंट हो रहा है अच्छा बहला प्रिंट हो रहा है समझा आगे अपना इस बात पर दुबारा चर्चा करते हैं let and const या block scope वार इस function scope जहा पता है आपको जितना मैंने समझाए आपको अगर आप बिल्कुल नहीं तो आपको 60% समझा इए होगा बट उतना भी बहुत है अगर आपको इतना समझा क्यों में फंक्शन बना लेत हो अ यहां प्टों गंपर 2,3 kondition है मेरे पास और यहां पर मैं क्या करता हूँ यह जो code है न यह उठा के यहां पर paste कर लेता हूँ तो यहां पर क्या किया console.log मैंने किया first ने अपना मैं क्या करता हूँ इस function को call करता हूँ यहां पर let use कर लेता हूँ पहले मैं let use कर लेता हूँ तो यहाँ पर क्या हो रहे देखे honor धश्क है यहाँ पर error आरही है और यहाँ पर यहाँ पर error आरही है और वो देख लेते हैं क्यों आरही है पहले माइक को मैने पाट न को कोよね पाट यहाँ पर का practice क्टिशन की जो कंडिशन थी टू होगी मतलब कि इस वाल ब्लोग यह चले गई हमेशा यहां पर हमने देखा होई लैट फस्त नम का वैरियबल है हर श्रीट तो यहां पर हर श्रीट ठीक है उसके बाद जावस्क्रिप्ट ने उसके बाद हमने क्या किया यहां पर कॉंसॉल ड यहां पर आगउस्के नहीं कर सकते हैं जाएं यहां पर नहीं लेक्सिक लीट में क्या होता है ज संब्सक्रिप्ट लाक्सिकर का मतलब यह चले नहीं मिला मतलब यहां पर फंक्षिन बना हुए वहांपर दखेंगे तो वहां नाम का function होता, let first name, for example, यहां पर मैं गरियमा लिख लेता हूँ, यहां पर access हो जाता है, lexical जो मैंने, इस concept के थहत, यह access हो जाता है, यहां पर, यहां पर ऐसा कुछ नहीं है, इसलिए मैंने लिखा था, war is function scope, मतलब यहां पर access कर सकते हैं, इसको जितनी मरज़िफ condition लिख लोगा, for loop लिख लो, for example, एक और if condition लिख लिए मैंने, उसके अंदर भी access कर सकते हूँ, इसको, for example, यहां पर, मैं console.log कर देता हूँ, console.log, यहां पर कर देता हूँ, first name, तो यहां पर first name यहां भी print हो गया, मतलब कि यह war को आप इस पूरे function में कहीं भी use कर सकते हो, और let और const को आप बस इस एक ही block में use कर सकते हो, इसलिए लोग ज़्यादा let and const prefer करते हैं, as compared to war, ठीक है, आई हो, आपको इस समझ आ चुका होगा, यहां पर इस function को call करना है, तो यहां पर मैं जो भी इसका answer आएगा, मैं इस variable में store कर लूँगा, और इस function को मैं call करता हूँ, add to name का function, और इसमें pass कर देता हूँ, for example, 4,5, उसके बाद मैं console.log कर देता हूँ, answer, uns को, तो अब देखते हैं क्या होगा, यहां पर 9 आ रहा है, बिल्कुल सही है, बट मुझे करना गया है, मुझे for example, मैं यहां पर 5 पास नहीं करता, मैं एक नंबर पास कर रहा हूँ, तो यहां पर A की value क्या हो जाएगी, 4 हो जाएगी, और B में ने कुछ नहीं pass कर तो undefined हो जाएगा, वो undefined हो गया, तो यहां पर N न्यान आ रहा, है भाई हम चाहते हैं अगर मैं यहाँ पर बी पास ना करूं अलब कि सेगेंड आर्गुमेंट ना पास करूं तो वो बाइडिफोल्ट वन हो जाए तो ऐसा कैसे कर सकते हैं देखिए ऐसा हम पहले ऐसे कर देते यह से पहले हम चैक कर लेते थे इफ type of b अगर जो b का type है वो undefined है अगर b undefined है तो हम b की value set कर देते थे 1 तो पहले हम कुछ इस तरह से करते थे इस से क्या होगा अब error नहीं आएगी अब b undefined नहोंगा बी की value by default 1 हो जाएगी तो क्या होगा 4 plus 1 5 हो जाएगा यहां पर देखिए 5 हो गया अगर आप by default B की value 0 चाहते हैं तो by default B की value 0 होगी मतलब add two numbers अगर आप 4 pass करेंगे तो सिर्फ 4 pass करेंगे 4 आएगा अगर यहां अगर आप 5 भी pass कर देंगे तो अब B undefined नहीं है तो B की value यही है अगर B undefined नहीं है तो यह condition false हो जाएगी तो B की value 0 set नहीं हो कि B की value यही रहीगी तो यहां पर 4 plus 5 9 हो जाएगा पहले कुछ इस तरह से handle करते थे हम undefined को अगर हम असान काम करते हमारे लिए जावस्क्रिप्ट ने देखिए हमें करना क्या है यह condition लिखने की जुरूरत ही नहीं है direct आप यहां लिख दीजिए जो आपने default value पास करने है for example B equals to 0 इससे क्या होगा इससे यह होगा for example आपने यहां पे सिरफ 4 pass किया तो A क्या हो गया 4 हो गया अ सेट हो जाएगी 8 तो यहां पर क्या होगा 12 हो जाएगा यहां 12 हो गया तो यह था default parameter सब default parameters को कुछ इस तरह से यूज कर सकते हैं आपको समझा चुक होगा तो काफ़ी सिंपल है default parameters तो पहले आप अगर आप कहीं पे code देखें यह वाला तो confuse नहीं होना इसलिए मैंने आपको यह भी बताया और यह भी होताया काफ़ी सिंपल था अब रैस parameters के बारे में बात करते हैं अब for example हमने कुछ ऐसा function मनाना है हमने कुछ ऐसा function मनाना है for example add numbers तो पहले न मैं आपको रैस parameter के बारे में बता दो फिर वह example जो मैं बता रहा हूं न वो function मनाएंगे फिर आप और अच्छी समझ आएगा मैं करता हूं function मना लेता हूं function का नाम रख लेता हूं for example my func जिसमें for example तीन तीन क्या होंगे तीन parameter लिख दिया मैंने और simple क्या लिख दिया console.log कर दिया मैंने a लिख दिया for example यहाँ पर यह वली string उस कर लेता हूं a is यहाँ पर a की value प्रिंट हो जेगी इस तरह से b की value प्रिंट हो जेगी और c की value प्रिंट हो जेगी तो यहाँ पर b की value प्रिंट हो जेगी और इसी तरह से यहाँ पर c की value प्रिंट हो जेगी ओके हम मैं क्या गरता हूं my func में क्या गरता हूं पास्ट कर देता हूं कुछ वैलियू तो यहाँ पे 52 फाइल के साथ काम कर रहे हम तो यहाँ पे 52 लिख देता हूं मैं तो यहाँ पे आप देखें A की वैलियू 3 आ रही है B की 4 आ रही है C की 5 आ रही है For example मुझे मुझे और भी और भी आर्गुमेंट पास करने यहाँ पे Okay for example यहाँ पे मैं 6 पास कर दिया 7 पास कर दिया तो इनका कुछ बनेगा ही नहीं Okay इनका कुछ यूज़ ही रही है मैं चाहता हूं क्योंकि इनका कुछ क्यों नहीं बना मैं यहांपर एंपल मैं यहांपर wr rocks लिख दोगा तो यहांपर यहांपर द थेख दाल के इस अगर दिख दूगाँ रहे तो मुझे ऐसा नीह thế on है मुझे क्या को मैं क्या करना है A और B की value तो fix रहे मतलब मतलब कि A में 3 चला जाए B में 4 चला जाए मैं क्या चाहता हूँ C parameter है इस में पूरा का पूरा यह जो मेरे पास arguments है ना इन सब का array बनके C में चला जाए मतलब A की value 3 ही हो यहाँ पे B की value 4 ही हो C की value 5,6,7,8,9 यह पूरा array हो ऐसा कैसे कर सकते हैं यह देखना है ऐसा करना बहुत असान है करना कि आपको आप rest parameter use कर सकते हैं यहाँ पे dot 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 तीन dot लगानी है आपको इससे क्या होगा A होगा 3 होजेगा B होगा वो 4 होजेगा बाग की जितने बचे कुछे parameter होगे न आपके मतलब कि वो सारे C में चले जाएंगे अब क्या करना इसको यहाँ पे semicolon लगा देता हूँ अब देखो क्या हो रहा है यहाँ पे A is 3 B is 4 C is 5,6,7,8,9 array actually में यह तो मैंने यहाँ पे string template यूज किया तो इसने कुछ इस तरह से print किया अगर मैं इसको by default इस तरह से print करता कोमा डाल के पुरा का पूरा array print होता ओके आप देख सेंए यह array print हो रहा है यह array आए है C क्या है पूरा array बन चुग है समझे रहे हो आप अब अब एक function मनाते हैं इसी प्रोग्राम की मदद से एक function मनाते हैं function क्या बनाना है देखिए function कुछ इस तरह का बनाना है आपने for example add all add all नाम का function मनाना है जो कि जिसमें जितने अब जितने अर्गोमेंट पास कर लो for example 1,2,3,4,5,6,7,8 7 आपको करना के इन सभी numbers का सम करना है it doesn't matter कितने अर्गोमेंट आपको सारे अर्गोमेंट का सम करना यहां पर तो कैसे कर सकते हैं इस वीडियो को पोस्ट कीज़े ट्राइ कीज़े आई हो अपने ट्राइ क्योंगा मैं function मनाता हूं यह बला function का नाम है add all तो यहां पर जितने भी होंगे मैं as a rest parameter ले लूँगा for example numbers यहां पर कुछ भी लेख सकते हैं आप यह आपकी मरजी है तो बाद मुझे करना कहा है यह क्या होगा अगर आपको नहीं यकिन होता मैं क्या करता हूं लो जो numbers होंगे उनको प्रिंट कर देता हूं और उसके बाद लो जो टाइप भी देख लेते हैं टाइप ओफ नमबस तो अरे का टाइप हमेशा क्या आता है अरे का टाइप हमेशा आता है अब्जेक्ट तो अगर हमें यह चेक करने कि array है या नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं अरे डोट इस अरे और आप पास कर सकते हैं नमबर सो यह true आगया मतलब यह array है हमें क्या करेंगे इस function को call करके देखते हैं add all नाम का function है मेरा और इसमें पास करता हूं एक numbers पास करता हूं फर एक है let number of numbers और मुझे करना है यहाँ बाहर एक variable ना लेता हूं और जो की होगा total sorry let total let total equals to zero starting total zero होगा और बाद मुझे करना क्यों तो काफ़े simple function है आपको समझ आ गया हो गए तो total होगा ना जो भी तो कॉंस्ट अंसर नाम के वरियेवल में store कर लेता हूं और console.log कर लेता हूं मैं answer तो आप लेकिना 15 आ रहे हैं यहां पर तो देखें बिल्कुल साही अंसर आ रहे है तो काफ़ी simple था यह जो कि हमने बना लिया यह इसी तरह से यह है rest parameters तो काफ़ी simple है rest parameter I hope आपको इस समझ में आ चुकोगा कि rest parameter होता क्या है तो यह हो गया काफ़ी simple था अब बात करते है parameter destructuring की और यह हम कभी यूज करते हैं यह हम object के साथ ही यूज करते हैं और react में तो बहुत ही जाला यूज करते हैं इसको होता है कि उसको समझ लेते हैं देखिए for example आपके पास एक function आपके बस एक object है for example मैं एक object बना लेता हूँ पॉंस्ट माइ या फिर परसन नाम को बना लेता हूँ जिसमें कुछ वैल्यूज होगे for example उसका होगा फिरस्ट नेम होगा खर्शित और उसका जैंडर होगा तो यह दू चीजें मेरा परसन नाम को अब्जाक्ट यह दू चीजें लोके और यह मैं function मना लेता हूँ अभी function और function मना लिए function keyword और उसके बाद function नाम रखता हूँ get details या फिर कुछ भी या फिर फिर function नाम रखता हूँ print डीटेल्स कुछ ऐसा फंक्शन और यह फंक्शन आज इंपूट लेगा फॉर एक्जामबल कोई भी अब्जैक्ट और मुझे कॉंसोल डॉट लोग उस अब्जैक्ट में से उसका फिर्सने मुझे प्रिंट करके देदेगा और उस अब्जैक्ट में से मुझे उसका जैंडर और अब मुझे करना कहा हैं मैं सबसे यहां पर तो ₯ाननबर ₯ के साथ कां़ करने मुझे अब में इसको करता हूं और इस यह person नाम का object पास कर देता हूं तो कैसे पास करेंगे print details और यहां पे मैं पास कर देता हूं अपना person नाम का object तो यहां पे हो गया अर्शित आ रहा है mail आ रहा है अगर for example है यहां पे आप कुछ ऐसा लिखे दे जो की है ही नहीं object में आपके for example यहां पे नहीं है कुछ for example age नहीं है इसमें इस person नाम का object में age तो उन्हें पास कर रहे हैं तो यहां पे undepend आजेगा यहां पे तो तो काफ़ी simple है आपको समझ आ गया होगा अपना यह जो काम हमने किया ना इसको यह जो पैरामिट अगर हमें पता है कि हमारे यहां पे कुछ ass आने वाला है जिसको अगर हमें पता है कि हमें यहां पे इस function में object आने वाला है तो हम इसको यहीं पे destructure कर सकते हैं वो कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं देखिए यहां पे मैं इसको comment out कर देता हूँ अब हमने destructuring तो पढ़ ली अच्छे से पढ़ ली हमने destructuring अब हमें करना कहें देखिए यहां पे क्या आएगा एक object आएगा अब मैं उस object में से destructuring कर सकता हूँ यह कर लिए braces लगा के मुझे क्या क्या चाहिए मुझे first name चाहिए और मुझे क्या चाहिए मुझे gender चाहिए तो क्या बन जेगा इस function के local memory के अंदर यहां पे दो variable बन चाहिए first name एक gender और उनको मैं print कर सकता हूँ directly मुझे obj total लिखने की जूरत नहीं है मैं direct यहां पे ऐसे destructuring करके print कर सकता हूँ तो बिल्गुल सभी काम कर रहे है कुछ ऐसा destructure कर लो इसमें ही नी इस object में एस था ही नी तो एच क्या होजएगा undefined होजएगा अगर मैं एच आड़ कर दो यहां पर एच आड़ कर दो यहां पर पांसो तो यहां पर एच पांसो आजएगी समझ रहे हो आप मेरे बात यह काम कैसे हो रहा है तो बहुत सिंपल था इसको बोलता है parameter destructuring तो यह हम object के साथ यूज़ करते हैं और react में तो बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं आई को आपको समझ आ गया होगा है को लेक्व फॉंक्शन के बारे में बात कर लेते हैं तो यह वी काफ़ि सिंपल है इसके बारे में देख लेते हैं तो यहां पर 54 के साथ काम करना है हमने और इक सांपट कर लेंगे यहां पर क्या करता हूं यहां पर where I can तो यहाँ पे my func को call कर ले तो तो यहाँ पे hello world print हो रहा है अब यहाँ पे क्या होता है ना अब function के अंदर आप कुछ भी pass कर सकते हैं for example आपने array pass कर दिया sorry यहाँ पे a है तो आपने क्या करते है function के अंदर array a कुछ भी हो सकता है function में टेका आप for example यहाँ पर array pass कर देंगे वण्टू थ्री तो A की value क्या होजएगी array होजएगा अगर आप चाहें तो print करा सकते हैं यहाँ पर console.log यहाँ पर array print करा सकते हैं तो क्या हो गया यहाँ यहाँ पर A की value क्या होगी यह array होगी तेका अगर मैं function में क्या करूँ function में for example मैं string pass कर दूं a b c तो एकी value क्या होजेगी य स्फ्रिंग होजेगी समझ रहेगो मेरी बात अगर मैं यहाँ पर object pass कर दूँ for example object pass कर दूँ यहाँ पर जिस एक property है जिसमें name जिसमें है अर्षित तो यह object पाद एक ही value हो जीगी object हो जीगी अब ध्यान से सुनना मेरी बात अब क्या एक ही value function हो सकती है मतलब एक ही value function हो सकती है मालों मैंने function मना जाएग function मना लिया my new my func2 थोड़ा name नाम पे ज्यादा ध्यान मत देना तो यह function है जो क्या करेगा simple console.log करेगा inside my func2 अब यह तो हो गया चलो अब यहाँ पर यहाँ पर लिख लेता हूं थोड़ा आपको देखने में सानी होगी ऐसे अब यहाँ पर ध्यान से देखना अब यहाँ पर ध्यान से देखना तो क्या my function में जो एक ही value है आपने देखला string हो सकती है कोई integer हो सकता है कोई number हो सकता है कोई object हो सकता है कोई array हो my func में इस a की value ये function हो सकती है ये देखने है अब मैं क्या करता हूँ ना इसको मैं pass कर देता हूँ मैंने क्या कि my function 2 की parenthesis ने लगाए मैंने सिरुफ क्या कि my function 2 कुछ इस तरह से लिख दिया मतलब अब क्या होगा अब इसको safe कर तो अब देखना ये देखी है अब हो क्या रहा है इस a की value ये पूरा function है देखिए ध्यान से देखिए ये a क्या है ये पूरा का पूरा function हमने pass कर दिया इसके अंदर औके अब हम चाहएं तो इस function को call कर सकते हैं मतलब हम my fung में function as a input accept करके उसे call कर सकते हैं इसी ये को बोलते है callback function और अब मैं क्या करूंगा इसको क्या करूँगा जो A है ना A मिला मुझे उसे call कर दिया मैंने उसे call कर दिया मैंने तो यहां पर क्या होगा inside my func2 यह call हो गया समझे रहाँ मेरी बात कि मैंने my func में input को as a input के accept किया function accept किया उस मैंने function को call कर दिया जब हम function accept करते हैं तो एक convention है तो हम यहाँ पे अपने parameter का नाम call back रख लेते हैं तो यहाँ पर आप इसका नाम कुछ भी रख सकते हैं बट हम यहाँ पे call back इसका नाम रख लेते हैं तो इसका मतलब हमने callback accept किया उसे call कर दिया मतलब अब क्या होगा for example for example आपने करना क्या था my func में पहले कुछ काम करना था अपना for example पहले अपना console.log करना था Hello there I am a function and I can blah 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 कुछ भी मतलब function में आपने कुछ काम किया उसके बाद callback function को call कर दिया तो यह होता है callback function यह क्या होता है callback function आई होगा कुछ समझ आगे को callback function क्या होता है बस इतना ही simple है callback function इसमें आप कुछ और काम कर सकते हैं okay for example यहां पे यहां पे as a input आप पास कर सकते हैं for example my func2 है ना जो as a input लेगा name और यहां पे print कर देगा inside my func2 और यहां पे console.log कर देगा for example यह विली string यूज कर लेता हूँ your name is name okay तो यह हो गया अब यहां पे क्या होगा देखिया मैंने my func को call किया my func को call किया और my func में क्या पास किया my func2 पास किया मतलब कि यह पूरा का पूरा function मैंने पास कर दिया उसके बाद पहले my func वाला काम होगा जो function पास किया न मैंने वो call होगा जब यह callback call होगा तो क्या होगा तो पहले inside my func2 लिखाएगा पहले यह line लिखी आएगी फिर यह line लिखी होगी बट अभी यहां पर मैं कुछ name पास नहीं कर रहा तो यहां पर undefined लिखा जाएगा यह देखिए hello there I am inside func तो पहले यह function हमने call किया यह function call हुआ तो यह function as input ले रहा इस function को जब पॉल करेंगे तो पहले यह line प्रिंट होगी यह line प्रिंट होगी उसके बाद यह देख रहा हुआ यूर नेम इस नेम का है जो इसका फिर्स्ट परामेटर लिख हुआ था वह पर यहां पे तो हमने कुछ नेम पास ही नहीं किया तो इसलिए यहां पे अंडिफ practice करो आगे चलेंगे इसके बारे मिह और बात करेंगे तो कोल्बग फंश्न होता ही है ऑगे सिंक्रोन स्प्रोग्रामिंग पढ़ेंगे उस में पढ़ेंगे कोल्बएक फंशन कैसे जाजरिएू मेरी बात ओके तो यह उचाल यह उच्छ ऑपने यह फंक्शन तो लो यहां पर क्या था फॉर एक्जमपल यह रशित नहीं हर शेट वैलियों आप यह वैलियों कहीं और से आ रही है इस क्योई नहीं अपने इसकुल की इस function के अंदर डेटा आपके पास आपके पस बहुत बड़ा object आ गया ठीक है और आपने क्या करना है जो callback function ना उसको क्या चीए था वो data चीए था और data कहां से मिलेगा इस function से मिलेगा तो हमने callback function पास कर दिया data उठाया data उठाने के बाद हमने callback function में वो data रख दिया तो इस स्वास रखो सब कुछ समझाओंगा अब बात करते हैं function returning function इसके बारे में बात कर लेते हैं उभी हम देखें सबसे पहले यहां पर फाइल नंबर 55 के साथ काम करना मुझे तो यहां पर लिख देता हूं 55 ओके यहां पर देखते हैं काम कैसे होगा सबसे पहले बिलकुल स्ट करने क्या आधात है मुझे for example एक function ना लिया आपने my func my func okay अब यह my func na आपको पाता है कोई भी function कुछ भी return कर सकता है for example यह function return कर देगा string return कर देगा a return कर देगा अब मैं क्या करता हूं const answer जो भी return करेगा और my function call करके इसमें अंस में क्या आजएगा जो भी return करेगा क्या return करेगा यह return करेगा तो यहां पर यहां पर console.log टो कुछ भी कर सकते हैं क्या करे है और यहां पहलेब झां कर सकते हैं वं५्य मैं हरिट यहां पर scompt ने बटो लेटें हैं चलो तो यहां पर क्या हो ज neं हर्इइत इस तो अब क्प्रोसद्ट कर सकते हैं for example आप ने कुछ number return कर दिया वन तोग आ यहां पर ध्यावच है या कोई दूसरा function return कर सकता है गया मतलब function return कर रहा है function समझाता हूँ मैं आपको function एक function ही return कर रहा है मतलब आपने इस function के अंदर एक function मना दिया for example यहाँ पर एक function मना दिया इसका नाम था hello ओके और यह function क्या करेगा simple console.log कर देगा hello world यहाँ पर मैं रिटर्न कर दिया hello मतलब क्या यह function my function क्या इस hello function को return कर सकता है बिल्कुल कर सकता है अब जब मैं my function को call करूँगा यह return करेगा एक function और function कहाँ पर रोज़ेगा uns में मतलब कि uns क्या बन गया एक function बन गया एक समझे रही हो अगर मैं uns को प्रिंट करूँगा तो आप देखने एक function प्रिंट हो रहा है अब मैं इस function को call भी तो कर सकता हूँ तो मैं जब करना क्या है मुझे simply इस uns को अगर मैं call कर दूँ तो क्या यह hello world प्रिंट होजेगा मतलब क्या है यहाँ पे एक function था इस function ने function return कर धिया और बाद में памяти इन्म रिटर्न क्या मैं एक variable में store कर लिया और उस variable क्या बन गया वह function बन गया और मैंने function को call कर दिया तो इसका बोलते है तो function returning function तो आदा function ने function return कर दिया अब यहां पर console.log नहीं करता मैं यहां पर मैं क्या करूंगा यहां पर return करता हूं for example एक string return करता हूं hello world hello world ओके अब अब क्या होगा देखिए यहां पर my func name का function call किया इसने क्या return किया hello hello क्या था function मदब क्या अंस में क्या चला गया function चला गया यह पूरा का पूरा function और उसके बाद मैंने क्या किया यह जो function था hello function वह एक्चुली बन चुका है अंस अब मुझे करना है इस आंस नाम के function को call करना है call करूंगा तो यहां पर कुछ नहीं होगा क्योंगी रिटर्न कर रहा है कुछ नहीं हुआ बट जो रिटर्न कर रहा है मैं उसको डिरेक्ट लिप्रिंट भी कर सकते हैं किसी और वरेवल में स्टूर कर सकता हूं तो यहां पर मैं console.log करके इसको प्रिंट भी तो कर सकता हूं ना मैं तो यहां पर और जाव स्क्रीट में कहीं पैटरंस है मोड्यूल पैटरन हो गया तो उसमें यह चीज होती है तो इसलिए यह आपको पता होना चाहिए कि फंक्शन रिटर्न कर सकता है एक और तीज जब आप ऐसा इंपूट फंक्शन एक्सेप्ट करेंगे या फिर आप फंक्शन को रिटर्न करेंगे या फिर एक फंक्शन में दोनों काम करेंगे एक फंक्शन भी एक फंक्शन करेंगे और रिटर्न करें रिटर्न भी एक फंक्शन करेंगे तिनों में से कोई करता कुछ नहीं बस यही काम करता है एक function लेगा इसको पॉल कर सकता है और रिटर्न कर सकता है एक function और जैसे मैं नहीं यहाँ लिखा ना अप डिरेक्ट लेक्ट लेक्ट लिखा बहुँद अब उसको मैं आताता हूँ आप कुछ ऐसा कर सकते थे अ तो यहाँ पे return यहाँ पे function पूरा का पूरा function क्योंकि return करेगा string hello world अभी भी बिल्कुल same output आएगी मतलब की return या कि पहले हम क्या लिख रहे थे number लिख रहे थे string लिख रहे थे या कोई variable करना में return क्या कर दिया direct function कर दिया return तो direct function return कर दिया अगर आप को थोड़ा रीड करने में थोड़ा difficult हो रहा है तो इसको पहले जासे करते तो मैं तो आपको रीड करने में थोड़ा असान होगा function के अंदर एक function मनाया और उसको हमने return कर दिया कि अब तो यह हो गया हमारा अब हम बात करेंगे अरे के कुछ important methods के बारे में अब हम बात करेंगे यहां पर for each के बारे में map के बारे में filter के बारे में reduce के बारे में तो इस सारी है समझते हैं तो फोगा होगा फाइव होगा एक होगा तो जो इंडेक्स पर लेगा और प्रिंट कर देगा उसको तो एक function मना रहूं मैं simple function मना रहूं और function मना लेता हूं for example मैं दुबारा सुनिये function क्या करेगा function as a input लेगा यह array का first element लेगा और first element के साथ इसका index है वो लेगा प्रिंट कर देगा इसका index प्रिंट करेगा और साथ में इस number को ना two से multiply करके प्रिंट कर देगा तो यह चोटा सा काम करना मुझे तो function मनाना है तो function का नाम मैं कुछ भी रख सकता हूं for example मैंने function बना दिया multiply by two यह मेरे function का नाम है ठीक है मैंने कहा क्या दो चीज़े लेगा ए उसाथ में लगा एक index और करेगा क्या यहां पर console.log यहां पर आपने कर दिया यहां पर for example index is और यहां पर आपने प्रिंट कर दिया index जो भी आप यहां पर पास करोगे और जो number था यहां पर यहां पर जो number था यहां पर लिख सकते हैं आप यहाँ पर simple मैं ऐसा करता हूं यहाँ पर number into two तो यहाँ पर print करते हैं मैं number into two ओके तो यह हो गया अब यह function कुछ नहीं करेगा इस function को call करना पड़ेगा मैं क्या करता हूं इस function को call कर ले तो multiply by two function को call करता हूं तो इसे number pass करना है पपनमब क्या पास करना मुझे मुझे इसका पास करना नमबर जो 104 पास करते तो मैं नम्बर 10 पे OUT कर गिया मैंने ठीक है और साथ में इसका इंडेक्स क्या है फोर्थ का इंडेक्स क्या फोर्थ का इंडेक्स है जीरो तो यहां पर इंडेक्स जीरो एंड जो नंबर है वह आपका प्रिंट होगा एट ठीक है तो यहां पर ऐसे प्रिंट भी कर सकते हो क्या प्रिंट करोगे for example मैं यहां पर template string use कर लेता हूँ और यहां पर multiplication देनी है ना इसने मुझे तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ जो number है जो मेरा number है अगर मैं उसको two से multiply करूँगा वो equal to आएगा इसके equal to आएगा इसके equal आएगा वो इसके equal आएगा और यहां पर कुछ इस तरह से तो यह output आ रहे है मेरे पास index is zero and four into two equals to eight बिल्कुल सही बात है अब यह का मुझे हर एक index के लिए करना है तो कर लेते हैं नीचे कर लेते हैं यहां पर first पा देते हैं यहां पर index one पा देते हैं यह हो गया पहले यह first element के लिए हो रहा है second element के लिए हो रहा है अब क्या करना है आपको यह हर एक element के लिए करना है तो आप समझदार हो कैसे करोगे बताओ कैसे करोगे for loop लगाओगे for let i equals to zero for loop कहा तक लगानी है while कब तक लगानी है जब तक i की value less than numbers dot length रहेगी और हर एक बार आपको क्या करना है i की value को increment कर देना है तो यह तो for loop है हमारे traditional तो यहाँ पे console.log अगर मैं i करूँ तो यहाँ पे क्या print होगा मेरे पास zero one two three मुझे zero one two three नहीं चीए मुझे index नहीं चीए index तो चीए i तो चीए मुझे साथ-साथ क्या चीए मुझे इसकी value भी चीए और मैं क्या करूँगा इस function को call कर दूँगा हर बार जिए पहली बार loop चलेगी मैं इस function को call करूँगा देखा फंक्शन को call करते है चलो इसको तो multiply by two यह function क्या लेगा function number लेगा पहली बार loop चलेगी number में क्या जाएगा जो 0 इंडेक्स पर बढ़ा हो जाएगा तो ले सकते हम कैसे लेंगे देखो numbers में से पहले मुझे उठाना आई i सबसे पहले 0 होगा मतलब कि सबसे पहले loop चलेगी है तो multiply by two में क्या पास होजएगा four pass हो जाएगा तो यहाँ पर four pass हो जाएगा जब पहली बार loop चलेगी और दूसरा चीज मुझे क्या भेजना यहाँ पर index भेजना है index भेजने के लिए यहाँ पर i भेज देता हूँ मैं इसको बड़ी असानी से ठीक है लूप चलती जाएगी देखते है इसके output क्या रही है तो आप देख सकते है output कितनी अच्छी आ रही है index is zero number four into two equals to eight आ गया index is one two into two four आ गया index is two number यह आ गया ठीक है तो यह ना थोड़ा देखने में थोड़ा मुश्किल सा हो रहा है जो index है वो प्रिंट कर देगा और index के साथ साथ number प्रिंट कर देगा and number is जो भी number होगा वो प्रिंट कर देगा यहां पर index और number प्रिंट कर देगा और यहां पर मुझे यह वली string लगाने पड़ेगी तो मैं लगा देता हूं अगर आपको थोड़ी slow लग रहे वीडियो तो थोड़ी fast कर लिजे वीडियो को और multiply by two नाम का function को अम मैं नाम चेंज कर देता हूं इसका नाम चेंज कर देता हूं for example my func fast कर देगा तो आप लेख सकता है index is 0 and number is 4 तो यहां पे एक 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 इंडेक्स पर प्रिंट हो रहा है तो इसको उटा देते हैं से तो बिलकुल सही है यह function मेरा बिलकुल काम कर रहा है देखिए मैंने लूप चलाई इस अरे पर और मैंने हर बार function को call कर दिया आपको इतना समझ में आ चुका अब आप सोच रह numbers.forach as a input लेगा callback फोर इच as a input क्या लेगा callback हमने callback के बारे में बात कि थी न यहां पे काहां पे भी बात की थी यहां पे बात किती होता है जब किसी function as a input लेगा कोई function अगर as a input as a argument लेगा एक function और उस से call कर देगा तो ओक होता है ओके तो यहां पे यह जो पोर इच है न यह callback लेगा मतलब कि as an important function लेगा अब यहां पे ना मैं my func pass कर देता हूं इसको sorry guys यहां पे यह जो my func नाम का function है ना इसको मैं pass कर देता हूं यहां पे इसको law pass कर दिया मैंने अब जो उपर वाला code ना इसको मैं comment out कर देता हूं इसकी मेरे को जरूरत नहीं है और इस line को भी मैं हटा देता हूं अभी के लिए यहां से अब देखो यहां पे क्या हो रहा है मेरे पास एक array है एक function है और एक यह for each क्या करेगा जो हमने loop लगा के काम कियाना यह वला काम fall hitch कुद流र कर देगा for each क्या करेगा numbers नाम का array न यह तो क्या करेगा पहली को Somehow को कौल करेगा बार-बार जब पहली बार इस function को कारेगा न इस function में यही दो चीज़े पाएगा जो numbers है ना 2 value pass करेगा खुद pass कर देगा आपको pass करने की जूरत नहीं है खुद क्या pass कर देगा 4 pass कर देगा और उसका index pass कर देगा 2 pass कर देगा उसका index pass कर देगा समझपार है हो मेरी बात आप तो अब मैं इसको run करता हूँ न देखिए same output आपको यह लूप लगाने की जुरूत नहीं है यह काम for each ने कर दिया समझपार हो आप मेरी बात कि कितना आसान था for each मैंने आपको अच्छे समझा दे for each काम कैसे कर रहा है अब तोड़ी और बात कर लेते हैं इस लूप को मैटा देतों आपको यहां से आपको समझ आ अब सोचना कैसे है for each लगाने के लिए देखिए आपको क्या करना है simple for each लिखना है और आपको यह सोचना है कि for each को loop की तरह ही सोचना है कि for each क्या करेगा पहले सबसे पहला element उठाएगा और फिर इस function को call कर देगा इस element को पास करेगा और उसकी index को पास करेगा और यह काम करतेगा loop की तरह सोचना है आपने for each को ऐसा सोचिए कि for each element यह काम करेगा जो function में लिखोगा वो काम करेगा समझ पा रहे हो अब यहां पे इस function को आप अलग से भी मना सकते हो callback function को अलग से भी बना सकते हो और आप एक काम कर सकते हो यह जो callback function है इसको यही पे बिल्कुल यही पे भी define कर सकते हो इस callback function को अब वो देखते हैं को कैसे काम करेगा देखिए अभी callback function है तो आप यहां पे direct यहां पे ऐसा लिख सकते हैं function function anonymous function बना सकते हो आप यहां पर डिफाइन कर सकते हैं अनोमस function कॉन से होते हैं जिनका कुछ नाम नहीं होता देखिए इस function का मैं कुछ नाम नहीं रहे हैं डिरेक्ट में function keyword लेकिए अपना function बना रहा हूं यहां पर यह क्या लेगा दो चीजे लेगा पहले number लेगा या index लेगा यह parameter आपकी मरज़ी है आप यहाँ पर A, B, C, D कुछ भी लिख सकते हैं अबर यहाँ पर कुछ meaningful होना चाहिए यहाँ पर मतलब पहला जो argument pass करेगा for each वो हमेशा pass करेगा number दूसरा हमेशा उसका index pass करेगा δेखे ठीक है और कई लोग parameter और उसमें confused होते हैं argument में देखे जब function हम बनाते हैं function define करते हैं उसको बोलते हैं हम parameter और मैं function बना रहुँ इसको parameter बोलूँ шь तो function में कुछ value call करते हैher function को जब उसमें value डालते हैं उसको तो बोलते हैं arguments तो फोरिच क्या करेगा argument पास करेगा हम क्या लिख रहे हैं parameter लिख रहे हैं तो ज्यादा confused नहीं होना आपने उसके बाद यह function करेगा क्या यह function simple यह काम करेगा मेरे लिए यह मुझे print करके देगा यह function तो यहां भी मैंने क्या पास करेगा सबसे खुद से पास करेगा number पहली बाद लुप चले ही पहला number pass कर देगा उसके index कर देगा दूसरी बार क्या करेगा दूसरा number पास कर देगा न हमकर यह से Parce प्रूब प्रूद कर रहे हैं पाप करना क्या वंप। ट्राउट करता हूं इस वीडियो को पोस्ट कीजिए और आपको करना कहा है फॉर इस लगानी है और आपको हर एक नमबर को टू से तो यहाँ पर क्या हो गया eight four ten sixteen अगर तीन से मिल्टिप्लाइब करना है तो यहाँ पर तीन लिख दो थारेक नंबर तीन से multiply हो गया तो यह था अब यहां पर आप सोचे लोगे मिने index यहां पर second argument index नहीं लिखा आपकी मरजी हो लिखना तो लिखो नहीं लिखना ना लिखो index लिखना तो लिख सकते हो और साथ में पिंडेक्स भी प्रिंट करा सकते हो आप ने पास करता है जब फंक्षिन कोल करता है index पास करता है और हमारी मरजी हमने उसे इग्णोर करना है यह हमें उसे accept करना है तो यह था फोरीज काफी सिंपल था अब थोड़ा realistic एक्जांपल देख लेते हैं फोरीज का हम कहां पर यूज कर सकते हैं फोरीज को देखें मोसली मारबस क्या होता ना मारबस कुछ इस तरह का अरे होता एक अरे है उसके अंदर काफी सारे उब्जेक्ट है फूर एक्जांपल प्र एक है मोहित इसकी मालो यहां पे वांप नितिश इसकी एज फूर इकसी मोच इसकी मेरे उब्जांपल 22 और एक मैरे पास यहां पे यहांदर यहांपको करना का आपको यहरे है इसकी अरे के बहुत सारो प्रियृइक्ट परेंगे इस तो हर एक user का first name print करना अगर आपको कहूं मैं user आपके पास बहुत सारे आपको हर user का first name print करना है तो कैसे करोगे तो for each लूप लगा सकते हैं कैसे लगाएंगे simple है users dot for each यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर मैं कहाँ होंगा function function as input लेगा आपका object लेगा तो object for example लेगा user यहाँ पर user object लेगा user कुछ भी ले सकते हैं आप तो पहली बार लूप चलेगी पहला object आएगा तो object लेगा तो मैंने क्या आपको लूप कितना समझे उसके बाद आपको करना गया और क्या करेगा यह console.log कर देगा लूप यूजर कर सकता था इसके लिए बिलकुल कर सकते हो कैसे करोगे और लैट यूजर ओफ यूजर यहाँ पे console.log user.firstname तो कुछ इस तरह से आप कर सकते थे बिलकुल तो कमेंट डूट करते हो तो सेम काम होगा आप देख सकते हैं एक्चुली में आपको बहुत जगा फॉर इस देखने को मिलेगा क्यों क्यों क्योंकि फॉर ओफ लूप है यह अभी है जावास्क्रिप्ट में थोड़ा टाइम हुए ऐसे बट फॉर इच बहुत पुरान ही है तो इसलिए लोग आप देखो कि बहुत सारे कोड में लोगो करते हैं वो काम भी कर सकते हूं आप बस आपके पास एक एकक्ट्रा फंक्शन ओ हो गया वह डिच कर सकते All आई हो आपको समझा चुको का और फॉर इच लुक काम कहसे करती है यहां पर मैं और चीजश बताना चाओंगा थैब को हम ने क्यों कि कर दिया कि for each क्या करेगा यही callback function हर एक element के लिए call कर देगा बट यहां पर मुझे करना का है यह function जो बनाया ना मैंने इस anonymous function है यह हमने simple function keyword लिखके बनाया आप यहां पे ना इस function को arrow function भी बना सकते थे इसको arrow function मना के देखते हैं कैसे काम करेगा for example users dot for each method यूज किया और यहां पर मुझे function मनाना है तो मैं क्या कर सकता हूँ directly यहां पर arrow function मना सकता हूँ for example arrow function में यह लेगा एक एक पहला यूजर लेगा और क्या करेगा रिटर्न कर और काम क्या करेगा यूजर के साथ directly console.log कर देगा user dot first name तो आपने arrow function मना लिया मैं आपको कहा था arrow function में जब आपका यहां पर एक ही parameter लेख रहे हैं तो आप इसको भी skip कर सकते हैं इस brackets को ठीक है तो यहां पर इस तरह से भी काम करेगा arrow function बट आप आप यहां पर लिख सकते हैं अगर आप यहां पर index प्रिंट कर सकते हैं तो इस तरह से आप arrow functions भी use कर सकते हैं आप अगर आपको लग रहा है बहुत कुछ हो गया अब तक तो मैं आपको बार बार एक आपनी बात क्या रहा हूं जो मैं करवा रहू ना उसकी प्रैक्टिस साथ-साथ करते रहो ऐसे नेट्फिक्स नहीं है टुटोरियल की आपने बैठ के और आप देख रही हो और देखी जा रही हो देखी जा रही हो ओके तो यह इसमें तोड़ी मेहनत लगेगी प्रैक्टिस क करोगे आप वी बर मझबूरी होजेगी इस कूछ करना ऐसंपर औरकिमे काम कर हो किमें इइस रियक्ते नंबर्सकंवी कुछ नंबर कि क्या करें नहीं कुछ नंच हुए कुछ नंबर्स हैं Holzamu Kalau के लिए आए ऐसा आए इनपुट क्या ले method ले रहा था ओके तो ये भी map भी क्या करेगा एक इंपूट एक फंक्शन लेगा तो बात करते हैं कैसे काम करेगा देखें numbers numbers method है तो पहले numbers अपने हरे का नाम लिखा मैंने dot map okay map as input क्या लेगा callback function लेगा as a input okay तो callback function हम बाहर भी बना सकते हैं और अंदर भी लिख सकते हैं पहले मैं बाहर बना देता हूं ओके तो एक callback function है और इस callback function में क्या होगा ये callback function क्या करेगा देखते हैं और example ये function as a input लेगा एक number और return कर देगा उस number का square number का number into number उसको दो उसको number को उसी number से multiply करतेगा और मैं क्या करता हूं इसको एक variable में store कर लेता हूं एक function expression मना लेता हूं इसको for example square तो square नाम का function है square एक function है अब मैं क्या कर सकता हूं यहां पे square पास कर सकता हूं directly ओके अब ये map क्या करेगा अभी इसको run करके देखते हैं ओके अभी इसने कुछ भी नहीं किया अब मैप के बारे में समझते हैं देखिए यह callback function है यह हमेशा कुछ ना कुछ return करेगा कुछ ना कुछ क्या करेगा हमेशा return करेगा यह return करेगा ठीक है map क्या करेगा इस function को call करेगा पहली बार इस function में पास कर देगा 3 इस function में 3 पास कर देगा और return में क्या मिल रहे है मुझे 3 into 3 मतलब 9 okay map function हमेशा नया array बनाएगा क्या बनाएगा हमेशा नया array बनाएगा हमेशा यह okay तो नया array बनाएगा तो उस array को मैं store कर सकता हूँ for example const square number कुछ इस तरह का कोई भी नाम रख सकते हैं आप इस array का ओके तो map function क्या करेगा देगे यह numbers पे इस array पे मैं map function यूज कर रहा हूँ यहाँ पे as a input ले रहा है callback function यह map function क्या करेगा सबसे पहले इस function में pass कर देगा 3 पास कर देगा 3 पास करने के बाद यह function क्या करेगा return करेगा 9 और एक नया array बन रहा होगा उस array में आ जाएगा 9 दूसरी बार फिर क्या करेगा map function इस square नाम के function में पास कर देगा 4 यह return करेगा 16 और मेरे array में आज एड हो जाएगा 16 तो इसी तरह से जितने भी यह number है इन सभी का square हो जाएगा 3 का square 9 4 का square 16 6 का square 36 1 का square 1 8 का square 64 तो सारे के सारे square बन जाएगे और square number नाम के array में store हो जाएगे तो यह इतना सिंपल है map function समझ रहे हो आप मेरी बात for example मुझे करना गया console.log square number तो आप देखिया यहाँ पे 9 16 36 1 64 अगर यह मेरा function for example यह जो square function यह कुछ return नहीं कर रहा है यह आप simple यहाँ पे print कर रहे हो for example console.log कर रहे हो अगर आप कुछ इस तरह से कर रहे हो आपने कुछ इस तरह से कर दिया मालो console.log यहाँ पे number into number कर दिया आपने तो इससे क्या होगा न यह number तो print हो जाएंगे बट यहाँ पे कुछ return नहीं हो रहा कुछ return नहीं हो रहा मतलब की जो नया square बनेगा तो उसमें क्या return हो रहे हाँ अगर कुछ हम return नहीं करते तो by default return होता है undefined तो कुछ return नहीं और undefined return हो रहा है तो जिसमें अगर जो return होता है वही square number नाम के array में add होगा तो यहाँ पे क्या add होता जाएगा undefined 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 okay तो it is crucial कि आप यहाँ पे return करें अगर आप map function यूज़ करें तो यहाँ पे return करें समझे रहे मेरी बात तो यहाँ पे आपको हमेशा return करने है आप for each में क्या करें थे हैं for each में simple console.log कर रहे थे यह और इच नए array नहीं देता return में map return में क्या देगा नए array देगा उसे store करेगा तो इसलिए जरूरी है कि यहाँ पे आपको return करना है समझे रहे मेरी बात अब य आप यह function यहाँ भी define कर सकते थे अभी तो मैंने आपको समझाया बिल्कुल वैसे यहाँ पे function बना देता हूं मैं function as input लेगा number return करेगा number into number same output कोई change नहीं आएंगे उसके बाद यहाँ पे मैंने function मनाया अब आप यहाँ पे क्या use कर सकते थे सोचो सोचो arrow functions use कर सकते थे समझे keyword को यहाँ से हटा सकते हो और यहाँ पर क्या कर सकते हो number और यहाँ पर arrow लगा सकते हो तो arrow function बन गया और यहाँ पर arrow function बन गया चिससे काम हो रहा है तो यह हो गया आपका क्या हो गया map method हो गया अब यहाँ पर जैसे हम पहले कर रहे थे उसी तरह से आप क्या कर सकते हैं यहा जगा मैं साथ में index के साथ भी कुछ काम कर सकता हूं for example मुझे string return करनी है मैं string template यूज कर लूँगा और उसमें यहां पे कुछ इस तरह से कर लूँगा ओके और यहां पे लगा दूँगा मैं यह डॉलर साइन और यहां भी value होगी वह आ जाएगी यहां पे और साथ में नंबर आ जाएगा यहां पे ओके यहां पर कॉमा भी डाल दे तो मैं कॉमा यहां पर जो नंबर होगा उसका square होके भी आ जाएगा यहां पर इसको एक बार ना square number में देखते हैं क्या आया तो square रिटर्न डिरेक्टली यहां से रिटर्न कर सकते हो इंडेक्स एसम नहीं करते बट आप ऐसा भी कर सकते हो तो इंडेक्स टोर होगे आपके यहां पे zero one two three four ओके तो अब थोड़ा इसका realistic example देख लेते हैं इसका map method का ताकि आपको समझ आजाए इसको कब use करते हैं for example यह मेरा एक array है users नाम का ओके आपको करना कहा है आपको इस user के first name चाहिए एक array बनाना है उसमें आपने इन users के first name store करने हैं तो कैसे करेंगे आप वह देखते हैं तो map method use कर सकते हैं तो users.map as input लेगा callback function callback function में आप pass कर दीजे कुछ भी for example user ओके और यहां पे यह return क्या करेगा return करेगा user का first name ओके और मैं क्या करूंगा इसको इसका यह return में इसके क्या देगा करेगा तो मैं उस array को store कर लूँगा कहा store कर लूँगा एक user names तो user names नाम का एक array बन जाएगा और मैं क्या करूंगा उसको print कर सकता हूं तो यहां पे console.log user names अब देखते हैं इसको इसको numbers की जुरूत ने इसको comment out कर देता हूं मैं अब देखते हैं first name का array आ रहा है first name का array आ रहा है समझपा रहे हो आप ओके और तो यही था map method आई हो आपको समझ में आ चुक होगा कि map method काम किस तरह से करता है अब हम बात करेंगे filter function की फिल्टर function फिल्टर function भी array का method है तो filter method लितना ज्यादा सही रहेगा filter method की बात करेंगे तो हम क्या करेंगे करें बना लेता हूं मैं या फिर numbers नाम करें बना लेता हूं अभी जैसे बना या था for example इसमें नम्बर आट करें तो 1232648 ऑके और example अब क्या करना है मुझे क्या करना है मुझे फिल्टर करना है सारे old number filter करना है for example सारे even number filter करना है तो कैसे करूंगा देखिया तो ना मैं क्या करूंगा तो यहां पे हम filter method और यूज करेंगे तो filter methods filter dot या sorry numbers dot filter इस तरह से तो मैं लिखूंगा ही ठीक है और जी as input लेगा callback function callback function को उपर define कर लेता हूं for example मैं callback function define कर लेता हूं उस callback function का नाम रखता हूं for example इस एवन तो callback function ना रख लिए इस एवन जो as an input लेगा एक number और यह जो filter का callback function होगा ना इस बात को ध्यान दे सुनना जो filter का callback function होगा वो हमेशा रिटर्न करा चाहिए boolean value या true या false तो ये return कड़ेगा number अगर number तो से divide होगे अगर उस zero के कवाल आ गया मतलब अगर य custom key here यहाँ पर function लेतूँगा तो यह बन गया मेरा callback function अब मुझे करना क्या है यहाँ पर callback function को यहाँ पर pass कर दूँगा मैं अब यहाँ पर क्या होगा filter function सबसे पहले क्या करेगा is even name के function में pass करेगा one तो क्या one अग को two से divide करके zero आएगा नहीं मतलब one क्या है तो यह क्या करेगा नए array में नए array में one को add नहीं करेगा यह उनी numbers को add करेगा जब true आएगा true कब आएगा जब वो number होगा even तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा const लिख लेता हूँ और यहाँ पर even numbers equals to अब देखते हैं even numbers को print करके तो यहाँ पर console.log even numbers तो यहाँ पर two, six, four, eight यहाँ पर पहले two आ रहा है, six आ रहा है, फिर four आ रहा है, फिर eight आ रहा है अपने filter कर लिए even numbers तो इस तरह से काम करता है filter function filter function का callback function हमेशा क्या return करेगा true या false for example, आपने odd number filter out करने है तो मैं function का नाम change कर देता हूँ, is odd यहाँ पर भी मैं क्या कर देता हूँ, is odd और यहाँ पर मैं condition change कर देता हूँ अगर वो not equal हुआ तो मुझे return करना है true या false तो यहाँ पर सारे क्या हो जाएंगे, filter out क्या हो जाएंगे सारे odd number filter out हो जाएंगे देखिए, one three इस तरह से काम करता है और जैसा कि हम पहले की वीडियो में करते आया है हम इसको हटा के callback function directly यहाँ पर define कर सकते हैं यहाँ पर arrow function भी define कर सकते हैं for example, arrow function क्या लेगा as I input एक number लेगा और यहाँ पर filter क्या return करेगा हमेशाए boolean value तो return करेगा अगर हम किसी number को two से divide करके अगर वो zero के call आ गया तो यह expression या तो true return करेगा या false return करेगा अगर true return किया तो even numbers नाम के आरे में आ जाएगा तो कितना simple था देखिए तो आपने देखिया two four six eight two four six eight हमने filter out कर लिया इसको filter out कर लिया even numbers को हमने filter out कर लिया तो यही है filter method आहिव आपको समझा चुकोगा filter method काम किस तरह से करता है अब हम बात करेंगे reduce method के बारे में लोगों को reduce method starting में थोड़ा मुश्किल लगता है बट आई promise मैं आपको समझा दूँगा पहले बिल्कुल basic example देखेंगे reduce method का फिर हम उसका realistic example देखेंगे फिर आपको समझा जाएगा reduce आपको कैसे use करना है ठीक है तो start करते हैं इसके बारे में सीखना देखेंगे सबसे पहले array का method है मुझे एक array बनाना पड़ेगा तो मैं array बना लेता हूँ numbers नाम का और काफी simple array बनाऊँगा 1,2,3,4,5 पांच ही numbers हैं अपना मुझे क्या करना है use करना है reduce method तो numbers.reduce यह method यह use करना है और यह method as a input callback function लेगा देखें यहां पर लिखा है callback function तो callback function आप अलग से function मना की भी pass कर सकते हैं ओके anonymous function भी pass कर सकते हैं या फिर आप arrow function भी pass कर सकते हैं देखिए arrow function मैंने आपको यहां पर सिखाया किस तरह से arrow function पास कर सकते हैं यहां फिर से सिखाया तो अब मैं directly यहां पर arrow function use करूँगा मुझे आपसे इतनी उमीद है कि अब आपको पता लग गया होगा arrow function as a callback कैसे pass कर सकते हैं तो इतने आप अभी समझदार हो चुके हो तो मैं यहां पर directly arrow function कुछ इस तरह से pass कर दूँगा अभी मैं arrow function में कुछ नहीं लिखा ओके तो यह तो आपको इतना syntax तो आपको समझ आ रहा होगा इतनी तो आप समझदार हो अब reduce करेगा क्या मैंने अभी वह नहीं बताया और मैं मैं इस array का क्या करना चाहतूं मैंने अभी तक आपको वह नहीं बताया पहले उसके बारे में बात करते हैं देखिए पहले मैं code लिखूंगा फिर आपको समझाओंगा कि यह code काम कैसे कर रहा है उससे आपको यह बता लेगा reduce काम कैसे कर रहा है फिर उसका realistic example लेखेंगे दे array मुझे इस array में जितने भी number से उनका sum करना अब आप सोच रहोंगे यार यह काम तो हमने while loop लगा के भी किया था for loop लगा के भी किया था okay उसके बाद four of loop यह तो हम काम जिस मर्जी सा जिस मर्जी तरह से कर सकते हैं इसके तो inbuilt method भी है तो यह काम करने के लिए हम reduce की use करें द इन सबी numbers का sum करेंगे एक बार आपको यह समझा गया कि यह काम कैसे कर रहा है फिर उसके बाद हम इसका realistic example देखेंगे तो start करते हैं reduce काम कैसे कर रहा है देखें reduce में first parameter आप कुछ भी value लिख सकते हैं A B X Y कुछ भी लिख सकते हैं बड़ यहां पर थोड़ा meaningful नाम रखते हैं जो नाम रखते हैं यह documentation में बहुत जगा mention है पहला जो parameter लिखते हैं उसका नाम रखते हैं accumulator और दूसरा रखते हैं current value current value यह accumulator क्या है current value क्या है अभी मैंने आपको नहीं बताए अभी बता हूँगा क्या है उसके बाद ना यहां पर एक जादू होगा मैं आपको बताता है accumulator लस current value अगर मैं यह code लिखूंगा ना यह मुझे return में ना किस सबका sum देगा और मैं अगर const sum नाम का variable बना लूँ sum नाम का variable बना लूँ और मैं console.log करूं sum तो देखना यहां पर 15 आ रहा है कि इन सबका sum 15 होता है बिल्कुल हाँ 15 होता है अगर मैं यहां पर एक और नमबर एड़ करूनों for example 10 तो इसका sum कितना आना चीए 25 आना चीए 25 आ रहा है तो आप सोच रहे होंगी कि यह काम हो कैसे र accumulator तो उसके बार track करना होगा current value को इन दोनों चुझों को हम track करेंगे तो किस तरह से track करेंगे वो देखते हैं देखिया सबसे पहली बार accumulator की value होगी 1 और current value की value होगी 2 तो यह बात आपको बत अलगी इस बात को दुबारा दोराओ मेरे पेशे सबसे पहले बार क्या होगा तो accumulator है ना इसकी value अब मैं आपको समझातों क्या होगा देखिए यहां पर हम return क्या कर रहे हैं अब यहां पर पहली बार हम return क्या कर रहे हैं यहां पर एक और से track करेंगे हम return पहली बार में हम return क्या कर रहे हैं हम return कर रहे हैं accumulator plus current value accumulator 1 था current value 2 था return क्या कर रहे हम return कर रहे हम पहली बार में accumulator की value क्या है 1, इसका first index, जो 0 इंडेक्स पर, जो element है वो, 1, current value की value है 2, current value की value कितनी है 2, और return हमने क्या किया, accumulator plus current value 3, इतना आपको समझ आ गया, अब दूसरी बार में accumulator की value वो होगी, जो मैं लाइन बोल रहों ने, इसको दो तिन बार सुनना, दूसरी बार में accumulator की value वो होगी, जो उससे पहले return value थी, इस function की, reduce method ने, जो उससे पहले return किया था न, बहुत कि next function call में, इसको मैं अगर बोल दूँ, इसको बोल दूँ, अगर मैं first function काल, या समझ जाओ, सबसे पहली बार जब इस function call हुआ, तो accumulator की value थी 1, by default, current value थी 2, return हमने क्या क्या 3, next time क्या होगा, जो return हुआ, पिछली बार, वो अब नहीं accumulator की value बन जाएगी, और current value आगे बढ़ जाएगी, current value अब हो जाएगी 3, तो current value आगे बढ़ती रहेगी, current value हो जाएगी 3, तो उसके बाद return क्या कर रहे हम, accumulator plus current value, accumulator दीना है, current value भी दीना है, तो हम return कर कर रहे हैं, ठीक है, अगली बार function call होगा, तो तब क्या होगा, उस time क्या होगा, उस time, accumulator की value क्या हो जाएगी, 6 हो जाएगी, accumulator की value, और current value 3 से बढ़ के आगे 4 हो जाएगी, तो 4 हो गई है, 4 हो गई, और return हमने क्या कर दिया, return हमने कर दिया, यहाँ पे 10, समझ रहे हो, फि current value 4 से बढ़ के क्या हो जाएगी, 5, और return क्या हो जाएगा, 10 प्लस 5, 15, अब बताओ, accumulator की value क्या होगी, next time पे 15, current value क्या हो जाएगी, current value बढ़ के हो जाएगी, 5 थी, current value बढ़ के हो जाएगी, 10, sorry, current value बढ़ के हो जाएगी, 10, और return क्या कर दिया हम, 25, इसके बाद, आगे न बात मैंने बोली ना यह जो मैंने डाइगरम मिन है इसको आप समझ लीजिए यह काम कैसे कर रहा है तो बहुत सिंपल था बस यह इस तरह से काम कर रहा है आपको जब आप प्रैक्टिस करोगे नहीं इसको इसी फंक्शन पार बना के देखे होगे ना दो तीन बार इसको बोल क एक वैल्यू दे रहा है मुझे, पूरे array मैं से reduce करके, मुझे एक वैल्यू दे रहा है, total दे रहा है मुझे, sum दे रहा है सबका, sum केतने दे रहा, 25 दे रहा है, तो यह काम कर रहा है, यहां फिरेद्ज, मैंने ज्यासद गी कहा था, कि मैं आपको एक reduce reduce समझने के लिए हम सम नाम सम नाम का सम करेंगे इसका अब हमें रिड्यू समझ आगया ओके अगर नहीं भी समझ आया ना कोई बात निए अगर आपको 50% समझ आया ना कोई बात निए एक्जामपल देखते हैं आपको थोड़ा और समझ आएगा और आगे चलके हम इसके और इ इसका for example मेरे पास एक object है जिसका नाम है यूजर कार्ट देखें गाइस यह थोड़ा रियल लाइफ से एक्जामपल है for example आप अपने कार्ट में आइटम एड्स करते हो एक टू काट एड्सके बाद निच्छे आपको टोटल आजाता है कि टोटल अमाउट आपका कितना हो गया यह पर एड्सके पास लिस्ट में आपके बास आइटम पड़ी है एक आइटम पड़ी है उसमें कुछ आइटम एफ इसमें है प्रोडट आइडी प्रोड़क्ट एडी थी वन प्रोड़क्ट अ product name for example आपने flip card से कुछ बी order किया for example आपने mobile order कर लिया उसके बात product या फिर direct मैं कहा लगता हूं price लिए तो price लिए आपने for example 12000 ओके तो यह auke cr a है अपके पास ओके आरे का नाम में आपके पास user card इस array में आपके पास अलग-अलग object है जो भी आपने for example अपने cart में store कर रखाया for example आपने एक ले लिया laptop ठीक है उसकी price है for example 22,000 रुपए तो ये कुछ इस तरह का आपके पास list है उसके अंदर बड़े सारे आपके पास objects है तो इसकी product ID में 2 कर देता हूँ तो नीचे आके इसकी product ID 3 कर देता हूँ for example आपने एक और चीज़ ली जो थी for example TV आपने TV लिया उसकी price थी for example 15,000 रुपए तो ये है आपके पास आपने अपने cart में ये add कर रखा है और आपको भी क्या चाहिए आपको क्या चाहिए इनका total चाहिए आपको product 1 का total चाहिए जो भी product 1 का price product 2 का price और product 3 का price इन तीनों का sum चाहिए ये आप simple for loop लगा के कर सकते हो बट आप बहुत जगा देखोगे न जो थोड़े experience developer है तो वो क्या करते हैं वो जल्दी से reduce लगा देते हैं इस पर तो मैं भी अभी currently एक react के project पर काम करों तो उसमें भी मैंने भी क्या किया किया कि इस तरह के काम को करने के लिए reduce यूज किया है तो इससे क्या होगा ना इससे आपका काम थोड़ा असान हो जाएगा और बस reduce यूज करते हैं लोग और इसके और भी benefits हैं जैसे जैसे आपको बढ़ेंगे आगे हमें पतल लगेगा अभी आपको क्या काम है आपने इसके price को total करना है तो कैसे करेंगे वो देखते हैं देखिए सबसे पहले user card यह क्या है यह एक मेरे लिख देता हूं total price लेख देता हूं यह थोड़ा जादा होगा यह ज्यादा मिनिंग्फूल होगा टोटल प्रैस लिखना और यहां पर अभी current price लिख देता हूं यहां पर अब देखते हैं काम कैसे करेगा यहां पर मुझे तो यहां पर current price की जगाह मैं लिखता हूं current product अब यहां पर जो टोटल प्रैस जाना टोटल प्रैस की मुझे सबसे पहले value चाहिए जीरो फिर मैं चाहता हूं 0 में 12,000 फिर 12,000 में 22,000 में 15,000 तो में कुछ ऐसा चाहिए आप सोच रहोंगे हम ऐसा कैसे कर सकते हैं देखिए मैं इसको न दो पल के लिए comment out कर देता हूं और इससी पुराने value क्या गई थी टू मठ हम इस behavior को थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं देखिए अगर मैं यहां पर इस वीडियो में सो बर कर चुक हूं अब देखना सम आ रहा है यहां पर 25 ठीक है अब यहां पर न जो बाइडिफोल्ट वैल्यू आना यहां पर एक यह जो एरो फंक्शन आना य पोल बैक के साथ सातना आप initial value भी पास कर सकते हैं initial value पास कर सकते हैं for example मैं initial value पास कर दी for example 100 पास कर दी initial value इसका मतलब क्या होगा सबसे पहले accumulator की value होगी 100 सबसे पहले accumulator की value कितनी होगी 100 और current value क्या हो जाएगी 1 हो जाएगी पहले accumulator की value क्या थी 1 current value थी 2 जब मैंने initial value पास कर दी तो क्या होगा accumulator की value हो जएगी 100 मतलब की initial value हो जएगी 100 और फिर 100 plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 10 as होगा मतलब अभी 25 में क्या करो 100 और जोड़ दो तो वो result आएगा मेरे पास मतलब 125 आएगा मेरे पास अगर मैं इसको save करूँ तो आप देखने 125 आ रहे हैं तो आप initial value भी पास कर सकते हैं तो यह जो मैंने आपको एक्स्टरा बतानी थी आई होब आपको एक्लियर होगी होगी अभी तक मैंने आपको क्या बताया अब इसके बाद इसी example पर दुबार आ जाते हैं तो यहाँ पर न तो यह मेरा arrow function है अब यहाँ पर मैं initial value पास कर सकता हूँ नो for example को मा डाल के initial value मेरी 0 मेरी पहले तो total price 0 या ना starting में तो 0 है उसके बाद मुझे total price में क्या एड़ करते जाना है 1200 एड करना है 12,000 एड करना है फिर 22,000 एड करना है फिर 15,000 एड करना है तो मुझे करना कहा है मुझे रिटर्न करना है रिटर्न मुस्ली हम क्या करते हैं जो हमारी इनिशल जो टोटल प्रैस में डालना है आपने वही रिटर्न करना है तो क्या रिटर्न करना है मुझे एक number return करना है क्या number return करना है current product की पहले value क्यों होगा यह पूरा पूरा object इस पूरे के पूरे sorry guys यह पूरे के पूरे object से मुझे चाहिए 12000 मलब कि इसका price चाहिए तो मैं क्या करूँगा current produce लिख दिया मैंने यहां पर current product लिखना है price ओके तो कुछ इस तरह से तो यहां पर total price की पहले initial value क्या थी जीरो टो टोटल प्राइस लस यह काम करना है मैंने बस बाकि सब सही है अब यहां पर एक variable बनालों cost total amount अब मैं मुझे क्या करना है console.log total amount देखते हैं Lisa अब है तो आप देखना total amount और 59,000 total amount और और आही ओप ऊस्वाज आचको कि कि काम हो कैसे रहा है देखिए समझ आता तो मैं आपको बता देते हूं तो है इस सब बहुत पहले तो टोटल प्राइस था तो टोटल प्राइस को ट्रैक करने है करन्ट वैली को ट्रैक करने है और साथ में ट्रैक करने है रिटर्न को हमने ये तीन चीज़े ट्रैक करने है ना तो देखिए तीन चीज़े ट्रैक कर लेते हैं सबसे बहले टोटल प्रैस की निशिल वैल्यू क्या थी जीरो थी current value क्या थी पूरा का पूरा object था जिसमें क्या था product ID भी थी product name भी था और price भी था तो तीनों चीजे थी इसमें तो सोचलो तीनों चीजे है तो मने return क्या क्या था इसमें से price extract कर लिया था और plus total price था जो total price city में क्या होगा तो पहली बार में क्या आगया होगा इसका price 12,000 था ना तो इसमें 12,000 X extraक करके उसमें zero add करके तो पहली बार में 12,000 आगया उसके बाद total price की value क्या होगी 12,000 के विर उसके बाद primary value दूसरा प्रोडक्त दूसरा प्रोडक्त होगा थिका तो दूसरे पूर्टक्ट में से हम फिरेट से एक्सितां करेंगे बफे तो हाजार आ तो बारह हजार 2020 12000 plus 2000 तो कितना हो गया 34000 हो गया 34000 हो गया उसके बाद क्या करना है total price क्या value क्या हो गया 34000 और current value कितनी है 15000 तो कितना हो गया तो 49000 price आगया तो आगे current value कुछ बचे ही नहीं तो हमारे पास 49000 total answer आगया आए होब आपको समझा चुको होगा कि reduce काम किस तरह से कर रहा है अब हम बात करेंगे sort method के बारे में sort method के लिगों को थोड़ा सा अजीब लगता है जावस्क्रिप्ट में बट मैं आपको समझा दूँगा इस वीडियो में I promise sort method किस तरह से काम करता है तो बात करते हैं इसके बारे में अभी बात करेंगे इसी वीडियो में क्या लिखा है और इतना सारा लिखा है मैंने तो इस पर ध्यान मत दीजिए बस मैंने लिखा गया है 0 का 49 लिखा है 0 का 48, 149, 250 कुछ इस तरह से कुछ वैलियो लिखी है मैंने आप उसके बाद A capital A 65 फिर B का 66 हो गया ऐसे increase होता जारा है Z तक 90 तक उसके बाद small letters का small alphabets का 97 फिर B 98 C 99 तो कुछ इस तरह से increase होगे यह जारा है Z तक 122 तक तो यह कुछ इस तरह से value लिखी है यह क्यों लिखी है आपको समझ नहीं आ रहा है अभी समझाएगा 2 मिनट बात देखिए sorting का मतलब क्या होता है sorting का मतलब क्या होता है for example आपको कुछ number दे दिया मैंने for example मैंने number दे दिया 5 number दे दिया उसके बाद solic legal दे दिया उसके बाद SHAD just अगर मैं इसकोач करो तो आप कैसे sort करोगे तो आप कुछ इस तरह से sort कर दोगे सबसे पहले सबसे चोटा नमबर फिर उसके बाद उससे बड़ा नमबर उसके बाद उससे बड़ा नमबर 400 लिख दोगे आप फिर उसके बाद 1200 लिख दोगे आप उसके बाद आप 3000 लिख दोगे तो sort का मतलब simple यह होता है अब sort करने के लिए जाओ स्क्रिप्निक method है sort method तो किस तरह से काम करता है वो देख लेते हैं for example मेरे पास एक array है post array का नाम है numbers और उसमें कुछ values हैं यह तो यही values लिख दी मैंने उसके बाद मैं क्या करूँगा sort करूँगा numbers.sort एक तिस यहां पर मैं बताना चाहूँगा यह sort method है ना यह मेरे original array को mutate करेगा मतलब original array को change करेगा है देखिए हमने बात कि थी forage की forage क्या कर रहा था यह मेरे array था और यहां पर मैंने forage use किया था तो forage क्या कर रहा था इस array को change नहीं कर रहा था original array इसको change नहीं कर रहा था इसी तरह से map map क्या कर रहा था यह जो मेरे original array आना इसको change नहीं कर रहा था नया array दे रहा था मुझे उससे मैं store कर रहा था बट इस जो मेरे original array बना हुए उसको change नहीं कर रहा था, यही filter के साथ था, filter भी मेरा original array change नहीं कर रहा था, यह नया array दे रहा था, original array को change नहीं कर रहा था, ऐसी reduce के साथ, reduce तो array देता है, नहीं reduce तो क्या करता है, एक value देता है, हमें reduce करके, तो यह तो चलो छोड़ो, अब बात करते हैं इसकी, इस sort क्या अगर मैं यहां पर sort method apply करूंगा तो इस sort method इस array को change करेगा यहां पर तो यह मैं इसलिए बता रहा हूं इंट्रिव में पूछ लेता हैं कई बार sort method इस array को यहां पर change करेगा change कर देगा उसके पर मैं क्या करूंगा console.log numbers लिख देता हूं अब यहां पर जो मैं expect कर रहा हूं अपने sort method से वो मैं कुछ यह expect कर रहा हूं यह है expected यहां पर लिक लेता हूं यह expected मैं expect कर रहा हूं sort method से कि मुझे भाई कुछ इस तरह से करके दें ओके बट यह मेरी expectations पर बिल्कुल भी खरानी उत्रा आप देख सकते हैं इसने मुझे क्या दिया रिटर्न में पहले 1200 दे दिया फिर 3000 दे दिया फिर पांस दिया फिर 9 दे दिया यह बहुत इसने वीर्ड रिजल्ट दिया ऐसा क्यों दिया है वह देखते हैं देखिए सबसे पहली बात जावा स्क्रिप्ट में जह हम सोट करते हैं यह numbers हैं जावा स्क्रिप्ट इसको numbers समझ के सोट नहीं कर रहा दुबारा सुनिए जावा स्क्रिप्ट इसको numbers समझ के सोट नहीं कर रहा जावा स्क्रिप्ट इसको string समझ के सोट कर रहा है मतलब जावास्क्रिप्ट ने पहले क्या किया है यहां पर जो 5 ना इसको स्ट्रिंग में लिख दिया इसको यह 9 ना इसको स्ट्रिंग में चेंज कर दिया 1200 है इसको string चेंज कर दिया 400 है इसको string में change कर दिया 3000 है इसको string में change कर दिया फैंक जावा स्क्रिप्ट इसको as a number sort ह्याइस इसको na चेंज कर रहा है गहां और as a string sort करने का मतलब कहा string किस तरह से sort होती है वो देखते है देखें string को sort करने के लिए हम use करते है s की code क्या use करते है s की code वही मैंने लिखा हुआ है मतलब अगर आप string में 0 को देखेंगे 0 लिखेंगे तो उसकी value होगी 48 वन लिखेंगे तो उसकी value होगी 49 ठीक है तो अब यहाँ पे javascript क्या करेगी जो string का पहला character है न सरसे पहले उसको उठा लेगी और उसका s की code देखेगी मतलब 5 का s की code क्या होगा देखें मैं यहाँ पे उपर जाता हूँ मैं और यहाँ पे इसको copy paste कर लेता हूँ तो आपना मेरे साथ बने रही है मैं आपको समझा जूँगा यह किस तरह से sort कर रहा है जावा स्क्रिप्ट तो यह कुछ values थी तो पांच की value क्या थी पांच की value है यहाँ 53 तो यहाँ पे 5 की value है 53 उसके बाद यहाँ पे 9 9 की value है 57 तो 9 की value 57 उसके बाद 9 की value 57 उसके बाद क् में यह स्ट्रिंग में बारास हुआ है जावस्रिप क्या करेगा बारास पूरा नहीं देखने का ना जैसे डिक्शनरी में क्या होता है हम डिक्शनरी में कुछ चीद सर्च कर रहे होता है सबसे पहले हम ए देखते हैं फिर बी देखते हैं फिर सी देखते हैं ऐसे सिरफ 1 को देखेगा सबसे पहले अब 1 का है 49 तो जावा स्क्रिप्ट यहाँ पर 49 सोच के compare करेगा इसको मतलब कि इसको 49 यह 49 है जावा स्क्रिप्ट के लिए S की value में S की code इसका 1 का 49 है यहाँ पर 4 का गया 4 का है 52 तो यह भी 4 का देखेगा तो भी सिरफ 4 का ही देखेगा यह 4 का 52 तो कि 4 का 52 उसके बाद यहाँ पर सिरफ 3 का देखेगा 3 का 51 तीन का यहाँ पर 51 तो यह है अब जावा स्क्रिप्ट इसको लेकर इसको देखते हुए sort करेगा अब सबसे चोटा नमबर इसमें से कौन सा है देखेगे सबसे चोटा नमबर है इसमें 50 49 49 किसके लिए था किसके लिए देख रहे हैं 49 1210 के लिए था 49 लिखा था हम में तो यहाँ पर 1210 सबसे पहले आजएगा क्योंकि 49 सबसे चोटा है तो यहाँ पर 1210 सबसे पहले आगया उसके लिए 51 मतलब की तीने जर उसके बाद आजएगा तीने जर उसके बाद आगया उसके बाद आ रहा है उसके बाद आ रहा है 51 के बाद आ रहा है 52 मतलब की 410 410 400 मतलब की 10 तो मैंने बाद में लिख दिया अगर मैं यहाँ पर 410 भी लिख दूना 57 तो यहां पर कुछ इस तरह से काम हो रहा है आई होब आपको समझ आ चुको होगा कि जावस्क्रिप्ट ने इसका अगर मैं इसको सोट कर रहा हूँ तो मुझे यह आउटपूट में क्यों दे रहा है अब यह इतना विर्ड बिहेवियर है तो इसका एक फाइदा एक नुकसान है फाइदा नुकसान मैं बदा देता हूँ देखिए इसको यहां से हटा देता हूँ नुकसान तो इसको पतल लगए क्योंकि यह numbers को सोट नहीं कर रहा है यह numbers को string में चेंज कर रहा है फिर उसे सोट कर रहा है तो ये तो भाई नुकसान है, अगर numbers को sort करेंगे हम, इसका solution है, बिल्कुल इसका solution है, इसको देखेंगे हम, इसका क्या solution है, बट, अब मान लो आपके पास ये है कुछ, for example, user names, user names है आपके पास, और आपने कुछ इस तरह से लिखा हुआ है, अर्शित, और यहाँ पे लिखा आपने फुर एक्जामपल मोहित यहां पर उसके बाद नितिश ओके तो ना यह इस केस में ना अगर मैं यूजर नेम्स को सोट करूं तो डिक्शनरी के जैसे हम डिक्शनरी में देखते हैं ना उसी तरह से सोट कर देगा मतलब कि पहले ए वले आजेंगे फिर बी वले आजें मैं क्या करता हूं इसको हटाता हूं यहां से नंबर को सोट करके देख लिया मैंने समझ भी लिया नंबर किस तरह से सोट हो रहे हैं मैं यूजर नेम्स को सोट करता हूं और मैं साथ में कॉन्सोल डोट लोग करता हूं यूजर यूजर नेम्स यूजर नेम्स तो आप EFGH हरशित आएगा फिर HIJKLM आएगा फिर उसके बाद N आएगा तो बिल्कुल सही सोट किया इसने एक यहां पर ABCD ABCD था एक आपके पास होता A A B C तो यहां पर बिल्कुल सही सोट करेगा सबसे पहले A A B C ABCD तो जिस तरह से हम डिक्शनरी में देखते हैं बिल्कुल उसी तरह से सोट कर रहा है और बिल्कुल सही काम कर रहा है बट यहां पर एक और चीज देख एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ जो की कुरूशल है वो अगर अगर कैपिटल लैटर्स हों A B C D तो पहले capital letters वाली sorting होगी मैं लगी अगर माल लो ABC हो गया आपके पास capital में उसके बाद हो गया माल लो HRSHIT capital H लिख दिया हमेंने तो यहाँ पर capital H वाला पहले आएगा इसलिए आएगा इसका reason है देखिए यहाँ पर न मैंने ABCD के लिखा है देखिए यहाँ पर S काई code देखिए जो capital letters capital alphabets के ना उनका है 65 से start capital alphabets का जा रहा है 65 से 90 तक capital A का 65 है उसके बाद D का 68 है Z का 90 है मलब की increasing order में जा रहा है 65 से start हो के 90 तक वो जो small है उनकी S की value है वो ज्यादा है S की code है वो ज्यादा है small A का 97 है small B का 98 है तो यह 97 से start हो रहा है तो S की value के coding क्या करेगा JavaScript सबसे पहले जो capital वले आना उनको sort करेगा फिर small वले उनको sort करेगा तो बस यह आपको छोड़ी छोड़ी चीजे ध्यान में रखनी है और कुछ नहीं बस यह हो गया अब आपको यह तो पता लग गया JavaScript में sort method कर क्या रहा है बट अभी तक हम अपने expected output तक reach नहीं कर पाए अब हमें देखना है कि हम expected output तक किस तरह से पहुचेंगे तो यह जो code है इसको मैं हटा देता हूं यहां से यह आपको मैंने समझाने के लिखा था मैं इसको हटा के इसको उपर लिख लेता हूं यह मैंने उपर लिख लिया और इसको भी मैं हटा देता हूं अब यह मेरे पास numbers है जिर देखिए मुझे numbers के साथ sort तो करना है numbers को sort तो करना है numbers.sort यहाँ पे but मेरे को expected output नहीं मिल रही थी वो मुझे किस तरह से मिलेगी वो मुझे करना है अभी मुझे output कुछ इस तरह से मिल रही है numbers अगर मैं लिखूँ तो मुझे यह output मिल रही है 1200 फिर 3400 तो यहाँ पे sort method as a input एक callback भी ले सकता है यहाँ पे optional argument पास कर सकते हैं आप एक callback function callback function में मैं देखिए कुछ लिखता हूँ a को मैं b arrow function लिख रहा हूँ मैं और जो return कर रहा है direct मैं आपको यहाँ पे proper इस तरह से return करने की जरूरत नहीं है आप कर भी सकते है return a minus b for example तो मैं ऐसे कर देता हूँ अब देखना तो यहाँ पे जैसे मैं चाहता था 59410 1200 3000 expected output मुझे मिल गई ascending order में sort हो गया अब यह देखना है यह काम की इस तरह से कर रहा है उसको समझेंगे बाइद आवे एक चीज मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा वो ही यह कि sort method मैंने इस तरह से लिखा और एक और तरीके से लिखता हूँ मैं इसको छोटा चोटा करके नमबर स्टोट यहाँ पर arrow function a, b मैंने आपको कहा था अगर a की return state तो आप directly कुछ इस तरह से भी return कर सकते हैं तो यह चोटा इस तरह से भी लिख सकते हैं आप इस तरह से भी लिख सकते हैं अगर arrow functions आपने नहीं revise के तो कोई बात ने आपके दुबारा revise होगे तो आप इस तरह से भी गर सकते हैं तो same output आ रही है अब यह काम कैसे कर रहे है यह जो चीज है यह काम कैसे कर रही है देखिए आपको समझाता हूँ यह return हो रहा है ना a minus b तो यह चोटा है तो मैं इसको ना दुबारा ऐसी लिख लेता हूँ तो आपको समझाने के लिए देखिए a minus b जो return हो रहा है ना अगर यह return देखिए for example आपको 5,9 को सोट करना है या फिर एक तरह से सोच लीजिए या फिर एक आप बारासो और चारसो दस का example ले लेते हैं for example बारासो कोमा चारसो दस यह example है आपने इन दोनों नमबर में से decide करना है मतलब इस time ध्यान से समझना ऐसा सोच लीजिए कि A है बारासो यह जो A है यह है बारासो दिका है B है B है 410 दिका हम return क्या कर रहे है A-B return क्या कर रहे है A-B अगर A-B जो return करके अगर यह आया positive क्या आया positive मतलब greater than 0 मतलब greater than 0 अगर ऐसा आया देखिए अब पहले देखते है A-B करके देखते है 1200-410 return क्या है तो A-B की value क्या होगी यहाँ पे A-B की value यहाँ पे क्या हो जाएगी A-B की value हो चुके है 790 A-B की value हो चुके है 790 मतलब यह positive है मतलब greater than 0 है अगर यह positive हुआ then हमने करना क्या है हमने B को पहले रख देना है मतलब हमने B को पहले रख देना है A को उसके बाद लिख कर देना है तो मतलब 410 को पहले कर देंगे 410 को पहले कर देंगे और 1200 को बाद में लिख देंगे यह काम कर रहा है यह method यह काम कर रहा है आपको detail में अंदर जाने की जूरूत नहीं इसके बस यह काम कर रहा है समझे रहे हैं मेरी बात अगर यह था positive के case में अगर यह negative होता अगर यह negative होता यह positive था अगर यह negative होता तो हमने करना क्या था for example negative का case ले लेते हैं for example पांच और नो, पांच और नो का देख लेते हैं, देखिए, पांच और नो, तो सोट कर रहे हैं, मानलो, पांच और नो में, पांच माइनस नो कितना आएगा, मतलब ये नेगेटिव है, नेगेटिव आ गया, अगर नेगेटिव हुआ, तो पहले हमने ए को रखना है, फिर ब को रखने है तो यह था तो इसी तरह से उत्य हो रहा है ज्यांकर पहले यह दो नमबर ठाएे फिर उसके बाद यह दो नमबर उठाए इस तरह से वह सोड करता घा और हमें output मिलता गया अगुँ डेटेल में समझने की बदी साल कह सिवां पैसे तना से है काम हो रहे हैं तो यह काम कर रहा है सोट समझ कि आप हम मुझे करना कह देखिए और इसेंडिंग ओडर में सोट करना था तो एक मैंस बी की जगह में लिख दूँगा बी माइनस से बी माइनस से कि तो यहां पे 31200 410 95 अगर आपको प्रैक्टिकल यूज केस देखना ना तो सकते हैं और क्मप्लक्स सोर्टिंग में बी माइनस सेließen माइन ke काम आ सकता है, देखी, मैं आपको ना थोड़ा realistic example देता हूँ, भी sort का, वो देख लेते हैं, इसका realistic example का है, तो मैं इसको यहां से हटा आ देता हूँ, और यहां पे हटा देता हूँ, for example, आप website पे गए होगे, flip card जैसी, वहां पे आपके पास side में option आता है, आपके पास एक option आता है price का, price का एक option आता है low to high, low to high, ओके एक आपके पास option आता है price का high to low, क्या आप जैसे मर्जी sort कर लो, high to low, तो वह क्या कर रहे हैं, वो sorting algorithm use कर रहे हैं, javascript का sort method use कर रहे हैं वो, 100% sort method use कर रहे हैं, इस तरहां से ही उसकारएं वो देख लेते हैं अब पुर एग्जांपल उन्होंने अपना जो प्रोडक्टा रा ने कुछ इस तरह से लिख हुए है और इस अरे में कुछ आपके बास अब्जेक्ट्स है एक पहला है फ्रोडक्ट एडी प्रोडक्ट आइडी फॉर एग्जांपल उसके बा Product name for example, आपने कोई phone का नाम है, कोई laptop का नाम है. Okay. उसके बाद उसका price है यहाँ पर. उसके बाद है उसका price. Okay. और for example, उसका price है यहाँ पर. कुछ भी price हो सकता. For example, 400 price. 300 price है. तो यहाँ पर आसे ऐसे, बहुत सारे मेरे पास object है. तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा प्रोड़क्राइडी चेंज कर दूँगा और यहाँ पर प्राइज को भी चेंज कर देता हूँ इसका प्राइज है तीन हजार इसका प्राइज है दो सो इसका प्राइज है यहाँ पर आठ हजार और यहां पर इसका price है for example 500 रुपए तो यह हो गया अब आपको sort करना है price high to low या फिर low to high तो आपको कुछ इस तरह से sort करना है low to high तो आपको इस तरह से sort करना है कैसे sort करेंगे वो देख लेते हैं अभी बहुत असान है देखिए सबसे पहले मुझे करना गया sort method तो लगाना पड़ेगा products.sort यह method as I input लेगा है callback ओके callback लेगा अब यहां पर मुझे यहां पर दो चीजे चाहिए हैं यहां पर अभी मुझे पहले क्या चाहिए मुझे इसका price और इसका price मलब कि items का price चीए तो यहां पर हम क्या क्या कर सकते हैं a को माभी पहले क्या होगा पहले तो यह पूरा product आ जाएगा पूरा object आ जाएगा b क्या हो जाएगा यह पूरा object होगा मुझे compare क्या करना है उसका सिरफ price compare करना है ओके माइनस कर दूँगा b dot price मुझे क्या करना है मुझे इसको return करना है मुझे इसको क्या करना है return तो मैं अगर इसको सोड़े साइडंग से लिखूँ मैं यहां पर यह return करना है तो इससे क्या होगा यह sort हो जाएगा according to price तो आपको समझ आ चुक होगा मैं यह क्या कोड़ए नोट लोग और पूड़क्ट लिखे लेता हूं तो देखना यह प्रॉडक्ट है मेरे पास इसवोड हो चुके हैं उक आप देख सकते हैं सबसे पहले प्रॉड़क्ट थरी आरहा है प्रॉड़क्ट ठी की इसका प्राइज़ 200 प्रॉड़क्ट वंद आ फिर 8000 वल आ रहा है तो यह हो गया प्राइस लोट हुआ ही बट यहां पर एक चीज और देखनी है तो इस तरह से सोट हो रहा है इतना समझ आ गया होगा बट यह क्या कर रहा है यह सोट क्या कर रहा है यह पूरे के पूरे प्रोड़क्ट को चेंज कर रहा है मैं ऐसा नहीं चाहता है मैं नहीं चाहता है कि यह पूरे के पूरे प्रोड़क्ट को चेंज करें तो इसके लिए मैंने आपको तरीका बताया था आप इसको क्लोन कर सकते हैं क्लोन करने के कहीं तरीके बताये थे spread operator use कर सकते हैं slice use कर सकते हैं तो मैं directly यहाँ पर क्या करूँगा dot slice यह clone हो जाएगा 0 से start होगे और यह clone हो जाएगा और मैं इसको एक नई array में store कर लूँगा const जो लग दूँगा low to high low to high तो किस तरह से अगर products देखूँगा तो products बिल्कुल डिटो वैसी रहेंगा जैसे पहले थे पहले P1, P2, P3, P4, P5 कुछ सेम रहेंगे बट यहाँ पर low to high में क्या है sorted तो यहाँ पर अगर मैं low to high को print करूँगा तो यहाँ पर sorted मिल जाएंगे मुझे यहाँ पर सबसे पहले P3 आ रहा है चुकर इसका price अब से कम था फिर P1, P5, P2, P4 समझ रहे हो बहुत असान था देखिए अगर आपको high to low करना है तो वो भी कर लेते हैं वो कैसे होगा देख लेते हैं यहाँ पर इसको high तो low करना है तो बस यहाँ पर क्या करना है A.price-B.price है इसको हटा दो इसको minus B.price-A.price कर दो तो यह low to high हो जाएगा high to low हो जाएगा तो मैं यह करता हूँ पेस करता हूँ और देखते हैं high to low क्या हो रहा है देखिए सबसे बहले P4 आ रहा है क्यों हो आ रहा है P4 के coding भी सोट हो गया अब हम बात करेंगे find method के बारे में तो हमारे थोड़े method रह चुके है find देखेंगे उसके बाद every देखेंगे sum देखेंगे fill देखेंगे और फिर splice देखेंगे बस इसके बाद अरे array की methods खतम उसके बाद हम आगे move करेंगे बना लेता हूँ बाहर बना लेता हूँ callback function for example मेरे function का नाम है function is length 3 तो मेरे function है as input लेगा कोई एक string और return करेगा अगर उस string की length string.length अगर उसकी length exact 3 हुई तो return करेगा true तो return करेगा false इसको run करके देख लेते हैं एक बार is length 3 को is length 3 नाम के function में pass करते है for example dog देखते हैं true return देगा या false return देगा जो भी यह देगा उसको एक variable में store करा लेता हूँ मैं और यहाँ पे console.log answer कर देता हूँ यहाँ पे true आ रहा है अगर मैं यहाँ पे dog क्या करेगा ना माई और यह पे मैंने find लगाना है मैं find में callback function पास कर दूँगा is length 3 is length 3 पास कर दूँगा यह find क्या करेगा यह देखेगा पहले is length 3 में पास कर देगा hello check करेगा कि क्या इसकी length 3 है इसकी length 3 नहीं है फिर next में move करेगा cat को पास करेगा क्या cat की length 3 है cat की length 3 है तो बस वहीं return कर देगा यह cat मतलब find क्या करेगा इस callback की help से find करने को इस करेगा उस string को जिसकी length 3 अब आप सोच रहोंगे कि भाई dog की भी length 3 है क्या dog में मिलेगा नहीं यह सिरफ first occurrence की बात करेगा जब जैसी इसको पहली कोई ऐसी string मिलेगी जिसको जिसकी length है 3 यह उसी को return कर देगा find method समझ पा रहे हो उसके बाद const यहाँ पे uns नाम का variable बना लेता हूँ और यहाँ पे console.log यहाँ पे uns लिख देता हूँ तो यहाँ पे आप देखना यहाँ पे cat आ रहा है लगी पहला occurrence cat लिख दूँ जिसकी length 3 for example यहाँ पे मैं cat लिख दूँ double t लगा दूँ तो यहाँ पे dog मिल जएगा क्योंकि dog ही पहला occurrence है for example dog कभी मैं dog गी बना देता हूँ तो यहाँ पे undefined मिल गया क्योंकि undefined क्यों मिल रहा है क्योंकि आप कोई ऐसी string ही नहीं है जिसकी length exact 3 है समझ पा रहे हो आप तो यह था cat और यह था find method अब इसको और देख लेते हैं अब हमेशा की तरह मैंने आपको क्या कहा था कि आप इसको अंदर directly as a arrow function define कर सकते हूँ arrow function क्या लेगा as a input आप की string लेगा और return करेगा अगर string dot length equals to 3 हुई तो यह arrow function बन गया तो अब अभी cat दे रहा है मुझे ओके यहाँ पे अगर मैं इसको cat करता हूँ रियलिस्टिक example देख लेते हैं इसको कहां पर यूज करते हैं यह तो आपको समझ आ गया हो क्या रहा है रियलिस्टिक example तो मैं कॉंस्ट यूजर्स नाम का एक अरे बनाऊंगा तो यह यूजर्स नाम का अरे बहुत फेमोस हो चुका है अभी तो यूजर इसमें बड़े सारे यूजर होंगे for example पहले होगे यूजर आईडी यूजर आईडी for example यूजर आईडी 1 उसके बाद यूजर नेम यूजर का नेम होगा कुछ तो ये दो चीज़े होंगी और मैं क्या करता हूँ इसको नीचे copy paste कर लेता हूँ काफी बार और उसके बाद यहाँ पे इसकी ID चेंज कर देता हूँ यहाँ पे 2 कर देता हूँ यहाँ पे 3 यहाँ पे 4 यहाँ पे 5 इसका नेम चेंज कर देता हूँ यहाँ पे हर्ष कर देता हूँ यहाँ पे कुछ और कर देता हूँ यहाँ पर कुछ और कर देता हूँ यहाँ पर कुछ और कर देता हूँ ओके तो मैंने यहाँ पर नाम चेंज कर दें इनके अब मैं क्या करूँगा यहाँ पर मुझे क्या करना है मुझे वो यूजर चाहिए जिसकी user id 3 है ऐसे scenario में हम use करते है find method प्योंकि होता कि हमारे पास user id होते हैं वो unique रहती है अगर किस एक user की user id 3 है तो किस और user की user id 3 नहीं होती तो ऐसा हमारे पास होता है कुछ इस तरह से हम data को organize करते हैं अब हम क्या करेंगे यहां पे users में apply करेंगे find method और देखते हैं कि find method किस तरह से काम करेगा users.find find method क्या करेगा एक user लेगा और मुझे check क्या करना है क्या find करना है user की जो id होगी वो किस के को लोनी चीए for example मुझे user 3 चीए था तो find कर गे मुझे दे देगा यह तो कितना सान है देखिए तो मुझे करना है यहां पे मैं इसको एक variable में store कर लेगा my user name का for example और यहां पे const नहीं आएगा const आएगा और यहां पी इसको देख लेते हैं क्या output आ रही है मेरे पास console.log my user समझ पा रहे हो तो यहां पे कुछ गलती कर दी मैंने user user.user id आएगा user id तो यहां पे देखिए मेरे को user मिल गया यह तो नितिश इसकी user id 3 थी अब सोच रहोंगे कि मैंने कैसे लिख दिया तो बस मैंने यहां पे arrow functions लिख दिया तो आयूब आप उस समझ आ रहोगा यह काम हमने कैसे किया आप ऐसे भी कर सकते आप चाहे तो इसको थोड़ा लंबा चोड़ा करके ऐसे भी लिख सकते हो यहां पे इसको रिटर्न कर सकते हो तो बस यहाँ पर आप मैंने का था अगर आपके पास एक statement है एक ही line है वहीं पर रिटर्न कर रहे हो तो आप रिटर्न keyword लिखने की जरूरत नहीं है हमने arrow function में यह बात पड़ी थी तो आप इस तरह से भी लिख सकते हैं अगर आपको जो आपको असान लगे read करने में वो सही है अगर आप बिल्कुल नहीं हो तो आपको यह read करने में असान हो रहोगा अगर आप बिल्कुल नहीं हो तो आपको यह कुछ इस तरह से read करने में असान हो रहोगा बट यह मुझे यह ज्यादा रिट करने में साहन लग रहा है यह ओके और राइट यह मिल गया मेरे को तो यह हो गया फाइंड मैथड़ अब आज कर लेते हैं अब आज कर लेते हैं एवरी मैथड़ की तो एवरी मैथड़ को समझने के लिए यहां भी सबसे पहले मुझे काम करने है 62 फाइल के साथ तो 62 फाइल के साथ काम करेंगे एवरी मैथड़ क्या काम करेगा देखिए बहुत असान है और एक्जांपल कौन नंबर्स और यहां पर नंबर्स लिखता हूँ मैं इस अरे में क्या जितने भी ऐलिमेंट है वो सारे के सारे इवन है तो कुछ इस तरह से करने के लिए मैं एवरी मैथड यूज़ कर सकता हूँ तो कैसे यूज़ करेंगे देखिए तो नंबर्स तोट यहां पर एवरी मैथड यूज़ करूँगा यहां पर एक लेगा फॉर एक्जांपल यह नंबर और यह क्या करेगा यह चेक करेगा यह चेक करेगा क्या जो नंबर है वो तो से डिवाइड करके जीरो आ रहा है या नहीं आ रहा तो इवन के लिए चेक कर रहा है तो यह यह तो true देगा यह false देगा यह जो मेरा callback function है यह भी true यह false देगा और यह लिख दे तो मैं यहां पर जो callback function है वो क्या return कर रहा है यह तो true यह false मतलब क्या सकते हैं यह जो मेरा function है वो boolean return कर रहा है यह callback function, किसका callback function every का, every भी कुछ return करेगा, every क्या return करेगा, जो every return करेगा, every method return करेगा, वो return करेगा, वो भी true या false return करेगा true या false return करेगा, मतलब कि ये भी boolean return करेगा every method, true तब return करेगा, जब सारे कि, जब ये condition ये जो condition है, जो callback फंक्शन वाली कंडिशन है वो हर एक एलिमेंट पे प्लाई यूरे होगी है समझे हो मतलब कि ये ट्रू तभी देगा जब सारे के सारे एलिमेंट यहां पे इवन होंगे मैं इसको क्या करता हूँ कॉंस्ट अंस में स्टोर कर लेता हूँ ओके और ओधर कॉंसोल डोट लोग अंस में देखता हूँ क्या आ रहा है ट्रू आ रहा है चारे के सारे नंबर मेरे एवन है एक नंबर कर देता हूँ अभी फोल्स आ जाएगा समझरे हो यह बात तो इसी तरह से काम करता है every अब क्या काम करता हूँ ना इसको मैं समझाने के लिए आपको अलग से callback function बनाता हूँ मैं function is even as input लेगा एक number और return करेगा जो number है उसकी 2 से 2 से divide करके वो 0 आ रहा है नहीं आ रहा और मैं यहाँ पर pass कर सकता हूँ directly इस even नाम का function क्या होगा every क्या करेगा इस even नाम के function पहले यह pass करेगा यह condition satisfy होगी ठीक है आगे चलेगा यह condition satisfy होगी ठीक है आगे चलेगा यह condition satisfy होगी ठीक है आगे चलेगा पिर 9 pass करेगा यह condition अब satisfy नहीं हो रही यहाँ false आ गया जब इसको false तक गयाना बस इसने false return कर देना है अगर इसको end तक true मिलता रहा ना end वला भी true मिल गया तब यह true return करेगा समझे रहो every का मतलब है हर एक element को check करेगा यह condition हर एक element पे अगर apply हो रही है हर एक satisfy हो रही है अगर यह वली condition हर एक element पे satisfy हो रही है तभी यह return करेगा true अगर एक भी element ऐसा आगया जिस पर एक condition satisfy नहीं हो रही तो return करेगा false तो ऐसे काम करता है every method समझे रहे हो आप तो मैं इसको फिर से पहले की तरह लिख लेता हूँ इस तरह से इसको मैं हटा देता हूँ यह तो मैंने आपको समझाने के लिए किया था तो आपको समझ आगया होगा every method काम किस तरह से कर रहा है अब यहाँ पे न एक इसका realistic example देख लेते हैं थोड़ा सा तो इसका थोड़ा realistic example देख लेते हैं तो एक मेरे पास था product नाम का मैंने एक array बनाया था किसी file में बनाया था यह बनाया तो मैं इसको use करूँगा अब तो यह product नाम का array है मेरा तो आप product देख सकते हैं product id product name product price यह price दिखा है मुझे यह check करना है मुझे यह check करना है कि हर एक product every product यह हर एक product का price है जो हर एक product का price है वो last है थर्टी थाउजन तो मुझे यह check करना है कि क्या जितने भी product है उन सभी का price थर्टी थाउजन से कम है तो मुझे यह check करना है तो कैसे check करेंगे user card user card dot every dot every method use कर लूँगा मैं callback लेगा और यहाँ पर क्या लेगा cart item लेगा as the input यहाँ पर आप कुछ में नाम लिख सकते हैं बढ़ थोड़ा meaningful नाम रखना तो check क्या करेगा यह चेक यह करेगा जो cart item है dot जो price है किस से कम होना चाहिए इस से कम होना चाहिए 30,000 से अब मैं ना code छोड़ा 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 लिखना शुरू कर दिया अब मैं implicit return यूज कर रहो मतलब कि return keyword नहीं लिख रहा मैं यहाँ पर arrow function directly यूज कर रहा हूँ क्योंकि ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूँ अब मैं काम करेंगे जो डेवलर पर रहा है उन्हें ऐसा ही code लिखा होता है क्योंकि उन्हें experience हो चोगा होता है दो तीन साल का जावा स्क्रिप्ट में तो ऐसा ही काम ऐसे ही code लिखते हैं वह छोटा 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 समझ रहे हो इसलिए आपको थोड़ा फैमिलियर होना पड करने में समझ रहो थोड़ी प्रैक्टिस करोगे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा ओके तो यहां पर रिटर्न करेगा यहां पर कॉंस्ट एक अंस नाम का बना लेता हूँ है और तो यहां पर क्या करूंगा कॉंसोल डोट लोग अंस देखते हैं तो यह भी ट्रू आ रहा है इसका मतलब कि यह मेरे जितने भी आइटम्स हैं उन सभी का प्रैस तीस हजार से कम है समझ रहो पूर एक्जांपल किसी एक का प्रैस में तीस हजार से बढ़ा के पैंथी सजार कर देता हूं अभी फोल्स आएगा क्योंकि अब एक प्रोड़क्ट ऐसा है मेरा जिसकी प्रैस है 35,000 तो इस सब का प्रैस 30,000 से कम नहीं है तो यह था कितना आसान समझ रहो अब बात करते हैं सम मैथटर्ड की सम मैथटर्ड देख लेते हैं क्या करेगा एक्जांपल कॉंस इसमें कोई एक भी ऐलिमेंट ऐसा है जो जो ओड है या जो इवन है लिखता हूं क्या एक भी नमबर ऐसा है जो इवन है देखिए ऐसा एट है यहां पर इवन है तो यह क्या करेगा रिटर्ण करेगा ट्रू रिटर्ण करेगा एक इसको एक भी इवन नमबर मिला अगर एक इसको भी वन number ना मिला, for example, इसको भी मैं odd मना दूँ, तो भी false return करेगा इसको देख लेते हैं कैसे काम करेगा तो बहुत असान है numbers dot sum, यहाँ पर ऐसा callback लेगा एक number और चेक करेगा चेक करेगा जो number number है, उसको two से divide करोंगा, और इसको देखोंगा को जिरो केक्वल है या नहीं तो इसका result मैं uns में store कर लोंगा और console.log uns file number 63 के साथ काम करना मुझे, तो file number 63 लिख दूँगा मैं, अब देखते हैं, तो यहाँ भी true आ रहा है इसका मतलब एक भी number ऐसा है जो true है, मतलब जो even है तो मुझे पता लग गया for example इसको भी मैं क्या कर दूँ इसको भी मैं code कर देता हूँ तो यहाँ पर false आ रहा है समझ रहे हो, some का मतलब कोई एक भी किस एक भी element पर यह condition अगर satisfy होगी ना तो मैं को true मिलेगा है, simple सी बात ही है इसकी, अब इसका थोड़ा realistic example देख लेते हैं तो यही product उठाता हूँ मैं और यहाँ पर products नाम का array है उठाया मैंने और इसको comment out करता हूँ यह product नाम का array है तो मुझे for example check करना है कि क्या किसी भी कोई for example यहाँ पर मैं एक और item add कर लेता हूँ जो है for example यहाँ पर Macbook और इसका price मैंने यहाँ पर 2,50,000 करते हैं for example मुझे यहाँ पर check करना है क्या कोई भी ऐसा product है जिसकी कीमत एक लाग से उपर जा रही है मुझे यह check करना है क्या कोई ऐसा product है मेरे user card में जिसकी कीमत 50,000 से उपर जा रही हो या फिर एक लाग से उपर जा रही हो तो मुझे यह check करना है तो मैं क्या करूँगा simple है user card dot sum मैं क्या करूँगा as input लेगा card item और check करेगा card item dot जो उसका price है मुझे check क्या करना है किसी भी card item कि अगर कीमत एक लाग से उपर जा रही है तो एक लाग तो यह एक लाग तो यहाँ पर मुझे करना है console.log इसको मैं क्या कर रहता हूँ इसको एक variable में store कर लेता हूँ console.log तो यह देख रहा है यहाँ पर यहाँ पर false ने आना चाहिए था तो देखते हैं ओ यहाँ पर यहाँ मैंने एक zero file तू लगा रही गाईस तो यहाँ पर true आ रहा है तो यहाँ पर एक लाग से उपर है price मतलब मेरे product में कुछ items हैं ऐसी जिनका price एक लाग से उपर है समझ रही हो अब for example मैं इसकी price दुबारा से 25,000 कर देता हूँ तो यहाँ पर false आ जाएगा मतलब मेरे product मेरे cart में कोई भी ऐसी item नहीं है जिसका price exceed कर रहा हो एक लाग को तो समझ जा रहा है आपको तो इस तरह से काम करता है sum method तो fill method काफी easy है इसकी अब आपको एक array बनाना है और आपके array में होने चाहिए 10 element और 10 के 10 item होने चाहिए और एक नगेटीव 1 मतलब आपको array बनाना है और उसमें fill करना है आपने उस array को नगेटीव 1 से और उस array की length होने चाहिए 10 तो कैसे कर सकते हैं एका तो देखिए for example const my array और मुझे करे बनाना है तो मैं क्या करूँगा new keyword यूज़ करूँगा उसके बाद array constructor यूज़ करूँगा यहाँ पे length pass करूँगा 10 और इस array को मैं fill कर दूँगा नेगेटीव 1 से उसके बाद मैं क्या करूँगा console.log अगर मैं my array देखूँ तो आप देख सकते हैं नेगेटीव 1 नेगेटीव 1 तो यहाँ पे 10 item हमारे है नेगेटीव 1 और 10 length का array है मेरा और कितनी length है इसकी 10 और सारे के सारे element क्या है negative 1 for example आपको 0 से fill करना है तो 0 से भी आप fill कर सकते है यहाँ पे 10 0 वाला array आजाएगा आपके पास एक तो यह use है इसका एक और use case है इसका for example आपके पास से एक array पहले से है for example const my array और for example इसमें कुछ ऐसा नंबर बढ़े है 1,2,3,4,5,6,7,8 और मैं चाहता हूँ कि आपको 3,4,5 इसको आपको क्या करना है इसको आपको 0 करना है 3,4,5 को क्या करना है 0 करना है तो आप क्या करेंगे my array dot fill आपको fill करना है सबसे पहले आप डालेंगे value किस value से fill करना है 0 से fill करना है उसके बाद start किस index से start करना है 0th index, 1st index, 2nd index तो मुझे 3 से 5 तक 0 करना है तो यहां पर 3 का index का है 0 1 2 2 2 से start होना है मुझे जाना कहाँ पर है देखिये मुझे कहा से जाना है मुझे सैकिंड इंडेक्स से जाना है तो 5 का index का है 0 1 2 3 4 तो यहां पर पर मैं 4th index लिखंगा तो इसमें भिर फ्री और four ही फिल होगा 0 से five नहीं होगा क्योंकि यह जो इंडेक्स है fourth index यहां तक जाएगा मतलब यहां तक जाएगा बट यह include नहीं होगा तो इसलिए में आफ यहां फाय लिखंगा मतलब five माइनस 2 कितना होता है 3 होता है तो ऐसे आप समझ सकते हैं तो अभी कितने element यहां पर जो फिल होंगे 0 से वह तीन element कहां से स्टार्ट होगा second index से मतलब कि 0 1 2 इस index से आगे तीन element फिल होंगे इससे 0 से 3 4 5 0 से फिल हो जाएंगे समझ रहे हो आप तो मैं क्या करते हैं और यह जो फिल है यह आपके original array को change करेगा अब मैं क्या करूंगा console.log करते हूं मैं my array तो देखना यहां पर क्या हो रहा है देखे 1 2 3 की जगा 0 आ चुक है 4 की जगा 0 आ चुक है 5 की जगा 0 आ चुक है और 6 7 8 as it is है अभी आपको यह समझ आ चुक होगा यह फिल मैथड काम कैसे करता है अब बात करते है splice method दो दो चीजों के लिए काम आता है array के बीच में से अगर आपने कुछ delete करना है या फिर insert करना है उके array के बीच में से कुछ delete या insert करना है उसके लिए use होता है splice method for example मैं यहाँ पर const my array बना लेता हूंगे my array ओके और इस my array में मैं कुछ add कर देता हूं तो for example item 1, item 2 और यहाँ पर item 3 यहाँ पर तीन items है सबसे पहले बात कर लेते हैं आपने कुछ delete क्या करना है फिर बात करेंगे कुछ insert क्या करना है फिर बात करेंगे delete और insert दोनों एक साथ कैसे करने है सबसे पहले delete के बात कर लेते हैं तो my array.delete सबसे पहले आपको लिखने starting index क्या रखने आपको for example आपने item 2 को delete करना है तो मैं पहले बता रहा हूं delete के लिए आपने item 2 को delete करना है item 2 का index number देखिए 0 item 1 का 0 item 2 का index number 1 तो first index से आपको start होना है उसके बाद आपको बताने हैं delete कितने item करना है मुझे first index से start होके एक ही item delete करना है एक ही item आपने delete करना है उसके बाद insert आपने कुछ करना नहीं तो आगे आप कुछ ने लिखेंगे insert आपने कुछ नहीं करना इसका मतलब first index से start होना है और एक element delete करना है अब देखते हैं ऐसा करने के बाद मैं अपने original array को देखूंगा console.log my array इसका आपको ध्यान रखना है कि ये original array को change करेगा इसको देखते हैं और यहाँ पे मैं file number 65 के साथ काम कर रहा हूँ तो file number 65 5 लिख लेता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर item 1 item 3 आ रहा है item 2 delete हो चुग है जैसा हम expect कर रहे थे बिल्कुल वैसा हो रहा है तो आपको delete तो पता लग गया अब एक बार insert देख लेते हैं insert कैसे होगा insert तो आपको करना कहा है my array dot splice आपको delete count 0 तो यहाँ पर देखी इसी order में आपको लिखना है start कहां से करना है delete कितने item करना है delete मुझे 0 item करना है वाँ उसके बाद insert insert क्या करना है तो यहाँ पर मैं insert करना चाहता हूँ एक string जिसमें लिख होगा inserted item inserted item तो मुझे यह item insert करनी है अब देखते हैं insert होती है के नहीं होती है आप देख सकते हैं item 1 item 1 first index पे start होना था मुझे first index पे insert हो चुक है inserted item और delete हमने 0 item किये थे तो item 2 delete नहीं होग item 2 आगे shift हो चुक है समझ चुक है आप इस तरह से insert काम करता है अब बात करते हैं delete और insert 数 अपर दोनों एक तरह से काम कैसे करते हैं एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर मैंने delete किया था oke यहां पर मैंने delete किया था जब आप कुछ delete करोगे न delete के साथ-साथ यह आपको return में भी देगा जो भी आपने delete किया for example यहां पर मैं console deleted item ओके और मैं print कर सकता हूँ deleted item को console.log यहाँ पर लिख सकता हूँ deleted item और यहाँ पर deleted item अब देख सकते हैं deleted item एक array है जिसमें क्या है जो भी आपका delete होगा वो इस array में डल जाएगा और आपने उसको print करा लिया बट यह splice method क्या करेगा अगर आप कुछ भी काम करेंगे आपके original array को change करेगा इसलिए मैं original array यहाँ पर देख सकते हैं दो यह items आ रही हैं बट delete करके उसने मुझे return में दिया कि मैंने delete कर दिया यह लो हम उसको किसी array में store करा सकते हैं for example मुझे दो items delete करनी थी first index से start हो कि दो items delete करनी थी तो मैं यहाँ पर दो items delete कर सकता था delete count मैंने 2 कर दिया अब यहाँ पर क्या होगा item 2 item 3 दोनों deleted item में डल जाएंगी यहाँ पर दोनों deleted item में डल चुके हैं और original array मेरा कुछ इस तरह से यही बचा है तो यह मैंने आपको बताना था मैंने बता दिया अब बात करते हैं insert और delete दोनों एक साथ कैसे करना है तो देख लेते हैं insert and delete together या simultaneously जो भी लिख सकते हैं अब कैसे करना है देखिए वो ही काम करना है इस वीडियो को post कीजे try कीजे I hope अपने try किया होगा आप देखते हैं my array.splice सबसे पहले कौन से index से start होना है for example मुझे start होना है first index से for example मुझे delete करना है two items first index से start होगा मुझे do items delete करना है और मुझे insert करना है पुछ new items for example inserted item 1 और एक और inserted item 2 तो मुझे दो items insert करना है वो insert हो जाएंगे मतलब क्या है इसका first index से start होना है दो item पहले delete कर दो item 2, item 3 delete कर दो फिर insert कर दो inserted item 1 inserted item 2 तो मतलब output expected output क्या है item 1 inserted item 1 inserted item 2 तो यह है मेरी expected output तो मेरा original array कुछ इस तरह से बन जाएगा देखते हैं इसको अब देख सकते हैं जैसे मैं expect कर रहा था बिल्कुल वैसे ही आ रहा है item 1 inserted item 1 inserted item 2 अब यहाँ पे मैं दो जाएजे delete कर रहा हूँ यह delete करके return भी कर रहा होगा तो मैं इसको store कर सकता हूँ मैं मैं इसको save कर सकता हूँ किसी array में तो मैं यहाँ पे एक array बना लेता हूँ उसमें मुझे देख आए return करके अब देखते हैं यहाँ पे साथ में मैं लिख लेता हूँ यहाँ भी deleted items को console.log में कि deleted item क्या है मेरी तो आप देखिए deleted item item 2, item 3 जो deleted हुई थी मेरे पास आ चुकी है और जो original array है वो मेरा क्या बन चुक है item 1 inserted item 1 और inserted item 2 तो यह था splice method आप आई होब आपको समझ में आ चुक होगा अब हम बात करेंगे iterables क्या होते हैं और हम बात करेंगे array-like objects क्या होते हैं आपको पहले से भी पता है iterables क्या होते हैं like objects क्या होते हैं but मैं इस वीडियो में clear करूँगा कि iterables क्या होते हैं array like objects क्या होते हैं ता कि अगर आप से कोई भी पूछे भाई iterables क्या होते हैं तो आप बता पाओ अगर आप से कोई पूछे array like object क्या होते हैं तो आप उसे बता पाओ तो start करते हैं देखिए iterables क्या होते हैं iterables होते हैं जिन पर हम अपनी for of loop लगा सकें वो iterables होते हैं for example string और array तो example देख लेते हैं तो यहाँ पर for example मेरे पास एक string है first name जिसमें मैंने लिखा है अरशित मुझे क्या करना है मुझे for of loop लगा के देखनी है तो मैं लगा के देखता हूँ for of loop लगती है या नहीं लगती है for character of first name तो यहाँ पर let भी लिखूँगा let character of first name और उसके बाद मैं क्या करूँगा console.log कर दूँगा character तो देखते हैं तो आप देख सकते हैं किस तरह से अलग-अलग character print हो रहे हैं मतलब मैं for of loop लगा सकता हूँ strings पे क्यों लगा सकता हूँ क्योंकि यह iterable है by the way थोड़ी देर में इस वीडियो में ही हम बात करेंगे कि हम खुद के iterables कैसे बना सकते हैं तो हम iterables की और technical details में जाएंगे कि iterables कैसे बना सकते हैं symbols क्या होते हैं कैसे हम अगर खुद के iterables बनाएंगे तो for of loop किस तरह से काम करेगी तो यह सब हम सीखेंगे बट अभी आप ध्यान दो कि string iterable है और हम उस पे for of loop लगा सकते हैं तो इतना तो clear है आपको और एक और iterable है हमारे पास array यह तो आपको starting से ही पता है array iterable है हम इस पे starting से ही for of loop लगाते आ रहे हैं दुबारा देख लेते हैं इसके बाद for example मेरे पास एक array है item जिसमें कुछ items हैं मैं लिख लेता हूँ item 1 item 2 और item 3 और अब मुझे करना कहा है मुझे for of loop लगानी है तो मैई इसी को यहां से copy करता हूँ यहां paste करता हूँ uncommend करता हूँ यहां character की जगह यहां पर item लिखता हूँ और यहां पर first name की जगह items लिखता हूँ और अब देखते हैं यह for of loop चलती है यह नहीं चलती तो यहां पर for of loop काम कर रही है क्यों काम कर रही है क्योंकि यह भी इटरेबल है ओके और अब हम बात करते हैं यह काम object के साथ कर सकते हैं for example मेरे पास एक object है users नाम का और इसमें कुछ key value pairs है for example पहली है key 1 जिसकी है value value 1 एक और keyword है key 2 और जिसकी value है value 2 और यहां पर मुझे लगाना है और यहां पर भी मैं single code कर देता हूं वैसे कोई फरक नहीं पड़ता पर मैं single code कर देता हूं ओके और देखते हैं कि four of loop अब लगती है नहीं लगती तो यहां पर मैं user लिख लेता हूं तो आप सोच पा रहे होंगे अब नहीं लगेगी देखिए क्या लिखा रहा है अनकोट टाइप एर्र यूजर इस नोट इटरेबल यह खूद ही बता रहा है यूजर इटरेबल नहीं है मतलब object इटरेबल नहीं है अगर कोई आप से बुझे object इटरेबल है क्या तो आपने कहने नहीं object इटरेबल नहीं है ओके तो आपको इतना समझ आ गया क्या इटरेबल है अभी तक जितना पड़ा हमने string इटरेबल है और array इटरेबल है अब बात करते हैं array like objects के बारे में देखिए array like object क्या होते हैं जिनके पास length property होती है तो यहाँ भी मैंने साफ साफ हिंदी में लिखा हुआ है जिनके पास length property होती है और जिनको हम index से access कर सकते हैं वो होते हैं array like object तो जावा स्क्रिप्ट के और technical terms है array like object आप से कोई पूर सकता है क्या string array like object है आप कोगी हाँ array like object है वो क्य request to अर्शित और अब अब मुझे क्या करना है मुझे कि इस पर लेंग प्रोपर्टी लगानी है लगा सकता हूं किया मैं मुझे क्या करना है console.log first name.length तो देखते हैं length property देखिए length property काम कर रही है और मैं क्या कर सकता हूं इसको index access कर सकता हूं किया for example first name का मुझे चाहिए second index पर जो character है वो चाहिए second index पर है r h पर 0, 0 पर h, 1 पर a, 2 पर r तो यहां पर मुझे r मिल रहा है तो बिल्कुल सही काम कर रही है तो यहां पर हम string को क्या बोलेंगे array like object बिल्कुल ठीक बात है अब हम बात करेंगे ignite arrayable के बारे में जो की है sets देखिए set भी कुछ कुछ array की तरह है बट differences है इसमें तो बात करेंगे set क्या है इसे कैसे बनाते हैं इसे कब use करना चाहिए और array और set में क्या differences है तो start करते हैं सीखना देखिए हम array normal array कि इस तरह से बनाते हैं हम ऐसे बनाते हैं const numbers नाम का array बनाने for example मैंने तो मैं इस तरह से बना लेता हूं ठीक है मुझे तीन नंबर कुछ इस तरह से store कर लूँगा अब मुझे अब मुझे array के अंदर number ने store करने मुझे set के अंदर number store करने है पहले set बनाते हैं फिर देखते हैं set होता क्या देखिए तो मुझे क्या करना है set बनाना है numbers नाम का तो मैं क्या करूँगा set को बनाने के लिए मुझे लिखना पड़ेगा new space s capital et set उसके बाद parenthesis उसके बाद semicolon semicolon optional जावस्क्रिप्ने बट फिर भी लगाते हैं हम लोग तो यह set बनाने का syntax है इस तरह से set बनते हैं अब यहां भी मैंने लिख्या it is iterable तो इस पे आएंगे हम दुबारा भी iterable है इसमें four of loop लेका के देखेंगे जब इसमें elements को add कर देंगे store data अब इसमें data store करना है linear order में data store होगा मतलब की array की तरह data store होगा ओके तो कैसे store होगा वो देखते हैं देखें यहां पे आपको करना का है parenthesis में इसके अंदर आप कोई भी iterable लिख सकते हैं अब हमने बात की इस वीडियो में इस फाइल में string भी iterable है array भी iterable है तो यहां पे आप कुछ कोई भी iterable डाल सकते हैं for example मैं यहां पे array डाल देता जिसमें 123 लिख लेता हूं मैं मतलब अब set बन जाएगा इसमें तीन element होंगे 123 यहां पे console load low करता हूं numbers को जो की मेरा एक set है ओके तो यहां पे मुझे file number 67 के साथ काम करना है तो मैं यहां पे file number 67 के साथ काम करूँगा तो अब देख सकते हैं यहां पे लिखा रहा है set के bracket में लिखा रहा है 3 तो यहां पे curly braces के अंदर set के elements लिखा रहा है 1,2,3 एक difference का आपको हमेशा ध्यान रखना है जो की सबसे बड़ा difference है set और array में वो यह कि set में duplicates allowed नहीं है मतलब set में आप एक element को एक से ज्यादा बार store नहीं कर सकते एक element set में एक ही बार present होगा for example अभी यहां यहां पे है one है two है three है तीनो elements different है बट अगर मैं यहां पे three को एक बार over add कर दूं मतलब मैं चाहता हूं कि तीन दो बार आए यहां पे ऐसा नहीं होगा set के अंदर तीन एक ही बार आएगा दो बार नहीं आएगा अब मैं देखता हूं तो आप देखिए यहां पे one two three इस त at और array में काफे different हैं वो यह no index based access मतलब कि आप index based access नहीं कर सकते मतलब आप ऐसा नहीं कर सकते आप कहा रहे हो भाई मुझे numbers है ना जो उसका मुझे दे दो भाई second index पे जो number है मुझे वो दे दो तो ऐसा नहीं होगा तो यहां पे अगर मैं इसको console.log करूं तो यहां पे undefined आएगा मेरे पास आप देख सकते हैं यह किस तरह से undefined आ रहा है तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं index based access नहीं है और यहां पे अगर index based access नहीं है तो order भी guaranteed नहीं है मतलब अगर हम array में कुछ देखिए for example यह मेरा array था यहां पे यहां पे यहां पे जिस order में मैं store कर रहा था item 1, item 2, item 3 यह हमेशा इसी order में रहेंगे इसका order change नहीं होगा कभी बट यहां पे set में यहां पे इस 3 को उटा देता हूं क्योंकि यह ignore हो रहा है वैसे भी यहां पे एगर मैं 1, 2, 3 कर रहा हूं ना इसका order 2, 1, 3 भी हो सकता है तो order की guarantee नहीं है तो इस बात का आप रखने हैं तो हमने देखा कि set क्या होता है set हम बना सकते हैं यहां पे कोई भी इतरेबल लिखकर अब यहाँ पे हमने list लिखी थी यहां पर हम कोई भी इस तरह से number भी लिख सकते हैं string भी लिख सकते है और इस लाइन को यहां से हटा देता हूं तो आप देख सकते हैं तो यहां पर तीन element एड़ हो चुके हैं तीन character एड़ हो चुके हैं ए बी और सी बट यहां पर list ज्यादा सही लग रही है एक तो यह हो गया अब most commonly हम क्या करते हैं यह हम ऐसा भी करते हैं बहुत बार हम set को empty set रखते हैं अब देखिए आप यहां पर empty set है empty set के बाद हम क्या करते हैं हम इसमें values को add करना शुरू करते हैं for example set dot add मैं sorry numbers dot add आएगा numbers dot add मुझे add करने इसमें one तो यहां पर one add हो जाएगा इसके बाद for example मुझे add करना है two तो यहां पर two add हो जाएगा अगर मैं two को दुबारा add करने कोशिश करूंगा तो दुबारा add नहीं होगा टू एक ही बार add होगा for example मेरे पास एक array है जिसका नाम है यहां फिर मैं यहां से कोपी कर लेता हूं अपना रहे मेरे पास एक array है items नाम का set के अंदर आप different data types भी store कर सकते हैं ज़रूरी नहीं है कि same data type store करना है for example मुझे set में अब क्या add करना है items नाम का array add करना है तो यहां पर एक चीज आप हमेशा ध्यान में रखना अगर मैं इसको हटा दूँ यहां से और मैं यहां directly दो array add करो यहां पर for example एक array है मेरे पास item 1 और एक array है item और दूसरा element है इसका item 2 और same array अगर मैं यहां पर लिख दूँ same array मैं नहीं यहां पर लिख दूँ तो अब बताओ क्या होगा किया यह add हो जाएगा अब add हो जाएगा क्योंकि यह अलग array है मेरी और यह अलग array है मेरी और इसका address अलग है इसका address अलग है मतलब अब add कर सकते हैं आप इन दोनों को मतलब ये दोनों JavaScript के perspective से अब अलग अलग है जब आप square packets लगा के नया array बनाते हैं तो वो array हमारी memory के अंदर नया बनता है it doesn't matter कि उसके elements same है के नहीं है वो array नया बनेगा अगर आप ये array बना ले आपने उसके बाद आपने एक और array बनाया तो ये array हमारी memory के अंदर अलग है तो ये array और ये array जावा स्क्रिप्ट के perspective से बिल्कूल different है मतलब हम same चीज अब add नहीं कर रहे हैं हम अलग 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 चीज अड़ कर रहे हैं अगर हम अलग अलग चीज अड़ कर रहे हैं तो हम इसको store कर सकते हैं तो ये कई बार interview में पूछ सकते हैं भई आपको ऐसे दिखा के अब आप store कर सकते हो कर नहीं कर सकते हैं अब आप कर सकते हो कब नहीं कर सकते हैं अगर आपने एक array बनाया एक ही array बनाया एक ही बार मैंने क्या किया square brackets लगा के array बनाया अब इसका एक ही address है यह memory में एक ही बार store हुआ ठीक है अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पर items लिखता हूँ और अब मैं क्या करता हूँ इसको इस तरह से करता हूँ तो अब आप ऐसा नहीं कर सकते अब यह ignore कर देगा अब यह काईगा भाई यह items है यह तो मैंने पहले कही add कर रख है दुबारा थोड़ी add करूँगा तो इसने ignore कर दिया तो यह सा set यह कुछ ज़रूरी बात है अब अब set में एक और important चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो यह set में अगर आपको check करना है कोई element है या नहीं है उसके लिए मेरे पास एक method है for example numbers dot has आप इसमें डाल दिज़े for example आपको one check करना है तो अभी कुछ नहीं होगा but यह return करेगा या true return करेगा या false return करेगा तो मैं यहाँ पे if condition लिगा सकता हूँ for example if अगर मेरे set में अगर मेरे set में one हुआ मतलब मेरे numbers नाम के set में one हुआ तो मैं यहाँ पे console.log कर दूँगा one is present else यहाँ पे लिख दूँगा console.log one is not present तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा रहे है one is present अगर मैं यहाँ से one हटा दूँँ अगर मैं set में one add ही ना करूँ तो आप देख सकते हैं one is not present तो इस तरह से हम काम करते हैं हम देखते हैं कि set में कोई particular value है यह नहीं है इसको मैं भी comment out कर देता हूँ ओके अभी set में क्या है set में दो number है और यह करे है तो यह है set आई हूँ आपको समझा चुको होगा set है क्या अब हम क्या करते है set में जादा जादा सी values add कर लेता हूँ मैं for example यहाँ पर number add कर लेता हूँ 3 add कर लेता हूँ 4 add कर लेता हूँ 5 add कर लेता हूँ 6 add कर लेता हूँ अब यहाँ पर सारा मेरा set बन चुके आप देख सकते हैं अब मुझे करना क्या है यहाँ पर मैंने कहा है set is iterable और मैंने अभी बताया इटेरेरेबल क्या शोगते हैं हम इटेरेबल से फॉर ओ फॉलूप लगा सकते या तो अब इसपे फॉर ओ projets लगा के लेखते हैं मैं यहां पर इसपे करूंबर निön निंप करूंगा मैं इसपे फॉर ओ लगा के ब mouse कैसे लगाते हैं कि Gil警 πα्र ठीच है यहां लिखता हूँ for यहाँ पर let variable का नाम item of इसकी item numbers की ओके तो यहाँ पर number लिखना ज्यादा सही रहेगा for number of numbers मैं numbers camera एक set हैं तो मैं देखते हैं for of loop लगा सकते हैं का ने लगा सकते console.log यहाँ पर number को print करेंगे तो आप देख सकते हैं number अलग-अलग line में print हो रहे हैं इसको मैं iterate कर सकता हूँ इस पर मैं loop चला सकता हूँ तो यह iterable है तो यह था set अब बात करते हैं set को use कब करना चाहिए set को तब use करना चाहिए जब आपके पास unique values हैं और आपको पता है कि एक value एक बार से ज्यादा नहीं आ सकती तो उस case में set यूज करते हैं और एक्जामपल आपके आपने set बनाना आइडिस का पॉंस्ट आइडिस जो यूजर आइडिस होती है तो ऐसी चीज़े होती है ना यह common रहती है यूनीक रहती है तो इस case में आप set यूज कर सकते हैं तो यहां पर आप से कर रहे है है for example const my array my array और यहां पर my array फूर एक्जामपल जिसमें कुछ elements है one two four four five five दुबारा five लिए तो और दुबारा six लिए तो यहां वे आप देखिए क्या है one है two है फिर four दो बार है फिर five पिर six है फिर दुबारा five फिर दुबारा six है अब मुझे क्या करना है मुझ एक ट्रिक यूज कर सकता हूं तो मैं क्या करूंगा इसको एक सेट मनाऊंगा const यूनीक elements नाम का for example यहां पर मैं क्या करूंगा new set बनाऊंगा और इस new set में pass कर दूंगा मैं my array और अब यहां पर क्या होगा देखना my array क्या है my array iterable है तो यहां पर पास कर सकता हूं मैं इसको और अब यहां पर देखना क्या होगा यहां पर console.log करता हूं unique elements अब देखना unique elements कहा रहा चुके हैं one two four five six अब पो unique elements मिल गए और अगर आपको चाहिए कि अभश आप एक और चीज यहां पर क्या मैं लेंट्ट कर सकते हूं? जोट लेंट क्या मैं लेंट्ट कर सकता हूं तो यहां पर लेंट्ट यूज नहीं कर सकते अंडिफाइंड आज एगा, तो आप कुछ इस तरह से यूनीक elements को आप extract कर सकते है array में से, अब मैं अपने my array को भी print करके देख लेता हूँ देख लेते हैं, इस पर तो बेचारे पर कोई असर तो नहीं पढ़ा है, siege का, तो देख ले sorry guys, sorry यहाँ पर my array को देख लेते हैं तो आप देख सकते है, my array मेरा वैसा का वैसी है, उस पर कोई असर नहीं पढ़ा, इस तरह से आप array में से unique elements को extract कर सकते हैं, अब आपको एक task देता हूँ, मैं, आपने करना गया, यह जो मेरा set आ गया न, आपको क्या करना है, इसकी length find करने है, कि इसकी length कितनी है तो आप बताइए, इसकी length कितनी है, देखिए length find करने के लिए, तो मैं क्या करूँगा, एक variable ले लूँगा, let length equals to 0 starting with length 0 है उसके बाद मैं क्या करूँगा इस अपने set पे 4 of loop लगा दूँगा, तो 4 of loop लगा सकता हूँ मैं इस पे, तो कैसे लगाऊंगा, और element let element of unique elements उसके बाद यहाँ बे मुझे element की जरूँए नहीं है मुझे element की जरूँए नहीं है बस मुझे element मिल जाएगा पहली बार, बट मुझे main काम क्या करना है मुझे इसकी length की value को increase करना है length plus plus length की value को increase करना है और इस for loop के बाद मैं length को print कर सकता हूँ तो आप देख सकते हैं, इसमें कितने unique elements है, इसमें 5 unique elements आप देख सकते हैं, 1 है, 2 है 4, 5 है बिल्कुल सही है, तो यह हो गया set आई होगा कुछ समझा चोगा set क्या है, इसे कब use करना है, क्यों use करना है, कैसे use करना है अब हम बात करेंगे maps object के बारे में, देखिए confuse मत होना, थोड़ी दिर पहले हमने पढ़ा था map method पढ़ा था, array का यह maps object अलग है तो यह key value पे store करता है object की तरह, तो इसके बारे में पढ़ना start करेंगे अभी, इसके बारे में पढ़ने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ मैं एक object create करता हूँ, for example मैंने person name का object create किया आप इस पे ध्यान मत दो, जो मैंने लिखा हुआ इसके बारे में अभी आएंगे, for example मैंने person name का object create किया जिसमें कुछ key value पे रहा, for example first name, खरशित, और यहाँ पे age है, for example 7, यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना, तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता था, console.log कर सकता था, person.first name तो first name मुझे मिल गया एक और तरीका था, मेरे पास first name को पाने का वो था, square bracket वाला तो यहाँ पे first name कुछ इस तरह से भी मैं, sorry, यहाँ पे इसको string में लिखना पड़ेगा, अब यहाँ पे एक बात हमेशा ध्यान में रखना, वो ध्यान से सुनो क्या बात ध्यान में रखना है आपको जो मेरा object होता है, इसको object literal भी बोलते हैं, by the way जो हमने curly braces लगाए कुछ से और key value पे रट के, इस syntax को object literals भी बोलते हैं, इसको object literals object literal भी बोलते हैं इसको इसमें क्या होता है, जो हमारी key होती है वो हमेशा string में होती है जो keys होती है जो key होती है, वो किसमे होगी हमेशा string में, या फिर हमारी key होंगी वो किस में होंगी हमेशा symbol में symbol अभी हमने पढ़ा नहीं symbol के बारे में हम बात करेंगे but 99% जो हमारी object की keys होती है वो string में होती है 99.9% 1% हम symbol भी उस कर लें 0.1% वो symbol के बारे में बात करेंगे तोड़ी देर में बट आपको याद धियान रखना है हमारी keys हमेशा string में होती है अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा यहाँ पर एक और string एड़ करता हूँ 1 अब आपको यह नहीं समझा रहा है कि यह वो number है या string है JavaScript ने इसको भी string में change कर दे यह number है तो हम इसको check कर सकते हैं देखिए हमारे पास key मिल जाते हैं हम four क्या कर सकते हैं देखिए हम क्या कर सकते हैं four let key in person तो हम four in loop लगा सकते हैं iterate करने के लिए और हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं console.log कर सकते हैं अपनी key को जो भी मेरी की है उसको मैं चेक कर सकता हूँ one first name image मैं यहां पर type of भी कर सकता हूँ अपनी की तो आप देख सकते हैं यह one भी string है यह one भी integer नहीं है यहां पर तीन बार string है या तीन दीख रहा होगा आपको लिखा हुआ तो यह भी string है मतलब यह तो string में रहेगा या symbol में देगा यह इसने इस one की value यह one दे दी ओके यह string में है अगर मैं इसको simple लिखोंगा तो जावस्क्रिप्ट खुद से इसको string में करके one दिखा देगी मुझे बट है string में यहां पर हमने प्रूफ कर लिए type of operator यूज़ करके तो यह मैंने आपको बताना था आहिए आपको यह अब बात करते हैं map की map क्या है map किस तरह से काम करता है उसके बारे में बात करते हैं देखिए map भी क्या store करेगा अपने अंदर key value pair store करेगा key value pair को store करेगा कैसे store करेगा वो देखते हैं तो मैं बनाता हूँ मैं for example मैं post person बनाऊंगा भी map यूज़ करके बनाऊंगा कैसे बनाऊंगा वो देखते हैं देखिए सबसे पहले मैं लिकूंगा new keyword उसके बाद map map का m capital इस new keyword के बारे में बहुत ही ज्यादा retail में बात करेंगे थोड़ी देर में अभी आपको अगर map बनाना है अपना तो आपको new map तो इस map का actually मैं constructor call होगा फिर मेरा map object बन जाएगा technical terms में हम बाद में जाएगे बट पहले आपको map बनाना है और यहाँ पर key value पर add करने है जैसे हमने set में भी यहाँ पर कुछ इसी तरह से किया था आप देख सकते हैं वैसी मुझे यहाँ पर करना है तो यहाँ पर मेरा खाली map बन चुका है अगर मैं console.log करूँ तो यहाँ पर person करूँ तो आप देखना यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर खाली map आ रहा है इसमें key value पर add करने है तो key value पर कैसे add करने हो देखते हैं देखते हैं person.set मैं key value पर set कर सकता हूँ for example first name key है इसकी value होगी for example अरशित तो first name मैंने add कर दिया उसके dot set यहाँ पर key होगी for example age और जो value होगी for example होगी 7 अब मैं देखता हूँ तो आप देख सकते हैं दो key value पर add हो चुके हैं map के अंदर एक key है first name उसकी value है हरशित एक key है age उसकी value है 7 अब सबसे बड़ा difference object और map में यह है आप map में की किसी भी type की रख सकते हैं मैंने आपको क्या का था object में हमारी की या तो string होगी या symbol होगा but map को use करके आप अपनी key को किसी भी type का रख सकते हैं for example मैं यहाँ पे ऐसा करूँ अगर person.set 1,1 तो यह one अब यहाँ पे number होगा अब देखते हैं इसको यह one यहाँ पे number है समझ पा रहे हो अब एक और चीज़ अब हमने देखना है कि हम कैसे value को access करेंगे key value pair को कैसे access करेंगे कैसे first name की value प्राप्ट करेंगे हम person map से तो वो देखते हैं तो वो करने के लिए for example तो हम object में क्या करते हैं ऐसे करते हैं person.first name यहाँ पे ऐसा आप नहीं कर सकते हैं यहाँ पे undefined आ जाएगा आपके पास और ना ही आप यहाँ पे यह यूज़ कर सकते हैं अपनी brackets तो यहाँ पे भी आपके पास undefined आ जाएगा तो करें क्या फिर देखिए मैं बतातों आपको करना का है person के पास जो मेरा map है उसके पास एक method है get method यहाँ पे आप key डालेंगे अपनी for example मुझे first name चाहिए तो मैं first name लि correct यहाँ पे one लिखके इस तरह से access कर सकता हूँ यह one मुझे मिल जाएगा अब मुझे सारी की स्प्रिंट करने है for example तो मैं यहाँ पे console.log person.keys method यूज़ करूँगा तो सारी की स्प्रिंट हो जाएगी ओके तो सारी की सारी की है अब यह map iterator है ठीक है अब यहाँ पे क्या कर स सकते हैं आप इस पे loop चला सकते हैं इस keys को loop चला के आप प्रिंट कर सकते हैं कैसे करेंगे वो देखते हैं तो मैं इसको यहाँ से हटाता हूँ और यहाँ पे क्या करूँगा मैं for loop चलाऊंगा for let key of person.keys ओके और यहाँ पे मैं क्या करूँगा directly console.log इतना आपको समझ आ रहा होगा मैंने key को print कर दिया one आ रहा है पहले key फिर first name आ रहा है फिर age आ रहा है और फिर one आ रहा है ओके यह one उपर से print हो रहा है तो मैं इसको यहां से इस तरह से कर देता हूं तो यही मेरी key first name age and one तो यह मैंने आपने array key रखनी है one two three one two three यह array आपकी key है इसकी value आप कुछ भी रख लो for example इसकी value रख लेता हूं वन तो तो आप ऐसा भी कर सकते है उके array object होता है तो आप देख सकते हैं कि यह object आ रहा है उके तो यह number string में भेद बाषणाओ नहीं आ कुछ यहां पिछ कुछ भी कर सकते हैं कर दो यहां पर कुछ एक्जामपल 1,1 तो कुछ इस तरह से भी कर सकते हैं आप तो भी no problem तो भी आपको मिल जाएगा तो कोई भी की add कर सकते हैं आप की की कुछ भी data type हो सकती है तो मैं आपको यह प्ताना चाहता था और I hope आपको यह समझ में आ चुका होगा ओके तो मैं इसको जो भी print हो रहा है इसको comment out कर देता हूं यहां से और मैं इसको थोड़ा चोटा कर देता हूं इतना बहुत है मेरे लिए इतना बहुत है इसमें तीन की value पे रहा हैं बहुत है अब यह हैं iterable object iterable नहीं थे object पे हम direct for off loop नहीं लगा सकते थे बट इस पे हम लगा सकते हैं direct for off loop object पे हम for in loop लगा सकते हैं for off loop नहीं लगा सकते हैं बट इस पे हम for off loop direct लगा सकते हैं कैसे लगाएंगे वो देखते हैं देखें for example यहां पे मैं four of loop लगाने है four let यहां पे for example यहां पे अगर मैं लिखों key of person और यहां पे मैं direct करूं console.log key अब देखना यहां पे होगा क्या यहां पे आपके पास यह नहीं है यह key value pair आएंगे यहां पे first name,harshid age,7,1,1 और यह है क्या है यह किस form में दे रहा है यह जो four of loop लगाऊंगा यह मुझे array की तरह दिख रहा है मुझे कुछ-कुछ तो क्या देखों यह array तो नहीं है मैं इसको देखता हूँ type of तो यह तीन object आ रहे हैं तो object तो आ इससे मुझे पता लगेगा यह array है या क्या है तो यह true है मतलब यह मुझे array देगा array में डाल के देगा array में दो value होगी value की होगी दूसरी value होगी ठीक है तो अब array तो आपको पता है कैसी use करना है अब array के अंदर for example मैं यहां पर दो चीज़े लिखता हूँ array को destructure भी करना आ value कुछ इस तरह से print करके देख अब देखते हैं क्या होगा यहां पर एरर आया एरर क्यों आया क्योंकि यहां पर डिरेक्टली कोमा लगा के नहीं लिख सकते आपको destructure करना है तो आपको destructuring वाला syntax लिखना बड़ेगा तो किससे destructure कर रहे थे हम अम destructure कर रहे थे array से तो मैं यहां पर array वाला syntax लगा दूँगा अब देखते हैं तो आप देख सकते हैं कैसे destructure हो चुके हैं की value पे की को मैं use कर सकता हूँ first name उसकी value है Hershid की की है age value है 7 की है 1 उसकी value है 1 अहीं हो आपको समझ आ चुक होगा कि हम कैसे directly for off loop लगा सकते हैं अपने map पे समझ में आ गए आपको सही है मैं देखता हूँ कुछ order नहीं रहा गया ordered fashion में होगा हाँ इसका fashion order होगा मलगे जिस order में आपने डाल यह इसी order में रहेगा ordered guaranteed है इसमें objects में नहीं होता वो तो ये भी मैंने बता दिया आपको ये भी मैंने बता दिया आपको तो map हमारा खत्म हो चुका है अब थोड़ा इसका realistic example देख लेते हैं थोड़ा और एक चीज जो मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पे यहां पे यह आपने map पहले खाली map बनाया था उसके बाद हमने key value पे set की थी तो यहां पे इसको मैं comment out कर रहता हूँ और एक और चीज बतानी है मैंने आपको for example person नाम का मैंने map बनाना है new map मैं यहां पे directly array pass कर सकता हूँ एक ओके और इस array में key value पे add कर सकता हूँ तो key value पेर add करने के लिए मैं array add करूँगा पहली key add करूँगा for example first name उसकी value add करूँगा यहां पे for example harshit एक array है array के अंदर एक और array है उस array के अंदर key value pair है पहली key value pair पिर कोमा डालके एक और array add कर सकतूँ मैं यहां पे for example age और दूसरी value में for example 7 तो आप कुछ इस तरह से देख लो इस ध्यान से देख लो एक array है उस array के अंदर एक और array है जिसके अंदर key value pair रहा है फिर कोमा डालके age कोमा 7 है तो इस तरह से भी मैं इसको कर सकता हूँ और मैं क्या करता हूँ console.log करता हूँ इस तरह से भी आप काम कर सकते हैं और यह तो हो गया अब यहां पे for example एक object है मेरे पास पर सन वन यहां पे है यहां पर आपको for example यूजर का important stuff रखना है पर सन वन का for example id रखनी है id रखनी है one और इसका name रखना है first name रखना है इसका हर्शित तो यह आपका object है आपने object बना लिया यह आपको करना क्या है इस object में कुछ additional चीज़े add करनी है बट उसके लिए आपको object नहीं यूज़ करना आपको map यूज़ करना है इसको मैं comment out कर देता हूं या इसको हटाई देता हूं यहां से समझे लो मेरी बात मतलब मुझे person1 की और information कहीं store करनी है पर मुझे वो information यहां नहीं store करनी है मुझे कहीं और store करनी है तो इस object के लिए मुझे इसके लिए extra information add करनी है इस object के मलब person1 की बट मुझे person1 के अंदर नहीं करनी है कहीं और करनी है तो कहीं और करने के लिए मैप यूज़ कर सकता हूं वालीव याप रखते हूं अब मैगा करूँगा इस map में की वया डीव पर Canon को समझ और मुरी बात की मैं collection करें इस अफ्यक्ट को यह बाएस के यह सेट करूंगा क्ईसी तो यूजर इन्फो मेरा मैप है डोट सलग खेंड करोंगा एले की पर समच वद इस I प्रसन वन उबजेक्ट के पास क्या है इड़ आइड आयए और फस्त ने में एक मैप बनाया उस मैप की की सेट की person1 और उसकी value क्या है उसकी value भी एक object है और उस object में क्या है age है और gender है समझ पारे हो आप ये काम हो कैसे रहा है अब मैं क्या करता हूँ console.log user info देखता हूँ क्या रहा है मेरे पास मेरा map दिख कैसा रहा है तो आप देख सकते हैं मेरा map कुछ इस तरह से दिख रहा है इस तरह से दिख रहा है object की mapping object के साथ हो रखी है अब आप यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक object है object की mapping object के साथ मतलब की है id one first name हरशित और value है age 8 और gender male तो आप इसको कैसे use कर सकते हैं वो देखना हूँ मैंने तो देखते हैं कैसे use कर सकते हैं for example आपको user का सिर्फ id चीए तो आप क्या कर सकते हैं ऐसा कर सकते है person one dot यहाँ पे आप id लिख सकते हैं कुछ इस तरह से तो इससे क्या होगा यहाँ पे मैं इसको console dot log करता हूँ console dot log देखते हैं id क्या आ जाएगी यहाँ पे id one आ रही है और यहाँ पे user info की जगा न अगर मैं extra info लिख होना तो थोड़ा ज़्यादा sense बनेगी इसकी यहाँ पे भी extra info लिखता हूँ तो id दो मिल गई मुझे अब मुझे क्या करना गा है मुझे चाहिए इसकी age चाहिए और इसका gender चीए तो मैं क्या करूँगा console dot log यहाँ पे मुझे print क्या करना है मुझे जाना है extra info के पास एक्स्टा info के पास जाना है और extra info में देखिए यहाँ पे यहाँ पे मुझे get करना है यहाँ पे मुझे get करना है या कौन सी value get करना है मुझे person 1 से get करना है तो मुझे person 1 की जो भी value होगी वो मिल जाएगी person 1 इसकी key है इसकी value का है पूरा का पूरा object तो आप देखना है पूरा कपर object मिल जाएगा मुझे मुझे क्या करना है इस object में से भी आगे age age ढूणनी है तो मैं यहां से dot age लगा के आगे age प्राप्त कर सकता हूँ यहां से तो यहां पर मुझे age age मिल गई अगर माद लो मुझे first name चाहिए था तो sorry मुझे अगर जैंडर चाहिए था तो यहां पर मैं जैंडर कुछ इस तरह से हासिल कर सकता हूँ तो बहुत असान था ऐसी for example मेरे पास है person to object person to object जिसकी id है to id है to first name है इसका harsh for example और यहां पर core key value pair add कर दूँगा person to जिसकी key होगी यह object और जिसकी value होगी यहां पर यह जिसकी nine कर देता हूं जैंडर इसका मेल ही रहने देता हूं और same data अगर मुझे person two से चीए for example मुझे person two का person two का data चीए तो यहां पर person two का भी mail लिखा रहा है क्योंकि person two का भी mail क्या है gender है for example person two का नाम first name मैं यहां पर change कर देता हूं और इसका gender female कर देता हूं तो आप देखना यहां पर क्या होगा यहां पर female आ रहा है तो इस तरह से आप काम कर सकते हैं ओके तो इसकी थोड़ी practice करना इसको बना के देखना मैंने कैसे बनाया है ओके बहुत असान था मुश्किल नहीं था बिल्गुल भी अब हम यहां पर cloning की बात करेंगे हमने बात की थी कि हम object को clone कर सकते मैं spread operator को use करके देखिए हमने क्या बात की थी for example मैं क्या करता हूं एक object 2 बनाना है मैं मुझे object 2 और for example इसको मैं revise हो जाएगा है एक आगर मैं क्या करूं यहाँ पर मैं लिख हूं console.log करं़ यहाँ पर मैं obj को और यहाँ पर唇 constant lot लो Bako क्या करता हूं अब मैं OBJ1 में एक नया की याड कर देता हूं उके तो मैं क्या करता हूं OBJ1 में याड की यहां पर देखिए यहाँ पे मैंने सिर्फ obj में add की थी key 3 यहाँ पे obj में तो add हुई बट साथ में obj2 में भी add हो गई ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि मैंने अभी बता है क्योंकि memory में एक ही मेरे पास object है और उसी object को यह दोनो obj और obj2 point कर रहे हैं इसलिए ऐसा हो रहा है और ऐसा अगर हम नहीं चाहते तो हमें clone करना पड़ेगा मतलब memory में obj2 एक नय object मनाना पड़ेगा ना कि हम इसी कोई point करें तो ऐसा करने के लिए हमने सीखा था क्या सीखा था हमने हमने spread operator सीखा था कुछ इस तरह से हम इसको spread कर सकते हैं इससे क्या होगा अगर मैं obj में key add करूंगा तो वो obj2 में नहीं add होगी तो आप देखना तो obj में key add करूं तो obj2 में वो नहीं add हो रही तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह फाइदा था cloning का अब cloning का एक तरीका यह है एक तरीका और है cloning का वो है obj2 for example और यहाँ पर मैं equals to object लिखना है मुझे dot assign लिखना है उसके बाद यहाँ पर आपको डालना है for example empty brackets मतलब की empty object empty object के साथ आपने किस object के key value पर add करने है इसके साथ तो इस object के key value पर add करने obj के तो मैं obj यहाँ पर लिख दूँगा इस तरह से भी cloning हो जाएगी यह मैंने आपको इसलिए बता है क्योंकि javascript को लिखते हुए कहीं लोग कुछ इस तरह से भी काम करते हैं क्योंकि यह spread operator नया है यह पुराना है तो आपको पुराने code में कुछ इस तरह का code देखने को मिलेगा आप confused नव इसलिए मैंने आपको बता दिया ओके आगे हम बात करेंगे optional chaining के बारे में अभी मैंने code लिख हुआ है इसको मैं हटा देता हूँ यहां से और यहां पर इसको कुछ इस तरह से कर देता हूँ अब यहां पर बात करते हम हम oobject को object में की को किस तरह से access करते हैं या फिर property को किस तरह से access करते हैं dot लगा के for example dot first name मुझे first name चाहिए मैं मुझे मिल जाएगा मैं क्या करते हूँ यहां पर console.log यहां पर क्या कर देता हूँ first name कर देता हूँ अब देखना है यहां पर यहां पर मुझे file file number 70 okay okay guys तो यहां पर मुझे इसको हटाना पड़ेगा तो यहां पर हर्षित आ रहा है आप देख सकते हैं बिल्कुल सही आ रहा है और यहां पर अगर मुझे address यह user का तो मैं क्या करूँगा address यहां पर इस तरह से लिख दूँगा तो मुझे address मिल गया अब address क्या है address कुद एक object है देखें यहां पर यूजर एक object है यूजर के अंदर फर्स्ट नाम के किया है जिसकी वैलू है हरशित एक address नाम के किया है जिसकी value है एक और object तो यहां पर आप देख सकते हैं अगर मैं address को मुझ इस तरह से कर रहे आ अभ मैं करता हूं इसको अब इस कोड़ को करताँ अब इस कोड़ को यहां पर मुर्स तरह करते हूं लिए और में काम करता हूं यहां वे थीक नहीं इसके बारे में अब छफ़bbles करेंगे थीक क्यों और लोगों नहीं है मैं क्या करता हूं यूजर लूटां एड्रेस करता हूं सिर्फ मतलब कि यूजर है यूजर के अंदर मैं रहे थे यह undefined है इसके बाद हम इसकी को access करना चाहरे थे house number तो वो error create कर रहा था error ध्यान से बढ़ी है यहाँ पर error है 70 file में 70.js file में line number 10 में तो line number 10 में error है error क्या रही है cannot read property house number कि जो property house number उसको मैं read नहीं कर सकता of undefined बिल्कुल सही बात है हमने अभी देखा user.address मुझे क्या दे रहा था undefined undefined पर मैं read करने की कोशिश कर रहा हूं house number को जो की exist नहीं करता undefined पर कोई भी property नहीं होती तो इसलिए यहाँ पर यहाँ पर कोई चीज है नहीं आपका डाउट बिल्कुल सही है आप सोच रहोंगे बहुत थारे लोग सोच रहोंगे ओके देखिए कई बर क्या होता है हमें नहीं पता मेरी बात ध्यान से सुनना हमें नहीं पता हमारे उब्चैक्ट में यह अड्रेस अभी तक है या नहीं है हो सकता है अगले सेकिंड में दुबारा सुनना हो सकता है कुछ टाइम बाद exist करें okay तो हम चाहते हैं एर्र ना है हम चाहते हैं यह एर्र ना दे यह undefined दे दे undefined से ठीक है बट error ना दे अगर मैं इसको हटा दूँ यहां से यह error रहा है मैं चाहते हूं error कर नादे undie find दे तो ऐसा कर सकते हम देखिए जाब यहां पे रहा हम कोशित मार्ग रोट कर सकते हैं अगर मैं for example अब मैं यह करके देखता हूँ अगर मैं simple dot लगाऊंगा तो यहाँ पर error आ रहा है अगर मैं यहाँ पर question mark dot लगाऊंगा तो यहाँ पर error नहीं आएगा यहाँ पर undefined आएगा अब बात करते हैं यह question mark dot check कैसे करते हैं यह question mark देखिए इसको read कैसे करना आपने क्या user exist करता है मतलब कि user undefined या null तो नहीं है अगर user exist करता है मतलब अगर user exist करता है तभी मुझे क्या दे तभी मुझे उसका first name दे इसका मतलब यह है अगर user exist करता है तभी मुझे first name दे अगर user exist नहीं करता undefined या null है तो मुझे क्या चाहिए मुझे तो मैं आगए प्रोसीड नहीं करूँगा मैं यहीं पर अन्डिफाइन रिटर्न कर दूँगा और एक्जामपल यहां पर मैं यूजर है न जो इसको यहां से कमेंट उट कर देता हूं और अब अब यहां पर देखिए यहां पर एरर आ रहा है अभी रेफरेंस अरर आ रहा है अभी कोई बात नहीं बट फूर एक्जामपल यहां पर क्या होता यहां पे जो user है ना इसको मैं ना यहां पे let लिख लेता हूँ एक पल के लिए और let user बना के ना एभी comment out करके इस code को और यहां पे क्या करता हूँ let user बना के छोड़ देता हूँ अभी user undefined है अब देखना यहां पे क्या हो रहा है user undefined था इसने क्या किया user अभी undefined था तो इसने क्या किया देखा यह undefined अभी user तो ही नहीं अभी user तो ही नहीं अभी अगर user नहीं है तो इसने क्या किया तो इसने यहीं पे return कर दिया इसने आगे proceed नहीं किया access करने के लिए अगर मैं यहां पे question mark dot ना लगाता करते हैं हम ओके और इसका जो में यूज होता है वो होता है नेस्टिड अब्जेक्टों अगर मेरे पास कुछ इस तरह से यहां पर अंडिफाइंड आ रहा है यहां पर चेक करेगा यूजर है यूजर है उसके बाद एड्रेस का यूजर के इंदे एड्रेस है इसने का भी एड्रेस तो अंडिफाइंड है यूजर के इंदे एड्रेस तो ही नहीं तो बसे आगे प्रोसीड नहीं करेगा मुझे अंडिफाइंड ही दे देगा तो इस तरह से काम करते हैं और आपको समझ आ चुको को ओपिशनल चेनिंग क्या है अब हम बात करेंगे मैं तर्स की और को एकदम समझ आजगी कि मैंने क्या बताया था भी क्योंकि अब मैं बात करूंगा इस चीजों के बारे में बात करूंगा जिन में लोग होते हैं मैं नहीं चाहता कि आपको अच्छे समझा दूंगा बट प्रोब्लम यह है कि जो मैं आपको समझाऊंगा वह आपको याद आला कि मैंने क्या समझाया था स्वाफ कर देखिए सब्सेले बात करते हैं अब अहले आप xo algunas ऐगर आप ऐसने के लिए अश्वास पूलते हैं हमने अगर ऑबजक्ट बोलते हैं मैंट bod ना दाने के लिए हमारे पास पार्व्जाक्ट ₤ मैं क्या और तो यह एक object बना लेता हूं, for example, person नाम को एक object बना लेता हूं, const person, इस object में क्या है, first name है, for example, first name, first name, फर्षित, ओके, और इसमें मैं age set कर लेता हूं, for example, age set कर लिए मैंने 8, अब यहाँ पे, यह मैं नोर्मल person object है, अब, यहाँ पे, मैं क्या कर सकता हूं, मैं कोचे इस तरह से कर सकता हूं, person dot first name, first name, मुझे first name मिल जाएगा, person dot age, मुझे age मिल जाएगा, और मैं इसे print भी कर सकता हूं, यह अभी आपको पता है, तो यह मुझे दुबारा दुबारा बताने की जूर्ट नहीं है, अब यहाँ पे मुझे एक function मनाने इसके अंदर, मतलब मुझे key कुछ भी set कर सकता हूं, तो यहाँ आपल मैं key set कर देता हूं, about, about है, मेरी key, और value क्या है, value उसकी function होगी, तो मैं एक function इसकी value रख लूँगा, तो इसकी value क्या है, एक function, तो यहाँ पे मुझे comma लगाने में comma लगा देता हूं, तो इसकी value क्या होगी, एक function होगी, और देखते हैं, कि इसको मैं function कैसे मनाऊँगा, तो इस function में क्या होगा, simple होगा, console.log, console.log होगा, for example होगा, person name is arshit and person age is it, तो यह हो गया, अब मुझे करना कहा है, मुझे इस function को access करना है किसी तरह से, मतलब इस object, इस method को access करना है, तो कैसे करेंगे, पहले की तरह, person, dot, मेरी key का नाम कहा है, about, यहाँ पे about है, अब यहाँ पे इतना करूँगा ना मैं, तो यहाँ पे कुछ नहीं होगा, मैं इसको console.log करता हूँ, console.log, console.log करूँगा, तो यहाँ पे आप देखना, यहाँ पे पूरा का पूरा function आ रहा है मेरे पास, मुझे पूरा का पूरा function ने चीए, मुझे इस function को call करना है, मैं इस function को किस धंक से call करूँगा भी वो देखना, मैं क्या करता हूँ, इसको call कर देता हूँ, कुछ इस तरह से, इससे function कोल हो जाएगा, जब function कोल होगा, तो यहाँ पे क्या जाएगा, console.log, person name is hrshit, and person age is 8, person age is 8, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या आ रहा है, person name is hrshit, and person age is 8, बट यहाँ पे एक बहुत बड़ी problem है, problem क्या है यहाँ पे, for example, यहाँ पे first name मैंने कल को change कर दिया, इस object में, first name मैंने मोहित कर दिया, तो यहाँ पे, अगर मैं about print कर रहा हूँ, तो अभी भी यहाँ पे क्या लिखा रहा है, person name is hrshit, जबकि मैं change कर चुका हूँ मोहित, मैं चाहता हूँ, कि, यहाँ पे, नाम, वो ही print हो, जो user का, जो person का first name है, मतलब यहाँ पे, person name is, इसके बाद, यह जो hrshit लिखा ना, तो हrshit hard coded ना हो, बहले कि, खुद से लिखा ना हो यहाँ, javascript खुद calculate करे, कि यहाँ पे, जो first name है, वो क्या है, जो name आएगा, वो क्या हैगा, कैसे करेंगे हम, उसी को देखना भी हमने, ओके, तो, यहाँ पे, हम क्या use कर सकते हैं, हम template shooting यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ पे मुझे करना कहा है, यहाँ पे person name is, यहाँ पे मैं place order लगा देता हूँ, मनलब कि कुछ variable की value डालूँगा, मैं यहाँ पे, और person name is कुछ होगा, and, age is, यहाँ पे place order लगा देता हूँ, ताकि आपको समझने में कोई परिशानी नहोगा, अब इतना हो गया, अब मुझे इसके अंदर कुछ variable की value डाल दी है, variable क्या है मेरा, first name, और age, अगर मैं direct यह डाल दूँगा तो देखना क्या होगा, फिर first name डाल दिया मैंने, और यहाँ पे, first name डाल दिया, और यहाँ पे मैं age डाल देता हूँ, age डाल देता हूँ, अब यहाँ पे देखना क्या हूँ रहा है, यहाँ पे error आ गया, first name is not defined, बतलब clear है कि हम इस तरह से तो लिखनी सकते, इस डंग से तो लिखनी सकते, इतना तो clear है, अब हमें लिखना क्या होगा, this.first name, और यहाँ लिखना होगा, this.age, अब यह this है ना, इसको भी समझेंगे, अब यह this क्या है, बट मेरा काम हो जाएगा, यहाँ पे जो मैं चाता था वो हो गया, first name is more it, and age is it, for example मैं यहाँ पे change करता हूँ, कुछ करता हूँ, for example हर्ष करता हूँ, और यहाँ पे age for example 18 करता हूँ, तो यहाँ पे change होके मेरे पास आ रहा है, मतलब जो object में first name की value होगी, वो ही print होगी, और जो age की value होगी, वो ही print होगी, अब इस this को समझते हैं, देखिए, इस this की value ना, हमें तब नहीं पता लगती, जब हम लिखते हैं अपना code, दुबारा सुनना, इस की value हमें तब नहीं पता लगती, जब हम अपने code को लिखते हैं, इस की value हमें तब पता लगती है, जब हम अपने code हमारा run हो रहो होता है, तो run time पे value पता लगती है, इस की, मतलब, जो मैंने बोला, उसको भूल जो, मैं अब को इससान तरीका बताता हूं दिस क्या है देखिए इस वह अब्जेक्ट है देखिए इस function में जो इस वह ऑब्जेक्ट है मतलब कोई अब्जेक्ट है देखिए यह मेरा function है यह मेरा method है function method एक ही बात है बस method क्या है वो object के अंदर define है ठीक है function है जो object के अंदर define है वो method बोलते हैं उसको ठीक है अब इसको function ही समझो about एक function है ठीक है इस function को call कौन कर रहा है person यह डोट लगी है न डोट के साथ है person मतलब इस method के अंदर जो this है वो यह person है मतलब person डोट about करूंगा मैंने about में जो भी this होगा वो क्या होगा यह object होगा मतलब this का मतलब है object फूरा का पूरा object ठीक है अब इस object में के this यह पूरा object है वल्की यह this पूरा person object है और आप क्या कर सकते हैं 이게 first name की value उठा सकते हैं और उठा सकते हैं age की value मुझे पता है आपको समझिने नहीं है वह थारे लोगों को मैं जिन्SU एसको यहां से घाटा देता हूं इसको यहां से हटा देता हूँ, आपको समझा के छोड़ूँगा मैं, चिंता मत करना, यहां भी मैं this लिख जाता हूँ, simple, मैंने किया कि एक function है, function क्या है, function है मेरा about, इसको आप method भी बोल सकते हैं, क्योंकि यह object के अंदर है, इसलिए method भी बोल सकते हैं, अब क्या करना है मु इस function के अंदर जो this use हुआ है, वो क्या होगा, यह object होगा, और वो ही object मेरे पास print हो रहा है, नमझे रहे आप, वो ही object मेरे पास print हो रहा है, वो ही object हो रहा है, अब इस object के पास, यह this क्या है, अगर मैं इस object के साथ, मैं इस में से value एक्स्ट्रेक्ट कर सकता हूँ, for example, this dot, first name तो first name print हो जाएगा यहाँ पर, अगर about लिखोंगा, first name के साथ last name भी चीए मुझे, तो यहाँ पर this dot last name भी, sorry, this dot age चीए मुझे, age भी print हो जाएगी, बस मुझे करना क्या है, मुझे थोड़ा अच्छे तरीके में लिखना है इसको, अच्छे तरीके में कैसे लिख सकता template string use करके, जैसे मैंने पहले लिखा था, मैं क्या करता हूँ, पहले वाला code लिख देता हूँ, अच्छे तरीके से मैंने लिख दिया है, आपको समझ आ गया, this का मतलब क्या है, अब इसके एक और example देखते हैं, अब this का मतलब समझ आ गया आपको, अब मैं क्या करता हूँ, यह जो function है न, यह जो function है, इसको यहां से हट आ देता हूँ, यहां से, function है मैंने हट आ दिया, इसको मैं बाहर use करता हूँ, इस function को, इस function को बाहर define कर देता हूँ, for example, कुछ इस तरह से, और इस function का कुछ नाम दे देता हूँ, for example, person info, person info नाम का function है, और इस function क्या कर रहा है, simple return कर रहा है this.firstname and this.age अब मैं क्या कर रहा हूँ न about की value about की या न इसकी value मैं set कर देता हूँ यह function person info समझे रहे हो आप अब मैं क्या करता हूँ एक और object बना लेता हूँ एक और object बना लेता हूँ person 2 इसका नाम person 1 रख देता हूँ और इसमें इसका नाम चेंज कर देता हूँ मैं for example इसमें इसका नाम कर देता हूँ मोहित नाम कर देता हूँ इसकी age मैं 18 कर देता हूँ about में वही function है मैं क्या अगर तो एक और object बना लेता हूँ person 3 नाम को object बना लिया मैंने person 3 नाम को object बना लिया और यहां पे इसका value change कर देता हूँ for example नितिश कर देता हूँ और इसकी age value for example 17 set कर देता हूँ अब मैं कुछ नहीं कर रहा इस code को ना दो मिनिट देख लो मैंने किया गया कुछ लोग एकदम confuse होगे होंगे मैंने एक function मनाया यहाँ पे function में मैंने सिर्फ एक line लिखिया console.lo person name is यहाँ पे this.firstname हमें नहीं पता this का है भाई अभी हमें पता ही नहीं पता firstname का है अगर मैं इस function को भी directly call करूँगा ना इस function को person info नाम के function को अगर मैं directly call करूँगा हाँ यह तो मेरे पास ना देखिए person name is undefined and age is undefined ओके तो यहाँ पर यहाँ पर यह आ रहा है अभी इसकी चिंता मत करों यह क्यों आ रहा है इसको हम बाद में देखेंगे बट अभी यह जो function है ना यह मेरे लिए भी useless है एक दम useless को यूज निया इसका मैंने किया कि यहाँ पर object बनाया object में की value पर add करते हैं सब को पता है मैंने क्या क्या first name की की फिर first name की है values की हर्ष हर्ष है तो यहाँ पर यह दोनों तो कुछ नहीं आए नॉर्मल है विल्कुल यहाँ पर मैंने about क्या है about एक की है उसकी value मैंने set करती यह जो function है यह यहाँ पर मैं इसको ऐसे call नहीं कर रहा ना मैं सिरफ set कर रहा हूं इसकी value क्या है यह function है ओके अगर मैं यहाँ पर क्या करता हूँ console.log direct person info ना तो मुझे क्या print होगा मुझे function प्रिंट होगा ना पूरा का इसा क्यों और अब देखते हैं अब मैंने को क्या बताया था इस देखने का तरीका देखिया मैं क्या कर रहा हूं अब आउट क्या है अब यह वाला function है तो यह अबाउट को लोगा तो भाई इसको पता लगेगा person name is यहाँ भी this आ गया अब इस this की value क्या है इस about को अभी कोन call कर रहा है person 1 call कर रहा है person 1 this की value क्या है यह person 1 पूरा object है अब इस object में से क्या मैं first name extract नहीं कर सकता हूँ तो वो ही यह first name है कमजरी वाप तो यहाँ पे and h h क्या है this dot h तो h क्या आगी यहाँ पे h8 आगी person 1 थी अभी जब मैंने function use क्या इस this की value क्या थी person 1 थी अब मैं इस function को फिर से call करता हूँ बट अब इस method को call करेगा person 2 मतलब अब जे method call होगा तो this की value क्या होगी person 2 object होगी मतलब भी person 2 का name और h print होगी तो आप देख सकते हैं person name is mohit and age is 18 कितना useful था हमारे लिए this keyword समझ पारे हो आप ऐसी अगर मैं person 3 का करूंगा तो person 3 का data print होगा यह person 3 का data print हो रहा है अभी आपको समझ आ गया होगा यह काम हो कैसे रहा है इसके बारे मैं अभी और बात करेंगे आपको करना गया पहले इतने की practice करो इतने की practice करो और फिर हम file number 72 में काम करना शुरू करते हैं अब हमने इतना तो सीख लिया आपको इतना समझ भी आ चुकोगा बहुत simple है दुबारा समझा देता हूँ अगर हम about method का call कर रहे है कौन सा object call कर रहे है परसन वन कोल कर रहे है इसको dot से आपने क्या देखना है dot से left side देखना है जो भी object होगा इस method में होने वाला this वही object होगा मतलब तो क्या होगा about में अभी अगर person one call कर रहे है about को तो यह this क्या होगा person one होगा तो यही simple सा मतलब था अभी आपको समझा चुकोगा अब आपसे एक सवाल पूस्तों मैं console.log मैं directly यहाँ पर this लिख दूँ क्या print होगा मेरे पास सोचिए तो यहाँ पर मेरे पास print होगा है window object तो यह javascript का na global object होता है window object अगर आप javascript को अपने browser में run कर रहे हैं तो जो this है न अगर आप बाहर फाइल में लिख देंगे this तो आपको क्या मिलेगा एक मिलेगा window object इसमें बहुत कुछ होगा for example alert method है आपके पास आपके पास confirm method है आपके पास ऐसी बहुत कुछ है तो यह object कौन प्रोवाइट कर रहे हैं आप यहाँ पर this लिख सकते हैं या फिर आप लिख सकते हैं directly window तो यहाँ पर एक ही चीज मिलेगी आपको ओके दिस और window एक ही मतलब है जावस्क्रिट में अगर आप directly यहाँ पर लिख होगे अब यहाँ पर यह भी देख सकते हैं यहाँ पर मैं directly यही पर लिखता हूं अगर आप दिस लिखेंगे तो आपको window object मिलेगा अगर आप window लिखेंगे तो आपको window object मिलेगा direct समझ के इतना आप आप चेक कर सकते हैं कि आप this और window equal है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर true आ रहे है this equals to window तो यह हो गया अब आप से एक सवाल पूसता हूं मैं for example मैं function मनाता हूं for example my function है मेरा function है और यहां पर मैं क्या करता हूं console.log this करता हूं तो यहां पर console.log this करता हूं और यहां पर इस function को call करता हूं तो यहां पर क्या होगा अभी अभी यहां पर window object आ रहा है यह क्यों आ रहा है इसको समझते हैं भी देखिए यहां पर क्या होता है यहां पहले मैं normal function मनाता हूं दिस नहीं प्रिंट करता हूं मैं normal function मनाता हूं यहा मैं यहां पर चिंता मत करो मैं आपको समझा के ही छोड़ूंगा देखिए यहां पर Hello World ओ आगया मेरे पास Hello बहुत असान है इस hello world के आने के बाद मैं क्या करता हूँ यह तो program run हो रहा है मैं यहाँ पर अपना window object चेक करता हूँ एक बार आप इस window object में देखना ध्यान से इस window object में देखना आपको my funk मिलेगा मैं नीचे जाओंगा नीचे जाओंगा हाँ यह देखिए यह जो my funk है न यह मेरे इस object में add हो चुका है मतलब मैं क्या कर सकता हूँ ऐसी भी कर सकता हूँ अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ अभी क्या होगा इसको कौन को कर रहा है इस function को को कौन कर रहा है यह window object यहाँ पर इतना समझ आगे आपको बस आपको यही समझाना था कि अगर आप function लिख होगे अगर उसमें आप इस print करोगे तो यहाँ पर क्या होगा window object प्रिंट होगा यह ना हमारे लिए कई बार problem क्रेट कर सकता है इसलिए जावास्क्रिप्ट developers होते हैं वो function के अंदर इस तरह से use strict mode यूज़ कर लेते हैं तो इससे क्या होता है अगर मैं अब my fun को call करूंगा तो यह error आजएगा undefined आजएगा यहाँ पर undefined आगए अगर मैं यहाँ पर strict mode नहीं देखूंगा तो यहाँ पर window object आएगा strict mode यूज़ करूंगा तो undefined आएगा तो ध्यान रखना strict mode आप बिल्कुल फाइल के ऊपर टोप पे भी यूज़ कर सकते हैं तो अभी भी क्या होगा अभी भी undefined आ मजना बहुत असान है लोगों को समझने आती बटाई promise मैं आपको समझा दूँगा अच्छे से देखिए मेरे पास माल एक function है hello function है मेरे पास एक और मैं क्या करूंगा console.lo करता हूं hello world तो काफी simple function है हम इस function कैसे call करते थे hello करके call करते थे तो यहाँ पर hello world print हो गया okay but मैं इस function को dot call method यूज करके भी call कर सकता हूं तो same output आएगी okay किसी भी function को आप dot call use करके call कर सकते हैं okay तो function call हो रहा है same output आ रही है अब आप सोच रहे होंगे अभी मैं this पढ़ा रहा था objects पढ़ा रहा था उनके methods पढ़ा रहा था फिर मैं ने window object पढ़ाया और फिर मैं दूबारा functions प हमारे पास एक apply है और एक bind है अब इन तीन चीजों के बारे में बात करेंगे इनका use देखेंगे क्या होता है क्योंकि आप से interview में पूछ सकते हैं इसी लिए देखते हैं इन तीनों को call apply और bind को देखें पहले न एक example लेते हैं छोटा सा तो मैं क्या करता हूं क्या करता हूं एक object बना लेता हूं for example user 1 का ओके user 1 एक object है यहां पर क्या होगा user का first name होगा first name होगा for example हरशित ओके और user की age होगी for example 8 लिख लेता हूं मैं और यहां पर साथ में होगा एक function मतलब एक method यहां पर method बना देता हूं for example मैं about यह एक function होगा और यह as a input as a दो parameter भी लिखोंगा मैं यहां पर for example मैं लिख देता हूं ओभी और यहां पर favorite musician यहां पर मुझे करना क्या है देखिए मुझे simple console.log करना है console.log और यहां पर console.log करने के बाद मुझे क्या करना है यहां पर this.firstname यह this.firstname करना है this.age करना है और अभी मैं क्या करता हूं यहां से इसके parameter है नहीं हटा जाता हूं एक पल के लिए इसको बाद में लिखेंगे हूं इसको बाद में देखेंगे क्या करना है बट मैंने यहां पर कुछ इस तरहां से लिखेंगे तो मैं क्या करता हूं user1.about इतना लिखेंगे इसको call करता हूं तो आप देखना क्या होगा तो यहां पर हरशी तो rate लिखा आ रहा है समझे हो आप अब मुझे करना गया है मैं एक और user2 बना लेता हूं मैं बट user2 में से मैं about function अठा देता हूं और यहां पर इसका नाम change करके कुछ और कर देता हूं और यहां पर इसकी age भी कुछ और कर देता हूं for example 9 कर देता हूं और मुझे करना क्या है मुझे करना क्या है मुझे user2 में user2 object से call करवाना है user about use करना है simple सी बात मुझे about use करना है user2 क कैसे कर सकते हैं देखिए अभी यहां पे हमने क्या देखा यूजर टू में कोई भी अबाउट नाम का मैथड नहीं है विट मुझे यूज करना है और मुझे कोपी भी नहीं करना मुझे यूज करना है मुझे क्या करना है यूजर मुझे बोरो करना है यूजर टू को बोरो क करेगा user1.about मिलए कि user1 ही call करेगा about को अब about के बाद मैं dot call use कर सकता हूँ और यहां पर मैं pass कर सकता हूं कि this क्या होगा जब मैं इस method को use करूँगा तो जो this है वो किसको represent करेगा मैं यहां पर बता सकता हूँ यह this क्या होगा यह इस disc की binding किसके साथ होगी मतलब कि इस this की क्या value होगी? तो मैं वो याँ पे लिख सकता हूН तो मैं लिख दूँगा यहाँ पे user Two मतलब जो this है इस method के लिए इस अफ़ाओट method के लिए वो user Two है मतलब अगवत। इस टोट फर्स्ट नेम होगा तो user Two टोट फर्स्ट नेम होगा user 2.1 name होगा, मतलब यहाँ पर मोहित प्रिंट होगा और this.age है, मतलब user 2.age होगा, यहाँ पर 9 होगा समझे हो आप, अगर मैं इसको बरन करके देखूँ तो आप देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पर मोहित आ रहा है और 9 आ रहा है समझे हो आप अगर मैं यहाँ पर कुछ भी ना लिखूँ अब output gas करो, यहाँ आप से इंटरीव में पूछ सकते हैं, output gas करो तो यहाँ पर undefined आजएगा और undefined आजएगा, अब भी यहाँ पर कोई dish नहीं है, अब यहाँ पर मतलब कि आपने कोई value नहीं पास की ना, यहाँ पर भी, तो यहाँ पर undefined, undefined चो कर रहा है, अब चाहे आपको user1 के लिए ही call करना हो, इसको, तो आप यहाँ पर लिख दीजिए, bracket में user1 ही लिख दीजिए, यहाँ पर user1 के लिए call हो जाएगा, समझे हो या, for example, user2 होगी, इसकी value तो यहाँ पर user2 के लिए पता लग गया ओके, alright, अब यहाँ पर कुछ और बात कर लेते हैं, for example, यह इतना तो हो गया, अब मुझे साथ में, दो parameter भी लिख देता हूँ, मैं यहाँ पर, एक लिख देता हूँ और एक लिख देता हूँ, favorite musician तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, होबी भी प्रिंट करूँगा, साथ में कॉमा होबी, और कॉमा यहाँ पर फेवरेट musician भी प्रिंट करूँगा और यहाँ पर, अब call में मैंने first argument क्या पास किया, कि this की value क्या होगी इसकी binding किसके साथ होगी और साथ में, मैं बाकी parameter पास कर सकता हूँ, for example, हो भी पास करने है मुझे, तो हो भी पास कर देता हूँ, मैं string में for example, guitar, तो यहाँ पर क्या होगा मोहित, nine, guitar, favorite musician मैंने यहाँ पर कुछ नहीं पास किया और Mozart, ओके तो यहाँ पर आप extra जितने बज़ी argument पास कर सकते हो, call को use करते होगे समझी कि आप इतनी बात अब यहाँ पर इतना हो गया तो मैं एक काम भी तो कर सकता हूँ मैं directly इसको यहाँ से हटा के इसको object के बाहर भी define कर सकता हूँ, एक ही बार मुझे करना गया, about वगयरा कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैंने सिधा function मना लिया, ओके और इस function का नाम मैं रख देता हूँ, about ओके, यहाँ पर मुझे क्या करना है, सिर्फ about को directly call करना है और मैं इस about को call method use करके, मैं किसी this की value कुछ भी set कर सकता हूँ, यह जो this है, इसकी value कुछ भी set कर सकता हूँ देखिए, बिल्कुल सही आ रहा है, अगर मैं user one कर दूँगा, user one और user one कर दूँगा, तो यहाँ पर देखिए, हरशित आ रहा है, 8 रहा है, guitar guitar, Mozart, समझा आ गया आपको ये काम हो कैसे रहा है कैसे cold use हो रहा है यह हो गया call की बात अब बात करते है apply की apply की देखिए call और apply में कुछ difference नहीं है apply भी call की तरह है और internally apply भी call को ही use करता है बस होगा कहा देखिए जो मैं extra argument पास कर रहा हूँ ना यहां पर यहां पर अलग अलग पास कर रहा हूँ अगर आप यहां पर अप्लाई यूज करेंगे तो यहां पर यह अलग अलग पास करने की जगा आपने क्या कर देना है एक इनका लिस्ट पास कर देनी है और आपने क्या करना है इसमें पास कर दीजिए यहां पर कोमा डाल के फेवरिट मुजीशन बाख लिख देता हूं तो यहां पर क्या होगा हरशित 8 गिटार बाख बस पहले मैं अलग अलग पास कर रहा था अब मैंने एक अरे में पास कर दिया है जन् of इतना असान थे अ अब यह होगा अब बात कर लेके हैं बाइंड की बाइंड क्या देखिएं मैं इसको कमेंट कर देऊंड की बात करते हैं मुझे यहां पहले दिस वे पसके उसके लिए क्योगलकिन दालूंगा उसके बाद और ऑर्च रगमेंट है वग लिखता हूंग दिखिए॔र एक्जांपल गय्टर करते है तो फंक्शन करेगा और यहां पर पिछ नहीं करेगा यहां पर इसने funk में स्टॉर करेखर तो इसने function return करा अब in future अगर मुझे कभी भी function को call करना पड़े मैं कर सकता हूं बहुत असानी से मैं कुछ इस तरह से funk call कर सकता हूं तो यह हो गया for example user 2 के लिए करना था मुझे तो user 2 के लिए मुरे पास आ जाएगा यह चीज समझ कि आप यह था call apply और बाइंड यह मैंने मैंने बहुत कोशिश किया आपको असान से असान तरीक हो असान से असान तरीके में समझाने के लिए यह वीडियो मुझे पता है मैंने छे साथ बार ही टेक किया होगा तभी मेरी वाज भी थोड़ी ऐसी हो रही है बस आई हो आप आपको समझ आगे होगा कि call apply और bind क्या है इसे हम कैसे यूज करना है दिस क्या है और यह विंडो क्या है देखिए अगर आपको इतना समझ आ गया ना तो आगे आपके लिए बहुत असान होने वाला है आगे हम बात करेंगे जावस्क्रिप्ट में execution context के बारे में बात जावस्क्रिप्ट कैसे काम करते है कैसे code को read करती है कैसे memory allocate करती है चीजों को तो वह सब बात करेंगे हम बट अगर आपको इतना समझ आ गया ना तो बहुत बहुत सही चीज है क्योंकि यह जो को यह जो call apply bind है ना यह कई बार इसका answer कई बार senior software engineering भी नहीं देवात है अच् अब यहां पर मैं आपको चीज बताना चाहूंगा जो आपको नहीं करनी अक्सर लोगों गलती करते हैं बड़ आपको गलती नहीं करनी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा क्या हो और यहां पर अगर आप सोच चीज बदला बदला लग रहा है तो यहां पर यह बदल चुका है यह गूगल जो कॉंसोल है यह डिफॉल्ट लेवर रोट नीव इशूस नीचे आ चुका है कुछ अपडेट शायद हुआ है इसके अगरान यह दोने चीज़े नीचे आ चुके है पहले ऊपर की लाइन में या रही थी तो अगर आपको कुछ लग रहे है कि बदला यह बदला बाकी कुछ नहीं बदला तो स्टार्ट करते हैं यहां बे मैं एक अब्जेक्ट बना रखा है यूजर वन जिसमें क्या है फॉर्स्ट नेम एच दो प्रपर्टीज एक मैं क्या कर सकता हूं यूजर वन डोट अबाउट मैंसर को को कोल करता हूं तो काफी सिंपल है हर्श्ट दोरेट पिर्ट हो अब मैं क्या करता हूं न हिस आबाउट को न किसी वैरियबल में स्टोर कर लेता हूं ऐसा हमने पहले भी यह मैं क्या करता है इस जो method है, इसकी reference को store किया है, अब मैं क्या करता हूँ, अब इसकी output gas कीजिए, अब यहाँ पे कोई भी यह सोचेगा, कि इसकी output में आएगा हरशितुरेट, बट ऐसा नहीं है, undefined undefined आ रहा है, बतलब यह इस जो भी था object, उसके पास first name नम की property नहीं थी इसको ऐसा क्यों हो रहा है देखते हैं, देखिया, यहाँ पे, अगर मैं उपर, अगर मुझे पता लग जाए, this क्या है, console.log अगर मैं इस function को run करने से पहले this देख लूँ, क्या भी this window को represent कर रहा है, यह window को represent कर रहा है, ना कि मैंने user1 को, ऐसा क्यों आप तो सोच रहे थे, मैंने कहा था, कि मैं अगर कोई चीज dot हो, उससे पहले कुछ लिखा हो, वो object होता है, इसमें तो नहीं है, मैंने तो गलत बताया, नहीं मैंने गलत नहीं बताया, हुआ क्या देखिया यहाँ पे, जब हम इस तरह से करेंगे user1.about, तो यहाँ पे this की value हमें कब पता लगती है, जब हम method को call करते हैं, अभी हमने यहाँ पे अपने function को call नहीं किया, हमने सिर्फ क्या किया, अपना function उठाया यहाँ से, और कुछ इस तरह से अपना function यहाँ पे लिख दिया, अभी यहाँ पे my function को call कर रहे हैं, अब my function को call करेंगे तो इस case में तो this के value window ही होगी न, इसलिए यहाँ पे error आए, अभी undefined undefined आएगा, तो यहाँ पे आपको यह गलती नहीं करनी, समझे रहो, यहाँ पे method को call नहीं कर रहा था, call मैं बाद में कर रहा हूँ, यहाँ पे value क्या होनी चीए, इस method में, इस function में, तो क्या होनी चीए, this की value होनी चीए, user 1, अब बिल्कुल सही है, अब हर्शी तो rate आएगा, तो यह थी, आपको यह गलती नहीं करनी, समझे आप, अब यहाँ बात करेंगे arrow functions की, arrow functions की बात करते हैं, arrow functions का behavior थोड़ा different है दूसरे function से, ए एक बार यह देख लेते हैं, तो यहाँ पर अगर मैं क्या करूँ, यहाँ पर मैं लिखू user1.about, call कर दो इसको, तो यहाँ पर बिल्कुल सही है, हर्शी तेट प्रिंट हो जाएगा, बट मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यह जो मैंने function लिखा न, function declare किया, function declaration लिखा, function expression बोल पर यह पर अब मैं जो बोलोंगो उसको ध्यान से सुनना, arrow function का this नहीं होता, arrow function में this नहीं होता, arrow function का जो खुद का this नहीं होता, arrow function जो this लेता है, वो अपने surrounding से लेता है, मतलब यहाँ पर यह दूद इस होगा, यह क्या होगा, आप एक level अब पहले मैं इसको run करके दिखात अब यहाँ पर, अब यहाँ पर undefined undefined आ रहा है, undefined undefined क्यों आ रहा है, क्यों कि मैंने क्या कहा, arrow function का जो this होता है, arrow function के अंदर जो this होता है, वो this अपने surrounding से लेता है, कहां से लेता है, अपने surrounding से लेता है, यह बात को ध्यान रखना, arrow functions अपने this कहां से लेता है, surrounding का मतल मतलब आद इस फंग्ष्न मतलब सांपर उसका इसका इस होगा भी साफ यह फर कि यूजर वन थिस नहीं होगा अगर मैं इस तरह के और ony और मैं अग्ट मतलब सांपर इसका जो हैं सßब गल ओओ अगर आपको नहीं ययकिन गहता तो आप देख लेना console.log अगर मैं यहाँ पर this करूँ तो यहाँ पर आप देखना window आ रहा है और एक और चीछ arrow function का जो this है उसको आप change नहीं कर सकते for example आप कहो कि मैं इसको call कर लेता हूं और call करते वक्त मैं क्या देता हूं जो मेरा this होगा वो user1 होगा आप तब भी change नहीं कर पाएंगे अगर इस case में भी अगर आप देखेंगे console.log this तो यहाँ पर no effect at all कोई effect नहीं पड़ेगा arrow function पर arrow function इस हमेशा कहां से लेगा एक level उपर से लेगा अपने surrounding में एक level उपर से लेगा मतलब यहाँ पर arrow function ना होता तो this क्या होता अगर कुछ इस तरह से call करता मैं इस तरह से call करता तो this क्या होता तो user 1 होता अब एक level उपर चले जाओ इसके तो this क्या होता है window object होता समझ रहे हो तो यह है arrow function arrow function के case में कलती नहीं करनी और हो सकता है यह आपको थोड़ा confusing लगे बट कोई बात नहीं हम projects बनाएंगे तब इसका real example लेखेंगे कि this की जुरूत हमें कब पड़ेगी उस time आपको एक दम clear हो जाएगा कि arrow functions का जो this होता हों कैसे देखते हैं बस आपने यह देखना है ऐसा सोचना है कि अगर simple function होता तो this क्या होता इस case में user one होता अब arrow function है तो एक level up चले जाओ एक level up चले जाओ मतलब this क्या होगा window object होगा बस यह देखने का तरीक है this अब यहाँ पे एक course मैं आपको बताना चाहूँगा सबसे पहले मैं एक file create कर लेता हूँ और इसको code करता हूँ और यहाँ पे link करता हूँ इस file को और यहाँ पे एक और चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँगा वो है short syntax मतलब की देखिए यहाँ पे अभी पर हम क्या कर रहे थे कुछ इस तरह से function बना रहे थे तो आपको क्या करना है देखिए आप इसका एक alternate लिख देता हूँ मैं आपके लिए आपको ऐसे function के लिए key value pair लिखने की जुरूत नहीं है आप डिरेक्ट लिए ऐसे लिख सकते हैं function का नाम अटाओ function की यवा अटाओ direct about लिख दो मतलब आपने about method क्रेट कर गया इसके अंदर और object के अंदर यो function होते हैं उनी को method बोलते हैं इसलिए आप इसको method भी बोल सकते हैं function भी बोल सकते हैं but more accurate हम इसको method बोलेंगे तो यह और यह बिल्कुल equivalent है आप ऐसा कर सकते हैं user1.about तो यह बिल्कुल सही काम करेगा तरशी तो रेट आ रहा है अब हम बहुत important topics के और move कर रहे हैं अब हम बात करेंगे methods के object oriented programming के बात करेंगे actually object oriented programming बहुत simple है मैं आपको समझा दूँगा चिंता मत करो but हम क्या कैसे सीखेंगे सीट को हम सीखेंगे कि हम अभी क्या problem face कर रहे हैं हमारे code में अभी क्या कमिया हैं उसको दूर करेंगे ओके हम अभी थोड़ी दिर तक हम सीखेंगे proto हम सीखेंगे prototype prototype हम सीखेंगे class तो यह सब चीज़े सीखेंगे और यह interview में पूछी जाती है और यह as a JavaScript developer आपको आनी ही आनी चाहिए और बात यह है कि 99% developers को नहीं पढ़ता आ है यह सब चीज़े किस तरह inventory करती है और यह प्रोमिस मैं अपको अच्छे से समझा दूँँगा यह सब चीज़े किस तरह से काम करते हैं बस आपको patience रखना है जो मैं समझा रहूं हैं अच्छे से practice करकर देखनी है ओके बस आपको समझा दूँगा मैं I promise इमेल, एज, एड्रेस, एड्रेस में मैंने simple string लिख दिया है, यहाँ पर दो methods है, about और is 18, जो सब को पता है, मैं थोड़ा इसको थोड़ा जूम आउट करता हूं, और यहाँ पर about मैंने कुछ ने लिखा, जो भी, क्या करेगा, first name print कर देगा, और साथ में लिख देगा, first name is, dash year sold, तो यह print कर देगा, simple, simple object है, इस object हम use कैसे करते हैं, for example user.about, user.about करूंगा मै, जो रिटर्न कर रहा है, जो रिटर्न कर रहा है, मैं उसको string में store कर लेता हूं, ठीक है, about user, for example, string में store, sorry variable में store कर लिया, यह return क्या करेगा, string return करेगा, उसको मैंने一個 variable में store कर लिया, और मैं को सक तो उसको भी प्रिंट कर सकता हूं कॉंसोल डोट लोग अबाउट यूजर ओके तो इस तरह से मेरा अब्जेक्ट बन गया बट इस अब्जेक्ट में यह अब्जेक्ट और ठीक है बट सोच यह कि मुझे ऐसे ऐसे एक मिलियन अब्जेक्ट चाहिए इसे यूजर थ्री होगा यूजर फोर होगा ऐसे मुझे लाखो क्रोडो यूजर्स चाहिए अब लाखो क्रोडो यूजर्स हम इस तरह तो बनाने सकते ना कि हम पहले एक यूजर बनाए फिर दूसरा इतना टीडियस काम हम नहीं कर सकते हमें कुछ better approach तोननी पड़ेगी इसके लिए इसके लिए हम क्या करेंगे हम एक function मनाएंगे हम एक function मनाएंगे ओके और जो function as a input लेगा as a input क्या लेगा first name, last name, email, age, address as a input यह सब चीजे लेगा और return कर देगा मुझे एक object यह function क्या return करेगा यह function return करेगा object ठीक है बलिव कि object create करेगा और return करेगा that function create object पहले object create करेगा object create करने के बाद उसमें कुछ values key value pair add करेगा second step क्या होगा इस function का add key value pair और third step क्या होगा उस function को return करेगा तो और उस object को return करेगा फिर object को return करेगा तो इस function का ये काम होगा ऐसा function देखते हम कैसे बना सकते हैं function लिखा मैंने function का नाम रखता हूँ for example मैं create user create user तो function user create करेगा इसलिए मैं user create नाम रख दिया इसका यहाँ पर क्या लेगा है क्या लेगा यह first name लेगा last name लेगा email लेगा age लेगा address लेगा as a input तो मैं यहाँ लिख लेते हैं जो भी parameter है first name last name email age and address ओके तो यह function as a input यह सब दिखे लेगा उसके बाद मैंने क्या आगा यह function को यह object create करेगा अब यह मैं माहा लेता हूँ यह खाली object है एक user नाम का खाली object है यहाँ पे इसके अंदर ओके अब मुझे करना क्या है मुझे उसके बाद देखिए add key value pair मुझे इस object में key value pair add करने है तो बहुत असाना है कैसे करते हैं dot notation use करके कर सकते हैं user dot first name की हो जेगी first name colon नि लगाउंगा मैं equal to लगाउंगा क्योंकि हम equal to लगागे key value pair add करते थे ना खाली object में हम कैसे key value pair add करते थे इस तरह से करते थे for example first name अगर मैं ऐसे लिख दू हार्ड कोड हर्शित अब मुझे ऐसे ने लिखना क्योंकि first name मेरे पाद super receive हो रहा है तो यहाँ पर मैं वह वह वाला first name उपर लिख दूँगा ओके तो यहाँ पर इतना हो गया अब इसके बाद मुझे करना कै मुझे first name अड्ड कर दिया इसके बाद user.list name last name add कर देंगे last name add कर दिया ओके उसके बाद user.email email add कर देंगे हम जो उपर से receive होगा उसके बाद user.age age add कर देंगे उसके बाद user.address address add कर देंगे और राइट तो यहाँ पर हमने एक object बनाया object में हमने key value पर add कर दिया अब उस object को return करने हमें simple है but return करने से पहले मेरे object में यह दो methods भी तो है इनको भी तो लिखना है तो हम इसमें यह methods भी add कर देते हैं तो user.about यहाँ पर function को यह जो function है जो object return करेगा इसमें आपको function निपास करने है function बार बर क्यों पास करने है function तो same ही रहेंगे न about क्या होगा about एक function होगा ओके तो बिल्कुल सही है अब जैसे about है वैसियम क्या कर सकते हैं is18 function है simple is18 function क्या करेगा check करेगा age अगर 18 है 18 है तो true return करेगा 18 से कम है तो false return करेगा ओगे तो यहाँ पर हो गया यह अब जो मेरे object में मुझे चाहिए था वो मैंने sub add कर दिया इस खाली object में अब मुझे simple करना गए इसको return करना है return user बहुत simple था अब मुझे इसकी जुरूरत नहीं है इसको हटा देता हूँ अब मैं क्या करता हूँ अबना object create करके देखता हूँ इस function को use करके देखते हैं कैसे करेंगे for example const user1 equals to create user और यहां पर यहां पर पास करता हूँ first name for example फरिक्जामपल हर्षेट last name पास करता हूँ for example वसेश्ट उसके बाद मुझे पास करना है email for example hrshed add rate gmail.com रोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख जाए उसके बाद मुझे क्या पास करना है तो email के बाद age पास करना है age पास कर देता हूँ for example 2 या 3 इसके बाद address पास कर देता हूँ for example कोई भी string पास कर देता हूँ my address तो ये हो गया मेरा एक object बन गया अब देखते हैं subject पो प्रिंट कर गए बना भी है या नहीं मतलब मेरा function काम कर भी रहा है या नहीं console.log user1 तो देखते हैं तो आप देखिए user1 क्या है object है इस object में देखे सब कुछ है about है address है age है email है first name है is18 function है last name है अब देखते हैं जो user is18 है या नहीं method भी call करके देख लेते हैं अपने .is18 तो यह क्या return करेगा या तो true return करेगा या false return करेगा जो भी return करेगा मैं यहां पर एक variable हमना लेता हूँ variable का नाम है is18 रख लेता हूँ for example पुर मैं क्या करता हूँ console.log is18 उप्रिंट करेगा देखता हूँ क्या आ रहा है तो यहां पर false आ रहा है user जो है वो 18 नहीं है तो मैं करता हूँ इसको 18 कर देता हूँ तो यहां पर true 18 से बढ़ा करूँगा तो भी true तो function था एक और function कोल करके देख लेते हैं method object के अंदर जो function होते हैं इसको method बोलते हैं और मैं interchangeably बोलता रहता हूँ तो it doesn't matter आपको यह समझना है बस method किसको बोलते हैं functions को जो कहां पर होते हैं object अंदर अब यहां पर मुझे करना क्या है यह हो गया अब मैं एक और method कोल करके देख लेता हूँ for example const about नाम का variable बना लिया user1.about देख लेते हैं और इस about को प्रिंट करके देख लेते हैं यहां पर about और अब देखते हैं खरशित is 19 years old इतना सही है ओके आपको बनाना आगया एक ऐसा function जो आपके लिए object create करेगा बड़ इसमें बहुत बहुत जादा कमिया है उन कमियों को देखते हैं क्या है मैं इस code को ना यहां से उठा के इस file में ले जाता हूँ by the way मैं इस code को multiple file में इसलिए split कर रहा हूँ ताकि अगर आप कल code देखें तो आप एक ही file में बहुत सारा code देखें थोड़ा confused न हो जाएं इसलिए मैं multiple lines में करता हूँ multiple files में करता हूँ देखें अब यहां पे इसमें कमियाब होता है तो कमियों को देखने से पहले पहले मैं इसका यह चेंज कर लेता हूँ मुझे काम करना है 78 file में ओके तो 78 file में same code है इसलिए यहां पे same output आ रही है यहां पे कुछ कमिया है कमिया देख लेते हैं पहले फिर आके बात करेंगे इसी तरह मुझे यूजर 2 क्रेट करना है जिसका अलग है सारा कुछ नाम सब अलग है यह यूजर 2 बन गया for example अब मैं क्या करता हूँ एक यूजर 3 बना लेता हूँ एक यूजर 3 बना लेता हूँ और एक यूजर 3 बन गया मेरा for example अब यहां पे आप सोचे हों कि इसमें कमिया सब कुछ बढ़िया तो गाम कर रहा है देखिए यहां पे जब यूजर 1 बनेगा तो एक object बनेगा उस object में दो methods होंगे यूजर 2 बनेगा फिर से object बनेगा उसमें भी दो methods होंगे यूजर 3 बनेगा वो भी object होगा उसमें भी यह दो methods होंगे अब जितनी बार यूजर बनेगा उतनी बार यह क्या बनेंगे यह methods बनेंगे और जितनी बार यूजर बनेगा उतनी बार यह method बनेंगे उतने ही method मेरी memory के अंदर store होंगे अगर मेरे एक million users हैं तो एक million बार ये methods बनेंगे और उतना ही मेरे memory fill होगी मतलब यहां पर मुझे कितनी copy चाहिए इस object की इस methods की इस method की मुझे एक ही copy बहुत है क्यों? क्योंकि ये method same है हर object का चाहिए user one हो चाहिए user two हो चाहिए user three हो ये जो method की definition है ये हमेशा same रहेगी ये इसमें कोई change नहीं है बट अभी क्या हो रहा है अभी मैं user one बना रहूं तो दुबारा बन रहे है memory के अंदर user two बना रहूं ये memory के अंदर दुबारा बन रहे है तो यहां पे मैं क्या करता हूं इन methods को यहां से निकालता हूं यहां से मैं निकालता हूं इनको यहां से निकालके उपर एक object मना लेता हूं user methods करके तो users method करके एक object मना लिया और उस object के अंदर मैंने क्या किया इनको लिख लिया यह जो method है उनको लिख लिया तो यहाँ पे यहाँ पे about simple about लिखता हुँ मैं यहाँ पे simple is 18 लिखता हूँ यहाँ पे comma लगाता हूँ और यहाँ पे colon लगाता हूँ ओके तो आपको समझ आ गया एक मैंने अलग से object मनाया इस object में क्या है की value pair है पहला की है एक पहला की about है जो कि किया एक method है दूसरा की है is 18 जो कि एक method अब मैंने क्या किया memory के अंदर ये function अलग से store कर लिए ये method अलग से store कर लिए एक object के अंदर अब यहां पर मैं इनकी reference store कर सकता हूँ reference store करने के मतले मैं कुछ इस तरह से कर सकता हूँ user.about इक वस्तु यूजर मैं थर्ष डोट अब अब मेरी वा प्रोब्लम दूर हो गई अब आप सोचे होंगा यारी प्रोब्लम कुदूर कैसे होगी अभी मैं तो ही कर रहा हूँ तो मैंने क्या किया user.about इक्वल्स तो यही method तो लिख दिया देखिए अगर हम इस तरह से करेंगे न जावस्क्रिप्ट में यह method कहीं पर store हो चुक है यह भी कहीं पर store हो चुक है जब मैं इस तरह से लिखूंगा न मैं इसकी reference लिख रहा हूँ यहां पे मैं इसका address लिख र तब यह method create नहीं होंगे यह एक ही बार create कर दिया है मैंने और मैंने यहां पर store कर रहा हूँ internally javascript क्या store कर रहा है इसका reference मतलब कि यह method है इसका reference मतलब कि इसका पता इसका address क्या है जब javascript को इसको call करने की जूरुत पड़ेगी तो javascript यहां पर जाके इसको call करेगा मतलब सही है अगर आपको नहीं समझाया मैं आपको highly suggest करूँगा कि आप मेरा course starting से लेकर end तक पूरा देखे जिसमें मैंने सब बलाया था reference type primitive types कैसे store करते हैं कैसे clone करते हैं कैसे कर बाते हैं अब यह हो गया अब मुझे करना कहा है अब मैं check कर लेता हूँ कि मेरा method काम भी कर out देख लेते हैं तो अभी कुछ नहीं होगा क्योंकि जो return करेंगे मैं उनको console.log भी कर लेता हूँ तो इससे क्या होगा इससे देखते हैं क्या होगा console.log और console.log अब यहां पर हो क्या रहा है यह बिल्कुल सही काम हो रहा है दोनों method काम कर रहे हैं बिल्कुल और जितनी बार मैं object create करूँगा उतनी बार यह methods बनने रहे हैं मतलब मैंने एक copy बना के रख ली अलग से और मैं उनी copies को use कर रहा हूँ उनका address डाल रहा हूँ यहा तो बिल्कुल सही है और यहां पर for example कुछ changes करके देखते हैं for example 9 for 17 तो बिल्कुल सही काम कर रहे हैं अब यह दो हो गया बट इसमें भी एक problem है आप सूच रहों कि यार पहले इसमें problem थी इसमें problem है अब इसमें क्या problem है सब सहीत हुए है देखे इस पर जर्चा करते हैं और यहां पर file को change करता हूं देखे हम अपने code को improve कर रहे हैं हम अपने code को improve कर रहे है अब यहां पर problem क्या है for example मैंने सोचा कि यार इस user के पास ना एक और method होना चाहिए तो user एक और method user के पास एक और method होना चाहिए तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे एक method बना लेता हूँ for example sing function जो कि return करेगा तो यहाँ पे मैंने कुछ भी लिख दिया तो यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि मेरे जो user है उनके पास एक और method होना चाहिए अब यहाँ पे लिख है मुझे तो यहाँ पे भी लिखना पड़ेगा तो यहाँ पे लिखेंगे कैसे लिखेंगे user.sync equals to user methods.sync और अब call करके देख लेता है इनको about call कर रहा था मैं sing call करके देख लेता हूँ तो बिल्कुल सही काम कर रहा है यहाँ पे for example आपको यहाँ पे बहुत सारे method add करने है for example आपको हजारो method add करने है तो हजारो method add करोगे तो यहाँ पे भी आपको हजारो method लिखने पड़ेंगे और क्या पता कभी ऐसा टाइम हो गलती से आप यहाँ पे लिखना भूल गए तो problem हो जाएगे का नहीं हो जाएगे बिल्कुल हो जाएगी ओके अब यहाँ पे ध्यान से समझना हम करेंगे क्या अब इसका solution क्या होगा इसका solution देखने से पहले मैं आपको कुछ समझाना चाओंगा file number 80 में सबसे पहले file number 80 में काम करना है तो यहाँ पे file number 80 लिख लेता हूँ तो देखते हम करेंगे क्या कैसे हम इसको solution करेंगे तो नहीं हम आपको बिल्कुल basic समझाओंगा पहले कुछ समझाना चाता हूँ आपको मैं for example const obj1 है मेरे पास एक object 1 है और इसमें क्या है इसमें key 1 है जिस जो है value 1 और ऐसे यहाँ पे key 2 है key 2 है जिसकी value है 2 अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ मैं यहाँ पे एक और काम करता हूँ मैं एक object 2 बनाता हूँ तो आप सोचे रहों कि यह मैं दुबार ऐसे चोटे मोटे object क्यों बनाने लग गया क्योंकि मैं आपको बहुत ही crucial cheat समझाना चाहता हूँ जो की कई बार लोग के interview में नहीं उसका जवाब दे पाते तो बहुत problem होती है ओके देखें यहाँ पर दो object बना दी है तो ठीक है बना दी है हमने अब यहाँ पर हम क्या कर सकते है यहाँ पर हम simple यह काम कर सकते है console.log कर सकते हूँ मैं obj1 dot key1 तो बिल्कुल ठीक है मैं करूँगा obj2 dot key3 तो यहाँ पर value 3 आगी अब मैं करूँगा obj dot key1 मैंने obj2 पर मैं लिख रहा हूँ key1 तो देखें क्या अंसर आएगा undefined अब आप सोच रहोंगे कि undefined यह आएगा यह हमें बहुत पहले से पता है देखें undefined आ रहा है बट मैं नहीं चाहता undefined आए अब ध्यान से सुनना मैं क्या चाहता हूँ मैं चाहता हूँ अब ध्यान से सुनना मैं चाहता हूँ जावस्क्रिप्ट क्या करे अगर जावस्क्रिप्ट को object 2 के पास key1 ना मिले दुबारा सुनना अगर object 2 के पास जावस्क्रिप्ट को key 1 ना मिले तो वो खुद जाए object 1 के पास खुद जाए object 1 के पास वहाँ देखे key 1 है क्या अगर जावा स्क्रिप्ट को वहाँ key 1 मिली तो उसको print कर दे दुबारा सुनो मैं चाहता हूँ जावा स्क्रिप्ट क्या करे पहले object 2 में देखे क्या key 1 है क्या नहीं है अगर नहीं है खुद object 1 के पास जाए और वहाँ पे देखे क्या key 1 है क्या अगर वहाँ पे key 1 है तो मुझे दे दे तो यह काम हम कैसे कर सकते हैं अभी देखते हैं इस काम को कैसे करेंगे बट एक और चीज़ में आपको बताना चाहूँगा तो कैसे बताना चाहूँगा देखे आप खाली object बनाते हैं खाली object बनाके भी आप उसमें key value पे रड़ कर सकते हैं for example obj2.key2 या फिर key3 मैंने अड़ कर दी जो कि है value 3 तो same object है ये object और जो पहले बनाया था हो same है बिल्कूल बस मैंने पहले खाली object बनाके बाद में key value पे रड़ कर दिया for example object 2 के पास मुझे जाए key3 तो मुझे मिल जाएगी value 3 अब यहाँ पे दियान से देखना there is one more way to create empty object value object बनाने का एक कोर तरीका है जावस्क्रिप्ट में और वो तरीका क्या है object dot object dot create और यहाँ पे मैं पास करतूँगा obj1 मुझे पता है आपको ये line अभी नहीं समझाई I know मैं करता हूँ उपर वाला code comment out करता हूँ सारा code मैंने comment out किया अभी मेरे code में क्या है एक obj1 है obj2 है obj1 तो normal है जैसे हम अपने हजार बार बना चुके है but obj2 में मैंने एक क्या line लिखी है इसको समझते है पहले देखते है obj2 actual में है क्या दिख कैसर आए obj2 इस दिख कैसर आए console.log obj2 दिख कैसर आए obj2 खाली object है obj2 क्या है खाली object है बट यहाँ पर obj1 लिख है तो यहाँ पर कुछ ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर obj2 और obj1 का कुछ connection बन गया ऐसा लग रहा है अभी देखेंगे connection क्या बन रहा है जावास्क्रिप्ट ने connection किस तरह से बना है बन गया हमें अभी इतना तो समझ आ रहा है connection बन गया अभी देख लेते हैं क्या connection बना है अब मैं क्या करता हूँ यह जो खाली object है यह क्या है क्या रिटन करेगा है रिटन करेगा है खाली object मैं इस खाली object में क्या value पर add कर सकता हूँ मैं add कर दिया अब javascript वो काम करेगी जो मैं चाहता था javascript पहले object 2 में चेक करेगी key2 है क्या नहीं है object 2 के पास सिरफ एक ही की है key3 key2 नहीं है अब जो आपने create में लिखे है create की parenthesis में लिखे है जो object अब javascript खुद जाएगी उस object के पास जाके देखेगी क्या key2 है क्या यहां पर है यहां बे मुझे value2 मिल जाएगी तो यह काम हो रहा है हमें पता लग गया कि जो हूँ जाते थे तो this is happening यह काम हो रहा है अभी बट कैसे हो रहा है javascript ने ऐसा क्या किया की javascript ने ऐसा क्या किया की अगर उसे कोई की यहां ना मिले तो वो उपर जाके देखती है मतलब कहां जाके देखती है उस object 1 में जाके देखती है for example अब object 2 में भी मैं यह key add कर देता हूँ object 2 में key 2 add कर दी मैंने तो मैंने यहां पर लिख देता हूँ यूनिक कुछ ऐसा लिख दिया मैंने अब यहां भी मुझे यह unique होगा क्यों कि जावर्ष कर सबसे पहले क्या करेगी object 2 में देखेगी object 2 में key 2 है क्या object 2 में key 2 है हमने add की थी अगर यह ना होती तो कहां देखती है object 1 में जाके देखती है object 1 में जाके देखती है तो क्या आता value 2 आता तो object.create यह काम कर रहा है यह काम कर कैसे रहा है वो देखते हैं तो यह हम ना क्या करते हैं अपने object 2 पे नजर मारते हैं एक बार किस पर नजर मारेंगे object 2 पे एक नजर मारेंगे तो देखते हैं मैं direct object 2 को print करता हूँ तो यह मेर object 2 है अब object 2 है ना JavaScript में देखिए मैं object 2 को देख रहा हूँ तो यहाँ पर यह देख रहे underscore underscore proto underscore underscore अब यह क्या चीज़ है JavaScript क्या करती है JavaScript को जो चीज उसके object में नहीं मिलती JavaScript क्या करेगी वो proto इस proto proto में जो है ना यह proto है यह proto में कुछ ना कुछ reference होती है यहाँ पर कोई ना कोई चीज होती है JavaScript वहाँ पर जाके देखता है अब यहाँ पर proto क्या है proto क्या है इसका इसका proto है यह object इसका proto अगर यह object है तो यहाँ पर JavaScript ने यहाँ पर JavaScript ने इस object में जाके देखा यहाँ पे इसे क्या मिला यहाँ पे इसे मिली थी key2 तो इसने value print कर दी यहाँ पे मैं आपको एक और सीच बताना चाता हूँ उसको ध्यान से सुनना अब ही हमने browser में देखा क्या लिखा रहा था proto अब यहाँ पे एक बात करते है official अब यहाँ पे जावा स्क्रिप्ट में एक और चीज होती है जिसको बोलते है प्रोटो टाइप प्रोटो टाइप वो बिलकुल अलग है यह दोनों सेम चीज है एक प्रोटो टाइप होता है वो बिलकुल अलग है उसके बारे मैं बात करूँगा वो अलग चीज है यह दोनों चीजे अलग है अगर मैं यहाँ पे लिखूँ console.log यहाँ पे लिखूँ मैं obj2. यहाँ तो यहाँ पे obj2 तो आपको यहाँ पे इसका प्रोटो देखने को क्या मिलेगा इसका प्रोटो देखने को मिलेगा यह object और अगर आप browser update करेंगे या फिर in future proto कुछ इस तरह से भी लिखा आ सकता है ब्रोटो में तो आपको इस बात का ध्यान रखना है खास दोर पे समझ रहे हो आप और मैंने क्या का यह दोनों सेम है और यह अलग चीज है यह functions के साथ होते है functions के अंदर होते है एक prototype किंता मत करो आपको बिल्गूल अच्छे से सब कुछ समझाओंगा मैं एक भी जी skip नहीं करूंगा समझ रहे हो तो यहाँ पे official documentation में प्रोटो को कुछ इस तरह से लिखा हुए अगर आप प्रोटो को प्रिंट करना चाहते हैं तो प्रोटो को आप कुछ इस तरह से प्रिंट कर सकते हैं ओके और यह काम हो रहा है समझ रहे हो तो यह क्या कर रहा है इस object 2 के प्रोटो proto को set कर रहा है इसके equal proto पे set कर रहा है इसका address तो मतलब कि proto मैं रहे को कहाँ पे लेके जाएगा यहाँ तक लेके जाएगा बलकि JavaScript का कुछ अकर यहाँ पे ना मिला तो यहाँ पे जाके proto यहाँ पे जाके देख लेगा समझ रहे हैं ओके हमने क्या किया object2 का जो proto था object2. अंडर्सकोर अंडर्सकोर प्रोटो अंडर्सकोर अंडर्सकोर इसको dunder भी बोलते हैं इसको बोलते हैं dunder तो यह property है जावा स्कृट्ट में यह property set कर दी proto prototype भी एक चीज़ होती है वो बिल्कुल अलग है confuse मत होना प्रोटो प्रोटो टाइप को बिल्कुल compare मत करना हो बिल्कुल अलग चीज़ हैं लोग proto की जगह कहीं पर prototype बोल देते हैं बिल्कुल गलत है वो prototype बिल्कुल ही different चीज़ है उसके बारे में बात करेंगे अभी क्या हो रहा है इसकी proto set कर दी इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे अभी आपको घबराना ने बिल्कुल भी और अभी इससे क्या हो रहा इससे object 2 की proto property में क्या set हो गया यह set हो गया अब क्या करते हैं console.log करते हैं console.log obj2. underscore underscore proto underscore underscore ओके तो इसका proto क्या हो गया object 2 का proto हो गया object 1 किस से हुआ object. create से हुआ और राइट यह हो गया हमने काम किया जो चीज उसको object 1 से object 2 को javascript जो चीज object 2 से नहीं मिल रही थी वो कहां से ले लिए उसने object 1 से ले ली तो यह मैंने आपको समझाना था अब यह जो अपनी problem है ना इसको solve करते हैं मतलब हमने पहले क्या देखा पहले हमने simple function मनाया अब फिर हमने क्या किया फिर हमने जो method से हमारे हमने जो object के इंदर जो method से उनको अलग कर दिया अलग करने के बाद अब एक और method कर दिया अब अब क्या करेंगे अब देखते हम क्या करेंगे मैं फाइल नूमबर 80 में ही काम करता हूँ तो इसको यहां से कोपी कर लेता हूँ और इसको ताकि आपको इस समझ आए तो इसको यहीं पर राने देते हैं 79 में ही एडिट कर लेता हूँ मैं देखिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ file number 79 में काम करना है अब यहाँ पे ध्यान से देखना वाई यहाँ पे मैं ना इसको हटा देता हूँ यह मैंने हटा दिया ओके यह जो खाली object मैं इस तरह से create कर रहा था मैंने क्या का? खाली object आप इस तरह से भी create कर सकते हैं इस तरह से create करने का फाइदा क्या होगा इससे prototype chain बन जाएगी ठीक है prototype chain बन जाएगी तो कैसे बनेगी वो देखते हैं सबसे पहले खाली object बनाने के लिए object dot create तो यहाँ पर मैं लिख दूँगा क्या लिखूँगा अब आउट है गया यूजर वन के पास तो यूजर वन के पास अब आउट तो नहीं है तो पहले मैं क्या करता हूँ इसको यूजर 3 का comment out करता हूँ यूजर 1 को प्रिंट भी कर लेता हूँ console.log यूजर वन तो देखिए यूजर 1 ये था मेरा ठीक है और इस proto में क्या set हो जाएगा proto में set हो जाएगा जो भी यूजर methods है वो set हो जाएगा तो देखिदें user के जो method है वो सारे proto में set हो गई किस lain से set होे इस line में set होे तो proto क्या है, proto reference है किस का reference है, किस object का reference है prototype बिलग ललग चीज़ है confused मत होना अब यहाँ पर about method है, यह call हो रहा है कहाँ से call हो रहा है, यहाँ पर तुनी है इसने proto में गया है proto में जाके देखा इसने about method है क्या वहाँ पर जाके इसने call कर दिया अब यह doesn't matter कि आप यहाँ पर 1000 method मनाओ, लाख method मनाओ जितने भी method मनाओगे न कोई भी method आपका call हो जाएगा किस line की वज़े से इस line की वज़े से ओके ये line दो काम कर रही है एक तब खाली object भी दे रही है और साथ में chain create कर रही है proto, proto की value क्या set कर रही है proto property की value set कर रही है ये proto क्या है, reference है किसका reference है, इसका JavaScript को जो चीज़ यहां नहीं मिलेगी वो कहां देखेगा, proto में जाके देखेगा proto एक bond create कर रहा है किसका bond create कर रहा है proto bond create कर रहा है, आपके object का और इस object का जो चीज़ आपको अपने object में नहीं मिलेगी वो आप इस object में देखेंगे तो यहां पे relationship establish हो गए समझे रहे हो तो यह था, यह बहुत थी important चीज थी I hope आपको ध्यान में रहीगी अब एक ऐसा चीज़ देखेंगे हम जो कि बहुत सारे लोगों को समझ नहीं आती, बढ़ हम समझेंगे अच्छे से ओके, वो है prototype prototype क्या होता है मैंने आपको क्या का proto अलग है, prototype अलग है अब हम बात करेंगे prototype की prototype देखेंगे क्या होता है और हम बात करेंगे एक new keyword की बारे में यह दो चीज़े जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ, यह बहुत ही जाद important है, आपकी खुद की understanding के लिए भी अगर आप कहीं पर interview दिने जाते हूँ उसके लिए भी, बहुत सारी लोग even senior developers, इन चीज़ों को नहीं समझते वो directly javascript को use करेंगे बट उन्हें नहीं पते चीजे हो कैसे रहे हैं तो मैं आपको बता रहा हूँ, आपको अच्छे से समझते हैं अब बात करते हम proto की, prototype की और new keyword की अब हम बहुत important topics के बारे में बात करेंगे बट उससे पहले थोड़ा revise कर लेते हैं देखे, अभी तक हमने पढ़ा function होता है हमारे पास for example मेरे पास एक function है hello hello नाम का function है, जो simple क्या करेगा console.log करेगा hello world तो मेरे पास simple function है और आप क्या कर सकते हो, इस function को call कर सकते हो for example कैसे call करोगे hello call कर लिया अब यहाँ पे javascript में जो function है वो function हो да JavaScript में function तो है पर javascript में function object भी है javascript में function की तरह त्ब्रeat कर सकते हो plus साथ में object की तरह त्रeat कर सकते हो मतलब function क्या है function combo है object का और function का for example जो JavaScript के function है वो function तो है बट साथ में object भी है आप उनको object कितना treat भी कर सकते हो तो मैं आपको प्रूफ करके दिखाता हूं यह चीज देखिए जो hello name का function है ना JavaScript में कोई भी जो function होता है ना उसको हमें एक property देता है वो है name यह name क्या करता है इस name को call करके आप function का नाम पता लगा सकते हैं तो यहाँ पर name कुछ इस तरह से name property क्या देगा इसका नाम बताएगा function का for example इसको call नहीं करना name को बस आपने dot name लिखना है मतलब जैसे object आप ऐसाल नहीं लग रहा है किसी object के हम किसी property को access कर रहे हैं बिल्कुल वही चीज़ है देखिए यह नाम बता दिया इसने है लो इस function चीज़ होगी अभी के लिए देखिए यह function का नाम बता रहा है आपको यह ध्यान रखो कि मुझे प्रोपर्टी मिले हुए है जो की नेम नाम की जो की मुझे क्या बता रहे है function का नाम अब आप खुझ की प्रोपर्टीस भी आड़ कर सकते हैं कैसे आड़ कर सकते हैं for example hello dot my for example my own property मैंने खुद की प्रोपर्टी एड़ कर दी for example जिसकी वैल्यू है very unique value for example ओके तो फंक्शन है इस function में मैंने जैसे object के अंदर की वैल्यू पे राड़ करते से मैंने यहां पे की वैल्यू पे राड़ कर दिया simple अब मैं क्या कर सकता हूं console dot log यहां पे my own property मुझे क्या होगा मिल तो यहां पे पहले function का नाम hello dot my own property तो मुझे मिलगे very unique value अब देख रहे हैं कैसे मैं इस function को object की तरा treat का पार हूं देखे कितने इस बात का ध्यान डियान रखने function की तरा काम तो करेंगे साथ में object की तरा काम भी करेंगे अब जैसे हमने यह जाना जैसे हमने फंक्शन ने हमें क्या दिया नेम प्रोपर्टी दी नेम प्रोपर्टी से क्या होता है नेम प्रोपर्टी फंक्शन का नाम बताती है क्या करती है यह फंक्शन नेम फंक्शन का नाम बताएगी है अब फंक्शन का नाम तो बताए इसके बारे हम एक बात आपको ध्यान से सुनना बहुत ध्यान से सुनना ये बात function हमें देते हैं free space ठीक है function मैं इसको लिखनी रहा यह आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ बस function हमें देंगे free space जब हम function मनाया है न हमने ठीक है इस function में हमें मुझे मिलेगा free space moved space वो free space क्या है वो free space क्या है एक object है मतलब free space क्या है एक object है और उस object को बोलते है prototype उस object क्या बोलते है prototype जब हम function मनाते हैं function हमें देता है एक चीज वो चीज क्या है मुफ्त का space और वो space क्या है prototype I know I know आप में से बहुत सारे लोगों को समझ नहीं है मैंने क्या बोला free space prototype क्यों देना क्या करेंगे उसका देखिए देखिए सब समझाएगा बस थोड़ा patience रखिए hello dot prototype ये prototype है क्या चीज ये function ने मुझे दिया है prototype प्रोटोटाइप क्या है प्रोटाइप ऐसा सोचिए एक object है object में कुछ नहीं है ये prototype क्या है एक object है ये क्यों दे रखा है ये हमें use करने के लिए दे रखा है बट अभी तक हमने इसको use किया नहीं ये मुफ्ती space दे रखा है में use करने के लिए यह क्यों दे रखा है इसलिए दे रखा है ताकि अगर हमें कोई इस function से related कुछ की value पे add करना पड़ जाए तो हम इस prototype में add कर दें ओके अब मैं क्या गरता हूँ इसको console.log करता हूँ prototype तो यहाँ पे मुझे क्या मिल रहा है object मिल रहा है आप देख सकते हैं इसमें आप देख सकते हैं एक ही property या constructor जो कि क्या है एक function तो जो constructor की value किया है यही जो function बनाया था वो कलिब कि आप इसको ऐसा सोचिये यह खाली object है इसमें बस यह प्रोपरिट्ट या constructor जिसकी value क्या है यही function है तो इसको आप ये constructor जो भी इसको भूल जो आप ऐसा सोचिए जब हमने function मनाया हमें एक जगा मिली free मुफ्ती जगा मिली हमें जो की है एक object इस object को मैं use कर सकता हूँ अब एक और चीज ये जो prototype है ये सिर्फ और सिर्फ functions प्रोवाइड करते हैं ठीक है तो only functions provide prototype property only functions provide prototype property मैं ये बात अभी प्रूव करके दिखाओंगा functions के लावा और कोई भी prototype नहीं provide करता अब ये function है हमें check करने है कि कोई property किसी object में है या नहीं है देखिए function क्या होता है function होता है साथ में object होता है ठीक है अब मैं prove करके दिखाता हूँ if मेरे function का नाम का है hello.prototype तो यहाँ पर console.log कर देंगे prototype is present मतलब अगर prototype है hello.prototype नाम की property है अगर किसी चीच में तो ये वह ब्लोग चलेगा prototype is present else मैं यहाँ पर लिख देता हूँ else console.log prototype is not present prototype present नहीं है तो यहाँ पर prototype present है क्योंकि यह क्या था function था function के पास prototype property होती है बट अगर मैं यहाँ पर hello नाम का function यहाँ पर comment value 1 तो यहाँ पर यह object है अब देखते हैं क्या hello नाम की object के पास आगा प्रोटाइप नहीं है prototype is not present अगर मान लो यह list होती कोई या फिर list बोल रहूं जिसको मैं array होता कोई value 1 तो यहाँ पर prototype present नहीं है prototype सिरफ किसके पास होता है functions के पास इस बात को ध्यान रखना जो हमने थोड़े देर पहले बात की थी proto की proto different चीज़ थी है prototype different है prototype एक simple object है जो कौन देता है तो function के साथ हमें free मिलता है इसे अब use कर सकते हो ऐसा सोचिए यह क्या मुझे free मिला यह चीज और मैं इसको use कर सकता हूँ कैसे use कर सकते हैं देखिए prototype क्या है prototype को मैंने क्या का खाली object के तरह treat कीजिए अब इस खाली object में आप कुछ भी add कर सकते हैं कुछ भी remove कर सकते हैं कुई भी function add करो कोई भी property add करो कैसे add करेंगे वो देखते हैं माली hello dot prototype dot मालो मैंने property add करनी है for example abc नाम की property add करनी है जिसमें कुछ ऐसा होगा abc तो abc नाम की property add हो जाएगी मेरे prototype में अब मैं prototype को print करूँ अगर देखते हैं यहां पर क्या करूँ console dot log यहां पर print करता हूँ किसका prototype hello का जो prototype property है उसको print करता हूँ देखें उस object में क्या आगया abc नाम की property आगी एक और property add कर देता हूँ for example xyz property add कर देता हूँ xyz यहां पर xyz नाम की property आगी उसमें मतलब कहने का मतलब जितनी मज़िक की value पर add करो इस prototype में for example मुझे क्या करना है मुझे एक function add करना है इसमें for example function add करना है sing function add कर दो okay function add कैसे करोगे ऐसे करोगे जो क्या करेगा जो return करेगा यहाँ पर isiqueanth लिख देते है जो return करेगा ईक Cream जिसमें लिख होगा ला-ला-ला ठीक और यहां पर अब देखो मैंने function add करते है यहाँ पर function यहां पर function कह मतलब function मैं इस function को call कर सकता हूँ कैसी call कर सकता हूँ dot sing नाम का function call कर सकता हूँ sustaining को बी हो गया ती समझ prototype क्या है prototype simply .... Agriculture.. अब क्या प्रोटो और प्रोटो टाइब का कुछ connection है couldn't क्या प्रोटोटाइब होता है कैसे कां करता प्रोटोटाइब का मिलती है हमें जिसके साथ जिसमें हम functions related की value pair add कर सकते हैं all right ऑफ ठीक है अब यहां पे यह जो हमने काम किया था ना इस पूरे के पूरे काम को मैं यहां से उठाता हूं copy करता हूं और file number 82 में paste कर देता हूं अब जो prototype के बारे में हमने सीखा उसको अब हम use करेंगे और यहां पे मैं file number 82 के साथ काम कर रहा हूं तो यहां पे लिखते हैं file number 82 अब इस file में देखिए यहां पे क्या था user methods थे यहां पे एक object बना रखा था मैंने यह था function हम क्या कर रहे थे एक relationship create कर रहे थे किस की create user की और user method की जावा script क्या कर रहा था जावा स्क्रिप्ट यह कर रहे थी कि यहां पे जो उसको create user में नहीं मिलता था मतलब जो उसको user में नहीं मिलता था वो कहां पे देखती थी वो देखती थी user methods में देखती थी ओके यह हमने कैसे किया था object dot create करके किया था object dot create क्या करता था फ्रोटो प्रोपर्टी को set कर देता था user की किया reference होती थी किसके equal set कर देता था user method के तो उसके क्या हो जावा स्क्रिप्ट को जब कुछ user में नहीं मिलता था for example About method user में नहीं है अब user देखो क्या है user में कुछ about नहीं है यहां नहीं है तो वो proto में चेक करती थी proto में चेक किया तो वहाँ पे उसे मिला about तो proto क्या है यह object है इस object में गए हमने यहां से उठाया देखा about क्या about को use कि about को call किया और हम्हारा पास data print हो रहा था इतना था यह प्रोटो की हमने value यह set की थी object set की थी यह कैसे set की थी यह हमने object root create करके set की थी अब यहां पे सोचने विली बात है यह देखिए दियान से सुनना अब अब user methods है यहां पे user method हमने खुद का नाम रखा भाई खुद का object बनाया खुद का object बनाया user methods के नाम से उसमें हमने इसारे function add कर दिया और अभी जस्ट अभी दो मिनट पहले मैंने आपको एक चीज बताईया है वो क्या बताईया है कि जब हम function create करते हैं function हमें एक मुफ्त की जगा देती है prototype और उस prototype में हम function से related की value pair add कर सकते हैं मतलब जब हमने create user function मनाया इस function के साथ भी हमें prototype मिला मैं जो पर जो console.log है इसको comment out करता हूँ और देखता हूँ कि मिला है या मुझे नहीं मिला मैं करता हूँ create user.prototype मैं इसको print करता हूँ prototype property मिली है मुझे या नहीं मिली console.log देखते हैं मिली या नहीं मिली देखें मिल रही है मुझे मैं इसको खाली object की इतना treat कर सकता हूँ और इस object में क्या देखें ये object मना रहूँ instead की मैं ये object मना रहूँ इस अलग से object मना के उसमें मैं अपने method अट करूँ क्या अच्छा नहीं होगा जो मुझे function ने जो मुझे दे रखा है prototype prototype object उसी में add कर दूँ मैं सारे तो मैं ऐसी करूँगा मैं क्या करूँगा इस function को यहां से comment out कर देता हूँ ये जब prototype दिया हुआ मैं इस prototype में add कर दूँगा इन methods को तो काफी simple है कमज़रे हो और अब क्या करना है हमें हमें इस function को बनाने के बात हमें क्या करना है इसमें ये सारे add कर देने methods देखते हैं कैसे add होंगे methods बहुत असान है ये तो आप कर लोगे अब देखिए हम इस वीडियो को post कीजिए और करिए तीन methods है तीनों को add करते हैं देखिए सबसे पहले मैं इस slang को हटा देता हूँ इसकी दुरूत नहीं है create user इसके prototype में add करने है कैसे add करेंगे create user dot prototype dot अब dot लगा के क्या method अब आप करने है जोगी किस के एकवल होगा जोगी होगा इस function के कवल हो तो मैं इस function को यहां से copy करता हूँ यहां पे इसको paste करता हूँ तो यहां पे यह जो आ रहा है इसको okay तो यह हो गया एक तो यह method हो गया ठीक है तो यह एक method मैंने बना लिया कैसे बनाया आप देख लिए बहुत असान है ठीक है अब एक तो add कर दिया है मैंने ऐसी मुझे over add करने है मैं over add कर लेता हूँ जल्दी से create user के मैं थोड़ा zoom out करता हूँ ताकि आपको पूरा अच्छे से दिखे क्या हो गया रहा है actual में तो एक over add करते है dot prototype dot यहां पे मुझे add करना है क्या नाम है इसका is 18 is 18 add करना है जो कि क्या है function है ओके यह function क्या कर रहा है return कर रहा है क्या return कर रहा है यह line return कर रहा है इसको copy करते है line को यहां paste कर देते हैं कि तो यह line return कर रहा है मैंने दो method add कर दिये कहा है add कर दिये मैंने मैंने अपने prototype name की property दे रखिया तो मैं उसको क्यों नहीं use करूँ हूँ मैं खुद से क्यों एक object बनाऊ अब आप सोच रहोंगे यार ऐसे किया था इसमें भी क्या ही बुराई थी देखिए अब यह आप patience रखिए इसका फाइदा क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा भी अब यहाँ पर एक और method आइक करने है create user dot prototype dot क्या नाम था इसका sync और यह भी क्या है यह भी एक function है return यह गाना गाएगा हमारे लिए तो यह हो गया यहाँ पर एक error आ रही है ओके file number 82 यहाँ पर 27th line में error आ रही है यहाँ यहाँ पर एक और error आ रही है user method यह error आनी तो बनती है user method यहाँ पर नहीं है अब यह जो proto की value मुझे क्या set करनी है यह create क्या करेगा यह create हमने बात की यह proto की value set करता है जब JavaScript को अगर कोई चीज user में ना मिली तो वो proto में check करता है जो proto की value हमने set की थी यह object तो इस object में check कर रहा था वो अब proto की value हमने set करनी है यह prototype समझे रहे हो तो यहाँ पर user methods की जगा हमें क्या लिखना होगा इसकी जगह हमें लिखना होगा create user का जो prototype होगा वो ओके देखिए अब क्या मैं इन methods को फिर से call कर सकता हूँ देखते हैं देखिए फिर से बिल्कुल call हो रहे हैं इसकी बिल्कुल बिल्कुल सही काम कर रहा है आप देख रहे हो कि कैसे हो रहा है अब एक बार ना user 1 को देख लेते हैं देखिए इसकी proto में क्या है proto में object है अब proto किसके call कर दिया हमने create user.prototype इसके prototype के call कर दिया अब देखिए सब कुछ आ रहा है about आ रहा है is 18 आ रहा है sing आ रहा है same thing कहां से लग रहा है prototype क्या है prototype simple एक object है proto क्या है proto एक reference है किसका reference है जो भी आप chain create करोगे उसका reference है ठीक है यहाँ पर JavaScript को अगर कुछ user से ना मिला कुछ user से ना मिला तो कहां देखेगा वो वो देखेगा यहाँ पर देखेगा create user dot prototype में देखेगा समझे रहे हो तो यह था prototype यह था prototype तो इसका आपने ध्यान रखना है prototype का अब यह हो गया अब थोड़ी और बात करते हैं अब हम बात करेंगे एक keyword के बारे में new keyword के बारे में इसके बारे में new keyword के बारे में new keyword क्या है ये कैसे काम करता है, इंट्रिवियों में ये बात पूछते ही पूछते हैं, देखिए इसको समझने के लिए पहले एक चोटा एक्जामपल देखते हैं, चोटा एक्जामपल देखेंगे, फिर उसके बाद ये जो हमारा कोड लिखा है, इसको new keyword की help से देखेंगे कैसे होगा ये, जैसके new बोल रहा हूँ, ये है क्या new पूर एक्जामपल मैं एक function मना लेता हूँ ठीक है, ये create user नाम का function मनाया है मैंने, ये ये लेगा, first name लेगा first name लेगा, और age लेगा simple function, उसके बाद मैं direct लिखता हूँ, यहाँ पर this dot first name equals to first name, अब आप सोच रहा हूँ ये this क्या कर रहा हूँ, अब ये आपको एक minute में समझ आएगा, थोड़ा सबर रखिए ये मैंने function मनाया ये function क्या काम कर रहा है, क्या करेगा अब ही समझते हैं, पर मैं क्या करता हूँ इस function को call करता हूँ इस function मैं call करूँगा इस function को call करूँगा इस function को call करूँगा और pass कर दूँगा first name pass कर दूँगा, each pass कर दूँगा मैंने first name pass कर दे हैं, यहाँ पर हरशित यहाँ पर each pass कर दे for example मैंने six अब मुझे करना क्या है, ये function को मैं call करूंगा new keyword लगा के ऐसे जैसे हमने map map बनाते थे हम जैसे हम set बनाते थे वैसे new लिखे करते थे ना वही खामने यहां पे कि हमने new लिखे इस function को call किया और मैं करता हूं इसको कुछ ऐसे store कर लाता हूं for example const user1 user1 equals to new keyword क्या करेगा देखिए यह यहां पर यहां पर मेरा object बन जाएगा user1 अगर मैं user1 देखूं क्या है यह console.log user1 क्या है अगर मैं यह देखूं user1 तो देखिए यहां यहां यूजर1 मिल रहा है मुझे age मिल रहा है फसने मिल रहा है यह object बना कैसे new keyword यहां पर बहुत तीन काम कर रहा है तो यहां पर new keyword यहां पर तीन काम कर रहा है पहला काम कर रहा है यह empty object क्रेट कर रहा है क्या कर रहा है empty empty object ठीक है और उस empty object की value कहा है this है बले कि this refer कर रहा है empty object को this equals to empty object आप कुछ इस तरह से समझने के लिए कुछ इस तरह से समझिए यहां पर इसने क्या किया this equals to empty object कुछ इस तरह से इसने empty object क्रेट कर दिया यह new keyword खुद करेगा आपको करने की जूरत नहीं है new keyword ने पहला काम यह किया तीक है उसके बाद हमने this dot first name this dot h empty object था उसमें अपने key value पर रैट कर दिये बहुत असान था object था उसको return करतेगा बहुत असान है तीसरा काम एक और काम करेगा तीसरा काम देखते हैं क्या काम करेगा अब यह एक function है, क्या है ये function function हमें preemie क्या देता है, space देता है क्या space देता है, एक object देता है कौन subject देता है, prototype तो prototype property क्या है, एक object तो मैं उस prototype में add कर सकता हूँ अपने method, या कुछ भी आट कर सकता हूँ तो add करता हूँ जड़ा मैं create user . prototype type equals to यहां पर add करता हूँ for example मैं about add कर देता हूँ about क्या है एक function है function है okay यह function है और इस function में क्या होगा console.log यहां पर this.firstname comma this.h यह होगा अब अब मैं क्या चाहता हूँ मैं क्या चाहता हूँ इसका जो प्रोटो है जो जो भी user बनेगा user one का proto user one देखते है यूजर one का प्रोटो देखते है तो होड से ही यह new क्या करेगा link bنا देगा यू प्रोटो के value खुद सैट करदेगा इस 변 क्यूम जो काम हम यहां पर जो काम हम यहां पर manually कर रहे थे का पे हम यहां वे manually जावा स्क्रिप्ट को कुछ यहां से ना मिले, create user से ना मिले, तो वो prototype में जाके ढूंड ले, वो काम, वो relation, new keyword खुद बना देगा, मतलब यह जो line थी, यह line वाला काम, this keyword खुद कर देगा, ठीक है, तो यहां पर क्या कर रहा है, यहां पर यह वाला काम, create user.prototype, मतलब कुछ यह वाला काम, this keyword खुद कर देगा, आपको करने की जुरूत नहीं है, यह relation खुद मना देगा, मतलब क्या है, अगर मैं user1.about करूं, और इसका call करूं, तो यह call हो जाएगा, हर्षित 6, ओके, और यहां पर console.log, यहीं पर console.log हो रहा था, तो मुझे दो बार लिखने की जुरूत नहीं है, मैं सिधर drag call करता हूं इसको, और हर्षित 6 आ गया, ओके, तो यह जो काम हम कर रहे थे न, manually कर रहे थे, हम क्या कर रहे थे, हम chain बना रहे थे, इससे क्या हो रहा था, proto की value सेट ओरी थी, proto की value क्या सेट ओरी थी, proto की value इसके prototype के equal set ओरी थी function के, अब यहां पे by default new keyword क्या करेगा, proto की value को, इसके prototype के equal set कर देगा, मतलब proto क्या है, reference है, proto हमें कहां तक लेगे जाएगा, proto हमें लेगे जाएगा, prototype तक, अगर जावा स्क्रिप्ट को, कोई चीज, यहां पे ना मिली user में, तो जावा स्क्रिप्ट क्या करेगा, आगे prototype तक जाएगा, prototype तक कौन पुचाएगा, prototype तक पुचाएगा proto, ओके, all right, तो यह हो गया, अब, इसको, improvise करते हैं, अब मैं क्या करते हूँ, इस सारा code 82 फाइल से उठाता हूँ, और 83 फाइल के अंदर, पेस्ट कर देता हूँ, ओके, इस फाइल में, हम किसके बारें बात कर रहे थे हैं, बात करेंगे हम, new keyword के बारे में, new, अब हम यहाँ पे क्या कर रहे थे, देखिए, तो यहाँ पे यहाँ फाइल रहन हो चुकी है, तो कोई बात नहीं, और यहाँ पे आपको साइड में, यालो कोलर के लाइन देख रहे हैं, तो इस पर ध्यान मत देना, यह extension है, git की, यहाँ पे इस्यूज आ रहे हैं, यहाँ पे शायद browser update हुआ है, कुछ हुआ है, तो इसके कारण यहाँ पे हो रहे हैं, कुछ ऐसा, अब यहाँ पे देखिए, अभी तक हम क्या कर रहे थे, object.create कर रहे थे, यह object.create क्या कर रहा था, यह जो हम, जो इस function से, जो object बना रहे थे, यह क्या कर रहा था, वो जो object है, जो object है, उसको, उसका proto set कर रहा था, किसके equal, इस function के prototype के equal, उससे क्या हो रहा था, जावा स्क्रिप्ट को, अगर कोई property, for example, first name, last name, email, address है, बट अगर कोई property, जैसे easy team, अगर उसको यहाँ पर ना मिली, इस object के अंदर ना मिली, तो कहाँ देखेगा वो जाके, इस function के prototype के अंदर, और हमने इस function के prototype के अंदर, is 18 add कर रख है, तो इसलिए यहाँ पर कोई problem नहीं है, हमने यहाँ यहाँ पर true आ गया, और अब ही हमने new keyword के बारे में भी सीख लिया, new keyword, हम फिर से revise करता है, new keyword कितने काम करता है, तीन काम करता है, सबसे पहले तो, empty object create करता है, खुद से, जो की क्या होता है, this के equal रखता है, उसके बाद क्या करता है, इस empty object के अंदर, अंदर इस सब चीज़े add कर देता है, ठीक है, सब चीज़े add करके, और क्या करता है, उसको खुद भी return कर देता है, return this, मतलब कि return, empty object में, जो key value पे डाल के, वो return कर देगा, और साथ में क्या करता है, ये जो line लिखिया है, ना हमने, ये जो line लिखिया हमने, इस line को, ये line वाला काम, जो new key value है, वो खुद कर के देगा, मतलब, वो, ये जो, मेरे objects बनेंगे, ठीक है, ये जो मेरे objects बनेंगे, इसके proto को, इसके एकवल खुद सैट कर देगा, इसके proto function के proto type के, एकवल सैट कर देगा, मतलब क्या होगा, वालब कि proto, proto कहां तक लेगे जाएगा, proto is function के proto type तक लेगे जाता है, ना, तो वो काम ये खुद कर देगा, ये काम करने के जरूत नहीं है, ये link create करने के हमें जरूत नहीं है, तो इसको मटा देते हैं यहां से, इसको उटा देते हैं, और यहां पर, मैंने क्या का आपको, ये new keyword, अगर मैं यहां पर new keyword लगा के इसको use करूँ, for example new, अभी new keyword के बरहें हम बात कर चुके हैं, ओके, यहां पर new लगा देता हूँ, और यहां पर भी new लगा देता हूँ, यहां पर मैंने new keyword लगा के काम करूँ, तो यहां पर क्या होगा, यहां पर खुद से यह कुछ इस तरह का, कर के देदेगा मुझे, अब मुझे यह करने की जरूँत नहीं है, new keyword यह काम खूद करेगा, और मुझे करने का है, user की जगा मैं क्या कर दूँगा, यहां पर this, यहां पर return, यहां पर this लिख सकता हूँ, और यहां पर देखि, अब मैं इसको run करके देखता हूँ, तो यहां पर बिल्कुल ठीक हा रहा है, बट यहां पर new keyword खुद से return करता है, तो ये भी लिखने की ज़रूत नहीं है बस इतना साही लिखना काफी है अब मैं देखते हैं तो ये काम हो रहा है मेरा बिल्कुल सही काम हो रहा है अगर मैं यहाँ पे for example user1 print करूँ user1 print हो रहा है अच्छे से print हो रहा है और यहाँ पे user1.z18 function कुल करूँ तो बिल्कुल अच्छे से कुल हो रहा है बट अगर मैं यहाँ पे new ना लगाऊं तो यहाँ पे link create ही नहीं होगा मतलब कि इसका proto अगर तो यहाँ पे कुछ हो गई नहीं अब कुछ हो ही नहीं रहा है यहाँ पे तो यहाँ पे इसलिए यहाँ पे क्या आ रहा है कुछ आई नहीं रहा है यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे new लगाऊंगा तब ही यह सारा काम होगा मेरा मैं user 1 का proto देख सकता हूँ यहीं से दिख जाएगा मुझे तो user 1 है इसका जो proto यहाँ पे यह browser update हुआ है तो यहाँ पे proto अब इस तरह से लिखाने लग गया तो यह proto किसके क्यों सैट हो चुक है proto सैट हो चुक है इसके क्यों proto सैट हो चुक है proto सैट हो चुक है इसके क्यों मतलब इसके prototype क्यों सैट हो चुक है अब यहाँ पे मैं एक यहाँ पर मैं एक इंटरस्टिंग चीज आपको बताना चाहता हूँ वो यह यह जो है न अंडरस्कोर अंडरस्कोर प्रोटो जिसके बारे में हम बात कर रहे थे दियान से सुनना गाईस यह प्रोटो है यह प्रोटो वो जो ओफिशिल हमारी वो है जो हमारी ओफिशिल एकमा स्क्रिप्ट की जो स्पेसिफिकेशन है ओफिशिल एकमा स्क्रिप्ट जो ओफिशिल एकमा स्क्रिप्ट है हमारी ठीक है उसकी जो डोकुमेंटेशन है उसमें इस प्रोटो कुछ इस तरह से लिखा हुआ है प्रोटो टाइप ओके I don't know ऐसा क्यों किया हुआ है इनों ने बट आप देखो गया इसके ओफिशल डोकुमेंटेशन, ओफिशल एक्मा स्क्रिप्ट की डोकुमेंटेशन उसमें कुछ इस तरह से लिखा हुआ है तो मैंने अभी ब्राउजर अपडेट किया तो यहाँ पर ऐसा लिखे आने लग गया अगर मैं Firefox में देखूंगा तो ऐसा लिखाएगा तो यहाँ पर आपने confused नहीं होना बिल्कुल भी अब मैं इस ब्राउजर को दुबारा downgrade करूँगा क्योंकि मैं नहीं चाहता कुछ इगड़ बढ़ो मैं आपको प्रोटो से ही समझाऊंगा अगर कहीं ऐसा देखने को मिले या फिर यह देखने को मिले प्रोटो देखने को मिले तो एक ही बात है तो आपने confused नहीं होना तो सेम चीज़ है वो ठीक है ओल राइट तो मैंने आपको बता दिया तो प्रोटो किसके एकुल सेट कर देगा वो प्रोटो सेट कर देगा जो प्रोटो किसके एकुल सेट कर देगा प्रोटो टाइप के एकुल सेट कर देगा तो वो काम हो रहा है बिल्कुल अच्छे से हो रहा है समसरे हो आप तो यह था अब यहां पर एक और सी बताना जाता हूं अब user को पता कैसे लगएगा मौन लो मेरे को ये जो constructor function इसको by the way constructor function बोलते हैं क्योंकि ये क्या कर रहे हमारे लिए constructor रहे हैं ये हमारे लिए ये ये हमारे लिए constructor कर रहेया object देखने तो constructor function भी बोल सकते हैं अब यहाँ पे न यह तो हो गया मालो मैं कोई library create कर रहा हूँ JavaScript की तो उसमें मैं एक constructor function use करना है तो मालो जो मेरी library user होगा को developer होगा उस developer को पता कैसे लगेगा कि यह मेरे को new लगा के call करना है इस function को new लगा के call करना है पता कैसे लगेगा तो यहाँ पे एक convention है जो भी अगर हम ऐसा function मना रहे हैं जो future में new लगा के ही call होगा तब ही काम करेगा तो हम इसको capital से start करते है capital letter से start करते है capital C तो यहाँ पे भी capital C लिखूँगा मैं यहाँ भी capital C लिखूँगा तो यहाँ भी capital C लिखूँगा मैं तो यहां पर यह मैंने बता रहा था आपको मैंने बता दिया अब अब भी भी बिल्कुल सही काम ओके क्या हो रहा है create user is तो यहां पर भी capital C करना पड़ेगा यहां पर भी capital C करना पड़ेगा यहां पर भी capital C करना पड़ेगा अब बिल्कुल सही है बिल्कुल सही काम हो रहा है आई हो आपको समझ में आ चुक हो गई काम हो कैसे रहा है अब यहाँ पे एक और चीज के बारे में हम बात करेंगे मैं काम करता हूँ इस file को यहाँ से copy करता हूँ इस file के code को copy करता हूँ अब यह जो है ना 84th file है जो अब इसमें मैं क्या करता हूँ तो user1 है ना इसकी key देखता हूँ in use करके मैं key देख सकता हूँ आपको पता है for let key in for in loop use करके मैं सारी की सारी key यहाँ पर print कर सकता हूँ user1 object में मुझे key देखनी है तो यहाँ पर console.log अगर मैं यहाँ पर key करूँ तो यहाँ पर key आ रही है मेरे पास सारी की सारी अब यहाँ पर देखिए key यह तो आई रही है यह जितनी की है वो तो आ रही है बट इसके जो prototype है वहाँ से भी key उठा के ला रहा है माझे की about भी की बता रहा है is18 भी की बता रहा है sing भी की बता रहा है बट मैं चाहता हूँ prototype में जो मैंने property set की है वो ना बताइए यह सिर्फ यह वली बताए मेरे को key बताए तो इसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ इसके लिए ऐसा आप कर भी सकते नहीं भी कर सकते use के से बतारो मैं अगर आपको ऐसा चाहिए कि आप prototype वली key read नहीं करना चातें सिर्फ ये वली key read करना चातें तो कैसे होगा तो यहाँ पर मेरे पास एक method है for example user1.has own property तो यहाँ पर has own property में मैंने क्या डाल दिया की डाल दिया मतलब अगर user1 की तो यहाँ पर if use करूँगा मैं और if के बाद मैं यह काम करूँगा तो यह मुझे बताएगा true-false देगा तो यह मुझे true-false देगा मतलब user.has own property क्या user की जो खुद की property है मनलब की first name इसकी खुद की property है तो यहाँ पर true देगा अगर true देगा तो true देगा तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा console.log कर दूँगा की otherwise मैं कुछ भी नहीं करूँगा समझे हो अब यहाँ पर अगर यह सब अगर जब यहाँ पर यह लूप चलेगी जब key key value for example about होगा तो about prototype में है खुद की नहीं है user one की has one property खुद के ने prototype में आए तो उस टाइम पर यह false हो जाएगा तो यहाँ पर key print नहीं होगी अब यहाँ पर सिर्फ यह print होगा first name, last name, email, age, address आई होब आपको यह समझ में आ चुका होगा ओके तो हमने बात कर लिए new keyword के बारे में हमने बात की object.create के बारे में हमने बात की new क्या करता है हमने बात की proto क्या है prototype क्या है अब थोड़ा सा analyze करते हैं for example मैं एक array बना लेता हूँ numbers जो आप ऐसा array आप बहुत बार बना चुके हैं but मैं बनाता हूँ दोबारा यहाँ पर मैंने array बना लिया array के अंदर आप देख सकते हैं तीन element है 0,1,2 अब मैं क्या करता हूँ अगर मैं लिखूँ हूँ numbers. अब यहाँ बे देखिए कितने सारे method हैं fill, filter, find, find index, flat, flat map, for each in close index of इतने सारे methods हैं आप कोई भी use कर सकते हैं बट आप देखिए मेरे array के अंदर तो यह method है नहीं तो मैं इनको कहां से JavaScript को यह method कहां से मिल रहे हैं देखें JavaScript को यह method मिल रहे हैं prototype से prototype से मिल रहे हैं तो मैंने आपको क्या गा था मैंने अभी आपको यह बात कही कि JavaScript को यह method कहां से मिल रहे हैं prototype से पर मैंने आपको एक बात कहीए थी prototype सिरफ function का होता है मलग constructor function का या किसी भी function का proto जो prototype होता है वो सिरफ किसको होता है वो सिरफ functions का होता है अब यह तो function नहीं दिखरा आपको बट हमने यहाँ पे फंक्शन मनाए थे हमने यहाँ आप ऐसे function मनाए थे जो हमारे लिए object create कर रहे इनको हम constructor function बोलते हैं यहां पर function कहां involve हो रहा है देखिए मैं आपको बताता हूँ internally javascript जो array create करता है वो ऐसे create करता है for example array create करने के लिए JavaScript क्या करता है array constructor use करता है और उसको new लगा के call कर सकते हैं इसमें हम ऐसे कर सकते हैं 1,2,3 अब यह new क्या करता है आपको अच्छे से पता हैं आप array कुछ इस तरह से create कर सकते हैं और यह जो function है यह जो function है इसके prototype में मेरे पास array के सारे methods पड़े हैं अगर मैं यहां पर console.log यहां पर देखू मैं array.prototype तो आप देखना यह array का यह prototype है यहां पर सारे methods पड़े हैं अब आप समझ गए आपको एक कहां से मिलते है methods अब हम कैसे array create करते हैं हम ऐसे array create करते है normal क्योंकि छोटा syntax है और असान भी यूज़ करना new लगा के इंटर्नली new keyword से इंटर्नली वह काम होरा होता है आपका array constructor call होता है वह आपके लिए array create करता है हम new keyword लगा के call होता है तो वह एक वह क्या करता है प्रोटो की value को set करता है इसके प्रोटोटाइप के क्वल जो काम हमने new keyword के साथ देखा वह सेम काम यहां पर भी हो रहा होता है तो इतना आपको समझ में आ गया अप आपको यह देखना है इसका प्रोटोटाइप क्या है तो इसके लिए आप यूस कर सकते हैं जैसे मिने अपको प्रोटोटाइप रेंट करके दिखाया था वैसे भी कर सकते हैं और आप यहां कर सकते हैं object.get prototype of इसके पास कर सकते हैं numbers य console.load करते हैं इसको देखते हैं तो आप देखिए यहाँ पर यहाँ पर मेरे सारे के सारे मैथड़्स हैं अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर ब्रैक्रिट्स दिख रहे हैं कुछ अरे जैसा दिख रहा है तो मैंने तो कहा था prototype होता है वो हमेशा object होता है तो जावा स्क्रिप्ट में यह अरे भी object होते हैं और एक और चीज़ के बारे में बात करते हैं देखिए जो लोग confused होंकि मैं क्या बोला हो देखिए मैंने क्या बाता है मैंलो मेरे पास एक function है मेरे पास एक function है जिसमें simple लिख है console.log और यहां पे simple लिख है hello मैंने आपको कहा था by default जावस्क्रिप्ट में हर एक function के साथ एक property मिलते है जिसको बोलते है prototype prototype और मैंने आपको समझाने के लिए बताया था कि as a free space है आपने इस से related कुछ भी methods वेगरा create करने तो आप इसमें कर सकते हैं तो यह चीज में आपको बदाई थी for example अगर मैं लिखो console.log और यहां पे hello.prototype तो मैं ऐसा देख सकते हैं तो यह object दिख रहे आपको ौक लिए बट यहाँ पे इस case में यह तो अरे का prototype ता अरे का prototype था यहाँल मैं आपको क्या कर दोस्тя ओर दोलो आपको क्या कor जिसमें से एक पुछ एरर आई है, numbers as already, paint declared, okay, इसको यहां से टाल देता हूँ, तो यह array मिल रहा था, तो यहां पर अगर मैं कर रहा था, print, तो यह object मिल रहा है, तो इसमें array है, इसमें object है सके हूँ, देखिए, by default आपको यह object ही मिलता है, और यहां पर array का prototype है, array, अगर आपको check करने की array है, तो आप ऐसा देख सकते है, array dot is array, true देगा, मतलब यह array actual में array है, जो array का prototype है, वो actual में array है, true आ रहा है, तो आपको यह समझा आगा है, कि actual में array ही है, अब आप सोचे रहे हैं कि भाई, मैंने तो कहा था, यह हमेशा prototype हमेशा object होगा, देखिए, आप change कर सकते हैं, जावस्क्र बनाई, उसको लगा था कि इसका prototype, array set करना जाला सही रहेगा, तो इसलिए उसने array set किया, for example, यहाँ पे, hello app, मैंने आपको क्या का, console dot low, hello का जो prototype है, वो आप देख सकते हैं, वो क्या मिलेगा, आपको यह object मिलेगा, बट आप इसका prototype change कर सकते हैं, कैसे करेंगे, hello dot prototype, for example, empty array करना है, तो इसका prototype empty array हो जाएगा, और मैं इसको change करने के बाद print करता हूँ, और देखना, यह empty array हो गया, और आप इसमें कुछ और सीज़े add कर सकते हैं, for example, hello dot, आपने for example, इसमें add करना है, या फिर push करना है, इसमें कुछ, push करना है, आप आरे की तरह यूज़ कर सकते है इसको, push कर दे आपने one, okay, तो hello dot prototype आएगा, hello dot prototype dot push, okay, तो push हो जाएगा, और उसको push करने के बाद, अगर मैं फिर से देखूँगा, तो फिर से आजाएगा, पर इसका use है हमारे case में, हमारे case में, हमारे case में कोई use नहीं है, हमारे case में जो हमारा main use था, वो यह था, हमने अगरे time तक हम अपने खूद के array जैसा data structures मना के देखेंगे, तो फिर हम और retail में बात करेंगे, हम और चीजों के बारे में बात करेंगे, iterators के बात करेंगे, हम generators के बात करेंगे, हम javascript works कैसे, कैसे javascript काम करती है, hosting के बारे में, मैंने कहा था थोड़ी दिर पहले, hosting के बार हो गया, वैसे वैसे आपके javascript के knowledge improve होती रहेगी, और interview questions भी करेंगे, हम for example debouncing हो गया, recursion हो गया, यह सब सीचे भी पढ़ेंगे, चिंता मत करो, सब पढ़ेंगे, हमने बात की new keyword के बारे में, proto के बारे में, prototype के बारे में, object.create के बारे में, new keyword क्या काम करता है, इसके बार कर रहे हैं, अपने method को add कर रहे हैं, फिन new keyword लगा के call कर रहे हैं, ओके यह आपको जो prototype में, खुछ से add करना पड़ा है, यह मुश्किल काम है, आपको जब भी use करना पड़ेगा, इंहरी टैंस या कुछ भी काम करना पड़ेगा, तो इसको आपको यह काम बार बार करना पड जो लोग पहले java, c++, python ऐसी language से familiar हैं, उन्हें पता होगा कि हम हमारे पास होती है classes, हम classes को use करते हैं, उसी class के अंदर क्या करते हैं, अपने उसकी properties को और उसके methods को एक ही जगा पर define करते हैं, वो same गाम हम java script में भी कर सकते हैं, और जो पहली programming language ही java script पड़ रहे हैं, तो को बात नहीं, आपको भी सब बच्चे से समझ आएगा, यह क्या है, जो का हम यह कर रहे हैं, बस इस काम को हम असान कर देंगे, class keyword को use करके, java script में जो classes होती है, वो fake होती है, classes are fake, fake क्यों कहा रहा हूँ देखिए, क्योंकि जो हम class keyword use करके काम करेंगे, internally वो काम ऐसे ही हो रहा ह होगा, okay, internally वो काम ऐसे ही हो रहा होगा, बट आपको feel आएगी, class keyword use करके, कि हम classes वैसे ही use कर रहे हैं, जैसे हम python में use करते थे, java script में use करते थे, अगर आपने वो नहीं use करेंगे, तो it's perfectly fine, मैं उमीद भी नहीं करता कि आपको पता है कुछ भी, मैं आपको starting से ही सब कुछ बताऊंगा, तो करना कहा देखिए, तो यह जो काम किया ना, मैंने यहां से लेकि यहां तक का काम, line number 7 से लेकि line number 23 तक काम, यह काम मैं दुबारा करूँगा, class keyword का use करके, तो बहुत असान है, class, class keyword लिखना है, space, अपनी class का नाम, create user, उसके बाद कर ली, प्रेस, तो इतना स index समझ आगया, आपको कितना सान था, अब, यह जो हमने constructor function बनाया था, इसमें हमने this.firstname, this.lastname, यह सब लिखा था, तो इसमें क्या है, इसमें हमने class का नाम दिया, create user, और हम इसके अंदर लिखेंगे constructor, यह constructor क्या करेगा, हमर लिए object create करेगा, ओके, और इस constructor में क्या बास करे रहे थे, इस सब चीजे, वो हम इस constructor में पास कर देंगे, तो, आपको मैं, यह quote नीजे मैंने इसलिए लिखा हुआ, ताकि मैं आपको compare करा सकूँ, जो हमने पहले काम किया है, और जो हम class keyword use करके काम करें, इसमें ज्यादा difference नहीं है, यहाँ आपको same यही चीजे करनी है, और same यही चीजे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर मैं return नहीं करूँगा, कुछ भी, क्योंकि यह खुद object return कर देगा, और यहाँ पर जैसे मैं prototype के अंदर method set कर रहा था, यहाँ पर यह काम बहुत असान हो चुका है, आप class के अंदर ही, अपने methods को कुछ इस तरह से define कर सकते हैं देखें कितना असान है, methods का नाम लिखा मैंने, curly braces लगाए, और parenthesis लगाए, curly braces लगाए, बिल्कुल, इस तरह से मैं methods को define कर सकता हूँ, about हो गया, is 18 हो गया, तो यह सारे function में define कर सकता हूँ, वो जो class के अंदर, या object के अंदर function होते हैं, उनको क्या बोलते हैं, methods बोलते हैं, तो, तो यह देखिए, तो मैं लिख लेता हूँ, मैं इनकी body भी लिख लेता हूँ, for example, about method क्या करेगा, यह काम करेगा, और, is 18 method क्या काम करेगा, यह काम करेगा, और उसके बाद, sing method क्या करेगा, हमारे लिए, अच्छा सा गाना करादेगा, तो यह देखिए, तो यह काम हो रहा है, और आपको करना कहा है, यह नीचे वाला code है, इसको मैं हटा देता हूँ, इसकी अभी मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, जावा स्क्रिप्ट में, इंटर्नली वो ही काम हो रहा है, क्लास क्या करेगी, जब हम इसको new keyword लगा के call करेंगे, तो constructor हमारा खुद call हो जाएगा, हमार object create हो जाएगा, object के अंदर ये properties add हो जाएगी, खुद add हो जाएगी, और prototype में क्या add हो जाएगा, prototype में ये सब चीज़े add हो जाएगे, हमें add करने के जोटने, खुद add हो जाएगे, ओके, आपको हमेशा new keyword लगा के ही call करना है, इसको, अब क्या अगरते हैं, हम इसको comment out करता हूँ, अब, यहाँ पे न, मैं एक line लिख देता हूँ, constructor में एक line लिख देता हूँ, console.log, यहाँ पे लिख देता हूँ, constructor cold, इस line से मुझे पता लगेगा, constructor कब call हुआ, अब मैं आपको यहाँ पे एक बात बताता हूँ, वो बात आपको हमेशा ही याद रखनी है, वो बात क्या है, जब भी हम object create करेंगे, new keyword लगा के, हमारा constructor call new keyword के बिना, new keyword के बिना आप object नहीं create कर सकते हैं, यह लिखा है यहाँ पे, class constructor, देखिए, class constructor, उसका नाम है create user, cannot be invoked without new, बिना new के आप class constructor को invoke करना का मदलबत है, call करना, आप इसको बिना new keyword के call नहीं कर सकते हैं, जो की सही बात है, बिल्कुल, new keyword हमारे लिए, कुछ से बहुत सारा काम करेगा, समझ कि आप, तो यह था, अगर मैं दो object बनाऊंगा, दो object बनाऊंगा, तो दो बार call होगा, तो तीन बार call होगा, ओके, तो इस सारा के सारा आप object दे देगा, समझ रहे हो आप, ओके, और मैं इस object वे उपर सब कुछ use कर सकता हूं, for example, मुझे चैकर नहीं user1 का first name देखना है, और यहाँ पर मैं console.log करता हूं, console.log, तो देखते हैं, console.log, हरशित, अगर मुझे user1 से कहना है कि तो गानागा, तो उसने गानागा दिया, अगर मुझे चैक करना है, क्या user1, 18 का है, तो si18 नहीं, is18, तो 18 का भी है वो, अगर मुझे user2 चैक करना है, तो user user2 चैक कर लेते हैं, user3 चैक करना है, तो user3 चैक कर लेते हैं, false, तो यह बिल्कुल सही काम हो रहा है, okay, internally वो ही काम हो रहा है, prototype में add कर रहा है, देखे, prototype देखते हैं, for example, मुझे user1 का prototype देखना है, तो मैं prototype देखना है, एक तरीका बताया था है, मैंने आपको object.get prototype of, इसका prototype देखना है, user1 का prototype देखना है, मुझे, जो भी उसका prototype होगा, उसको मुझे console.log करना है, console.log करना है, okay, तो आप देखना है, यहाँ पी, इसका prototype आ रहा है मेरे पास, और prototype में क्या देखिए, यह सब चीज़े add है, about add है, constructor add है, is 18 add, sing add है, okay, समझे रहे हैं, इसके prototype में सब हैं, about, is 18, sing, इसा method खुद add हो चुके है, तो आपको समझार होगा, यह काम हमने कैसे किया, तो class बहुत असान है, आप देख सकते हैं, कि हमने कैसे constructor को, और जो भी prototype में add होने वाले methods से हमने इनको कैसे एक जगा पे लिख लिया, और कितने असानी से हमने लिख लिया, for example, यह यहाँ पे आप इसमें कुछ parameter भी लिख सकते हैं, for example, एक method add करता हूँ, for example, for example, func का नाम को कोई method add कर देता हो, मैं मुझे नाम अभी समझ नहीं आ रहा है, मैं क्या रखो, okay, तो यहाँ इसा input लेगा, कोई, यहाँ पे, कुछ भी लेगा, for example, यहाँ पे लेगा, a कुछ भी console, यहाँ पे मैं user one dot func को call कर लेता हूँ, और यहाँ पे पास कर देता हूँ, for example, एक string पास कर देता हूँ, हरशित, तो यहाँ पे हरशित इसने print कर दे, जो भी पास सुरूँगा, वो ही print कर देगा, for example, number पास कर देता हूँ, 12, तो 12 print कर देगा, तो ऐसे भी आप बना सकते सिर्फ आपको बताया है, आपको यह पता ही होगा पहले से, तो यह थी classes, अब यहाँ पे हम classes की थोड़ी practice करेंगे, तो क्या करेंगे, देखिया, आपको करना है कि एक animal class बनानी है, और animal के पास दो properties होँगी, एक property होगी उसका name, एक होगी उसकी age, और आपको जी method बनाना है eat, तो आई हो आपने try किया होगा, तो करते हैं, मुझे class बनानी है, animal, animal class बनानी है, और animal class के पास क्या-क्या properties होगी, मलब कि किसी animal के पास क्या-क्या properties होगी, मैंने आपको कहा name होगा और age होगा, और properties को add करने के लिए this.name equals to name, this.h equals to age, तो इतना काम कर लिए है मैंने, इसके बात मैंने आपको क्या का दो method बनाने हैं या जितने वर्जी method बना सकते हैं for example मुझे eat method बनाना है यह return क्या करेगा एक simple string return करेगा इसमें पहले animal का नाम होगा this.name is eating तो यह simple सा method है और यहाँ पर एक और method बना देता हूं for example मुझे age को use करके कुछ method बनाना है तो मैं is super cute तो यहाँ पर मुझे करना कहा है return यह जो भी age होगी this.age अगर age एक या एक से कम होगी लेकि एक या एक साल से कम होगी है तो return करेगा true अब यहाँ पर animal lovers of end मत हो ना I know साइड animals cute होते हैं तो आपके लिए एक method बना देते हैं return true ओके अब स्टार्ट देखते हैं इस animal class से object को बना के एक object बनाना है मैंने post animal one और यहाँ पर new keyword लगा के ही आपको class यूज करने है नहीं तो आपका यह constructor को नहीं होगर आप new keyword नहीं लगाएंगे तो तो यहाँ पर animal और यहाँ पर हम लिग देंगा उसका name for example मेरे animal का नाम है tom और उसकी age है for example two तो यहाँ पर console.log करके देखते हूं अपने animal को console.log अनिमल को देखता हूं तो देखें यहाँ पर animal print हो रहा है ओके अब देखते हैं methods को देखते हैं method को कर पा रहा हूं हूं मैं या नहीं नहीं कर पा रहा हूं animal one dot method का नाम है for example sing या फिर eat इत है मेरे method का नाम तो return क्या करेगा एक string return करेगा और मैं string को print कर वा लूँगा काफ़ी example , Thomas if eating और यहां पे देख लेते हैं कि या Tom cute है तो यहां पर is cute this cute क्योस है तो यहां पर true आरहा और यहां पर super cute देख लेते हैं यहां फोलस आ assure अ अग्र मैं इसकी यहां पर one कर दूंगा तो यहां पर true आईगा तो यह कि मैं आप से जान के करवा रहा हूं यह सब काम तकि आपको इस चीज़ समझा पाऊं प्रोग्रामिंग में जिसको बोलते हैं है है तो मुझे cat class बनाने या फिर dog class बनाने आप तो यहां पर dog class बना दो आप तो dog class बनाने के लिए क्या करोगे तो यहां पर class dog और dog class के पास क्या क्या प्रोपर्टीज होंगी उसका नेम होगा उसकी एज होगी यहां पर बिल्कुल सेम काम होगा यहां पर यहां पर यहां पर देखिए यहां पर मुझे dog class का object बनाने तो कैसे बनाएंगे dog class बनाने मुझे कैसे बनाएंगे देखिए और यहां पर उसका नाम डाल देते हैं तो यहां पर नाम डाल देते हैं उसका टोमी और उसकी एस डाल देते हैं पूर एक्जामपल 3 और यहां पर मुझे करना कहा है यहां पर console.log तोमी को देखता हूं मैं तोमी तो यहां पर आप देखिए यहां पर टोमी नेम आ रहें टोमी और जारे ठी और यहां पर कोई भी मैठोडि यूज कर सकता हूं मैं वो for example Demi dog here फ्रेरान इरो मैं जऄ से बनाई बिल्कुल सेम काम गया किया बस यहां भी मैंने नाम नाम चेंच भी और यहां पर क्बना होगा। यह इसी बनेगी नाम कि तो आपको नहीं लगता कि आप इसको हटा जेते हूं यहां से कि आप animal class को use करके आगे आप dog बना सकते हो, cat बना सकते हो, आप कोई सारा code लिखने की जुरूद नहीं पड़ेगी, अब मैं क्या करता हूँ, देखिए हम, मैं यहाँ पे सारे के सारे code को हटा देता हूँ, सारे के सारे code को हटा दिया, अब मैं क्या करूँगा यहाँ पे, class dog, मुझे dog class बनानी है, और dog class को बनाते हुए, मैं extend कर लूँगा, extends अपनी animal class, इससे क्या होगा, इससे यह आपके dog class बन चुकी है, dog class बन चुकी है, dog class के पास सारे की सारी properties है, बलब कि जो भी dog का, जो object बनेगा, उसके पास सारे की सारी properties होगी, जो animal के पास है, मतलब name भी और सारे के सारी method भी होगे dog class के पास, जो animal class के अंदर आपने बना रखे हैं, तो इससे क्या होगा, इससे आपको सारा का सारा code लिखने के ज़रूत नहीं पड़ी, अब ये दो line देखिए, चोबिस फी line देखिए, चोबिस फी line में मैं क्या गर रहा हूँ, मैं क्या कर रहा ह एक object बना रहा हूँ, तो इस object का नाम है tommy, तो यहाँ पर मैं dog class का constructor call कर रहा हूँ, और आप यहाँ पर देखिए dog class का कोई constructor नहीं है, यहाँ पर new क्या करता है, तो यहाँ पर dog class का कोई constructor नहीं है, javascript क्या करेगी, कौन सी class को extend कर रहे हैं, animal class को extend कर रहे हैं, तो animal class के constructor को use करेगी properties को add करने के लिए हमारे टोमी नाम के object में हमारे टोमी object में add हो जाएंगी यह दो properties name और age और कौन सा constructor यूज होगा animal class वाला तो यह constructor हमने use कर लिया और अगर कोई method जावस्क्रिप्ट को यहां पर नहीं मिलेगा dog class के अंदर जावस्क्रिप्ट क्या करेगी जो जिस class को मैं extend कर रहे हैं उस class में देखेगी अब यहां पर देखिए यहां पर जो डोग है ना इसको बोलते इसको बोलेंगे हम सब क्लास इसको बोलेंगे सब क्लास animal को हम बोल सकते हैं parent घ्लास हमने डोग अज्म बना लिया कैसे बन घ्लास एक्सेंट करके इसको extend करके base class को extend करके ओके और राइट यह इसको parent बिदे रिच मत इसको पर अन्दक करक्लास बोल लाई के लिए हम बैके डोग को हम सब क्लास बोल सकते हैं derived class बोल सकते हैं तो यह सब नाम है it doesn't matter आपको यह समझने हो क्या रहा है dog tommy को बनाने के लिए हम dog के अंदर कोई constructor नहीं है तो animal का constructor यूज हो रहा है तो मैं इसको run करके देखता हूँ देखें यहां पर true आ बिल्कुल सही है अगर मैं tommy को print करूं console.log tommy को print करूं तो यहां पर आप देखिए मैं फिर tommy print हो रहा है tommy के पास भी name age है यह properties है tommy के पास कहां सी आई इस constructor सी आई आई अब आपको समझ में आ चुक होगा यह अब इसको तोड़ी और बात करेंगे इसके उपर देखिए अब मैं चाहता हूँ जो मेरा dog होगा उसके पास name or race तो होगा उस dog के पास speed भी बताएंगे हम कि वह कुता कितनी तेज दोड़ सकता है ओके तो ऐसा करने के लिए हम क्या करेंगे मतलब कहने का मतलब समझिए अभी हम अपना dog class dog class का जो object बना रहे थे वह इस तरह से बना रहे थे और बाइद अब एक और चेच object को हम instance भी बोलते हैं पर जावस्कृट में mostly object को object ही बोलते हैं पर अगर आप दूसरी programming languages से आए हैं for example python, java, c++, c sharp तो वहाँ पर हम object को instance भी बोलते हैं जावस्कृट में भी बोल देते हैं हम अगर कोई object बोल रहे हैं या फिर instance बोल रहे है एक ही बात है confuse नहीं होना अगर मैं बोलूँ कि मैंने dog class का instance बनाया है तो मेरा मतलब यही है कि मैंने dog class को object बनाया है समझ के अब मैंने क्या का आपको दुबारा सुनी है यहां पर मैंने का मुझे यहां पर speed भी बतानी है for example जो मैरा tommy है वो 45 की speed से दोड़ सकता है तो यहां पर जो speed है ना मुझे यह भी बनाना यह भी प्रोपर्टी एड़ करनी है बट अगर मैं क्या करूं console.log tommy को print करूं और यहां पर मुझे करना क्योंगा फाइल नंबर 88 के साथ काम हो रहा तो यहां पर फाइल नंबर 88 लिख देता हूं मैं तो यहां पर देखिए यहां पर name है और range है यहां पर tommy के पास tommy object के पास कोई speed नहीं आई मुझे speed प्रोपर्टी भी एड़ करनी है तो कैसे करेंगा देखिए यहां पर आपको प्रोपर्टी को एड़ करने के लिए हम कौंसा constructor यूज कर रहे हैं हम animal class वाला constructor यूज कर जावस्क्रिट को डोग class में कोई constructor नहीं मिला तो जावस्क्रिट ने क्या किया चलो चलो भई कौंसी class को एक्सेंट कर रहे हैं हम animal का constructor यूज कर लेते हैं बट अब animal वले constructor से काम नहीं चलेगा हमारे हमें अपना खुद का constructor बनाना होगा यहां पर खुद का constructor बनाएंगे औ डोग का animal name होगा age होगी और speed होगी अब यहां पर ध्यान से सुनना अब name और age के लिए हमें हम क्या कर सकते हैं इसी constructor को यूज कर सकते हैं नेम और age के लिए हमें खुद से सेट करने के जूरत नहीं हम इस constructor को यूज कर सकते हैं कैसे यूज करेंगे super super class क्या होती है यह animal class को हम super class भी बोल सकते हैं तो अलग-अलग नाम है animal class को super class भी बोल सकते हैं और यह super काफी famous keyword है हम इसको काफी programming languages में यूज करते हैं super को super का मतलब हमारी यूज पेरेंट क्लास है यही होता है हम कहेंगे भाई super class के constructor को हम सोम देंगे name और age तो name और age प्रोपर्टी आड़ कर देगा super class का constructor यूज कि वो इसके काबिल है समझ गे तो एक बची speed speed को हम खुद आड़ कर लेंगे इस दोट इस पीड इस तो इस तो इस समझ गे आप अब देखते हैं तो मी को प्रिंट करा के अब तो मी के पास speed भी आ रही है इतना समझ गए आप ठीक है अब मुझे speed को यूज करके एक method भी बनाना है तो for example मैं एक method बनाता हूँ run क्यों कि simple क्या करेगा string return करेगा जिसमें लिख होगा इस डोट नेम जो भी नेम होगा इस रनिंग एट जो भी speed हो यूज की वो ओके तो अब देखिए क्या होगा तो यह पर speed आ रही है अब run method को call करके देखते हैं कैसे call करेंगे तो tommy.run run method return में क्या करेगा एक string return में करेगा उसे हमने print करा लिया देखते हैं तो देखें tommy is running at 45 kmph तो कितना आसान था समझ गया कि हमारा हमने इस code में और इस code में जो changes किया है आई हो आप कोई समझ आ चुके होंगे अब थोड़ी और बात कर लेते हैं मैं इस सारे के सारे code को उठाता हूं पर यहां पर यहां पर paste कर लेता हूं अब यहां पर tommy को अब tommy किसे मैंने run method यूज किया कैसे यूज हुआ देखी जावास्क्रिप्ट ने क्या का चलो देखिए जावास्क्रिप्ट ने कहा चलो dog class के अंदर देखते है run method है क्या है तो इसने उस run method को call कर दिया बिल्कुल ठीक बात अब मैं क्या करता हूं tommy के साथ eat method को call करता हूं तो यहां पर मुझे करना क्या होगा यहां पर file no.89 लिखना पड़ेगा यह बात मैं भूल जाता हूं तब नहीं भूलूँगा तो यहां पर देखे tommy is eating जावस्क्रिप्ट ने क्या आगा जावस्क्रिप्ट ने देखा क्या दोग के पास seat है क्या नहीं है चलो उसके super class में देखते हैं उपर base class में देखते हैं तो यहां पर उसे मिली गया इसने call कर दिया अब मैं चाहता हूं कि जो animal का जो eat है हो तो है बट मुझे जो dog का eat में थोड़ी सी modification चाहिए तो यहां पर करके दिखा देखा देखता हूं मैं आपको for example eat method यहां पर बना लेता हूं मुझे return यह नहीं return करना मुझे मुझे फ़ड़ा modify करके return करने से हैं कुछ और भी हो सकता है for example मैं यहां पर लिख देता हूं यहां पर पहले string में लिख देता हूं modified it और उसके बाद लिख देंगे for example same line लिख देता हूं उसके बाद यह बस मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूं concept पर ध्यान दो okay concept पर ध्यान दो अब मैं चाहता हूं कि जब मैं किसी dog के object को को किसी dog के object पे यह method call करूं यह method call करूं तो यह call हो तो यह ही call होगा अब देखे क्या होगा modified it so me is eating तो अभी मतलब क्या हो रहा है देखें जावस्किप्ट सबसे पहले इसी class में देखेगी क्या eat method है क्या जब dog class में नहीं मिलेगा तब वो super class में देखेगी मतलब base class में देखेगी तो हम extend करें animal class में तो के पहले वो यहीं से देखना start करेंगे यहां नहीं मिला फिर उपर जाएगी देखने समझ गया तो यहां पे मैंने लिखा था same method in base class अगर आप same method बनाएंगे base class में तो base और base class के object से आप call करेंगे तो यही call होगा और for example अब हमने इतना सीख लिया यह कैसे यूज़ कर सकते हैं हम तो इसके लिए मैं क्या करता हूं क्लास पना लेता हूं person class और person class के constructor में person class के पास क्या के properties होगी person class person के पास होगा for example उसका first name होगा उसका last name होगा और उसकी age होगी तो यहां पे this.first name equals to first name और this. okay तो यहां पे मैंने गलती कर दे एक छोटी सी यहां पे कुछ इस तरह से आएगा this.last name equals to last name और जहां पे age के लिए भी this.age equals to age तो इतना तो आपको पता है यह काम हम कर चुके हैं already बहुत बार simple मैं क्या करता हूं यहां पे यहां पे सको object बनाता हूं for example person one एक object है person class से बनाऊंगा और पास कर दूँगा यहां पे first name for example खरशित कर्मा age 5 for example यहां पे इस file को लिख दूँगा file number 90 के साथ काम कर रहे हम तो यहां पे लिखूंगा file number 90 alright और यहां पे मुझे करना गया है इसको प्रिंट करते हम console.log person one देखे person print हो रहा है age है उसके बास first name है last name हम एक method बनाऊंगा method का नाम है for example full name full name और यह full name क्या देगा मुझे full name मुझे return में देगा एक string देगा return में जिसमें क्या होगा this dot first name फोड़ा सा space और फिर this dot last name this dot last name अब मैं call कर सकता हूँ full name को कैसे call करेंगे person one dot full name तो मैंने call कर लिया अर्शित शर्मा अब यहां पे द्यान से सुनना मैं क्या को लूँगा देखें full name क्या है full name एक method है full name क्या है full name एक method है full name method क्या कर रहा है जो भी first name होगा तोड़ा सा space जो last name होगा वो return करेगा एक string return करेगा string return करेगा और मैं उस string को print करा सकता हूँ किसी और variable में store करा सकता हूँ कुछ भी कर सकता हूँ तो method हो गया method को हम call करते हैं इस तरह से person one dot full name method को हम call करते हैं ऐसे parentheses लगा के but properties को हम call नहीं करते properties क्या होती है for example person one dot यहाँ पर मैं लिखू first name तो first name को मैं call करने की जूरूत नहीं है मैं क्या कर सकता हूँ इसको directly console dot low कर सकता हूँ console dot low कर सकता हूँ तो मेरे पास आ जाएगा first name क्या है first name क्या है हरशित है ऐसी मैं last name के साथ कर सकता हूँ last name तो last name मिल गया मुझे एस देख सकता हूँ मैं एस मिल गई अगर मैं full name लिखूंगा तो यहाँ पे ऐसे करूँगा तो बूरा का बूरा function यहाँ पे print हो जाएगा यहाँ पे parenthesis लगा के इसे call करूँगा तभी यह return करेगा string और तभी मैं print कर पाऊँगा full name बड़ यह ऐसा हो रहा है मैं कैसा चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि अगर यहाँ पे इसको property की तरह use करूँ full name जो method है इसको property की तरह use करूँ और यह call हो जाए लगी बिना parenthesis के मैं इसको call करना चाहता हूँ property की तरह use हो जाए और फिर क्या हो फिर हर्शिक शर्मा प्रिंट हो जाए मतलब मैं इस line से यह output चाहता हूँ इस line से यह output चाहता हूँ यह कैसे मिलेगी अभी क्या हो रहा है यहाँ पर पूरा पूरा function मिल रहा है मुझे बहुत ही जादा simple है सिर्फ और सिर्फ आपको करना क्या है get space तो यहाँ पे आपने कर दिया अपने function का नाम लिख दिया यहाँ पे सिर्फ आपने तीन words लिखे है get get और इससे क्या होगा इससे अगर मैं इसको अबरन करूंगा तो देखिए खर्षी शर्म मिल गया मतलब अब full name को मैं method को as a property की तरह यूज़ कर सकता हूं इसको यह internal equal होगा बट आपको parenthesis लगाने की जोड़त नहीं है तो देखना क्या होगा तो यहाँ पे यह लिखा जएगा person one dot full name is not a function यह यह फंक्शन ही नहीं है यह property की तरह ही आपको ट्रीट करना है इसे अब समझ गया बहुत simple था यह होते हैं getter of methods हमें कुछ getters okay full name भी getter था बस हमने get लगा गया यहाँ पे तो इससे क्या और हम इसको property की तरह use कर सकते हैं अब तोड़ी और बात करते हैं इसके बारे में अब यह तो होगया get अब for example मुझे user का जो full name है वो full name से मुझे user का बनाना set करना है first name और last name example के तोर पर देता हूं अभी person one object है इसका first name अर्षित है last name शर्मा यहाँ पर method मनाता हूं मैं method का नाम रखता हूं मैं for example set name set name तो यह क्या करेगा यह दो चीज़े लेगा first name लेगा last name लेगा और क्या करेगा this.first name equals to first name और this.last name equals to last name मतलब इससे क्या होगा हम अब देखिए मैं आपको करके दिखाता हूं पहले मैं इसको इस लाइन को comment उट कर देता हूं तो भी कुछ भी नहीं है अब यह line है इससे object बन रहे है मैं object का first name प्रिंट करा सकता हूं कैसे person one का first name console.log person one dot first name ऐसी last name प्रिंट करा सकता हूं last name प्रिंट हो जाएगा last name तो हो गया अब मुझे object बनाने के बाद इसका first name और last name चेंज करना है तो इसको इसके लिए मैं set name method यूज कर सकता हूं कैसे यूज करेंगे देखिए मैं person one dot set name करूँगा और यहां पर पास कर दूँगा for example यहां पर मुझे यहां पर नाम चेंज करना है for example डालना है मोहित और यहां पर साथ में डालना है पहले हर्शित शर्मा था इसका नाब अब इस person का नाम मैं change करके कर रहा हूं हर्शित वस्षिष्ट ओके चेंज करने के बाद मैं इसका first name और last name दुबारा से प्रिंट करवाँगा और अब देखते हैं और यहां पर semicolon नहीं लगा है semicolon JavaScript में mandatory ही नहीं होते बट मुझे लगाने पसंद है जावस्षिट में semicolon पहले इसका first name था हरसित है लास्ट नाम ठाशर्मा फेर हमने set name Method यूइज करके हमने क्या किया first name मोहित हो गया लास्ट निम वस्षिष्ट हो गया किए एक- मैथ तरीका था कि एक और तरीका क्या हो सकता था अब डिरेक्टलि क्या कर सकते थे अब ऐसा कर शक्ते से रहे person one dot person name आपने change करके कर दिया for example Our first name आपने change करके कर कर दिया प्रसिश्टा ऐसे अभी सैम काम होगा मतलब यह दो line और यह एक line दोनों equivalent है, आप दोनों में से कुछ भी use कर सकते बट अब मैं क्या चाहता हूँ, वो सुनो मैं चाहता हूँ, द्यान से सुनना अगर मैं ऐसा, देखिया, मैंने आपको क्या कहा कि full name के लिए मैं क्या कर सकता हूँ simple ye line कर सकता हूँ, simple ye line print करूँगा, तो मुझे full name मिल जाएगा आपको पता है, तो ऐसे full name मिल जाएगा मेरे को खरशी चर्मा, अगर ये line print करूँगा मैं, full name, ऐसे देख सकता हूँ, अब मेरी मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ मैं इस code को न हटा देता हूँ अभी इसको भी हटा देता हूँ, इसको भी हटा देता हूँ यहां से, मैं चाहता हूँ, अगर मैं ऐसे लिखा हूँ, person one dot full name equals to, यह आपको ऐसे नहीं लग रहा है, मैं कोई property change कर रहा हूँ, ओके, बट ऐसी property है इसको मैं change करना हूँ, मुझे क्या करना है, person one dot full name equals to, यहां पर मैं लिखू यहां पर mohit persist, तो ऐसा करने से, खुद यहां पर first name mohit हो जाए, तास ने वशिष्ट हो जाए, मतलब कि मुझे कुछ ऐसी functionality चाहिए, बलब कि जैसे मैं property को change करता हूँ, normal, वैसे ही, मैं full name person one dot full name equals to mohit वशिष्ट कर लूँ, कुछ समझे कि आप, यह line के run करने से क्या होना चाहिए, यह line के run करने से, इसका first name mohit हो जाना चाहिए, last name वशिष्ट हो जाना चाहिए, बट अभी यहां पर कुछ नहीं होगा, अगर मैं यहां पर, console dot log, अगर अपने person one को देखूं, person one को देखूं इसके बाद, तो देखिए, person one अभी भी हर्शिद है, last name अभी भी शर्मा है, उसके बाद, अगर मैं console dot log full name देखूं, full name क्या हो चुक है अभी, तो यहां पर देखिए, तो और यहां पर, person one dot full name देखूं, person one dot full name हर्शिद शर्मा है, मुझे क्या करना है, मुझे अगर यह, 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 लाइन लिखूं, तो यहां पर first name होई तो जाए, last name वस्ट हो जाए, तो इसके लिए हम use कर सकते हैं, इसको हटाता हूँ, मैं यहां से, set name की जूरूरत नहीं हाँ है, तो यहां पर set method यूज कर सकता हूँ, यह full name set करेगा, ठीक है, यह क्या लेगा, यह, यह value लेगा, कुछ ना कुछ value लेगा, यह, for example, यह full name लेगा, as a input, और मैं क्या करूँगा, इस full name को split कर लूँगा, जो full name है, वो split कर लेगे हम, और split किस से करेगे, spaces से, इस line का मतलब समझिए, for example, user ने हमने, हमने कुछ ऐसा लिखा, mohit वसिष्ट लिखा, अगर mohit वसिष्ट लिखा, तो यह क्या करेगा, यह जो space है ना, यह देखेगा space का है, इसको space यहां मिला, जहां पर space मिलेगा, वहां से इसको split कर देगा, mohit अलग कर देगा, वसिष्ट अलग कर देगा, split करके list मना लेगा है, ऐसी list मना लेगा, और ऐसी list मन जाएगी मेरी, इस line से यह काम होगा, अगर full name की value मोहित वसिष्ट जा रही है, अब मुझे करना कहा है, split करना है इससे, full name को split करना है, जोड़ा space होगा जहां पर, split करके, अलग-अलग variable में store करना है, variable में store करने के लिए आपको एक trick पता है, वो क्या है, destructuring कर सकते हैं आप, तो मैं क्या करूँगा, तो destructuring कर ली मैंने, अब क्या होगा, मैं set कर सकता हूँ, तो बाद मैं क्या करूँगा, this.first name equals to first name, this.last name equals to last name, अब यह line अपना काम करेगी, यह line अपना काम करेगी, तो अब आप देखना, sign की जुरुत नहीं है, इससे देखना, इसका first name change हो जाएगा, और last name हो जाएगा, देखिए, first name होईत हो गया, last name उस्ट हो गया, बिल्कुल सभी काम हो रहा है, तो यही है, getter, setter, बहुत असान है, ओके, तो आपको समझा चुक हो गए, नहीं समझा है, दुबारा देखिए, फड़ा सा पीछे कीजी वीडियो को दुबारा देखिए, practice कीजी, code कीजी, जहां से समझने कोशिश कीजी, यह मैं कर के आ रहा हूँ, अगर आपको इस लाइन में दिक्कत आ रही है, इसका मतलब आपका, या तो यह concept clear नहीं है, या यह concept clear नहीं है, object destructuring मैंने आपको बता रहा है, sorry, array destructuring मैंने आपको बता रहा है, destructuring क्या होता है, बहुत असान चीज़ है यह, और यह, यह मैंने आपको समझा दिया, यह क्या करेगा, यह string की list बना के देगा, और कहां से तोड़ेगा string को, जहां पे space होगा, वहां से split करके, लिस्ट बना के देगा, और list को हम डिस्रक्टर कर रहे हैं यहां पे, समझ गया आप, बहुत असान है, मेरे बस दू है, एक animal class है, और एक dog class है, अब मैं क्या करता हूँ, एक animal class को object बनाता हूँ, animal class को object बना लेता हूँ, for example, const animal one, यहां पे new keyword लिखेंगे हम, और, sorry guys, sorry sorry, यहां पे animal, और यहां पे हम क्या पास करेंगे name, for example, कुछ भी name पास कर सकते हैं, और हम मैं क्या करूँगा, animal one को देखता हूँ, console.log, animal one को देखता हूँ, यहां पे animal one दिख रहा है मुझे, अब मैं क्या करता हूँ, call करता हूँ, eat method को, animal one dot eat, अब देखिए, अभी यही वहला method call होगा, eat, अब यह वहला method call नहीं होगा, आई हुब आपको यह समझ में आ चुका होगा, और अब हम बात करेंगे, static methods and properties के बारे में, तो बहुत असान है, अब भी समझा दूँगा मैं आपको, for example, इसी class को मैं यहाँ पे copy करता हूँ, और paste करता हूँ, देखें, यह जो मेरे पास method है, full name हो गया, या set full name हो गया, get full name हो गया, या कोई और भी method है मेरे पास, यह सब relate थे मेरे object से, या मेरे instance के, for example, यहाँ पे एक दू method और copy कर ले तूँ मैं, for example, यह तीन method और copy कर ले तूँ यहाँ पे, यहाँ पे यहाँ पे पास करता हूँ, मुझे क्या पास करना है यहाँ पे, first name, last name, यहाँ पे हर्शिट, यहाँ पे मैंने first name, last name, यहाँ पे यहाँ पे, तो यह मैरे object बन गया, अब यह जो methods है न, इन methods को यह object ही call कर पाएगा, for example, person one dot, आप देख सकते हैं, मैं eat call कर सकता हूँ, करके देखते हैं call, और जो भी return करेगा, उसको print करेंगा, जो भी return करेगा है, तो आप देखिए, undefined is eating, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे this dot name है, तो यहाँ पे, पाएदे से मुझे this dot first name लिखना चाहिए, तो हर्शिद is eating, तो यह method मैं object पे call कर सकता हूँ, तो यह method है, यह किसे related है, यह मेरे objects related है, जो object बनेगा इस class से, उस से related है, बट मैं ऐसे method भी बना सकता हूँ, जो इस class से directly related होँगे, जिनको call करने के लिए, मुझे object बनाने की जुरूत नहीं है, मैं directly call class पे call कर सकता हूँ उसे, example देखते हैं इसका, for example मैंने class बना दी, मैंने person, उस class के अंदर मैं एक method बनाता हूँ, static लिखके, static paste, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ, for example, class info लिखता हूँ, for example, class info, तो यह मेरा method है, यह method simple return करेगा, this is person class, यह मैंने simple method मनाया, ज्यादा कुछ किया नहीं, बस मैं आपको यह समझाना जाता हूँ, यह class info method है ना मेरा, आप इसको object पर call नहीं कर सकते, for example, person one dot, class info, आप इसको इस तरह से call नहीं कर सकते, error आ जाएगा, देखे क्या error आ रहा है, person dot class info is not a function, तो error आ रहा है, तो यह method, जो static method होते हैं, directly class related होते हैं, मैं इसको directly person लिखके, जो मेरी class है, उसका नाम लिखके, मैं इसको call कर सकता हूँ, तो directly मैं call कर सकता हूँ, यह कुछ return करेगा, तो मैं उसको किसी variable में store कर लेता हूँ, मैं directly print भी कर सकता था, और मैं कुछ ऐसे कर देता हूँ, यह मुझे uns लिखने की आदत पड़े गई है, तो यहाँ पे इसका कुछ मतलब नहीं मनता, variable का uns लिखना, तो for example यहाँ पे, info लिख लेता हूँ, तो यहाँ पे देखे, this is person class, तो इस method को आप class से ही call करेंगे, object बनाने की जरूँत नहीं है, आपको यह method call करने के लिए, तो यह बाद आपको समझ में आ गई, अब जैसी class, जैसी static method है मेरे पास, जैसी static properties भी है मेरे पास, और आप सोच रहोंगे इनको कब यूज करते हैं, देखिए अपने project मनाएंगे, तब मैं बताऊंगा कब यूज करते हैं, तो सब बताऊंगा मैं आपको चिंता मत करो, ओके बस आपको यह ध्यान में रखना है, कि मेरे पास एक static methods होते हैं, जिनको मैं class से call कर सकता हूँ directly, और मुझे object मनाने की ज़रूत नहीं है, इस static methods हैं, वैसी मेरे पास होते हैं static properties, for example, static, और for example, DESC करके मुझे एक property बना लिया, तो यहाँ पर कुछ भी लिख सकता हूँ, for example, static property, कुछ इस तरह से, तो इससे क्या होगा, देखे, यह मैंने static के लिखे कर देश से क्या होगा, देखे, आब DESC को एक्सेस कर सकते हैं, directly class का नाम लिखके, for example, console.log, person, इस तरह से एक्सेस कर सकते हैं, इसे object पे एक्सेस नहीं कर सकते हैं, for example, आपने यहाँ person मनाया है, जो उनसा person1, अगर आप सोचें कि मैं वो यूज़ करके इसको एक्सेस करूँगा, तो वैसा आप नहीं कर सकते, आपके पास error आजाएगा, undefined आजाएगा आपके पास, क्योंकि person1 के पास, DESC करके कुछ नहीं है, person1 के पास क्या कहा है, सिर्फ person1 के पास first name, last name, मेरी class के पास तो static method है, class info, और DESC, तो इसका ध्यान रखने है, अगर यह इतना crucial नहीं है सीखना, आप इसे, ओके इतना crucial नहीं है, आगे हम बात करेंगे और सीखों के बारे में, बस classes के बारे हम इतना ही बढ़ते हैं, इसके बाद आगे चलते हैं, how JavaScript works, finally हम उसकी बात करेंगे, how JavaScript works की, फिर हम DOM manipulation की बात करेंगे, फिर हम asynchronous JavaScript के बारे में बात करेंगे, फिर हम iterators, generators की बात करेंगे, और फिर कुछ extra तीजियों के बारे में बात करेंगे, और फिर हमारे tutorial ये खतम हो जाएगा, अब logo के लिए चिंता तो थी, बट उस टाइम पे, Nets के, Brandon Ike को भी ये चिंता हो रही थी, कि JScript ज़्यादा popular हो जाएगी, और Microsoft उनका आदा credit खुद ले जाएगी, तो इसी लिए Javascript को लेके गई ACMA के पास,